ये सचिदानंद सरकुरू साइनात महाराज की जै आरति साइबाबा सुख्यदातार जीवा चरणर जतरी द्यावादा सावी सावा भकतावी सावा आरति साइबाबा जारू नियानंग स्वस्वरू पिराहे दंग मुमुक्षु जनादावी निज डोडाश्री रंग डोडाश्री रंग आरति साइबाबा जयामने जैसा भाब तया तैसा अनुभव दावी सी दयाघना ऐसी तुझी हिमाव तुझी हिमाव आरति साइबाबा तुम्चे नाम ध्याता अरे संस्रूति रथा अगाधत वकरनी मार्ग दावी सी अनाथा आरति साइबाबा कलियोगी अवतार सगुणकर भ्रम साचार अवतिर्ण जालासी स्वामी दत दिगंबर आरति साइबाबा आठा दिवसा गुरुवारी भक्त करीतिवारी प्रभुपद पहावया भव भयनिवारी आरति साइबाबा माजा नीज द्रव्य ठेवा तव चरन रज सेवा मागने हैची आता तुम्हा देवाधी देवा देवाधी देवा आरति साइबाबा इच्छ दिन चातक निर्मल तोय निज सुख पाजावे माधवाया सांभळ आपूली भाग आरति साइबाबा सुख दातार जीवा दातार जीवा आरति साइबाबा शिरि माजे पंदर पूळ शाईबा बाबार बाबर माबर शुख अप्प्ति चंरभाग बाब बंडली कागा बाब बंडली का जागा याओ याओ अबिजन अगर माबासी बंदन अग साइबा demás anos पाव माजे आई जिदरमादवं वोपिकावलवं जानकी नायकं रामचंद्रम बजे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिष्णा हरे क्रिष्णा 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 हरे हरे श्री साई सच्चरित ओम श्री साई नाथा ये नमाः अध्या एक का प्राणम करते हुए, बाबा की अनुमती से हम अध्या एक का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वच्य नमाः श्री गोभ्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीताराम चंद्राभ्याम नमाः श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाः इस अध्धाय में बंदनाद गेहूं पिसने वाला एक अध्भुत संत गेहूं पिसने की कथा तथा उसका ताथपरियत इसके बारे में जाने हैं पुरातन प्रधती के अनुसार श्री हेमाडपंत श्री साइस सच्छर्क्र का आरंभ बंदना द्वारा करते हैं प्रधम श्री गणेश को साष्टांग नमन करते हैं जो कार्य को निर्विग्न समाप्त कर उसको यशस्वी बनाते हैं और कहते हैं कि श्री साइई ही गणपती है फिर भगवती सरस्वती को जिन्होंने काव्यरचने की प्रेरना दी और कहते हैं कि श्री साई भगवती से भिन्द नहीं है क्योंकि स्वयम ही अपना जीवन संगीत बयान कर रहे हैं फिर ब्रम्हा, विश्णु और महेश को यो क्रमशाः उत्पत्ती, स्थिती और साहार करता हैं और कहते हैं कि श्री साई और वे अभिन्द हैं फिर स्वयम ही गुरु बनकर भवसागर से पार उतार देंगे फिर अपने पुल देवता श्री नारायन आधिनात की बंदना करते हैं जो की कॉंकण में प्रगट हैं कॉंकण वो भुमी हैं जिसे श्री पुषराम जी ने समुद्र से निकाल कर स्थापित किया था तत्पश्चात वे अपने खुल के आधि पुरुषों को नमन करते हैं फिर श्री भर्दबाज मुनी को जिनके गोत्र में उनका जन्म शुक, शौन, विश्वामित्र, वशिष्ट, वामदेव, जैमेनी, वैशंपायन, नवयोगिंद्र, इत्यादी तथा अधुनिक संद, जैसे निवरुत्पी, न्यांदेव, सोपान, मुक्तावाई, जनारदन, एकनात, नामदेव, तुकाराम, काना, नरहरी आधि को नमन क पिर अपने पितामह, सदाशिव, पितार रगुनात और माता को, जो उनके बच्पन में ही गत्थ हो गई थी, फिर अपनी चाची को, जिन्होंने उनका भरन पोशन किया, और अपने प्रिय जेश्ट भ्राता को नमन करते हैं, फिर पाठकों को नमन करते हैं, जिनसे उनकी प्रथना है कि वे एकाग अचित्त होकर पथा मृत का पान कर, अंत में श्री सचिदानंद सत्गुरू श्री साइनात महराज को, जो की श्री धक्तात्रे के अवतार और उनके आश्रे दाता है, और जो ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या का बोध कराकर समस्त प्राणियों में एक ग्रंतकार, महोदय, निम्नलिकित, कथा प्रारंब करते हैं, तो आईए, सुनते हैं गेहु पीसने की कथा, सन 19-10 में, मैं एक दिन प्रातक का, श्री साइई बाबा के दर्शनार था मस्जिद में, वहां का विचित्र द्रिश लेक, मेरे आश्चर्य का टाना न रहा, कि दालकर पीसना आरम कर दिया, मैं सोचने लगा, कि बाबा के चक्की पीसने से क्या लाब है, उनके पास कोई है गी नी, और बे, अपना निर्वाह भी, विक्षा वृत्ती द्वारा ही करते हैं, इस घटना के समय वहां उपस्तित अन्य वेक्तियों की भी, ऐसी धर्वत, पर अलही नरनारियों की भीड मस्जित की ओर दोड़ पर, उनमें से चार मेडर्स त्रिया, भीड को चीरती हुई उपर आई, और बाबा को भलपुर्वत वहां से हटा कर, उनके हाथ से चक्की का खूटा चीन तर, तथा उनकी लीलाओं का गायन करते हुए, उन्होंने गेहु घर द्वार है, और ना इनके कोई बालबच्चे हैं, तथा ना कोई देखरे करने वाला ही है, वे स्वयम भिक्षा वरित्ती द्वारा ही अपना निर्वाह करते हैं, अतख उन्हें भोजनादी के लिए आटे की आवशक्ता ही क्या है, बाबा तो परम दयालू हैं, हो सकता ह कि ये आटा, वे हम सब लोगों में ही वितरन करते हैं, इन्हीं विचारों में मगन होकर गीत गाते ही उन्होंने सारा आटा पीस दाता, तब उन्होंने चक्की को हटा कर आटे को चार समान भागों में विभक्त कर लिया, और अपना अपना भाग लेकर वहां से जाने को रही हो, अच्छा, अब एक काम कर, ये इस आटे को ले जाकर गाउं की सीमा पर बिखे रागा, मैंने श्रिडी वासियों से प्रश्ण किया, जो कुछ बाबा ने अभी किया है, उसका यतार्थ हमें क्या ताप परिया, उन्होंने मुझे बतलाया कि गाउं में विशुतिका याने हाईजा का जोरों से प्रकोफ है, और उसके निवारनार्थ ही बाबा का ये उप्चार है, अभी जो कुछ आपने पीस्ते देखा था, वो गेहु नहीं, वरन विशुतिका याने हाईजा का, जो पीसकर में नश्ट कर दी गई, इस घटना के पश्चा सच-कुछ और विशुतिका याने हाईजा रोक का वहुतिक तथा वारत पारिक क्या संबन्द है, इसका सूतर कैसे ग्या था, घटना बुद्धिगम्यसीर प्रतीत नहीं होनी, अपने रिधा की संतुष्टी के हेतु, इस मधुर लीला का मुझे चार शब्दों में महत्व अवश्य लीला का चिंतन करते हुए मेरा रिधाय प्रफलित हो उठा और इस पकार बाबा का जीवन चरितर लिखने के लिए मुझे प्रेरना मिली, ये तो सब लोगों को विदित ही है, कि ये कारिया बाबा की खृपा और शुभा आशिरवाद से ही सफलता प्रवक संपन्न होना, अ बाबा शिरडी में साथ वर्षों तक रहे और इस दीरगताल में उन्होंने आठा पीषने का कारिया प्राया, प्रति दिन ही किया, पीषने का अभिप्राय ये हुं से नहीं, वरन अपने भक्तों के पापो तुर्भाक्यो मानसिक तथा शारिरिक तापों से था, उनकी चक् की मुख्या जिसे फकर कर बेपीस्ते थे, वो था ग्यान, बाबा का दिड़ विश्वास था, इस अब तक मनुष्य के इरदे में प्रवर्टियां, आसक्ती, घिना तथा एहंकार नश्ट नहीं हो जाते, जिनका नश्ट होना अत्यंत दुश्कर है, तब तक ग्यान तथा आत्मान भूती संभव नहीं ही, ये घटना कविदाश जी की, इसके तद अनुरुप घटना की समर्थी दिलाती है, कविदाश जी एक स्त्री को आनाच पीस्ते देखकर, अपने गुरू निपट निरंजन से कहने लगे, कि मैं इस लिए रुदन कर रहा हूं, कि जिस प्रक पर लो जिस प्रकार तुम मुझे करते देख रहे हैं, उससे दूर मत जाओ, बस केंदर की ओर ही अग्रसर होते जाओ, और तब ये निश्चित है, कि तुम इस भवसागर रूपी चक्की से अवश्य ही मत जाओ, यहां पर हमारा पहला अध्या समात होता है, श्री सद्गु पज़तः बुटि साइनाथार पनमस्तू, शुभम भवतु, ओम नमो भंगवते साय देवाया, ओम श्री साइनाथाय नमाः, अध्याय दो प्रारम, अब हम Бाबा के अनुमति और आशिरवात से अध्याय दो плए अश्रवन करेंगा, श्री गनेशाय नमाः, श्री सरस् श्री पुलदय वताय नमहा श्री सीतारामचंद्राभ्याम नमहा श्री सद्द्गुरु साइनाथाय नमहा इस अध्याय में हम ग्रंथ लेकन का ध्ये, कार्या रम में असमर्थता और साहथ, गर्मागरम बहस, अर्थपूर्ण उपाधी, हेमाडपन और गुरू की आवश्चक्ता इसके बारे में श्रुपू गत अध्याय में ग्रंथकार ने अपने मौलिक ग्रंथ श्री साहिस सच च पेचन करते हैं, गरंथ लेकन का हिप, इस प्रकार विशुतिकार याने हैज़ा के रोप के प्रकोप को आठाप इस वाकर तथा उसको ग्राम में बाहर फैकवा कर रोका था तथा उसका उन्मूलन किया, बाबा की इस लीला का प्रथम अध्याय में वरनन किया जा चुका है मैंने और भी लिलाएं सुनी, जिनसे मेरे विधय को अतियानन्द हुआ और यही आनन्द का स्त्रोत का विरूप में प्रकट हुआ, मैंने ये भी सोचा कि इन महान आश्चरय जनक लिलाओं का वरनन बाबा के भक्तों के लिए मनोरंजद एवं शिक्षा प्रत सिध्ध होग तथा उनके पाप समूल नश्ट हो जाएं। इसलिए मैंने बाबा की पवित्र, जीवन गाथा और उनके मधुर उपदेशों का लेखन प्रारम कर गी। श्री इसाई की जीवनी न तो उल्जन पूर्ण है और न संकीर नहीं, वरन सत्य और अध्यात्मिक मार का वास्तविक की दर्शन कराती है। कार्या आरं करने में असमर्थता और साहस है। श्री हेमाडपन को ये विचार आया कि मैं इस कार्या के लिए उपयोकत पात्र नहीं हूँ, मैं तो अपने परमित्र की जीवनी से भी भली भाती परिचित नहीं हूँ और नहीं अपनी प्रकृती सी। तब फिर मुझ सरीखा, मूड मती भला एक महान संत पुरुष की जीवनी लिखने का दुसाहस कैसे कर सकता है। अवतारों की प्रवुत्ती के वरणन में वेद भी अपनी असमर्थता प्रकट करते हैं। इसी संत का चरित्र समझने के लिए स्वयम को पहले संत होना नितान क अवश्यक्त है। फिर मैं उनका गुंगान करने के सर्वता अयोग्या ही हूँ। संत की जीवनी लिखने में एक महान साज की अवश्यक्ता है और कहीं ऐसा न हो कि चार लोगों के समक्ष आस्यका पात्र बनना पाए। इसलिए श्री साई वावा की कृपा प्राप्त करने क लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करने हूँ। महाराष्ट के संत श्रेष्ट श्री ज्यानेश्वर महाराथ का कथन है कि संत चरितर के रचैता से परमात्मा अतिप्रसन्न होता है। तुल्सिदाज जी ने भी कहा है कि साधू उचरित शुवसरी सक पासू निरस विशद गुणमया भलजास जो सही दुख पर चित्र दुरावा वंदनीय जेही जग जसपावा वक्तों को भी संतों की सेवा करने की इच्छा बनी रहती है। संतों की कार्या पूर्ण करा लेने की प्रणाली भी विचित्र है। यथार्त प्रेरणा तो संती किया करते है। वक्त ढ़तिए संतों में अंतप्र रिणा पैदा की, और कार्य पूर्ण हो गए। इसी प्रकार, शक्षम्वत 1800 में श्री दासगनु की सेवा स्विकार होई। महिपति ने चार का गरच भक्त विजय, संत विजय, भक्त लिलामृत और संत लिलामृत और दासगणों ने केवल दो भक्त लिलामृत और संत कथामृत जिसमें अधुरिक संतों के चरित्रों का वरणन किया है पत्त लिलामृत के अध्याय 31, 32 और 33 तथा संदक अध्यामृत में 57 में अध्याय में श्री साई बाबा की मधुर जीवनी तथा अमुल्य उपदेशों का वरणन सुन्दर एवं रोचक धंग से किया गया इनका उध्यरण श्री साई लिला पत्रिका के अंक 11, 12 और 17 में दिया गया पाठकों से इनके पठन का अनुरोध इसी प्रकार श्री साई बाबा की अध्यूत लिलाओं का वरणन एक बहुत सुन्दर छोटी सी कुस्तिका श्री साईनाद भजनमाला में किया गया इसकी रचना बांदरा की श्रीमती सावित लिबाई रगुनात तेंडुल करने की श्री दाजगनु महराज ने भी साई बाबा पर कई मधूर कविताओं की रचना की एक और भग अमिदाल भवानी महता ने भी बाबा की कुछ कथाओं को गुजराती में प्रकाशित लिया इसका उत्तर केवल यही है कि श्री साई बाबा की जीवनी साकर के सद्रिश अगाद विस्त्रत और अथा है यदि उसमें गहरे गोते लगाएं जाए तो ग्यान एवं भक्ति रूपी अमुल्य रतनों की सहज ही प्राप्ती हो सकती जिन से मुमुक्षों को बहुत लाग हो श्री साई बाबा की जीवनी उनके द्रिश्टांत एवं उपदेश महान आश्चरिय से परिपूर्ण है दुख और दुल्भाग गरस्त मानों को इन से शांती और सुप प्राप्त होगा तथा लोक वपरलोक में श्रेयस की प्राप्ती होगा यदि श्री साई बाबा के श्री साई बाबा के दर्शनों से अपने नेत्र सफल करने के सवभागे से वन्चान ही मनोरंजक और शिक्षा प्रद्ध हैं ध्यान पुर्वक श्रवन एवं मनन किया जाए तो भक्तों को अपने मनो वांचित्वल की प्राप्ती हो जाए अर्था ब्रह्म से अभिन्नता अ सबसे उत्तम साधना भी केवल यही है जो भोले भाले प्राणी श्री साई बाबा के दर्शनों से अपने नेत्र सफल करने के सवभागे से वन्चित रहे हैं उन्हें यह चरित अति आनंद दायक प्रतीत होता अता मैंने भी अपना एहंकार उनके श्री चरणों पर म्योच् कि अब मेरा पत अती सुगम हो गया है और बाबा मुझे इहलोग और परलोग में सुखी बना दे मैं स्वयम बाबा की आग्या प्राप्त करने का साहस नहीं कर सकता था अता मैंने श्री माधवराव उपनाम शामा से जो की बाबा के अंतरंग भक्तों में से थे इस हेतु प् कि या अन्ना सहेब आपकी जीवनी लिखने के लिए अतियुच्छ है परंतो आप क्रिपया ऐसा न कहना कि मैं तो एक फकीर हूँ तथा मेरी जीवनी लिखने की आवशक्ता ही क्या है आपकी केवल क्रिपा और अनुमती से ही ये लिख सकेंगे अथ्वा आपके श्री चरण और उदी देकर अपना बरदहस्त मेरे मस्तक पर रखा और कहने लगे कि इन्हें जीवनी और तुष्टांतों को एकत्रित कर लिपी बद करने ले मैं इनकी साहता करूँगा मैं स्वयम ही अपनी जीवनी लिख कर भक्तों की चापपूर्ण करूँगा परंतो इनको अपना अहम त्याक्तर मेरी शरण में आना हूँ जो अपने जीवन में इस प्रकार आचरण करता है उसकी मैं अट्याधिक साहता करता हूँ मेरी जीवन कथाओं की बात तो सहज है मैं तो इन्हें घर बैठे अनिक प्रकार से साहता पहुंचाता हूँ जब इनका अहम पुर्णताह नश्ट हो जाएगा और खोजने पर लेश मात्र भी न मिलेगा तब मैं इनके अंतक्रण में प्रकट होकर स्वयम ही अपनी जीवनी लिखूंगा मेरे चवित्रों उपदेशों के शर्वन मात्र से ही भक्तों के रिदय में शद्धा जगरुत होकर सरलता पुर्वक आत्मानु भूती एवं परमानन की प्राप्ती हो जाएगा ग्रंच में अपने मत्ग का प्रतिपादन और दूसरों का खंडन तथा अन्य किसी विशय के पक्ष या विपक्ष में व्यर्थ के वाद विवाद के कुछ एष्टा नहीं होनी चाहिए अब श्रवन करते हैं अर्थपूर्ण उपाधी हेमाडपन वाद विवाद शब्से हमको स्मर्ण हो आया कि मैंने पाठ़कों को वचन दिया है कि हेमाडपन तो उपाधी किस पकार प्राप्ती इसका वर्णन करूँ अब मैं उसका वर्णन करता श्री काका सैथ दिक्षित और नाना सैथ चंदोर कर मेरे अतिघनिष्ट मित्रों में से उन्होंने मुझे श्रवडी जाकर श्री साही बावा के दर्शनों का लाब उठाने का अनुरोद किया मैंने उन्हें वचन दिया परंतु कुछ बाधा आ जाने के कारण मेरी श्री आतरा स्थगित होगे मेरे घनिष्ट अमित्र का पुत्र लोनाला में रोग ब्रस पो गया था उन्होंने सभी संभव आधी भोतिक और अध्धात्मिक उप्चार किये परंतु सभी प्रयत्मन न प्रयत्मन ने परंतु जो गोना है वो तो होकर ही रहेगा और वो इस प्रकार को आध्यारी नाना साहिप कांदोर कर वसे के दवरे पर जा रहे थे वे ठाना से दादर पहुंचे तथा वसे जाने वाली गाड़ी की प्रतिक्षा कर रहे थे उसी समय बांदरा लोकल आप तथा शिर्डी आतरा स्थिक्त करने के लिए मुझे आड़े हाथ लिया नाना साहिप का तर्क मुझे उचित तथा सुख़दाई प्रतिक्षा और इसके फलस्वरूफ मैंने उसी रात्री शिर्डी जाने का निश्चे किया और सामान बांद कर शिर्डी को प्रस्थान कर ल इस निश्चे के अनुसार मैंने दादर जाने वाली गाड़ी के डिबे में प्रवेश किया गाड़ी छुटने ही वाली थी कि इतने में एक यवन मेरे डिबे में आया और मेरा सामान देखकर मुझे मेरा गंतव्यों स्थान कोचने लिए मैंने अपना कारेकरम उसे बतला द परन्तो ऐसा कटना न भागे ने साथ दिया और दूसरे देन नौ दस बजे के पूर्व ही मैं श्रीडी पहुंगे ये सन 1910 की बात जब प्रवासी भक्तों के ठेरने के लिए साठे वाड़ा ही एक अमात्र स्थान थी तांगे से उतरने पर मैं साई बाबा के दर्शन के लि और फिर स्नानादी से निवरित्त होने के पश्चात सुविधा से भेट करने जाना ये सुनते ही मैं दौड कर गया और बाबा की चरण वंदना है मेरी प्रसनाता का पारावार नरा मुझे क्या नहीं मिल गया था मेरा शरीर उलसित सा हो गया शुदा और त्रशा की सूधी जाती रहे जिस क्षंड से उनके भव विनाशक चरणों का स्पर्श प्राप्थ हुआ मेरे जीवन में एक नुतन अनन प्रवाह बहने लगा मैं उनका सदय वक लिए रिनी हो गया उनका योगकार मैं कभी न भूल सकता मैं सदा उनका स्परण कर उन्हें मानसिक प्रणान कि जैसा कि मेरा अनुभा में आया कि साई के दर्शन में ही ये विशेष्टा है कि विचार परिवर्तन तथा पिछले कर्मों का प्रभाव शीघ्र मंद पढ़ने लगता है और शनय शनय आना सक्ती और सांसारी भोगों से वैराग्य बढ़ता जाता है कि वलकत जन्मों के अने को संपूर्ण वीश्वही साई माई दिख्लाई पड़े अब सुनते हैं गर्मा गरम दहस कैसे हुई उसके बाद शिर्डी पहुंचने के प्रतम दिन ही बाला साहिप तथा मेरे वीज गुरू की आवशक्ता पर वात बबाद चड़ ज़ड़े मेरा मत था इस वतंत्रता त क्याक कर पराधिन क्यों होना तथा जब करम करना ही पड़ता है तब गुरू की आवशक्ता ही कहा रहे हैं प्रत्यक को पूर्ण प्रयत्म कर स्वयों को आगे बढ़ना चाहिए गुरुशिष्य के लिए करता ही क्या है वो तो सुक से निद्रा का अनन लेता है इस प्रकार म मेरे मान कचु और है विधाता के कचु और फिर परामर्श युक्त शब्दों में बोले भाई साब ये निरी विद्वत्ता छोड़ किया एहंकार तुमारी कुछ भी साहता न कर सके इस प्रकार दोनों पक्षों के हंडन मंडन में लगबग एक घंटा व्यतित हो गया और एहंकार न हो तब तक विवात संभव नहीं वस्तु तहा ये एहंकार ही विवात की जड़ जब अन्य लोगों के साथ मैं मस्जिद गया तब बाबा ने काका साहब को सम्मोदित कर प्रश्ण किया किस साथे वाड़ा में क्या जल रहा किस विशे में विवात था फिर मेरी ओ का ज्यान कैसे हो सकता था मैं सोचने लगा कि बाबा हेमाड़ पंद के नाम से मुझे क्यों संभोधित करते हैं यह शब्तो हेमाद्री पंद का पभरंश है हेमाद्री पंद देवगिरी के यादव राजवन्शी महराजा महादेव और रामदेव के विख्यात मंत्री थी व वही खाते की पत्ति को जन दिया और कहां मैं इसके विपरित एक अज्यानी मूर्ग और मंदमती हूँ अतक मेरी समझ में ये ना आ सका कि मुझे इस विशेश उपाधी से विवुशित करने का क्या ताक पर यह गहन विचार करने पर मैं इस निशकर्ष पर पहुंचा कि कही कि मेरे एहंकार को चूरन करने के लिए ही बाबा ने इस अस्तर का प्रयोग नहीं किया ताकि मैं भविश्य में सदैवे के लिए निराभिवानी एवं बिनम रहो जाओं अत्वा कहीं ये मेरा वाक्चातुरिय के उपलक्ष में मेरी प्रशंचा तो नहीं है भविश्य पर प्रिष्टपात करने से प्रतीत होता है कि बाबा के द्वारा हेमाड पंत की उपाधी से विभूशिक करना कितना अर्थपूर्ण और भविश्य गोज़ग सर्वविदित है कि कालांतर में दाभोल करने श्री साही बाबा संस्तान का प्रबंध कितने सुचारू एवं अब सुनेंगे गुरू की आवश्यक्ता के बादे इस विभूश्य में बाबा ने क्या उद्गार प्रकट किये इस पर हेमाड पन द्वारा लिखे कोई ले क्या स्पृटि पत्र प्राप्त नहीं है परन्तु काका साहिब दिख्षित ने इस विभूश्य पर उनके लेक प प्रश्ट किया। बाबा कहाँ जाब उत्तर मिला उपर जो प्रश्ट मार्क कैसा है बाबा बुले अनेक पंद्ध है यहां से भी एक मार्क है परन्तु ये मार्क दुरगम है तथा सीहनां और भेड़िये भी मिलते हैं। काका सास में पूचा जदी पथफप्रदर्षक भी या गड़े में गिर जाने की संभावना है दाभूल कर भी उपर योग प्रसंग के आउसर पर महां उपस्दिक उन्होंने सोचा कि जो कुछ बाबा कह रहे हैं वो गुरू की आवश्चता क्यों है इस प्रश्चता उत्तरगा साही लीला भाग देख संभावाच और प्रिष्ट 47 के आवश्चता उन्होंने सदा के लिए मन में ये कांट डांदी कि अब कभी इस विशे पर वाद उबात नहीं करेंगे कि स्वतंत्र या परतंत्र व्यक्ति अध्यत्निक विशेओं के लिए कैसा सिप्ट होगा प्रक्टिक इसके विपरित यतार्थ में परमार्थ लाग केवल गुरू के उपदेश पालन में ही नहीं थै इस उपदेशों का वर्नन मूल अग्यत्रंद के इसी अध्याय में किया गया है जिसमें लिखा है कि राम और क्रिष्ट महानावतारी होते हुए भी यहाँ पर हमारा दूसरा अध्याय समाप्त होता है श्री सद्गरू साइनाथार पणवस्तू शुभं भवतू ओम श्री साइनाथाय नमाथा अध्याय तीसरा अब बाबा की आनुमती और आशिरवार देपर हम तिसे अध्याय का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोभ्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीता राम चंद्राभ्याम नमाः श्री सद्गुरू साईना था यनवाह इस अध्याय में श्री साई बाबा की स्वीकृति आज्या और प्रतिज्या भक्तों को कार्य समटपन बाबा की लिलाएं जोती स्थम्ल स्वरूर मात्रु प्रेम रोहिला की कथा उनके मधुर अमुर्टो पतेश सबसे पहले हम साई बाबा की स्वीकृति और वचन देना जो इसका श्रवन करें जैसा की गत्ध्याय में वरण किया जा चुका है बाबा ने सच्चरित्र लिखने की अनुमती देते हुए कहा इस सच्चरित्र लेखन के लिए मेरी पूर्ण अनुमती ही तुम अपना मन सुथेत कर मेरे वचनों में श्रथा रखो और निर्भय होकर कर्तव पालं करते रो यदि मेरी लिलाएं लिखी गई तो अविद्या का नाश होगा तथाध्यान वभक्ति पूर्वत फ्रवन करने से देहिक गुथी नश्ठ होकर भक्ति और प्रेम की तीव्र लहर प्रवाहित होगी और जो इन लिलाओं की अधिक गहनाई तक खोच करेगा उसे ज्ञान रूपी अमुल्य रत्न की प्रक्ति हो जाई इन वचनों को सुनकर हेमाडपन को अतिहर्ष हुआ और वे निर्भय हो गया उन्हें दिड़ विश्वास हो गया कि अब कार्य अवश्रही सपल होगी बाबा ने शामा के ओर दृष्टिपात कर कहा जो प्रेम पुर्वग मेरा नाम स्वरण करेगा मैं उसकी समझ का इच्छाएं पूर्ण करता उसकी भक्ति में उत्तरोत्तर वृध्धी होगी जो मेरे चरित्र और पृध्यों का श्रथा पुर्वग गायन करेगा उसकी मैं हर प्रकार से सदय वसाहता करूँ जो भक्तगंड वृध्दय और प्राणों से मुझे चाहते हो उन्हें मेरी कथाएं श्रवण कर स्वभावताहा प्रसनता हो विश्वास रखो कि जो मेरी लीलाओं का कितन करेगा उससे फर्मानंद और चिरसंतोष की उपलब्ती हो जाए ये मेरा वश्ष्ष्ट है कि जो कोई अनन्यभाव से मेरी शरण में आता है जो श्रथा पुरवक मेरा पूजन निरंतर स्मरण और मेरा ही ध्यान करता है उसको मैं मुक्ती पतान करतेता है जो नित्व पती मेरा नाम स्मरण और पूजन कर मेरी कथाओं और लीलाओं का प्रेम पुरवक मनन करते है ऐसे भक्तों में सांसारी वासनाएं और अज्यान रूपी प्रवर्वितियां कैसे ठैर सकती ही मैं उन्हें मृत्यों के मुख से बचा लेता हूँ मेरी कथाएं श्रवन करने से मुक्ति हो जाएगा अतक मेरी कथाओं को श्रथा पुर्वक सुनो मननकल सुख और संतोष प्राक्टिका सरल मार गही यही इस से शोताओं के चित्त को शांती प्राप्थ होगी और जब धान प्रगाड और विश्वास दिड़ हो जाएगा तब अखंड चैतन्य खंड से अभिन्नता प्राप्थ हो जाएगी केवल साही, साही के उच्चारन मात्र से ही उनके समस्त पाप नश्ट हो जाएगी अब सुनते हैं भिन्न भिन्नकारियों की भक्तों को प्रेणा भगवान अपने किसी भक्तों मंदिर, मट, किसी को नदी के तीर पर घाट बनवाने किसी को तीर्थ परियटन करने और किसी को भगवत प्रितन करने एवं भिन्न भिन्न कारियों करने की प्रेणा देते हैं परंतु उन्होंने मुझे साही सच चरित्र लेखन की प्रेणा करने किसी भी विद्धा का पूर्ण ज्यान नहोंने के कारण मैं इस कार्य के लिए सर्वधा अयोग यत्य अतर मुझे इस दुश्कर कार्य का दुस्साहस क्यों करना चाहिए श्री इसाही माहराज की यथार्त जीवनी का वरनन करने का सामत किसे है उनकी गृपा मात्र से ही कार्य संपूरन होना संभव है इसलिए जब मैंने लेखन प्राडंब किया तो बाबा ने मेरा एहम नश्ट कर दिया और उन्होंने स्वयम अपना चरित्र रचा अतर इस चरित्र का श्रेव उन्हीं को है मुझे नहीं जन्मता ब्राह्मन होते हुए भी मैं दिब्वे चप्चु विहीं था अतर साइस सचरित्र लिखने में सर्वता अयोग्यत पर दुश्री हरी कृपा से क्या संभव नहीं है मूग भी वाचाल हो जाता है और पंगू भी गिरिवर चड़ जाता है अपनी इच्छा नुसार कार्या पूर्ण करने की युक्ती बेही जाता है हर्मोनियम और बंसी को ये आवाज कहां कि ध्वनी कैसे प्रसारित पो रही है इसका ज्यान तो वादक को ही है चंद्रकान मनी की उत्पत्ती और ज्वार भाटे का रहस्य मनी अथवा उदधी नहीं वर्म शशिकलाओं के घटने बढ़ने में ही नहीं थै अब श्रवन करते हैं बाबा का चरित्र जोती स्थम्ब स्वरूव समुद्र में अनेक स्थानों पर जोती स्थम्ब इसलिए बनाये जाते हैं जिससे नाविक चट्टानों और दुर्घटनाओं से बच जाए और जहाज को कोई हानी न पहुंचे इस भावसागर में श्री साई बाबा का चरित्र ठीक उपर्युक्त भाती ही उप्योगी है वो अमुरुद से भी अतिमध्वर और सांसारी पत को सुगम वनवने वाला जब वो कानों के द्वारा रिदय में प्रवेश करता है तब एही गुद्धी नश्ट हो जाती है और रिदय में एकत्रित करने से समस्तर कुशंकाएं लोग हो जाती है एहंकार का विनाश हो जाता है, तथा बहुत्धिक आवरन लुप्थ होकर ज्ञान प्रगट हो जाता है, बाबा की विशुद्ध पिर्ति का वरणन निष्ठा पुर्वक्ष्रावन करने से भक्तों के पाप नश्ठ होना है, अतथ ये मोक्ष प्राप्ति का भी सरल साधन, सत् जात, ध्यान धारन, आदी आचरण करने में कठिन है, परन्तु चरित्र कथा हरीकृतन का श्रवन तो अत्यंत ही सुलव है, केवल उन पर ठ्ञान देने की ही आवश्रक्ता है, कथा श्रवन और की तन से इंद्रियों की स्वाभाविक विश्याशक्ती नश्ठ हो जाती है, और भक्त, वासना रहित होकर आत्म साच्छातकार की ओर अग्रसर हो जाता है, इसी फल को प्रदान करने के हेतूर, उन्होंने सच चरित्र की रचना करें, पक्तगण, अब सरलता पुरवक चरित्र का अवलोकन करें, और साथ ही, उनके मनोहर स्वरुप का ध्यान कर, एक निमित मात्र ही बनाया गया है, अब शर्वन करते हैं मात्र प्रेम के बारे, गाय का अपने बचड़े पर प्रेम सर्ववितित ही है, उसके स्तन सदेवधूगध से पूर्ण रहते हैं, और जब भूका बचड़ा स्तन की ओर दोड कराता है, तो दुगध की धारा स्वत प्रभाहित होने लगती है, उसी प्रकार माता भी अपने बच्चे की आवशक्ता का पहले से ही ध्यान रखती है, और ठीक समय पस दनपान कराती है, वो बालक का श्रंगार अप्तम धंग से करती है, परन्तु बालक को इसका कोई भान ही नहीं होता, बालक के सुंदर पर पता है, ऐसा ही प्रेम बाबा का मुझ पर था, पुदारनार वो निम्न प्रकार था, सन 1916 में मैंने नोप्री से अवकाज ग्रहन किया, जो पेंचन मुझे मिलती थी, वो मेरे कुटुम्ब के निर्वाह के लिए अपरियाप्त थी, उसी वर्ष की गुरुपोर्णिमा क दिवस मैं अन्य भक्तों के साथ छिरडी गया, वहां अणना चिंशनी करने स्वताही मेरे लिए बाबा से इस प्रकार प्रारता की, इनके उपर करपा करो, जो पेंचन इन्हें मिलती है, वो निर्वाह योग्य नहीं, कुटुम्ब में विद्धी हो रही है, कृपया और को अधायव पूर्ण होगी, इन्हें अपना ध्यान मेरी और आकरशिक कर, अधार्मिक तथा दुष्ट जनों की संगती से दूर रहना चाहिए, इन्हें सबसे दया और नमरता का परता और अंतक करण में मेरी उपासाना करनी चाहिए, यदि ये इस प्रकार अच्रन कर सकें, तो नित्यादन के अधिकारी हो जाएगी, अब सुनिये रोहिला की कता, ये कता, श्री साही बाबा के समस्त प्राणियों पर समान प्रेम की सूचक है, एक समय रोहिला जाती का एक मनुश्र शरीव में आई, वो उचापुरा, सुदृड एवं सुगठित शरीद कता, बाब श्री के अधिकांश लोग, खेतों में दिन भर काम करने के पश्चाथ, जब रात्री में घर लोटते, तो रोहिला की करकश, फुकारे उनका स्वालत करती थी, इस कारण उन्हें रात्री में विश्राम न मिलता था, जिससे वे अधिक कश्ट और असुईधा का अनुभव क कई दिनों तक तो वे मौन रहे, पर अन्तु जब कश्ट असहनियों हो बया, तब उन्होंने बाबा के समीब जाकर रोहिला को मना कर इस पत्पात को रोकने की प्रार्थने, बाबा ने उन लोगों की इस प्रार्थना पर ध्यान न दिया, इसके विपरित गाउवालों को आ परन्तु वो उसके कलमों के समक्ष उपस्तित होने का साहस करने में असमर्थ है, और इसी कारण वो शांती और सुप में हैं, यथार्थ में रोहिला की कोई पत्नी न थी, बाबा का संकेत केवल खुविचारों की ओर थी, अन्न विश्यों की अपेक्षा बाबा प्रार्थन और इश्याराधा को महद्व देते थे, अता उन्होंने रोहिला के पक्ष का समर्थन कर ग्राम वासियों को शांती पुर्वत थोड़े समय तक उत्पात सहन करने का परामर्श दिया, आईए, अब बाबा के मधुर अमृत उपदेश के बारे में सुनते, एक दिन दो पहर क आती के पश्चाद भक्त गण अपने खरों को लोड़ रहे, तब बाबा ने निम्नलिकित अति सुन्दर उपदेश दिया, तुम चाहे कहीं भी रख, जो इच्छा हो, सुकरो, परन्तु ये सदैवस परण रखो, कि जो कुछ तुम करते हो, वो सब मुझे ग्या रहे, मैं ह उत्पत्ति, स्थिती, वसाहार करता हूँ, मेरी भक्ति करने वालों को कोई हनी नहीं पहुंचा साथ, मेरे ध्यान की उपेक्षा करने वाला माया के पाच में खस जाता है, समस्त जन्तु, चीटियां, तथा दृश्वान, परिवर्तमान और स्थाई विश्वत मेरे ही स्व तुझे नोक्री मिल जाएगी, बाबा के इन वचनों का विचार मेरी मस्तिश्व में बार बार चक्कर काटने लगा, मुझे विचार आने लगा, क्या सच मुच, ऐसा घटित होगा, पविश्व की घटनाओं से सपष्ट है, कि बाबा के वचन सत्के निकले, और मुझे अल जैसे आलस, निद्रा, मन की चंचलता, वो इंद्रिया आसकती दूर कर और एक अचित खोप, अपना ध्यान बाबा की लीलाओं की ओर दें, और स्वाभाविक प्रेम निर्मान कर, वक्ति रहस्व को जाने, तथा अन्य साधनाओं में व्यर्था श्रमित नह, उन्हें के वल एक ही सुगम उपाय का पालन करना चाहिए, और वो है श्री साही लीलाओं का श्रवन, इससे उनका अज्यान नश्ट होकर, मोक्ष का द्वार खुल जाए, जिस प्रकार, अनिक स्थानों में भ्रमन करते हुए भी, लोभी पुरुष, अपने गड़े हुए धन के लिए सतक चिंतित रहता है, उसी प्रकार, श्री साही को अपने रिधे में धारण करो, अगले अध्याय में श्री साही बाबा के शिर्ली आगमन का वरणन होड़ा, यहां तीसरा अध्याय समामत होता है, श्री सद्गरू साही नाथार पणवस्पू, शुभम भवतू ओम साही बर्मात्मन नमाह ओम श्री साही नाथा यह नमाह अध्याय चार प्रारम, बाबा की अगमति और अशिर्वाद से अब हम चोथे अध्याय का श्रवन करेंगें। श्री गनेशाय नमाहा, श्री सरस्वत्य नमाहा, श्री गोभ्यो नमाहा, श्री खुलदय वताय नमाहा, श्री सीता रामचंद्रा भ्याम नमाहा, श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाहा इसमें श्री साही बाबा का शिरडी में प्रतम आगमन संतों का अवतार कार पवित्रतीर्थ शिरडी श्री साही बाबा का व्यक्तित गवली बुआ का अनुभव श्री विठल का प्रगट कोन शिर सागर कथा दाजगरों का प्रयाक्सना श्री साही बाबा का श्रीडी में प्रथम आग्मन तीन वाड़े इसके बारे में श्रवन करता हूँ संतों का अवतार कार भगवत गीता चौथा अध्याय साथ आठ में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब जब धर्म की हानी और अधर्म की वृद्धी होगी तब तब मैं अवतार धर्ण करता हूँ धर्मस्थापन तुष्टों का विनाश तथा साधू जनों के परित्रान के लिए मैं युग-युग में जन लेता हूँ साधू और संध भगवान के प्रतिनिधी स्वरूप हैं वे उपयुक्त समय पर प्रगट होकर अपनी कार्य प्रणाली द्वारा अपना अवतार कार्य पूर्ण करते हैं अर्थाथ जब प्रामण, ख्षत्रिय और वैश अपने करतम्यों से विमुक हो जाते हैं जब शूद्र उच्च जातियों के अधिकार चीनने लगते हैं जब धर्म के आचारियों का अनादर तथा निंदा होने लगती है जब लोग निशित दभोज्य पदार्थों और मदीरा आदी का सेवन करने लगते हैं जब धर्म की आड़ में निन्दित कार्य होने लगते हैं जब भिन भिन धर्माव लबी परस पर लड़ने लगते हैं जब प्रामण संध्यादी कर्म छोड़ देते हैं कर्मण पुर्षों को धर्मिक पुर्ट्यों में अरुची उत्पन्न हो जाती है जब योगी ध्यानादी कर्म करना छोड़ देते हैं और जब जन्व साधारन की ऐसी धारना हो जाती है कि केवल धन, संतान और स्त्रीही सर्वस्व है तथा इस प्रकार जब लोग सत्यमात से विचलित होकर अधप पतन की ओर अग्रसर होने लगते हैं तब संत प्रकट होकर अपने उपदेशों एवं आचरण के द्वारा धर्म की संस्थापना करते हैं वे समुद्र की जोती स्थम की तरह हमारा उचित मार्ग दर्शन तथा सत्यपत पर चलने को प्रेडित करते हैं इसी मार्ग पर अनेको संथ, निवर्टिना, यान देव, मुक्ता भाई, नाम देव, गोरा, गोनाई, एकना, तुकारा, नरहरी, नरसी भाई, सजन, कसाई, संवतामादी और रामदाज, तथा कई अन्य संथ, सत्यमार्ग का दिगदर्शन कराने के हेतु, भिन्न भिन्न उ नदी के तट, बड़े ही भागे शाजी हो, जिन पर अनेक संतों ने जन धारन किया, और अनेकों ने वहाँ आश्रे पर, ऐसे ही संतों में, श्री ज्यानेश्वर महराज प्रमुक्त, शिर्डी, एमदगर जिले के कोपर गाउं कालुका में, गोदावरे नदी पार करने के पश्चात मार्क सीधा शिर्डी को जागा है, आठ मिल चलने पर, जब आप निमगाओं कहुचेंगे, तो वहाँ से शिर्डी दुरुष्टी गोचर होने लगती है, कृष्णा नदी के तट पर, अन्य तीर्थस्थान, गांगापूर, नर्सियां वाडी और अउदुंबर के समान हीत, शिर्डी भी प्रसित्था तीर्था है, जिस प्रकार दामोजी ने मंगल वेडा को, जो कि पंधरकूर के समीप है, समर्थर आंदास ने सज्जंगड को, दत्तावतार श्री नर्सियां सरस्वती ने वाडी को पहुत्र किया, उसी प्रकार श्री साहिनात ने श् करिकर का अवलोकन करें था, उन्होंने इस भावसागर पर विजय प्राप्ट कर ली थी, इसे पार करना महान दुश्कर तथा कठिन है, शंति उनका अभूशन था, तथा वे ज्यान की साक्षात प्रतिमात थी, वैश्ण भत्त सदय वह वहां आश्रे पाते थे, दान वीरो शीषे के सदरुश उच्वल था, उनके श्रीमुक से सदय वह अमरत वर्शा फ़ती था, अमीर और गरीब उनके लिए दोनों एक समान थे, मान अपमान की उन्हें किंचत मात्र भी चिंटा न था, वे निर्भय होकर संभाशन करते, भाती-भाती के लोगों से मिल जुल कर नर्तकियों का अभिनाय तथा नृत्य देखते और गजल कबालियां भी सुनते थे, इतना सब करते हुए भी उनकी समाधी किंचत मात्र भी भंग न होती थे, अल्लह का नाम सदा उनके होटों पर था, जब दुनिया जाकती तो वे सोते और जब दुनिया सोती थे, तो वे एक स्थान पर निवास करते थे, परंतु विश्व के समस्त व्यवारों और व्यापारों का उन्हें भली भाती ज्यान थे, उनके दरबार का रंग ही निराला थे, वे प्रति दिन अने किवधन्तियां कहते थे, परंतु उनकी अखंड शांती किंचित मात्र भी विचलित न करते थे, वे विनमर दयालू तथा अभवान रहित थे, उन्होंने सब को सदा सुफ्ट ओंचाया, ऐसे थे श्री साई बाबा, जिनके श्री चर्णों का स्पर्ष का श्रडी पावन बन दे थे, उसका महत्व असाधारन हो गया, जिस प्रकार ग्यानेश्वर ने आलंदी औ और एकनात ने पैठन का उत्थान किया, वही गती श्री साई बाबादवारा श्रीडी को प्राप्ट कोई थी, श्रीडी के फूल, पत्ते, कंकर और पत्थर भी धन्या है, जिने श्री साई चर्णाम बुजों का किम्बन तथा उनकी चर्णरज मस्तक पर धारन करने का स्व भाग्य प्राप्ट कुआ, भक्तगन को श्रीडी एक दूसरा पंदर पूर, जगनात पूरी, द्वारका, बनारस, महाकालेश्वर, तथा कोकर्ण महाबलेश्वर बन दे, श्री साई का दर्शन करना ही भक्तों का वेदमन्कृत, जिसके परणाम स्वरुप, आसक्ति घट् और आत्मदर्शन का पत सुगम होता था, उनका श्रीडर्शन ही योगसाधन था, और उनके वारतालाब करने से समस्त पाप नश्ट हो जाता, उनका पादसेवन करना ही प्रिवेणी स्नान के समान था, तथा चरणामृत्पान करने मातर से ही समस्त इच्छाओं की तृप्त प्रम्म थे वे छन्नों से परे रहते तथा कभी निराश वहताश नहीं हो देते वे सदा आत्मस्थित चैतन्य घ्रन तथा आनन की मंगल मूती थे कहने को तो शिरी उनका मुक्त केंद रते परंतु उनका कार्यक्षेतर, पंजाब, कलकता, उत्तरी भारत, गुजराड, ढाका और कौकंट तक विस्तर श्री साही बाबा की किर्ती दिन परती दिन चहूं और फैलने लगी और जगे जगे से दर्शनार था आकर उनके भग ये कोई अतिश्य उक्ती नहीं है, दिखी, एक भक्त ने यही अनुभव पाया, अब हम उनके बारे में बात करते हैं, गुली गुवाद, लगबग 95 वर्ष के वयवरुद भक, जिनका नाम गुली गुवाद, पंधरी के एक वारकरी थी, वे 8 मास पंधर गुर, तथा 4 मास आशाड से कार्तिक तक, गंगा तक पर निवास करते हैं, सामान धोने के लिए वे गधे को अपने पास रखते हैं, और एक शिष्य भी सदैवर उनके साथ रहका था, वे प्रतिवर्ष, वारी लेकर पंधर पुर जाते हैं, और लोटते समय, श्री बाबा के दर्शनार्त श इनों के नाथ हैं, गौली बाबा, श्री विठोबा के परमभक्त थे, उन्होंने अने एक बार पंधरी की याक्रा की तथा प्रत्यक्षानुभव किया, कि श्री साही बाबा सच्मुच ही पंधरी नाथ हैं, विठल स्वयम प्रगट को है, श्री साही बाबा की इश्वर च श्री साही बाबा से कहा, आपके आग्या मुझे शिरोधारिया है, परन्तु इस बात का आश्वासन मिलना चाहिए कि श्री साही बाबा ने अपना रजैस पर्ष करते हुए कहा, कि विठल अवश्व प्रगट हुए, परन्तु साती भक्तों में श्रथा और तीवर उक्सकत का होना भी अनिवारिया है, हाकुरनात की डंक पुरी, विठल की पंधरी, रंचोड की त्वार का यही तो है, किसी को दूर जाने के आवश्व प्रगट हो जाए, क्या विठल कहीं बाहर से आएंगे, वे तो यहीं वे आजमान है, जब भक्तों में प्रेम और भक्ति का स्त जब जान करने को बैठे, तो उन्हें विठल के दर्शन हुए, दो पहर के समय, जब वे बाबा के दर्शनार मस्ज nope, तो बाबा ने उनसे पूछा, क्यों, विठल पार्टी आये थे हना, क्या तुम्हें उनके दर्शन हुए, वे बहुत चंचल हे, उनको त्रिझा से पकड यदि थोड़ी भी असावधानी की तो वे बचकर निकल जाएंगे। श्री भी भी देव ने अपने अनुसंधान के द्वारा ये प्रमानित कर दिया है कि शिर्डी पंधरपुर की परिधी में आती है। चतुरवर्णाम अपिवर्गानाम यत्रद्वारानि सर्वतह अतोद्वारावतीत युक्ता विद्वद्भिस्तत्ववादिभे। अर्थ जो स्थान चार वर्णों के लोगों को धर्म अर्थ, काम और मौक्ष के लिए सुलब दर्शनिक लोग उसे द्वारका के नाम से कुकारते हैं। शिर्डी में बाबा की मस्जिद केवल चार वर्णों के लिए ही नहीं, अपितु, तलित, अस्पृष्ष और भागोजी शिंदे जैसे पोड़ी आदी सब के लिए खुली थी, अतक शिर्डी को द्वारका कैना ही सर्वतह उचितितितितिति अब हम सुनते हैं श्री विठल पूजन में बाबा को कितनी रूचि थी, ये भगवंतराव शिर सागत की कथा से सपश्ट, भगवंतराव के पिता विठोबा के परंधा थी जो प्रतिवर्ष पंधरपूर को वारी लेकर जाते थे, उनके घर में विठोबा की एक मूर्ती थी, जिसकी वे नि शिर से पिते ही कहने लगे कि इनके पिता मेरे परंध्र थे, इसी कारण मैंने इनहें यहां बुलाया, इन्होंने कभी नईवेध्यारपन नहीं किया तथा मुझे और विठोबा को भूखो मारा, इसलिए मैंने इनहें यहां आने को प्रिदित किया, अब मैं इन्हें हठ़ दास गणु का प्रयाग स्ना, गंगा और यमना नदी के संगम पर प्रयाग प्रसित्य पवित्र इर्थ स्नान, हिंदों की ऐसी भावना है कि वहां स्नानादी करने से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं, इसी कारण प्रत्यक पर्पर सहस्त्रो भक्त गण वहां जाते हैं और स करने का निश्चे की इस विचार से वे बाबा से आग्या लेने उनके पास गए बाबा ने कहा कि इतनी दूर व्यर्थ भटकने की यावर्शक्ता है अपना प्रयाद तो यहीं है मुझ पर विश्वास करें आश्चे लिए महान आश्चे लिए जैसे ही दाजगणों बाबा के चरणों पर नतुख है तो बाबा के चरणों से गंगा यमना की धारा वेक से प्रवाहित होने लगी यह चमतकार देखकर दाजगणों का प्रेम और भक्ति उमड़ पड़ी आँखों से अश्वों की धारा बहने लगी उन्हें कुछ अंतस्पूर्टी हुई और उनके बहुत च्छानबीन की गई बाबा से तथा अन्य लोगों से भी इस विशए में उच्टाच की गई पर उनको कोई संतोष परत उत्तर अथ्वा सूत्र हाथ न लग सकता यतारत में हम लोग इस विशए में सरवता अनभिक्या है नामदेव और कबिरदाश जी का जन्न अन् बन में भी था वे शिर्डी में नीम व्रिक्ष के तले 16 वर्ष की तरुनावस्था में स्वयम भक्तों के कल्यानात्त प्रगट वे थे उस समय भी पूर्ण ब्रह्म ज्यानी प्रतीत होते थे स्वपन में भी उनको किसी लोग की पदात की इच्छा नहीं थी उन्होंने माया के नीचे समाधी में लीन दिखाई पाथ सर्दी वर गर्मी की उन्हें किंचित मात्र भी जिंताना था उन्हें इतनी अल्प आयू में इस प्रकार कठिन तपस्या करते देखकर लोगों को महान आश्चरियों थे दिन में वे किसी की भेंट नहीं करते थे और रात्री में न इम रिक्ष के नीचे बैठे रहते थे और किसी के द्वार पर मुन जाते थे यत्यपी वे देखने में युवक पतीत होते थे परंदु उनका आचरण महात्माओं के सद्रिष्ट वे जात और वैराग्य की साक्षात प्रतिमा थे एक बाद एक आश्चरिय जनक खतना थे ए इनका कहां से आगमन हुआ है भगवान खंडवा ने एक कुदाली बंगवाई और एक निर्दिष्ट स्थान पर खोदने का संकेत गिया जब वो स्थान पूरन रूप से खोदा गया तो वहां एक पत्थर के नीचे एटे पाई गई गई पत्थर को हटाते ही एक द्वार द पस्या की है तब लोग योग से प्रश्ण करने लगे परन्तु उसने ये कहकर बात काल दी कि ये मेरे गुर्देव की पवित्र भुमी है अतयव मेरा पुझ्ज स्थान है तब लोगों ने उस दर्वाजे को पुर्ववद बन कर दिया जिस प्रकार अश्वत्त तथा अधी स्थान मान कर सदयव नमन किया करते थे तीन वाड़े के बारे में जानमा चाहेंगे तो वो सुनो नीम वरिक्ष के आसपास की भुमी श्री हरी विनायक साठे ने मोल ले ले और उस स्थान पर एक विशाल भुवन का निर्मान किया जिसका नाम साठे वाड़ा रखा बाहर से आने वाले यात्रियों के लिए वो वाड़ा ही एकमात्र विश्राम स्थान थी जहां सदयव भीड रहा करती थी निम वरिक्ष के नीचे चारो और चबुतरा बांदा गया सीडियों के नीचे द्रक्षिन की और एक छोटा सा मंदिर है जहां भक्त लोग चबुतरे तथा जीर्न शीर्न स्थिती में था तथा इसके जिर्नोत्धार की नितांत अवश्रक्ता थी जो संस्थान द्वारा पूर्ण कर दी गई खुछ समय के पश्चार एक दूसरे वाड़े का निर्मान हुआ जिसका नाम दिक्षित वाड़ा रखा गया काका साहिब दिक्षित जब इंगलन में थे तब वहाँ उन्हें इसी दुरगटना से पैर में चोट आ दे थे उन्होंने अनेक उप्चाट किया परंतो पैर अच्छा नहों से नाना से चांदूर करने उन्हें बाबा की कृपा प्राप्ट करने का परामर्श दिया इसलिए उन्होंने 1909 में बाब बाबा से पैर के बदले अपने मन की पंगुटा दूर करने की प्राप्त नहीं बाबा के दर्शन से उन्हें इतना सुक प्राप्ट हुआ खियो अनीग दो विशेश भटनाय पहले श्री दादा से ठपर्ड़े को घर वापस लोटने की अनुमती प्राप्त हो गई और दूसरी चावडी में रात्री को आरती आरंभ हो गए। कुछ समय में वाड़ा संपूर्ण रूप से बन गया और राम नुमी 1911 के शुब अउसर पर उसका यथा विदी उत्खाटत कर दिया गया। इसके बाद एक और वाड़ा मानो एक शाही भवन नाकूर्ट के प्रसित श्रिमंत बूटी ने बनवाए। इस भवन के दिर्मान में बहुत धनराशी लगाई दे। उनकी समझत निधी सार्थक हो गए। क्योंकि बाबा का शरीर अब वहीं विश्रांकी पा रहा है। और फि इन तीन वाड़ों का निर्मान हो गया। इन सब में साठे वाड़ा पुर्वकाल में बहुत ही उप्योगी थी। बगीचे की कथा, वामन तात्या की साहता से स्वयम बगीचे की देखभा, शिर्डी से श्री साई बाबा की अस्थाई अनुपस्तिती तथा, चान पाटिल क चौधा समाथ हो गया। श्री सद्गुरू साई नाथार पनमस्तु शुभम भवदु। श्री साई शरणम मामा। ओम श्री साई नाथाय नमाह। अध्या पांच प्रारम। बाबा की अनुपती और आशिरवात से अब हम अध्या पांच का श्रवन करें। श्री गनेशाय नमाह। श्री सरस्वत्य नमाह। श्री गोप्यो नमाह। श्री कुलदय वताय नमाह। श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमाह। श्री सद्गुरू साई नाथाय नमाह। इस अध्याय में चान पाटिल की बारात के साथ श्री साई बाबा का पुना आगब अभिनन्दन तथा श्री साई शक्त से संबोध हो अन्य संतों से भेट वेश भूशा वनित्य कारिक्रम पादुकाओं की कथा मुहित दिन के साथ पुष्टी मुहित दिन का जीवन परिवर्वन जलका तेल में रूपान करें मिध्या गुरु जोहर इन कथाओं का श्रवन करें जैसा गत अध्य में कहा गया है मैं अब श्री साई बाबा के शिर्डी से अंतरधान होने के पस्टाथ उनका शिर्डी में पुना किस प्रकार आगवन हुआ इसका वर्णन करूँगा अब सुनते हैं चांद पाटिल की बारात के साथ पुना बाबा का आगवन जिला अवरंगाबाद निजाम स्टेट के धूप गाव में चांद पाटिल नामक एक धनवान मुस्लिम रहते थे जब वे अवरंगाबाद को जा रहे थे तो मार्ग में उनकी खोड़ी खोगई दो मास तक उन्होंने उसकी खोज में खोर परिश्रम किया और हम तो उसका कहीं पताने चल सका अन्त में वे निराश होकर उसकी जीन को पीट पर लगए अवरंगाबाद को लॉट रहे थे तब लगब चौदा मिल चलने के पश्चार उन्होंने एक आमर व्रिक्ष के नीचे एक फकीर को चिलम तयार करके देखा जिसके सिर पर एक टोपी, तन पर कफनी और पास में एक सक्का था फकीर के बुलाने पर चांग पाटिल उनके पास पहुंचे जीन देखते ही फकीर ने पूछा ये जीन कैसी की? चांग पाटिल ने निराशा के स्वर में कहा क्या कहूं, मेरी एक घोड़ी थी, वो खो गई है और ये उसी की जीन है फकीर बोले, थोड़ा नाले की और भी तो ढूंडो चांग पाटिल नाले के समीब गए, तो अपनी घोड़ी को वहाँ चर्थे देखकर, उन्हें महान आश्चर ये हुआ उन्हेंने सोचा कि फकीर कोई सामान ये बेखती नहीं, वरन कोई उच्च कोटी का मानव डिखाई पड़ता है घोड़ी को साथ लेकर जब बे फकीर के पास लौड़ कर आया, तबकर चिलम भरकर कैयार भूच चुकी थी किबल दो वस्तों की और आवश्च पर रह गए थी, एक तो चिलम चलगाने के लिए अगनी, और दूसरा साथी को बीरा करने के लिए जल, फकीर ने अपना चम्टा भूमे में भुसेड़ कर उपर पुचा, तो उसके साथ ही एक प्रजवलित अंगारा बाहर निकला, और व प्रकार सब प्रबंद कर फकीर ने चिलंपी और ततपश्चत चानपाटिल को भी दी ती, ये सब चम्टार देखकर चानपाटिल को बड़ा विस्मय हुआ, चानपाटिल ने फ़तीर से अपने घर चलने का आगरह दिया, दूसरे दिन चानपाटिल के साथ फकीर उनके घर ला गया और वहां कुछ समय तक रहा, पाटिल धूब गाउ का अधिकारी थी, उसके घर पर अपने साले के लड़के का विवाह होने वाला थी, और बारात शिरडी को जाने वाली थी, इसलिए चानपाटिल शिरडी को प्रस्थान करने का पूर्ण प्रबंद करने लगा, फ श्रवन करते हैं फकीर को साही नाम कैसे प्राप्ट हुआ, जब बारात शिरडी में पहुंची, तो खंडवा के मंदिर के समीर महलसापती के खेत में एक ब्रिक्ष के नीचे खेराई गई, खंडवा के मंदिर के सामने ही, सब बैल गाड़ियां खोल दी गई, और बारात के सब लोग एक-एक करके नीचे उतरने लगए, तरुन फकीर को उतरते देख महलसापती ने कहा, आओ साही, कहकर उनका अभिनन्दन किया, तथा अन्य उपस्तित लोगों ने भी साही शब्द से ही समोधन कर उनका आदर किया, इसके पश्टा वे साही नाम से ही प्रसित हो ग बाबा को वे बहुत प्रीयत थे, वे उनके साथ कभी हनमान मंदिर में और कभी चावडी में रहते थे, कुछ समय के पश्टा जानकी दास नाम के एक संथ का भी शिरडी में आगमन हुआ, अब बाबा जानकी दास से वारतालाब करने में अपना बहुत सा समय व्यक्तित करन जब प्रतमबार उन्होंने श्री साई बाबा को बगीचा सींचने के लिए पानी ढोते देखा तो उन्हें बड़ा आचमबा हुआ, वे इस पश्ट शब्दों में कहने लगे कि शिर्डी परम भग्यशालिनी है, जहां एक अमूल यहीरा, जिने तुम इस प्रकार परिश् जो कुछ शिर्डी निवासियों के साथ शिर्डी पधारे, उन्होंने भी इस पश्ट कहा, कि यद्यपी बाई यद्रिष्टी से ये साधरन वक्ती जैसे प्रतीत होते हैं, परंतु ये सच मुछ और साधरन वक्ती है, इसका तुम लोगों को भविश्य में अनुभव होग ऐसा कहकर वे यवला लोड गया, ये उस समय की बात है जब शिर्डी बहुत ही साधरन साकानों था, और साई बाबा छोटी उम्र गेते हैं, अब श्रवन करते हैं, बाबा का दहन से हैं, वह नित्य परक्रम के बारे हैं, तरुन अवस्था में श्री बाबा ने अपने केश क वे उन्हें स्वच्छ करके उत्तम भमी देकर लगा देते और स्वयम ही सीचते थे, वामन ताट्या नाम के एक बड़ नित्य परती दो मिट्टी के घड़े दिया करते थे, इन घड़ों द्वारा बाबा स्वयम ही पौधों में पानी डाला करते थे, वे स्वयम कुएं से पानी खीचते और संध्या समय घड़ों को निम ब्रिक्ष के नीचे रखते थे, जैसे ही घड़े वहां रखते थे, वैसे ही वे फूट जाया करते थे, क्योंकि वे बिना तपाय और कच्छी मिट्टी के बने रहते थे, दूसरे दिन ताट्या उन्हें फिर दो नए घड़ अब श्रवन कीजिए, नीम ब्रिक्ष के नीचे पादुकाओं की करते थे, श्री अक्कलकोट महराज के एक फक्त, जिनका नाम भाई कृष्ण जी अली बात कर था, उनके चित्र का नित्त प्रती पूज़त या प्रते थे, एक समय उन्होंने अक्कलकोट जाकर महराज की प पारेक्रम में परिवर्तन कर शिर्डी आकर श्री साई बाबा की पूजा गा, वे आननकुरवक शिर्डी में च्छ मास रहे, और इस वपन की स्मृति स्वरूप उन्होंने पादुकाएं बनवाई, शक्समवत 1834 में, श्रावन में शुबदिन देखकर नीम ब्रिक्ष के न नायक को सौपा गया, श्रवन करते हैं कथा का पूर्ण विवरन, ठाने के सेवा निम्वत मामलदार श्री बीवी देव, जो श्री साई बाबा के परमभग थे, उन्होंने सगुन मेरू नायक और गोविन कमलाकर दिक्षित से इस विशे में पूछता जी, पादुकाओं का पूर्ण विवरन, श्री साही लिला भाग ज्यारा, संख्या एक, प्रिश्ट पच्चीस में प्रकाशित हुआ है, जो निम्न लिखनी थे, शक्त 1834, सन 1912 में, बंबई के एक फक्त, टॉक्टर रामराव कोठारे, बाबा के दर्शनार शिर्डी आये, उनका कमपाउंडर औ और भाई की सगुन मेरून नायत, तथा जी के दिक्षित से घनिष्ट दोस्ती हो गई, अन्या विशेयों पर चाचा करते समय, इन लोगों को विचार आया कि, श्री साही बाबा के शिर्डी में प्रस्म आदुबन तथा पवित्र नीम ब्रिक्ष के नीचे, निवास करने क अईतियासी क्मिती के उपलक्ष में, क्यों न पादुकाएं स्थापन की जाए, जब पादुकाओं के निर्मान पर विचार विमर्ष होने लगा, तब धाई के मित्र कंपाउंडर ने कहा, कि यदि ये बात मेरे स्वामी कोठारे को विदित हो जाए, तो वे इस कार्य में निमित अतिसुन्दर पादुकाएं बनवा दें, ये प्रस्तावसत को मान्य हुआ, और डॉक्टर कोठारे को इसकी सूचना दी गई, उन्होंने शिर्डिया कर पादुकाओं की रूप रेखा बनाई, तथा इस विशय में, उपासनी महराज से भी हंडवा के मंदिर में भ साथ, सुधास्क्राविणम, तिक्टम, अप्यप्रियम्तम, तरुम कल्प प्रिक्षाधिकम, साधयंतम, नमामीश्वरम, सद्गुरू, साइना, अर्थाथ, मैं भगवान साइना को नमन करता हूँ, जिनका सानित दिपाकत, नीम रिक्ष कटू, तथा अप्रिय होते हुए और कंपाउंडर के हाथों शिर्डी भेज दी गई, बाबा की आग्या नुसार, इसकी स्थापना श्रावन की पुर्णिमा के दिन की गई, इस दिन प्रातक काल ग्यारा बजे, जी के दिक्षित, उन्हें अपने मस्तक पर भारन कर, खंडोबा के मंदिर से समारो, और धूम स्थापना के निमित्त दे गिए, स्थापना में कुल सो रुपे गयव हुए, जिनमें पचत्तर रुपे चंदे द्वारा एकत्रित हुए, प्रथम पांच वर्षोतर, डॉक्टर टोठारे, दीपत के निमें, दो रुपे मासिक भेजते रहे, उन्होंने पदुकाओं के च अक्तल कोट जाते हुए, वे शक समवच 1834 में पादुका स्थापन के शुब आउसर पर शिर्डी आये, और दर्शन करने के पश्टाथ, जब उन्होंने बाबा से अक्तल कोट प्रस्थान करने की आग्या मांगी, तब बाबा कहने लगे, अरे, अक्तल कोट में क्या है, इन सब बातों का विवरण हेमाडपन को विदित नहीं था, अन्य था, वे श्री साई सच चरितर में लिखना कभी नहीं बूलते है, मोहिद दिन तंबुली के साथ खुष्टी और उसका जीवन परिवर्तन आये, श्रवन कर दिया, श्रडी में एक वैलवान था, जिसका ना असन तथा शयन के लिए काट अटुपडा काम में लागे थे, इस प्रकार पटे पुराने चिपड़े पहन कर वे बहुत अंतुष्ट प्रतीत होते थे, वे सदे वे यही तहा करते थे कि गरीबी अवल बादशाही, अमीर इसे लाग सवाई, गरीबों का अल्ला भाई, गं वो संसार छोड आत्म अनुभूती की ओर चुप गया, पुन तानबे के समीप एक मट स्थापन कर अपने शिश्यों सहीद महा रहने लगा, श्री साइबाबा लोगों से न मिलते और नहीं वारतालाब करते थे, जब कोई उनसे कुछ प्रश्ण करता, तो वे केवल इतना ही उत्तर देते थे, दिन के समय वे नीम ब्रिक्स के नीचे विराजमान रहते थे, कभी-कभी वे गाउं की मेड़ पर नाले के गिनारे एक बबल ब्रिक्स की छाया में भी बैठे रहते थे, और संध्या को अपनी इच्छा नुसार कहीं भी वायू सेवन को निकल जाया करते नीम गाउं में वे बहुदा बाला साहब डेंगले के घर जाया करते थे, बाबा श्री बाला साहब को बहुत प्यार करते थे, उनके छोटे बाही जिसका नाम नाना साहब था, उनके द्वित्य विवाह करने पर भी उनको कोई संतान नह था, बाला साहब ने नाना साहब को दर्शनार्थ शिर्डी भी दा कुछ समय पश्टात उनकी श्रीक रपासे नाना साथ के यहां एक उत्र रत्न हो इसी समय से बाबा के दर्शनार्थ लोगों का अधिक संख्या में आना प्राडम हो गया तथा उनकी कीर्थी भी दूर दूर तक खैलने ले अहमद नगर में भी उनकी अधिक प्रस्थी हो गया तभी से नाना साथ जांदोर कर केशल की दंबर तथा अन्यकई भक्तों का शिर्डी में आगमन होने बाबा दिन भर अपने भक्तों से खिरे रहते हैं और रात्ती में जीरन शिरन मस्जिद में शयन कपते थे इस समय बाबा के पास कुल सामगरी, चिलम, तमाकू, एक टमरे, एक लंबी कफनी, सिर्के चारो और लपटने का कपड़ा और एक सटका जिसे वे सदा अपने पास रखते थे सिर्फर सफेद कपड़े का एक टुकड़ा वे सदा इस परकार बांगते थे कि उसका एक छोर बाई कान पर से पीट पर गिरता हुआ, ऐसा परतीत होता था मानो बालों का जूड़ा हो, हफ्तों तक वे इन्हें स्वच नहीं करते थे पैर में कोई जूता या तप्कल भी नहीं पैल देते केवल एक टाक का टुकड़ा ही अधिकांच दिन में उनके आसन का काम देता थे वे एक कौपीन धरन करते और सद्धी से बचने के लिए दक्षिन मुखोद धूनी से तब देते वे एक धूनी में लकड़ी के टुकड़े डाला करते थे तथा अपना अहम इच्छाओं और समस्त विशय आसक्तियों की उसमें आहुती दिया करते थे वे अल्ला मालिक का सदा उच्छारण किया करते थे जिस मस्जिद में बेपधरे थे उसमें केवल दो कमरों के बराबर लंबी जगे थी और यहीं सब्भक उनके दर्शन करते थे 1912 के पश्चात कुछ परिवर्तन हुआ पुरानी मस्जिद का जिरनोधार हो गया और उसमें एक फर्श भी बनाया गया मस्जिद में निवास करने के पूरू बाबा दीर के काल तक तक तक्यामें वे पैरों में धुंगरू बांकर प्रेम विबल होकर सुन्दर निवत्य वगायन भी करते थे अब श्रवन करते हैं जल का तेल में परिवर्तन कैसे था बाबा को प्रकाश से बड़ा अनुराग था वे संध्या समय दुकांदारों से विख्षा में तेल मांग लेते थे तथा दीप मालाओं से मस्जित को सजा कर रातरी भायर दीपक जलाया करते थे ये क्रम कुछ दिनों तक ही किसी प्रकाट ठता रहा अब बनिया तंग आ गए और उन्होंने संगठित होकर निष्टे किया कि आज कोई उन्हें तेल की बीच्छा न नत नित्या नियमानुसार जब बाबा तेल मंगने पहुँचे तो प्रतेक स्थान पर उन्हा नकारात्मत उत्तर से स्वागत हुआ इसी से कुछ कहे बिना बाबा मस्जित को लोट आया और सुखी बाकियां दियों में डाल बनियों तो बड़े उत्सुक होकर उन पर रिष्टी जमाय हुए थे बाबा ने टमरेल उठाया जिसमें बिल्कुल थोड़ा सा तेल था उन्होंने उसमें पानी मिलाया और वो तेल में से जल बे पी गए उन्होंने उसे पना टिन पाट में उगल दिया और वही तेलिया पानी दियों में डालकर उन्हें जला दिया उच्छुबनियों ने जब दीपकों को कुर्ववत रात्री भर जलते देखा तब उन्हें अपने किये पर बात दुख हुआ और उन्हें बाबा से एक ख्षमा याचना की बाबा ने उन्हें ख्षमा कर भुश्य में सत्विवार रखने के लिए सावधान किया अब श्रवन करते हैं मिध्या गुरू जोहर अली उपर युक्त वरनित कुष्टी के पांच साल पश्चा था जोहर अली नाम के एक फकीर अपने शिश्चों के साथ रहता है वे वीरभत्र मंदिर के समीप एक मकान में रहने लगा फकीर विद्वान की आयते हैं उसे कंठस ततलते हैं उसका कंठ मधुर था गाहों के बहुत से धार्मिक और शधालु जन उसके पास आने जाने लगा और उसका यतायों के आदर होने लगा लोगों से आर्फिक साहता तराप कर उसने वीरभत्र मंदिर के पास एक इदगाह बनाने का निश्चे के इस विशए को लेकर फुछ छगड़ा हो जिसके फिलसरूप जोहर अली रहता छोड़ शिर्डी आया और बाबा के साथ मस्जिद में निवास करने लगा उसने अपनी मधरवानी से लोगों के म पूर्ण परिच्ट था इतने पर भी बाबा ने कभी उसका अनादर नहीं किया और पूर्ण लगन से अपना कर्तर निभाते रहे और उसकी अनेक रकार से सेवा थी वे दोनों कभी-कभी शिर्डी भी आया करते थे परंतुमुत्य निवास रहता में ही था श्री बाबा के पूर्ण को उनका दूर रहता में रहना अच्छा नहीं लगता था इसलिए वे सब मिलकर बाबा को शिर्डी वापस लाने के लिए गये इन लोगों की इदगाह के समीब बाबा से भेंट हुई और उन्हें अपने आगमनता हेतु बताया बाबा ने उन लोगों को समझाया क कि फकीर के आने के पूरव ही आप लोग शिर्डी लौट गया इस प्रकार वारताला पो ही रहा था कि इतने में फकीर आपा हो इस प्रकार अपने शिर्डी को महां से ले जाने का कूप रहत न करते देखकर वे बहुत ही क्रोधित हुए कुछ वार्विवात के पश्छा चांड पाटिल की बारात के साथ जब बाबाश शिर्डी में आये थे उससे बारा वर्ष पूरवप, देविदास लगबग दस या गयरा वर्ष के आवस्था में शिर्डी आये थे और हनुमान मंदिर में रहते थे देविदास, सुडोल, सुद्र आक्रती तथा तिक विवाद में जोहर अली बुरी तरह पराजित हुआ और श्रीडी छोड वैजाफूर को भाग गया वो अनेक वर्षों के पस्टाद श्रीडी आया और श्री साई बाबा के चरण बंदना था उसका ये भ्रहम की वो स्वयन गुरू था और श्री साई बाबा उनके शिश अब दूर हो चुका था श्री साई बाबा उसे गुरू समान ही आदर करते थे उसका स्मरण कर उसे बहुत वश्चापता हुआ इस प्रकार श्री साही बबा ने अपने प्रत्यक्ष आचरण से आदर्श उपस्थित किया कि एहंकार से किस प्रकार छुकारा पातल शिष्ष के कतव्यों का पालूं कर किस तरह आत्मानु भव की और अग्रसर होना चाहिए ओपर वरनित कता महलसापती के कतना नुसार है अगले अध्याय में राम नुमिका प्योहार मस्जित की पूर्व हालत एवं पश्थार उसके जिर्नों धार इत्यादिका वरनन होगा यहां अध्याय पांच समाप्त होता है श्री सद्गरू साइनाथा अल्ग नमस्तु शुभंभवतु ओम श्री साइनाथाय नमानु अध्या छे प्रारम। बाबा की अनुमती और आशिरवाद लेकर अब हम अध्याय छे का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाहा, श्री सरस्वत्य नमाहा, श्री गुरोभ्यो नमाहा, श्री कुलदय वताय नमाहा, श्री सीता रामचंद्राभ्याम नमाहा, श्री सद्गुरु साईनाथाय नमाहा इस अध्याय में राम नौमी उत्सव मस्जिद का जिर्णों था गुरू के कर्स पर्ष की महिमा चंदन समारोः उर्ष और राम नौमी का समनवे मस्जिद का जिर्णों था गुरू के कर्स पर्ष के गुन इसका वरनन किया गया है जब सद्गुरु ही नाव के खिवया हैं तो वे निश्चही कुशलता तथा सरलता पुरवक इस भवसागर के पार उतार देंगे सद्गुरु शप्त का उचारण कते ही मुझे श्री साही की स्पृति आ रही ऐसा प्रतीत होता है मानो वे स्वयम मेरे सामने खड़े हैं और मेरे मस्तक पर उदी लगा रहे हैं देखो देखो वे आप अपना वरदहस्त उठा कर मेरे मस्तक पर रख रहे हैं अब मेरा रिदय आनन से भर गया है मेरे नेत्रों से प्रेमा शुरू बह रहे हैं सद्गुरु के कर्षपर्श की शक्ति महान आश्चरय जनध है लिंग यही सूक्ष्म शरीर जो संसार को भस्षप करने वाली अगणी से भी नश्द नहीं होता हैं वो गुरु के कर्षपर्श से पलभर में ही नश्द हो जाता है अनिये जन्वों के समस्थ पाक नश्द हो ज आँखों में अशुधारा प्रवाहित होने लगती है और जब प्रदय भाउँ से भर जाता है तब सोहं भाव की चाक्रती होकर आत्मान भाव के आनन का आभास होने लगता है मैं और तू का फेद याने द्वाइत किफाव नश्ट हो जाता है और तर क्षण की ब्रह्मा के साथ अभिनता प्राप्त हो जाती है जब मैं धार्मिक ग्रंतों का पठन करता हूं तो क्षण क्षण में सद्गुरु की स्मृति हो आती है बाबा राम या क्रिष्ण का रूप धारण कर मेरे सामने खड़े हो जाते हैं और स्वयम अपनी जीवन कथा मुझे सुनाने लगते हैं अर्था जब मैं भागवत का श्रवन करता हूं तब बाबा श्री क्रिष्ण का स्वरूप धारण कर लेते हैं और तब मुझे ऐसा प्रतीत होने लगता है कि वे कि वे ही भागवत या भक्तों के कल्यानार्थ उद्धव विता सुना रहें। जब कभी भी मैं किसी से वार्थाला किया करता हूँ तो मैं बाबा की कथाओं को ध्यान मिलाता हूँ जिससे उनका उपयुक्त अर्थ समझने में सखल हो सकूँ तब एक शब या वाक्त की रचना भी नहीं कर पाता हूँ जब वे स्वयम खृपा कर मुझसे लिखवाने लगत जो बाबा को नमन कर अनन्य भाव से उनकी शरण जाता है उसे फिर कोई साधना करने के आवश्यक्ता नहीं है धर्म, अर्क, काम और मोक्ष उसे सहजी प्राप्त हो जाते है इश्वर के पास पहुंचने के चार मार्थ कर्म, ज्यान, योग और भक्ती इन सब में भक्ती मार अधिक कंटका कीरन गड़ों और खाईयों से परिपूरन परंतु यदि सद्गरू पर विश्वास कर गड़ों और खाईयों से बचते और पदानों करमन करते हुए सीधे अगरसर होते जाओगे तो तुम अपने धेय, अर्थार, इश्वर तक आसानी से पहुंच जाओगे श्री साही बबा ने निश्यात्मक स्वर में कहा है कि स्वयम ब्रम्ह और उनकी विश्वतो उत्पत्ति, रक्षन और लाय करने आदी की भिन्न भिन्न शक्तियों के पुर्थकत्व में भी एकत्व इसे ही गरंत कारों ने दर्शाया, भक्तों के कल्लानार्थ श्री साही उपासक हैं, उनके कल्लानार्थ में सदय वच्चिंतित रहता हूँ, कृष्ण भगवान ने भी गीता में यही समझाया, इसलिए भोजन तथा वस्त के लिए अधिक चिंता ना करो, यदि कुछ मांगने की अभिलाशा है तो इश्वर को ही मांग, सांसारिक मान, वो आख से आकरशितन, सदय वर मेरे समरण में मन लगाए रखो, ताकि वो देह संपत्तिव अईश्वर्य की और प्रवृत्तन, तब चित स्थिर, शांत, वनिर्भय हो जाएगा, इस प्रकार की मनस्थिती प्राप्त होना इस बात का पतीक है, कि वो सूसंगती में, यदि चित की चंचलता नश्क नव हुई, तो उसे एकाग्द नहीं किया जासा, बाबा के उपयुक्ते शब्दों को उध्रुत कर, गरंथकार श्रीडी के रामनोमी उच्छव का वर्ण करता है, श्रीडी में मनाये जाने वाले उच्छवों में, रामनोमी अधिक धूमधाम से मनाई जाती है, अताएव इस उस्थव का पूर्ण विवरण, जैसा कि साही लिला पत्रिका 1925 के प्रिष्ट, 197 पर प्रकाशित खुआ था, यहां संशेप में दिया जाता है, प्रारम रख, कोपर गाउ में श्री गोपाल राव गुण नाम के एक इंस्पर्टर थे, वे बाबा के परमभग थे, उनकी तीन स्क्रिया थी, परन्तु एक के भी संतान नत्र, श्री साही बाबा की कृपा से उन्हें एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, इस सर्ष के उपलक्ष में सन 1897 में उन्हें विचार आया, कि श्री में मेला अथ्वा उर्ष भरवाना चाहिए, उन् उन्हें बाबा की भी स्विक्रूती और आश्वासन प्राप्त हो गया, उर्ष भरने के लिए सरकारी आग्या आवश्क थी, इसलिए एक प्राथना पत्र कलेक्टर के पास भेजा गया, परन्तु ग्राम कुलकरणी याने पटवारी के आपत्ती उठाने के कारण उन्होंने ऐसी आग्या दी, अर्थात उर्ष वो राम नौमी के उत्समों का एकी करण का था हिंदू मुस्लिम एक्ता, जो भविश्यकी घटनाओं से ही स्पष्ट है कि ये धेय पूर्न सफल हो, प्रथम बाधा तो किसी परकार हल हुई, अब द्वितिया तखनाई जल के अभाव के उपस्ति थुई, शिर्डी तो एक छोटा सा ग्राम था, और पूर्वकाल से ही वहाँ जल का अभाव बना रहता था, गाउ में केवल दो कुएं थे, जिनमें से एक तो प्राया सूप जाया करता था, और दूसरे का फानी खारा था, बाबा ने उसमें फूल डाल पर उसके खारे जल को मीठा बना दिया, लेकिन एक कुएं का जल कितने लोगों को परियाब खो सफ़ता था, इसलिए दात्या पाटिल ने बाहर से जल मंगवाने का प्रबंध किया, लकडी और बासों की कच्ची दुकाने बनाई गई तथा कुष्णियों का भी आयोजन कि गोपाल राओ गुन के एक मित्र दामौणा कासार एहमद नगर में रहते थे, वे भी संतान हीन होने के कारण दुकी थे, श्री साही बाबा की कृपा से उन्हें भी एक उत्ररत्म की प्राप्टी हुई थे, श्री गुन ने उनसे भज देने को का, एक ध्वज जागिरदार श्री नाना साहिर निमोन करने भी दिया, ये दोनों ध्वज बड़े समारोह के साथ गाउं में से निकाले गए, और अंत में उन्हें मस्जित जिसे बाबात वारका माई के नाम से पुकारते थे, उसके कोनों पर पैरा दिया लिया, ये कारेक्रम भी पुर्ववत्भी चल अब सुनते हैं, चंदन समारोह, इस मेले में एक अन्यकारेक्रम का भी श्री गणिश हुआ, जो चंदन उत्षव के नाम से प्रसित है, ये कोरहल के एक मुस्लिम भग श्री अमीर शकर धलाल के मश्तिस की सूच थी, पुराया इस प्रकार का उत्षव से मुस्लिम संतों के स अमात हो जाता, धालियों का चंदन और धूप नीम पर और मस्जित की दिवारों पर डाल दिया जाता, इस उत्सव का प्रबंध प्रथम तीन वर्षों तक श्री अमीर शकर ने किया, और उनके पश्चात उनकी धन पत्ती ने किया, इस प्रकार हिंदू और दौरा धज्च मुसल्मानों के द्वारा चंदन का जुरूस एक साथ चलने लगा और अभी तक उसी तरह चल रहा, अब सुनते हैं प्रबंध, राम नुमी का दिन श्री साई बाबा के भुक्तों को अट्टन्द ही प्रिया और पवित्र, कारिया करने के लिए बहुत से स्वयन सेवत तयार हो जाते थे और वे मेले के प्रबंध में सक्रिय भाग लेते थे, बहर के समस्त कारियों का भार तात्या पाटिल और भीतर के कारियों को श्री साई बाबा की एक परंभक्त महिला प्राधा कृष्णमाई संभालती थी, इस अउसर पर उनका निवास्थान अठितियों से पर उतना आदी, मस्जित की फर्ष तथा दिवारे निरंतर धुनी जलने के कारण काली पड़ गई थी, जब रात्री को बाबा चावडी में विश्राम करने चले जाते, तब वे ये कारियों कर लिया करती थी, समस्त वस्तुएं धुनी सहित बाहर निकालनी पड़ती थी, और स सब कार्य राधा कृष्णमाई के निवास्थान पर ही होता था, बहुत से धनाड्य वश्रीमंत भग इस कार्य में आर्थिक साहयता पहुचाते थी, अब श्रवन कीजे उर्ष का राम नमी के त्योहार में समन वै, सब कारेक्रम इसी तरह उत्तम प्रकार से चलता रहा, और मेले का महत वशनई शनई बढ़ता ही गया, सन 1911 में एक परिवर्तन हुआ, एक भग कृष्णराव जोगेश्वर भीष्वा, श्री साही सगणो पासना के लेकर, अमरावती के दादा साहिप खापरड़े के साथ मेले में एक दिन पूर्व, श्रीडी के दिक्षित वाड़ वह मेला ठीक राम नोमी के दिन ही भता है, इसमें आवश्चर ही कोई गूड रहस्यव नहीं थी, राम नोमी का दिन हिंदूओं को बहुत ही प्रिया है, कितना अच्छा हो यदि राम नोमी का उच्छव का भी श्री गनेश कर दिया जाए, काका महाजनी को ये विचार उच है, तैयार हो चुका है, तो मैं उसका ही किर्टन करूँगा, और तुम हर्मोनियम पर साथ करनेगे, तथा राधा कृष्ण माई सुन्च वड़ा तैयार करतेगे, तब वे दोनों ही शीग रही बाबा की स्विकृती प्राप्त करने हैं तू मस्जिद को बैठ, बाबा तो समझ सकने की तारण स्थब्ध होकर खड़े रहे, तब बाबा ने भीश्म से पूछा कि क्या बात है, भीश्म ने राम नोमी उच्छव मनाने का विचार बाबा के समक्ष रस्तुत किया, तथा स्विकृती देने की प्राप्त नागी, बाबा ने भी सहर्ष अनुमती दे द हो गया, भीश्म कीरतन करने को खड़े हो गया, और महाजनी हर्मोनियम पर उनका साथ करने लगे, तब ही बाबा ने महाजनी को बुलाबा भीज़ा, यहां महाजनी शंकित थे कि बाबा उत्सव मनाने की आग्याद देंगे भी या नहीं, पर उन्तु जब वे बाबा के समी पहुंचे, तब बाबा ने उनसे प्रश्ण किया, यह सब क्या है, यह पालना क्यों रखा गया है, महाजनी ने बताया कि राम नौमी का कारेक्रम प्रारंब हो गया है, और इसी कारण यह पालना यहां रखा गया है, बाबा ने निम्बर पर से दो हार उठाय, उनमें से एक तो उन्होंने काकाजी के गले में डाल दिया तथा दूसरा भीश्मा के लिए भेज दिया अब किर्तन प्रारंध हो गया था किर्तन समात हुआ तब श्री राजारान के उच्छसवर से जयजयकार हुई जब हर कोई परसनता से जूम रहा था तब अचानक ही एक गरस्ती हुई धनी उनके कानों पर पड़ी वस्तुता है जिस समय गुलाल की वर्षा हो रही थी तो उसके कुछ कंड अनायाज ही बाबा की आँख में चले गए तब बाबा एकदम कुर्द होकर उच्छसवर में अपशप कहने वकोसने लगे ये द्रिश देखकर सब लोग भैबीत होकर स जन दिन है अतह रावन का नाश एहंकार एवन दुष प्रवर्टे रुपी राक्षसों के संहार के लिए बाबा को क्रोध उत्पन्न होना सर्वता उचित है इसके साथ-साथ उन्हें ये विदित था कि जब कभी भी शिर्डी में कोई नवीन उपकरम रचा जाता था तब बाबा इसी परकार कुपित होई ही जाया करते थे इसलिए वे सब तब्धी रहे इधर राधा कृष्णमाई भी भजबी थी कि कहीं बाबा पालना न तोड़ फोड़ डाले इसलिए उन्होंने काका महाजनी से पालना हटाने के लिए कहा परंतु बाबा ने ऐसा करने से उन पूर्ण नहीं हुआ है अगले दिन गोपाल काला उच्छव मनाया गया जिसके पश्चाद बाबा ने पालना उतारने के आग्या दे थे उच्छव में दही मिश्रित पोहा एक मिट्की के बरतन में लटका दिया जाता है और किर्तन समाब्थ होने पर वो बरतन खोड़ दि के रूप में वो कोहा सबको वितरित कर दिया जाता है जिस प्रकासे श्री कृष्ण ने गौलों के साथ किया था राम नोमी का उच्छव इसी तरह दिन भर चलता रहा दिन के समय दो धजों का जुलूज और रात्री के समय चंदन का जुलूज बड़ी धूम धाम और समारो के साथ निकाला गया इस समय के पश्चाथी उर्ष राम नोमी के उच्छों में परिवर्टित हो गया अगले वर्ष 1912 से राम नोमी के कारेक्रमों की सुची में व्रिध्धी होने लेगे श्रीमती राधाकृष्ण माई ने चैतर की प्रतिपदा से नामसप्ताह प्राड़ के मिलने की कट्चनाई पुना पस्तित हुई परंतु उच्छों के पूर्व ही ये समस्या हल हो गई पांच्छों दिन पूर्व श्री महाजनी की बालागवा से अकस्मात हैंट हो गई बुआ साहे अधुनिक तुकारां के नाम से प्रसित थे और इस वर्ष किर्धन का कारि उन्हें ही सौपा गया अगले वर्ष 1913 में श्री हरिदास सातारा जिले के बाला बॉआ सातार कर ब्रच सिद्ध कवटे ग्राम में प्लेक का प्रकोप होने के कारण अपने गाउं में हरिदास का कारिया नहीं कर सकते थे इस वर्ष पे शिर्डी में आए काका साहिब प्रच सार्य को उत्तम रिती से सफलता और विद्वत्वा पूर्वक्त कूर्ण लगन से निभाते रहे सन 1912 से उत्सव के आउसर पर लोगों की संख्या में उत्तर व्रिद्धी होने लगी जैत्रशुक्ला अश्टमी से 12 तक शिर्डी में लोगों की संख्या में इतनी शिर्डी को संस्थान का रूप मिला संपती भी दिन प्रति दिन बढ़ने रगी एक सुन्दर खोड़ा पालकी रद और चांदी के अन्यपदा बरतन पात्र शीशे इत्यादी भक्तों ने उपहार में भेंट किये उत्सर के अउसर पर हाथी भी बुलाया जाता था हम देने योग्य है कि जुलूस कता उत्सों में हिंदो और मुसल्मान दोनों ही साथ-साथ कार्या करते थी परन्तो आज तक ना उनमें कोई विवाद हुआ और नो कोई मतबे थी पहले-पहल तो लोगों के संख्या 5000-7000 के लगबग ही होती थी परन्तों किसी-किसी वर्ष तो ये संख्या 75,000 तक पहुँचाती थी फिर भी न कभी कोई बिमारी फेली और नहीं कोई दंगा हो अब सुनते हैं मस्जित का जिर्णोधार ऐसे हुआ जिस प्रकार उर्ष या मेला भराने का विचार प्रतमता हा श्री गोपाल गुन को आया था उसी प्रकार मस्जित के जिर्णोधार का विचार भी प्रतमता उन्हें ही आता उन्होंने इस कार्य के निमित पत्थर एकत्रिक कर उन्हें वरगाकार करवाई परन्तु इस कार्य का श्रेव उन्हें प्राप्त नहीं होना था वो सुयश तो नाना साहित चंद्वरकर के लिए ही सुरक्षित और फर पूरा फर्ष बन गया अभी तक बाबा एक टाट के टुपड़े पर ही बैट दे थे अब उस टाट के टुपड़े को वहां से हटा कर उसके स्थान पर एक छोटी सी गादी बिछा दी गई सन 1911 में सभावंडब भी भोर परिश्रम के उपरांथ ठीक हो गया मस्जित का अंगन बहुत छोटा तथा असुविधा जनत था काका साथ दिक्षित अंगन को बढ़ा कर उसके उपर छपर बनवाना चाहते थे यतिश्ट द्रव्य रैशी बैकर उन्होंने लोहे के खंबे बल्लियां वकेंचियां मोल दी और कार्य भी प्रारम्ठ हो गया दिन रात परिश्रम कर भक्तों ने लोहे के खंबे जमीन में गाड़े जब दूसरे दिन बाबा चावडी से लोटे उन्होंने उन खंबों को उखार कर फिक गया और अतिक रोधित होए वे एक हाथ से खंबा पकड़कर उसे उखारने लगे और दूसरे हाथ से उन्होंने दाट्या का साफा उटा लिया और उसमें आग लगा कर गड़े में फेंकिया बाबा के नेतर जलते हुए अंगारे के सद्रुष लाल हो गये किसी को भी उनकी और आख उठा कर देखने का साहस नहीं होता था सभी बुरी तरह भैबीत होकर विचलित होने लगे किया अब क्य होगा भागो जी शिंदे बाबा के एक कोड़ी भक कुछ सहस कर आगे बढ़े पर बाबा ने उन्हें धक्का देकर पीछे ढखिल दिया माधवराग की भी वही गति हुई बाबा उनके उपर भी इट के धेले फेकने लिए जो भी उन्हें शान्त करने गया उसकी वही तशा कुछ समय के बश्चात ख्रोध शान्त होने पर बाबा ने एक दुकांदार को बलाया और एक जरीदार फेटा खरीद कर अपने हाथों से उसे ताट्या के सिर्पर बानने लगया जैसे उन्हें विशेश समान दिया गया ये विजितर व्यवार देखकर भक्तों को आश्चर ये हुआ वे समझे नहीं पा रहे थे कि किस अग्यात कारण से बाबा इतने ग्रोधित होए उन्होंने ताट्या को क्यों पिटा और तक्षण ही उनका ग्रोध क्यों शांत होगा बाबा कभी-कभी आती गंभीर तथा शांत मुद्रा में रहते थे और बड़े प्रेम पूर अगले अध्याय में बाबा यवन हैं या हिंदू इसका विवेचिन किया जाएगा तथा उनके योग, साधन, शक्ति और अन्य विश्यों पर भी विचार किया जाएगा यहां शटा अध्याय समाप्त हो रहा है श्री सद्गुरू साई नाथार पनमस्तु शुभं भवदु सक्तह पारायना प्रथम विच्छार अध्याय साध्वा अब बाबा क्यानुमती से और आशिरवाद लेकर हम अध्याय सात्वे का श्रवन करेंगे इसमें अध्वत अवता श्री साई बाबा के प्रती उनकी योगिक प्रियायन उनकी सर्व व्यपकता पुष्ठरोगी की सेवा खापरडे के पुत्र को प्लेग, पंधर कुर्गमन, अध्भुत, अउथा, इसके बारे में जानेंगे श्री साही बाबा समस्त योगी क्रियाओं में पारंगत था छो प्रकार की क्रियाओं के तो वे पूर्ण ग्याता था छो प्रियाएं जिसमें धाउती, एक तीन इंचोड़े और साड़े बाईस इंच लंबे कपड़े के भीगे हुए टुकड़े से पेट को स्पच करना खंड योग, अर्थाद अपने शरीर के अवयों को प्रखत प्रसक कर उन्हें पुना पुर्ववत जोड़ना और समाधी आधी भी सिम्मिलित हैं, यदि कहा जाए कि वे हिंदू थे तो आकरती से वे यवन से प्रतित होते थे कोई भी ये निश्चव फुर्वत नहीं कह सकता था कि वे हिंदू थे या यवन वे हिंदूों का रामनों में उच्व यथा विधी मनाते थे और साथ ही मुसल्मानों का चंदनों उच्व वे उच्व में दंगलों को प्रुच्छान तथा विजटाओं को परियाप्त पुरसकार देते थे गोपल अश्टमे को वे गोपाल काला उच्व भी बड़ी धूम धाम से मनाते थे एद के दिन वे मुसल्मानों को मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आमंत्रित क्या करते थे एक समय मुहर्म के अउस्सर पर मुसल्मानों ने मस्जिद में ताजिये बनाने तथा कुछ दिन वहां रखकर फिर जुलूस बनाकर गाउं से निकालने का करेक्रम रचा थे श्री साही बाबा ने केवल चार दिन ताजियों को वहां रखने दिया और फिर बिना किसी राग द्वेश के पांचवे दिन वहां से हटवा दिया यदि कहें कि वे यवन थे तो उनके कान हिंदूँआं की रीती के अनुसार छिदे हुए थे और यदि कहें कि वे हिंदू थे तो वे सुनता कराने के पक्ष में नाना साहिद कांदोरकर जिन्होंने उनको बहुत समीब से देखा था उन्होंने बतलाया कि उनकी सुननत नहीं हुई थी साही बाबा पत्रिका श्री बीवी देव द्वारा लिखित शुर्शक बाबा यवन के हिंदू पुरुष्ट 562 देखे यदि कोई उन्हें हिंदू होशित करें तो वे सदा मस्जिद में निवास करते थे और यदि यवन कहें तो वे सदा वहां धूनी प्रजवलित रखते थ तथा अन्य कर्म जो कि इसलाम धर्म के विर्थ है जैसे चक्की पिसना, शंक तथा घंटानाद, होम, आदी कर्म कराना, अन्नदान और अरग्यत वारा पूजन आदी सदेव वहां चलते रहते थे यदि कोई कहे कि वे यवन थे तो कुलीन ब्राम्हन और अग्नी हुत्री भ जो उनके स्वदेश का पता लगाने गए, उन्हें अपना प्रश्म ही विस्मृत हो गया और वे उनके दर्शन मात्र से ही मोहित हो गया, अस्तु इसका निरने कोई न कर सका, कि यदात में बाबा हिंदू थे या यवन थे, इसमें आश्चरिय ही क्या है, जो एहम वे इंद जातियों और प्राणियों में किंचित मात्र भी भेदभाव नहीं रखे थे, फकिरों के साथ वे आमिश और मचली का सेवन भी कर लेते थे, कुत्ते भी उनके भोजन पात्र में मूँ डालकर स्वतंत्रता पुर्वत खाते थे, परंतु उन्होंने कभी कोई आपती नहीं क अईसा पूर्वा और अखुत श्री साई बाबा का अवतार थे, गत जन्मों के शुबस हंसकारों के परिणाम सुरुख, मुझे भी उनके श्री चरणों के समीब बैटने और उनका सत्चंगलाब भठाने का सौभा के प्राप्ट हुआ, मुझे जिस आनन वो सुक का अनुह तो हुआ, उसका वर्नन मैं किस प्रकार कर सकता हूँ, यथारत में बाबा अखंड सर्चिदानन थे, उनकी महनता और अजवीतियता का बखान कौन कर सकता है, जिसने उनके श्री चरण कमलों की शरण ली, उसे साक्षातकार की प्राप्टी हुई थी, अन्ये सन्यासी, साध और अन्यमुक्षजन भी श्री साई बाबा के पास आया करते थे, बाबा भी सदैवे उनके साथ चलते, फिते, उटते, बैटते, उनसे वात्रा लापकर उनका चितर अर्जन किया करते थे, अल्ला हमालिक, सदैवे उनके होटों पर था, वे कभी भी विवाद और मतबेद म में कौन थे, अमीर और गरीब दोनों उनके लिए एक समान थे, वे लोगों के गोईवे अपार को पुर्ण दया जानते थे, और जब वे रहस से प्रकट करते थे, तो सब विस्वित हो जाते थे, स्वयम ज्याना उतार होकर भी, वे सदैवे अज्यानता का प्रदर्शन किय करते थे, उन्हें आदर सतकार से सदैव अरुची थी, इस प्रकार का श्री साई बबा का वैशिष्ट था, थे तो वे शरीर धारी, परन्तु कर्मों से उनकी इश्वरियता स्पष्ट ठलकती थी, श्रीडी के सकल नरनारी उन्हें परब्रम ही मानते थे, अब संते हैं धार किया, श्री तात्या पटिल के द्वारा शनी, गंपती, शंकर, पारवती, घ्राम्य देवता और हनमान जी आदी के मंदिर ठीक दरबाया थे, उनका दान भी विलक्षन थी, लक्षन के रूप में जो धन एकत्रित होता था, उसमें से बे किसी को 20 रुपे, किसी को 15 बाबा के दर्शन से भुतों को अने प्रकार का लाग पहुचता था, अने को निश्कपट और स्वस्थ बन गए, दुष्टात्मा पुन्यात्मा में परणिप हो गए, अने को कुष्टरोग से मुख हो गए, और अने को को मनोव अंचित हल की प्राप्ती हो गई, पंगों क कभी स्नान करते और कभी स्नान किये विनाही समाधी में दीन रहते थे, वे सिर्पर एक साफा, कमर में एक भोती, और तन धटने के लिए एक अंगरखा धारन करते थे, प्रारम से ही उनकी वेशभूशा इसी प्रकारती, अपने जीवनकाल के परवार्ध में वे गाउं में चिकिच्चा कारिया भी किया करते थे, रोगियों को निदान कर उन्हें अउशदी भी देते थे, और उनके हाथ में अपरिमिद, यश्ट, इस कारण वे अलपकाल के लिए ही योग्य चिकिच्चत प्रिख्यात हो गए, यहां केवल एक घटना का उल्ले किया जाता है, जो भक्त गणने रोगी को बाबा के समक्ष उपस्तिक दिया, इस प्रकार की पीडा में डॉक्टर प्राया, लेप, मरहम, अंजन, गाय का दूद, तथा कपुर्योग का अउशदीयों को उप्रयोग मिलाते हैं, पर बाबा के अउशदी तो सर्वता ही भिन्नत थी, उन्होंने भिलावा पीस कर उसमें दो गुलियां बनाई हैं, और रोगी के नेत्रों में एक एक गुली चिपका कर कपड़े की पट्टी से आँखे बांग दी, दूसरे दिन पट्टी हटा कर नेत्रों के उपर जल के छिटें छोड़े गए, सुजन कम हो गई और नेत्र प्राया निर अब सुनिए बाबा की योगिक प्रयोग और प्रयाय क्यां थी, उनमें से केवल दो काही खुल्ले क्या जाता, धहुती क्रिया, आते स्वच्छ करने की क्रिया, प्रती तीसरे दिन बाबा मस्जिद से परियापत दूरी पर एक वटवरिक्स के नीचे क्या करते थी, एक मातों को उदर से बाहर निकाल कर उन्हें चारों और से स्वच्च किया और समीप के व्रिक्ष पर सूखने के लिए रखिया शिर्डी में इस घटना की पुष्टी करने वाले लोग अभी भी जीवित हैं उन्होंने इस सत्य की परिक्षा भी की साधरन धोती क्रिया एक तीनिं उसे बाहर निकाल लेते हैं पर बाबा की तो ये धूती क्रिया सर्वता विजित्रों और असाधारन की थी अब खंड़यों के बारे में सुनते हैं एक समय बाबा ने अपने शरीर के आवया और पुथक कर मस्जित के भिन्न भिन्न अस्थानों में बिखे ले अकस्मात उसी ये सोचकर वे मौन रहें दूसरे दिन जब वे मस्जित में गए तो बाबा को पुर्ववत रुष्ट पुष्ट और स्वस्थ देखकर उन्हें बड़ा विस्वाई हुआ उन्हें ऐसा लगा कि पिछले दिन जो दृष्ष देखा था वो कहीं स्वपन तो नहीं था बाबा निर्धनों और रोग्यों को स्वास्थ प्रदान किया इस प्रसिद्ध डॉक्टरों के डॉक्टर ने मसीहों के मसीहा ने कभी अपने स्वाथ की चंता नकर अनिक विघ्णों का सामना किया तथा स्वयम गसहनिय वेदना और कष्ट सहन कर सदेव दूसरों की भलाई की और उन्हें विपत्यों में साहता पहुंचे बेसदा परम कल्यानार्थ चिंतित रहते थे ऐसी ये गटना नीचे लिपकी जाती है जो उनकी सर्वव्यापक्ता तथा महान दयालुता की द्योतक है अब सुनिये बाबा की सर्वव्यापक्ता और दयालुता सन 1910 में बाबा रहे से जुलस गए नौकर माधहो तथा माधहोरा दश्पन्डे ने बाबा को धूनी में हाठ डालते देखकर तुरन दौड कर उन्हें बलपुर्वत पीछे खींच लिया माधहोरा ने बाबा से कहा देवा आपने ऐसा क्यों किया बाबा सावधान होकर कहने लगे यहां से कुछ दूरी पर एक लोहारियन जब भट्टी धौक रही थी उसी समय उसके पती ने उसे बुलाए कमर से बंदे हुए शिशु का ध्यान छोड़ वो शिखरता से वहां दौड कर गई अभाग्यवश शिशु फिसल कर भट्टी में गिर पड़ा मैंने तुरन भट्टी में ह अजी साथ देकर शिखरता से शिर्ली को आए उन्होंने बाबा से डौक्टर परमानन को हाथ की चांच करने और जले हुए स्थान में दवा लगाने के लिए अनुमती मांगी ये प्रार्फना और स्विकृत हो गए हाथ जल जाने के पश्चात एक कुष्ट रोग पीडित भक्त भागोजी शिंदे उनके हाथ पर सदवे पट्टी बांगते थे उनका कार्या था प्रति दिन जले हुए स्थान पर घी मलना और उसके उपर एक पत्ता रखकर पट्टियों से उसे पुना पुर्ववद कर सकर बान दे कहां उस शिक्र भर गए इसके लिए नाना से च अन्होंने हाथ का परिक्षन करवाना अस्विकार कर दिया दॉक्तर परमानन की दवाईयां शिड़ी के वायू मंडल में नक हो सकी और ना उनका उप्योगी हो सका फिर भी डॉक्टर साथ का परमभाग्य था जो उन्हें बाबा के शिरी दर्शन का लाब भागोजी को दव लगाने की अनुमती मिल गए कुछ दिनों के उपरां जब भाव भर गया तब सब भक्त सुखी हो गए परन्तु ये किसी को भी यात नहों हो सका कि कुछ पीड़ा शेश रही थी या नया प्रति दिन प्रातक काल घृत से हाथ की मालिश और पुना कसकर पठ्टी बानना श् अजब घृत्ने स्विकार की जब बाभा लेंडी बाग को जाते तो भागो जी च्छाता लेकर उनके साथ ही जाते थे प्रति दिन प्रातक काल जब भाबा धुनी के पास आसन री राज थे तब भागो जी वहाँ पहले सही उपस्ति रहकर अपना कार्य पररारम कर देते भ ज़्यपी बाहिय दृष्टी से वे दुर्भागी प्रतीत होते थे पर उत्तु बाबा का प्रधान सेवक होने के नाते यथार्त में वे भी अधिक भाग्यशाली तथा सुखी थी उन्हें बाबा के साम्यन धका पूर्ण लाग प्राप्थ हुआ अब सुनिये बालत खापरडे को प्लेग हुआ तब की बाद अब मैं बाबा की एक दूसरी अर्भुत लिला का वरणन करूँ श्रीमती खापरडे अमरावती के श्री दादा सेव खापरडे की धर्मपत्नी अपने छोटे पुतर के साथ कई दिनों से श्रीडी में पुत्र त समाधी मंदिर कहा जाता है कि पास से जा रहे थे तब उन्होंने उनसे लोटने की अनुमती मांगी तथा कमपित्सवर में कहने लगी कि मेरा पुत्र प्लेक से ग्रस्थ हो गया है अब मैं घर लोटना चाहती हूँ प्रेम पुरवत उनका समाधान करते हुए बाबा ने कहा अकाश में बहुत बादल चाहे हुए हैं उनके हटते ही अकाश पुरवत सच हो जाएगा ऐसा कहते हुए उन्होंने कमर तक अपनी कपनी उपर उखाई और वहां उपस्तित सभी लोगों को अंडों के बराबर चार गिल्तियां दिखा करता है देखे मुझे अपने भक्तों के लिए कितना कश्ट उठाना पड़ता है उनके कश्ट मेरे है ये विचित्र और असाधारन लीला देखकर लोगों को विश्वास हो गया कि संतों को अपने भक्तों के लिए किस प्रकार कश्ट सेहन करने पड़ते हैं संतों का रिदय मौम से भी नरम तथा मक्षन के जैसा कोमल होगा विए अकारण ही भक्तों से प्रेम करते और उन्हें अपना नीजी संबंदी समझते हैं अब सुनिये पंधरपुर गमन और निवास तो सुनो बाबा अपने भक्तों से कितना प्रेम करते हैं और किस प्रकार उनकी समस्त इच्छाओं तथा समाचारों को पहले से जान लेते थे इसका वर्नन कर मैं ये अध्याय समाथ करूगा नाना सहथ चंदरगर बाबा के परम भक्ते वे खंदेश में नंदुर बार के मामलत दार थे उनका पंधरपुर को स्थानान तरन हो गया और श्री साई बाबा की भक्ती उन्हें फलदाई हो गई क्योंकि उन्हें पंधरपुर जो भूव एकुन थे पृत्वी का स्वर्ख सद्रशी समझा जाता है उसमें रहने का अवसर प्राप्त हो गया नाना सहथ को शीगर ही कार्यभार समालना था इसलिए वे किसी को पूर्व पत्र या सूचना दिये बिना ही शीगरता से शिर्ड पर ही है बाबा पास बेटे हुए मालसा पती आपका शिन्दे और काशिराम से वार्खालाब कर रहे है उसी समय मस्जिद में सब्दता चा गई और बाबा ने अचानक ही कहा चलो चारों मिलकल भजन करें पंधरपूर के द्वार खुले हुए है ये भजन प्रेमपुर बग क्योंकि वो मेरे स्वामी इश्वर का कर है बाबा गाते जाते और भक्तगंड उसे दोहराते जाते हैं कुछ समय में नाना साथ ने महां साहर कुटमबर पहुँचकर बाबा को प्रणान किया उन्होंने बाबा से पंधरपूर पधार ने तथा वहां निवास करने की कर पंधरपूर को रवाना हो गया बाबा की कथाएं अनन्त है अन्य विशय जैसे मानव जन का महत्व बाबा का भिक्षा वृत्ति पर निर्वाः बाइजामा की सेवा कथा अन्य कथाओं को अगले अध्याय के लिए शेष प्रक्तर अब मुझे यहां विश्राम करना चाह ओम श्री साइनाथाय नमाः अध्या आठ्वा प्रारम बाबा का अशिर्वाद और अनुमति से अब हम अध्या आठ्वे का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोप्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीता राम चंदरा भ्याम नमाः श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाः इस अध्याय में मानो जन्द का महत्व, श्री साही बाबा की भिख्षा बृति, बाईजाबाई की सेवा सुशुशा, श्री साही बाईजाबा का शेयन कच्छ, खुशाल चंपर परेने, इसका वरनन किया गया है जैसा कि गत अध्याय में कहा गया है अब श्री हेमाडपन मानो जन्द के महत्व को विस्तुत रूप से संभगते है श्री साही बाबा किस प्रकार भिक्षा उपार्जन करते थे बाई जाबाई उनकी किस प्रकार सेवा शुशुशा करती थी वे मस्जिद में ताट्या कोते और महलसा पती के साथ किस प्रकार श्रैम करते तथा खुशालतन पर उनका कैसास नहा था इसका आगे वर्नन किया जाए अब सुनिये मानो जन्द का महत्व इस विचितर संसार में इश्वन में लाखों प्राणियों हिंदू शास्तर के अनुसार 84 लाख योनियों को उत्पन्य किया है जिनमें देव, दाना, गंधर्व, जीवजंतु और मनुष्य, आदिस, सम्मिलित हैं जो स्वर्ग, नरक, पृत्वी, समुद्र तथा आकाश में निवास करते हैं और भिन्न भिन्न धर्मों का पालन करते हैं इन प्राणियों में जिनका पृण्य प्रबल हैं वे स्वर्ग में निवास करते हैं और अपने सत्कृत्यों का फल भोगते हैं पृण्यों के ख्षीन होते ही वे फिर निमनस्तर में आ जाते हैं और वे प्राणी जिन्होंने पाप या दुश्कर्म किये हैं नरक हो जाते हैं और अपने कुकर्मों का फल भोगते हैं जब उनके पाप और पुण्यों का समनवय हो जाता है तब उन्हें मानव जन और मोक्ष प्राफ्ट करने का अवसर प्राफ्ट हो जाता है जब पाप और पुण्य दोनों नश्ट हो जाते हैं तब वे मुक्त हो जाते हैं अपने कर्म तथा प्रारब्त के अनुसार की आत्माएं जन लेती या काया प्रवेश्ट करती हैं अब सुनिए मनुष्य शरीर अनमोल यह सक्य है कि समस्त प्राणियों में चार बातें एक समान हैं आहा, निद्रा, भै और मैथुन मनो प्राणि को ज्यान एक विशेश देने जिसकी सहयता से वो ईश्वर दर्शन कर सकता है योन्य किसी योनी में संभव नहीं यही कारण है कि देवता भी मानो योनी से इर्शा करते हैं तथा पृत्वी पर मानो जन धरन करने हैं तू सदय वलालाईत रहते हैं जिससे उन्हें अंत में मुक्ती प्राप्ती किसी किसी का ऐसा भी मत है कि मानो शरीर अती दोशयुक्त है यह क्रुमी, मज्जा और कफ से परिकूर्ण, शनभंगुर, रोग ग्रस तथा नश्वर है इसमें कोई संदय हैं नहीं कि यह कथन अंश्वता सत्य है परंतु इतना दोशकूर्ण होते हुए भी मानो शरीर का मुल्य अधिक है क्योंकि ग्यान के प्राप्ति केवल इसी योनी में संभभ मानो शरीर प्राप्त उन्हे पर ही तो ग्याद होता है कि यह शरी, नश्वर्ध और विश्वरभ परिवर्तन शील है और इस प्रकार धारना कर इंद्रिय जन्ने विश्यों को तिलाँजली दे कर तथा सत असत का विवेक कर ईश्वर साक्षात कार किया जा सकता है इसलिए यदि हम शरील को तुछ और अपवित्र समझ कर उसकी उपेक्षा करें तो हम ईश्वर दर्शन के अवसर से वंचित रह जाए यदि हम उसे मुल्यवान समझ कर उसका मोह करेंगे तो हम इंद्रियों सुखों की और प्रवृत्त हो जाएंगे और तब हमारा पतन भी सुनिश्चित ही है इसलिए उचित मार्ग जिसका अवलंबन करना चाहिए ये है कि न तो देह की उपेक्षा करो और नहीं उसमें आ सकती रखो केवल इतना ही ध्यान रहे कि किसी घुट सवार का अपनी आत्रा में अपने घुडे पर तब तक ही मोह रहता है जब तक वो अपने निद्धिष्ठ स्तान पर पहुंच कर बलॉटना इसलिए इश्वर दर्शन या आत्म साप्षात कार के मित रखो शरीर को सदा ही लगाए रखना चाए जो जीवन का मुख्य थेयत ऐसा कहा जाता है कि अनेक प्राणियों के उत्पत्ती करने के पश्चाथ भी इश्वर को संतोश ने हुआ कारण ये है कि कोई भी प्राणियों उसकी अलोकिक रचना और स्रिष्टी को समझने में समझने के योग्या है तब उन्हें अतिहर्ष एवं संतोश भागवत्सकंद 11,9,28 के अनुसाथ इसलिए मानो जन प्राप्त होना बड़े सौभागय का सूचत पुछ ब्राह्मन कुल में जन लेना तो परम सौभागय का लक्षन है परमतुसाई चर्णाम भुजो में प्रीति और उनकी शर्णागती प्राप्त होना इन सधी में अतिश्रेष्ट है अब सुनिए मानो का प्राप्त हो इस संसार में मानो जन अतिदुरलब है हर मनुष्य की मृट्यू तो निश्चित ही है और वो किसी विक्षन उसका अलिंगन कर सकी है ऐसी धारना कर हमें अपने धेयकी प्राप्ति में सदय वतत पर रहना चाहिए जिस प्रकार खोय हुए राजकमार की खोज में राजा प्रत्यक संभव उपाय प्रयोग में लाता है इसी प्रकार पिंचित मात्र भी विलंब ना कर हमें अपने अभिष्टती सिद्धी के के तूस्छी घ्रता करनी ही सरवता उचित अतक पूर्ण लगन और उच्छुकता पुर्वक अपने धे आलस और निद्रा को त्याज़ कर हमें इश्वर का सरवदा ठान रखना चाहिए यदि हम ऐसा न कर सके तो हमें पश्यों के स्तर पर ही अपने को समझना पड़ेगा अब सुनिये कैसे प्रवृत्व होना है अधिक सफलता पुर्वक और साक्षातकार को सुलब प्राप्त करने का एकमात रोपाय है इस योग्यसंद या सद्गुरु के चर्णों की शीतल प्राया में आश्रे ने जिसे की इश्वर साक्षातकार हो चुका है जो लाब धार्मिक राखानों के श्रवन करने और धार्मिक ग्रंथों के अध्यान करने से प्राप्त नहीं हो सकता वो इन उच्च आत्मा ग्यानियों की संगती से सहज ही प्राप्त हो जाता जो प्रकाश हमें सूर्य से प्राप्त होता है वैसा विश्व के समस्त तारे भी मिल जाएं तो भी नहीं देशे इसी प्रकार जिस अध्यत्मिक ज्यान की उपलब्धी हमें सद्गुरु की क्रिपासे हो सकी है वो ग्रंथों और उपदेशों से इसी प्रकार संभव नहीं है उनकी प्रत्यक गतिविधी, मृदुभाशन, गुये उकदेश, शमाशीरता, स्थिरता, वैराग्य, दान, परोपकारिता, मानव शरीर का नियंत्र, एहंकार शुन्यता आदी गुर्ण, जिस प्रकारधी वे इस पवित्र मंगल विभूती द्वारा व्यभार में आते हैं, सत्संग द्वारा भक्त लोगों को उसके प्र अलीन रहते थे, वे समस्त प्राणियों से फ्रेम करते और उनमें भगवत दर्शन का अनुभव करते थे, सुखों का उनको कोई आकरशन न था और नवे अपतियों से बिचलित होते थे, उनके लिए अमीर और फकीर दोनों ही एक समान थे, जिनकी केवल कृपा से भिकारी भी राजा बन सकता थे, वे श्रीवी में दौर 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 फूम कर भिक्षा उपारजन किया करते थे, ये कारिये वे इस प्रकार करते थे, अब सुनिये बाबा की भिक्षा वृत्दी, श्रीवासियों के भग्य की कौन कल्पना कर सकता है, जिनके दौर पर एक परब्रम् ओ माई एक रोटी का टुकडा मिले और उसे प्राप्त करने के लिए अपना हाथ खैलाते थे एक हाथ में बेसदा कमरेल लिये रहते तथा दूसरे में एक जोली कुछ घरों में तो वे प्रति दिन ही जाते और किसी किसी द्वार पर केवल प्थेरी ही लगाते थे वे साथ, दूद या छाँच आदी पदार्त तो टिन पाट में लेते तथा भात, रोटी, आदी, अन्यसुखी वस्तुएं जोली में डाल लेते बाबा की जिवा को कोई स्वाध रुची नहीं था क्योंकि उन्होंने उसे अपने वश्च में कर लिया था इसलिए वे भिन्न भिन्न वस्तुओं के स्वाध की चिंता क्यों करते जो कुछ भी भिच्छा में उन्हें मिल जाता उसे ही वे मिश्वित कर संतोष दुर्वक ग्रहन करते थे अमुक पदार्थ स्वाधिष्ट है या नहीं बाबा ने इस वोर कभी धानी है नहीं थे वान उनकी जिवा में स्वाध बोधी नोगी वे केवल मध्यान तक ही भिच्छा उपारजन करते थे ये कारिया बहुत अनियमित था किसी दिन तो वे छोटी सी फेरी ही लगाते तथा किसी दिन बारा बज़ेते वे एकत्रिक भोजन एक कुंडी में डाल देते जहां कुत्ते बिल्यां कववे आदी स्वतन फरता पुर्वक भोजन करते थे बाबा ने उन्हें कभी नहीं भगाया एक स्त्री भी जो मस्जित में ज़ाडू लगाया करती थी रोटी के दस बारा टुकड़े उठा कर अपने खर ले जाती थी परन्त किसी ने कभी उसे नहीं रोगा जिन्होंने स्वतन में भी बिल्यों और कुट्टों को कभी दुद्कार कर नहीं भगाया वे भरा नी सहाय गरीबों को रोटी के कुछ टुकड़ों को उठाने से क्योंकर रोगते ऐसे महान कुरुष का जीवन धन्या है शिर्डी वासी तो पहले पहल उन्हें केवल एक पागल ही समझते थे और वे शिर्डी में इसी नाम से विख्षाद भी हो गया थे जो विख्षा के कुछ टुकड़ों पर निर्वाह करता हो वला उसका कोई आदर कैसे करता है परन्तु ये तो उदार विदाय, क्यादी और धर्मात्मा थे जद्यपी वे बाहर से चंचल और अशांतर प्रतीत होते थे परन्तु अंतक्रण से द्रड़ और गंभीर थे उनका माल गहम तथा गूर थे फिर भी ग्राम में कुछ ऐसे श्रद्धावान और स्वभागे शाली बगती थे जिन्होंने उन्हें पैस्टान कर एक महां पुरुश माना ऐसी ही एक खटना अब सुनी बाईजा वाई की सेवा तात्या कुते की माता जिन था नाम बाईजा माई था तो पहर के समय एक टोक्री में गोटी और भाजी लेकर जंगल को जाया करती थी वे जंगल में कोसों दूर जाती और बाबा को ढून कर उनके चरंड पकड़ती थी बाबा तो शान्त और ध्यान मग न बैठे रहते थी वे एक पत्तल बिचा कर उस पर सब प्रकार के वेंजनादी जैसे रोपी, सार, आधी परोस्ती और बाबा से भोजन कर लेने के लिए आगरह करती उनकी सेवा तथा श्रधा की रीती बड़ी फी विलक्शन थी प्रति दिन दोपहर को जंगल में बाबा को ढूनना और भोजन के लिए आगरह करना उनकी इस सेवा और उपासना की स्कृती बाबा को अपने अंतिम चणों तक बनी रखे उनकी सेवा का ध्यान कर बाबा ने उनके पुत्र को बहुत लाब पहुँचा है माँ और बेटे दोनों की ही फकीर पर द्रिड़ निश्टा था उन्होंने बाबा को सदय वईश्वर के समान ही पूजा बाबा उनसे कभी कभी कहा करते थे कि फकीरी ही सची अमीरी है उसका कोई अंक नहीं जिसे अमीरी के नाम से फकारा जाता है और कोशीग रही लुप हो जाने वाली है कुछ वर्षों के बाबा ने जंगल में विचरना प्याग दिया वे गाउं में ही रहने और मस्जित में ही भोजन करने लिए इस कारण वाईजाबाई को भी उन्हें जंगल में ढूनने के कश से चुटका रहा है अब सुनते हैं तीनों का शेंकक्ष क्याब वे संत पुरुष धन्य हैं जिनके रिदे में भगवान वासुदेव सदय ववास करते हैं वे भगभी भगशाली हैं जिन्हें उनका सान्यत्य प्राप्ट होता है ऐसे ही दो भगशाली भगथ थे एक टात्या पुते पाटिल और दूसरा भगत मालसा था दोनों ने बाबा के सान्यत्य का सदय ववपूर्ण लाग रखाया बाबा दोनों पर एक समान प्रेम करते थे ये तीनों महनुभव मस्जिद में अपने सिर्फ पूर्व पश्टिम तथा उत्तर के ओर करते और केंदर में एक दूसरे के पैर से पैर मिला कर शैयन किया करते थे विस्तर में लेटे लेटे ही वे आधी रात तक प्रेम पुरुवत वारतालाब और इधर उधर की चर्चाएं क्या करते थे यदि किसी को भी निद्रा आने लगती तो दूसरा उसे जगा देता थे यदि तात्या खराटे लेने लगते तो बाबा शिग्रही उठकर उसे हिलाते और सिर पकड़कर जोर से दबाते थे यदि कहीं वो महलसा पती हुए तो उन्हें भी अपनी और खींचते और पैरों पर धका देकर फ्वीट थपत पाते थे इस प्रकार तात्या ने चौदा वर्षों तक अपने माता पिता को घर पर ही छोड़कर बाबा के प्रेमवश मस्जित में निवास किया कैसे सुहाने दिन थे वे उनकी क्या कभी विस्मुटी हो सकती है उस प्रेम का क्या है बाबा की क्रिपा का मुल्य कैसे आखा जा साता था पिता के मृत्यू होने के पस्टा तात्या पर धरबार की जिम्मेदारी आ पड़ी इसलिए वे अपने घर जाकर रहने के दिए रहता निवासी खुशाल चन के बारे में सुनिये शृडी के गंपत तात्या कुते को बाबा बहुत ही चाहते थे वे रहता के मारवाडी सेड शृड शृ चंद्रभान को भी बहुत प्याद करते थे सिर्जी का ध्यान तो होने के उपरान बाबा उसके भतीजे खुशाल चन को भी अधिक प्रेम करते थे वे उनके कल्यान की दिन रात लिक्र किया करते थे कभी बैल गाड़ी में तो कभी तांगे में वे अपने अंतरंग मित्रों के साथ रहता को जाया करते थे ग्राम वसी बाबा के गाउं के भाटक पर आते ही उनका अपूर हो स्वागत करते और उन्हें प्रणाम कर बड़ी धूम धाम से गाउं में ले जाते थे कुशल्टन बाबा को अपने घर ले जाते और कोमल आसन पर बिठा कर उत्तम सूस वादू भोजन करा थे और आनंद तथा प्रसंचित से कुछ देर तक वार्तला किया प्याते थे फिर बाबा सब को आनंदित कर और आशिरवाद दे कर शिर्डी वापस लोटाते थे एक और रहता दक्षिन में तथा दूसरी और नीमगाओं उत्तर में थे इन दोनों ग्रामों के मध्य में शिर्डी स्थित है बाबा अपने जीवन में कभी इन सीमाओं के पार नहीं गए उन्होंने कभी रेल गाड़ी नहीं देखी और नकभी उसमें प्रवासी किया परन् इसके विपरीच जो अवद्या करते उन्हें दुर्भागे वो दुर्गटनाओं का सामना करना पड़ता था इस विशे से संबंदित भटनाओं और अन्य विशेओं का अकले अध्याय में विस्तार पूर्वत वरणन किया जाए विशेश इस अध्याय के नीचे दीव ही ट इसका उलेग यहां नहीं किया गया है क्योंकि इसका वरना इस सच चरित्र के तीसवे अध्याय में किया जाए यहां आठ्वा अध्याय समाप्त पुता है श्री सद्गरू साइना अथार पनमस्तु शुभंभवत ओम नमो भगवते साइदे वाया ओम श्री साइनाता अध्या नौ प्रारम्ण। हम बाबा की अनुमती से और बाबा का आशिरवात लेकर अध्याय नौ का श्रवन करेंगे इस अध्याय में विदा होते समय बाबा की आख्या का पाला और अवग्या करने के परिणामों के कुछ उकदा हरन बिक्षा वृत्ती और उसके आवश्यकता भक्तों के अनुभव इसमें तरखड कुटुम के अनुभव सुनेंगे गत अध्याय के अंत में केवल इतना ही संकेत किया गया था कि लोटते समय जिन्होंने बाबा के आदेशों का पालन किया वे सर्थुशल घर लोटे और जिन्होंने अवग्या की उन्हें दुर घटनाओं का सामना करना पड़ा इस अध्याय में ये कथन अन्य कई पुष्टिकारे घटनाओं और अन्य विशयों के साथ विस्तार पुर्वक समधाया जाए अब सुनिए शिर्डी यात्रा की विशिष्टा शिर्डी यात्रा की एक विशिष्टा ये थी कि बाबा की आग्या के बिना कोई भी शिर्डी से प्रस्थान नहीं कर सकता था और यदि किसी ने किया भी तो माना उसने अनेक कश्कों को निवंतरन दे दिया परन्तु यदि किसी को शिर्डी छोड़ने के आग्या हुई तो फिर वहाँ उसका ठैरना नहीं हो सकता था जब भक्तगर्ण लोटने के समय बाबा को प्रणाम करने जाते तो बाबा उन्हें कुछ आदेश दिया करते थे जिनका पालंग अति आवश्यक था यदि इन आदेशों की अवग्या कर कोई लोट गया तो निश्टय ही उसे किसी निकिसी दुरगटना का सामना करना पड़ता था ऐसे कुछ उधारन यहां दियो जाते हैं अब सुनिए तात्या कोटे पाटिल की कत्था एक समय तात्या कोटे पाटिल तांगे में बैठकर कोपर गाओं के बाजार को जा रहे थे वे शिगरता से मस्जिद में आयें बाबा को नमन किया और पहा कि मैं कोपर गाओ के बाजार को जा रहा है बाबा ने कहा शिगरता ना करो थोड़ा थेरो बाजार जाने का विचार छोड़ दो और गाओं के बाहर न जाओ उनकी उतावली को देखतर बाबा ने कहा अच्छा चम से कम शामा को तो साथ लेते जाओ बाबा की आग्या की अवहलना करके उन्होंने तुरंट तंगा आगे बढ़ा तंगे के दो गोड़ों में से एक गोड़ा जिसका मूल लिया लगबग तीन सो रुपिया अथी चंचल और दृतगामी थी रास्ते में सावली विहर ग्राम पार करने के पश्चा थी वो अधिक वेक से दोड़ने लगा अकस्मात की उसकी कमर में मोच आ गए वो वहीं गिर पड़ा यद्दिपीत तात्या को अधिक चोट न आई परंतु उन्हें अपने साई मा के आदेशों की स्कुति अवश्य हो आया एक अन्या उस्सर पर कोलहार ग्राम को जाते हुए भी उन्होंने बाबा के आदेशों की अवग्या की थी और उपर वरनित घटना के समान ही दुर घटना का उन्हें सामना करना पड़ाता अब सुनिये एक येउरोपियन महाश्य की कत्र एक समाए बंबई के एक येउरोपियन महाशय नाना सहफ चांदरुकर से परिचय पट्र प्राप्तकर किसी विशेश कार्य से शिल्डी आया उन्हें एक आलिशान तंबो में ठेराया गया वे तो बाबा के समक्ष नत होकर करकमलों का चुम्बन करना चाहते थे इसी कारण उन्होंने तीन बार मस्जिद की सीड़ियों पर चड़ने का पैतना किया परंतु बाबा ने उन्हें अपने समीप आने से रोग दिया उन्हें आंगन में ही ठैरने और वहीं से दर्शन करने की आगया मिला इस विचितर स्वागत से और प्रसनन होकर उन्होंने शिग रही शिर्ड़ी से परस्थान करने का विचार किया और विदा लेने के है तू वे वहाँ आए बाबा ने उन्हें दूसरे दिन जाने और शिखता नगा करने की राई लिए अन्य भक्तों ने भी उनसे बाबा के आदेश का पालन करने की प्राफ़ना थी परंतु वे सब की उपेक्षा कर तांगे में बैटकर रवाना हो गया कुछ दूर तक तो भोड़े खीठाक चलते रहे परंतु सावली वहिर नामक गाउं पार करने पर एक बाइसिकल सामने से आई जिसे देखकर भोड़े भेवीत हो गया और दूर्तगती से दौड़ने लगए फलस्वरुप तांगा उल्टा हो गया और महाशेजी नीचे लुड़क ले और कुछ दूर तक तांगे के साथ साथ धसीटे चले लोगों ने तुरंधी दौड़कर उन्हें बचा लिया परंतु चोट अधिक आने के कारण उन्हें कोपर गाउं के अस्पताल में शरण लेनी पड़ी इस घटना से भक्तों ने शुक्षा ज्रहन की कि जो बाबा के आदेशों की अवहेलना करते हैं उन्हें किसी ने किसी प्रकार की दुर घटना का शुकार होना ही पड़ता है और जो आज्या का पालन करते हैं बेस्सा कुशल और सुखपुर्वत घर पहुंच जाते हैं अब सुनिये विख्षा वृत्ती के आवश्यक पर अब हम विख्षा वृत्ती के प्रश्ण पर विचार करेंगे संभव है कुछ लोगों के मन में संदेह उत्पन्न हो कि जब बाबा इतने स्रेष्ट पुरुष थे तो फिर उन्होंने आजीवन विख्षा वृत्ती पर ही क्यों निर्वाह किया इस प्रश्ण को दो दृष्टिकों समक्षरक हल किया जा सकता पहला दृष्टिकों विख्षा वृत्ती पर निर्वाह करने का कौन अधिकारी है शास्त्रा नुसार वे विख्षी जिन्होंने तीन मुख्य आ सकती है एक कामिन, दूसरा कांच, तीसरा खिर्थी का त्याक कर आ सकती मुख्यों सन्याज ग्रहन कर लिया वे भिख्षा वृत्ति के उपिवत अधिकारी है क्योंकि वे अपने ग्रह में भोजन तैयार कराने का प्रवंदन नहीं कर सकते अतर उन्हें भोजन कराने का भार ग्रहस्तों पर ही है श्री साही बबा न तो ग्रहस्त थे और न वानव प्रस्ती वे तो बालब रम्हचारी थे उनकी ये द्रिडभावना थी कि विश्व ही मेरा ग्रह थे वे तो स्वयम ही भगवान वासुदेव विश्व पालं करता तथा परब्रम्ह थे अतह वे भिच्षाव पारजन के पूर आये करनी पड़ती थी कंड़नी याने पीसना पेशनी याने दलना उतकुंभी बरतन मलना मारजनी मांजना और धोना चूली चूला सुलगाना इन प्रियाओं के प्रिणाम स्वरूप अने कीटानों और जीवों का नाश होता है और इस प्रकार ग्रहस्ता श्रमियों को पा करके यार यग्य करने की आग्या दिये अर्थात ब्रह्म यग्य अर्थात वेजाध्या ब्रह्म को अर्पन करना या वेत का अध्ययन करना पित्र यग्य पुर्वजों को दान तीसरा देव यग्य देवताओं को बली भूत यग्य प्राणियों को दान मनुष्य अतितियों मनुश्यों अथितियों को दान यदिये कर्म विधिपुर्वत शास्प्रानुसार किये जाएं तो चित्षुद्ध होकर ज्यान और आत्मानों हुथी की प्राप्ति फुलब्ध हो जाती है बाबा द्वार द्वार पर जाकर रहस्त श्रमियों को इस पवित्र कर्तब्य की स्वर्तीत दिलाते रहते थे और वे लोग अत्यंत भग्य शाली थे जिने धर बैठे ही बाबा से शिक्षाक रहन करने का आउसर मिल जाता था अब सुनिये भग्तों के अनुखव अब हम अन्यमनोरंजक विश्यों का वरणन करते है भगवान कृष्ण ने गीता में कहा है जो मुझे भग्ति पुर्वत केवल एक पत्र फूल फल या जल भी आरपन करता है तो मैं उस शुद्ध अंतक करन वाले भग्त के द्वारा अर्पित की गई वस्तु को सहर्शत स्विकार कर लेता है यदि भग्त सच्वुच में श्री साई बाबा को कुछ भेट देना चाहता था और बाद में यदि उसे आरपन करने की विस्तु भी हो गई तो बाबा उसे या उसके मित्र द्वारा उस भेट की स्पृति कराते और भेट देने के लिए कहते तथा भेट प्राप्त कर उसे आशिश देते थे अब ऐसी ही घटनाओं का परणन सुन दिजिए तर्खड पुटंब पिता और पुत्र श्री रांगचंद्र आत्माराम उपनाम बाबासाइब तर्खड पहले प्रार्थना समाजी थे को सहमत न हुआ उसे भैट था कि बाबा का पूजन घर में विधिकुर्वत न हो सकेगा क्योंकि पिता जी प्राथना समाजी है और संभव है कि बे श्री साई बाबा के पूजनादी का उचित्धान न रख सके परंतु पिता के आश्वासन देने पर कि पूजन यथा विधी ही होता रहेगा माँ और पुत्र ने एक शुकरवार की रात्गी में श्रीडी को प्रस्थान कर दिया दूसरे दिन शनिवार को श्रीमान तरखड ब्रह्म मुहत में उठे और स्नानादीकर पूजन प्रारम करने के पूर्व बाबा के समक्ष साष्टांग दंडवत करते बोले कि बाबा मैं ठीक बैसा ही आपका पूजन करता रहूँगा जैसे कि मेरा पुत्र करता रहा परंतु खृपा कर इसे शारिरिक परिश्रम तक ही सीमित नर ऐसा कहकर उन्होंने पूजन आरम किया और मिश्री का नैवेध्य अर्पित किया जो दो पहर के भोजन के समय पर साथ के रूप में वितरित कर दिया गया उस दिन की संध्या तथा अगला दिन इत्वार भी निर्विग में व्यतीत हो गया सुमवार को उन्हें आफिस जाना था परंतु वो दिन भी निर्विग न निकल गया श्री तर्खड ने इस प्रकार अपने जीवन में कभी पूजा न की थी उनके रिदय में अति संतोष हुआ कि पुत्र को दिये गए वचना नुसार पूजा यथा क्रम संतोष पुरुवक चल रही अगले दिन मंगलवार को सदय वकी भाती उन्होंने पूजा की और आफिस को चले गए दो पहर को घर लौटने पर जब वे भोजन को बैठे तो ठाली में प्रसाद न देखकर उन्होंने अपने रसोजियों से इस सम्मन में प्रश्ण किया उसने बतलाया कि आज विस्कुरती वश बेनैवेत आरपन करना भूल गया है ये सुनकर वेत्पुरंत अपने आसन से उठे और बाबा को दंडवत कर शमा याचना करने लगे तथा बाबा से उचित पत्रदर्शन न करने तथा पूजन को केवल शारिरिक परिश्रम तक ही सीमित रखने के लिए उलाना देने लगे उन्होंने संपूर्ण घटना का विवरन अपने पत्र को पत्र द्वारा सुचित किया और उससे प्राफना की वो पत्र बाबा के श्री चर्णों में रखकर उनसे कहना कि वे इस अपरात के लिए शमा प्राथी है ये घटना बांदरा में लगबग दोपहर को हुई थी और उसी समय श्रीडी में जब दोपहर की आती प्रारम होने वाली ही थी कि बाबा ने श्रीमती तर्खड से कहा मां मैं कुछ भोजन पाने के विचार से तुमारे घर बांदरा गया था द्वार में ताला लगा देखकर भी मैंने किसी प्रकार ग्रह में प्रवेश किया परन्तु वहां देखा कि भाव श्री तर्खड मेरे लिए कुछ भी खाने को नहीं रखके गए हैं अतह मैं भुका ही लौट आया किसी को भी बाबा के वचनों का अभिप्राय समझ में नहीं आया परन्तु उनका पुत्र जो समीब ही ख़़ा था सब कुछ समझ गया कि बांदरा में पूजन में कुछ तो तुरूटी हो गई है इसलिए वो बाबा से लोटने की अनुमती मान में लगा परन्तु बाबा ने आज्या न दी और वहीं पूजन करने का आदेश दिया उनके पुत्र ने शिल्डी में जो कुछ हुआ उसे पत्र में लिखकर पिता को भेजा और भविश्य में पूजन में सावधानी बरतने के लिए बिंती की दोनों पत्र डाक वारा दूसरे दिन दोनों पक्षोतों मिलें क्या ये पितना आश्चरिय पूर्म नहीं है अब सुनिये श्री मती तर्खड एक समय श्री मती तर्खड ने तीन वस्तुएं अर्थात भरित भुर्ता याने मसाला मिश्रित भुना हुआ बैंगन और धगी काचरिया बैंगन के गोल टुकड़े खी में तले हुए और पेड़ा मिठाई बाबा के लिए भीज़े बाबा ने उन्हें किस प्रकार स्विकार किया इसे अब देखेंगे बाञदरा के श्री रघुवीर्istem फसकर पुरंदरे बाबा के परमभव्त एक समय वे श्रीडी को जा रहे हैं श्रीमती तर्खड ने श्रीमती पुरंदरे को दो बैंगन दिये और उनसे प्राफणा की, की श्रीडी पहुंचने पर वे एक बैंगन का भुरता और दूसरे का काचरिया बना कर बाबा को भेंट कर दे श्रीडी पहुंचने पर श्रीमती पुरंदरे भुरता लेकर लाजा कृष्ण माई के पास संदेशा भेजा गया कि बाबा काचरिया मांग रहे हैं वे बड़े असमंज़स में पड़ दी कि अब क्या करना चाहिए बेंगन की तो अभी प्रितु ही नहीं अब समस्या उत्पन हुई कि बेंगन के इस प्रकारुप लग जब इस बात का पता लगाया गया कि भूता लाया कौन तब ग्यात कुआ कि बेंगन श्री मती पुरंदरे लाई थी तथा उन्हें ही काचरिया बनाने का कारिया सौपा गया था अब प्रत्येक को बाबा की इस पुष्टाज का अभिप्राय विधित हो गया और सब को बाबा की सरवग्यता पर महानाश चर्यों के दिसंबर सन 1915 में श्री गोविन बालाराम मानकर श्रीडी जाकर वहां अपने पिता की अंतेश्टि प्रिया करना चाहते थे प्रस्थान करने से पूर्व वे श्रीमती तर्खड से मिलने आया श्रीमती तर्खड बाबा के लिए कुछ भेट श्रीडी भेजना चाहती थी उन्हें पूरा घर छान डाला परन्तु के वल एक पेड़े के अतिरिक कुछ न मिला और वो पेड़ा भी अर्पित नेवेत्य क प्रस्था था बालक गोविन ऐसी परिस्थिती देखकर रोने लगा परन्तु फिर भी अति प्रेम के कारण वही पेड़ा बाबा के लिए फेज दिया गया उन्हें पूर्ण विश्वास था कि बाबा उसे अवश्य स्विकार करेंगे शिर्डी पहुंचने पर गोविन मान कुछ नहीं बाबा ने पुनक प्रश्ण किया और उसने वही उपर योगत उत्तर फिर दोहरा दिया अब बाबा ने इस पश शब्दों में पूछा क्या तुम्हें मा श्रीमती तर्खड ने चलते समय कुछ मिठाई नहीं दी थी अब उसे स्कुर्दी हो आई और वो बहु मुझ पर विश्वास करता है इसलिए मैं स्विकार कर लेता हूँ ये भगवत बचन सिद्ध हो आप सुनिये बाबा का संतोष पुरवक भोजन एक समय श्रीमती तर्खड श्रडी आयू ही थी दोपहर का भोजन प्राया तैयार हो चुका था और थालियां वरोसी ही जा रही थी कि उसी समय वहाँ एक भुका कुत्ता आया और भौकने लगी श्रीमती तर्खड तुरंत उठी और उन्होंने रोपी का एक पुट्रा कुत्ते को डाल दिया खुत्ता बड़ी रुची के साथ उसे खा गया संध्या के समय जब वे मस्जिद में जाकर बैठी तो बाबा ने उनसे कहा मा आज तुमने मुझे बड़े प्रेम सिख लाए मेरी भूकी आत्मा को बड़ी सांखुना मिली है सदयव ऐसा ही करती रहो तुम्हें कभी न कभी इसका उत्कम फल अवश्य फ्राफ्ट होगा मैं इस मस्जिद में बैठ कर कभी आसके नहीं बोलूँगा सदय पर भूको को भोजन कराओ बाद में तुम भोजन किया कर इसे अच्छी तरह से ठान में रखो बाबा के शब्दों का अर्थ उनकी समझ में ना आया इसलिए उन्होंने प्रश्ण किया बहला मैं किस परकार भोजन करा सकी हूँ मैं तो स्वयम दूसरों पर निर्भर हूँ और उन्हें दाम देकर भोजन प्राप्त करती थी बाबा कहने लगे उस रोटी को प्रहन कर मेरा रिधाय त्रिप्ट हो गया और अभी तक मुझे डखारे आ रही है भोजन करने से पूर्व तुमने जो कुत्ता देखा था और जिसे तुमने रोटी का टुकड़ा दिया था वे अधात में मेरा ही स्वरूप था और इसी प्रकार अन्य प्राणी, बिल्या, सुवर, मक्या, गाय, आदी भी मेरे ही स्वरूप हैं मैं ही उनकी आकारों में डोल रहा है जो इन सक प्राणियों में मेरा दर्शन करता है वो मुझे त्यंत प्रिय है इसलिए द्वैत या भ शका परावार में रहाे है शिक्षा समस्त प्राणियों में इस masturb दर्शन करों यही इस अध्धाय की शिक्षा है उपनिशद, गीता और भागवत का यही उपदेश है कि इशा वाश्य मिदम सर्वा सब प्राणियों में इश्वर का ही बास है इसका प्रत्यक्ष लाई गई घटना तथा अन्य अने घटना है जिसका लिखना अभिशेश है स्वयम बाबा ने प्रत्यक्च वधारन प्रस्तुत कर दिखाया कि किस प्रकार उपनिशिधों की शिक्षा को आचरण में लाना चाहिए इस प्रकार श्री साई बाबा शास्त्र गंतों की शिक्षा ओम श्री साई नात्राय नमा अध्याए दस प्रारम बाबा के अनुमती से और उनसे आशिरवात लेकर हम अध्याए दस का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमा श्री सरस्वत्य नमा श्री गुरो भ्यो नमा श्री खुलदय वताय नमा श्री सीता राम चंद्राभ्याम नमा श्री सद्गुरू साईनाताय नमा इस अध्याय में श्री साही बाबा का रहन सहन, श्रेम पटिया, शिर्डी में निवास, उनके उपदेश, उनकी विनए शीलता, नाना वली, सुगम पत्थ, इसके बारे में हम सुनेंगे श्री साही बाबा का सदा ही प्रेम पुर्वक स्मरण करोगा, क्योंकि वे सदय वर दूसरों के कल्या नार्थ, ततपर, तथा आत्मलीन रहते थे, उनका स्मरण करना ही जीवन और मृत्यू की पहली हल करना है, साधनाओं में या तिस्रेश्ट तथा सरल साधना है, क्योंकि इ उन्हें सब देवी देवता तो भ्रमित करने वाले हैं, केवल गुरू ही ईश्वर हैं, हमें उनके ही पवित्र चरण कमलों में श्रत्था रखनी चाहिए, वे तो हर इंसान के भाग्य विदाता और प्रेम मैं प्रभू हैं, जो अनन्य भाव से उनकी सेवा करेंगे, वे भव भव सागर से निश्टर ही मुप्टी को प्राप्त होंगे, नाय अत्वा विमाउसा या दर्शन शास्त्र पढ़ने की भी कोई आवश्टा नहीं है, जिस प्रकार नदी या समुद्र पार करते समय हैं, नाविक पर विश्वास रखते हैं, उसी प्रकार का विश्वास हमें भव सागर से पार होने के लिए सद्गुरू पर करना चाहिए, सद्गुरू तो केवल भक्तों के भक्तिभाव की ओर ही देखकर उन्हें ग्यान और पर्मानन की प्राप्ति करा देते हैं, गत अध्याय में बाबा की भिक्षा वृत्ती, भक्तों के अनुहरों तथा अन्य विशेयों का वर्णन किया गया है, अब श्रोता गन सुने कि श्री साई बाबा किस प्रकार रहते, शयन करते और शिक्षा प्रदान करते थे, अब सुनिये बाबा का विच्तर विश्तर, पहले हम ये देखेंगे कि बाबा किस प्रकार शयन करते थे, श्री नाना सहेब जें बाबा के शरीर का भार किस प्रकार सहन कर सकेंगी जिस प्रकार भी हो ये तो रामी जाने है परन्तु ये तो बाबा की एक लीला थी जो पटी चिंदियां तक्ते तथा बाबा का भार संभाल रही थी बाबा को तक्ते पर बैठे या शयन करते हुए देखना देवताओं को भी दुरलब द्रिश्चे था सब अश्चरे चकित थे कि बाबा किस प्रकार तक्ते पर चड़ते होंगे और किस प्रकार नीचे उतरते होंगे कउतु हलवश लोग इस रहस्यों धगाटन के हितु द्रिश्ची लगाए रहते थे परंतु ये समझने में कोई भी सखल न हो सका और इस रहस्य को जानने के लिए भीड उत्तरोत तर बढ़ने लगते इस कारण बाबा में एक दिन कप्ता तोड़ तर बाहर पिड़ दिया यद्यपी बाबा को अश्ट सिधिया प्राप्त थी परंतु उन्होंने कभी उनका प्रयोग नहीं किया और न कभी उनकी ऐसी च्छाई ही हुई वे तो स्वताही स्वाभावी कुरूप से पुर्णता प्राप्त होने के कारण उनके पास आ गई थी अब सुनिये ब्रह्म का सगुना होता बाहर दृष्टी से श्री साई बाबा साड़े तीन हाथ लंबे एक सामान्य पुरुष थे फिर भी प्रत्य के रिदय में वे विराजमान थे अंदर से वे आसकती रहित और स्थिर्थ थ रहते थे अंदर संपूर्ण रूप से निस्वार थी थे वक्तों के निमित्य उनके रिदय में परम शांती विराजमान थी परंतु बाहर से वे आशांत प्रतीत होते थे वे भीतर से ब्रह्मक ज्यानी परंतु बाहर से संसार में उलचे हुए दिखलाई पढ़ते थे वे क अपने भक्तों का सदय वे उचित ध्यांग रखते थे, वे सदा एक आसन पर ही विराजमान रहते थे, वे कभी आत्रा को नहीं निकले, उनका गंड एक छोटी सी लखडी थी, जिसे वे सदय वे अपने पास संभाल के रखते थे, विचार शुन्य होने के कारण वे शांत थे, उन्होंने कांचन और किर्टी की कभी चिंता नहीं की, तथा सदा ही विच्षा वृत्ती द्वारा निर्वाह करते रहे, उनका जीवन ही इस परकार थे, अल्लह मालिक सदय वे उनके होटों पर रहता था, उनका भक्तों पर विशेश और अटूट प्रिम था, वे आत्मज् ये सारा विश्व है, श्री साई बाबा में आविर्भुत हुआ था, या मुल्या निधी केवल सत्वगून संपन्न और भग्यशिल भुतों को ही प्राप्त हुई, जिन्होंने श्री साई बाबा को केवल मनुश्य या सामान्य पुरुष समझा, या समझते रहे, वे यथा श्री साई बाबा के माता पिता तथा उनकी जन्मतिति का ठीक ठाक पता किसी को भी नहीं है, तो भी उनके श्रीडी में निवास के द्वारा इसका अनुमान लगाया जा सकता है, जब पहले-पहल बाबा श्रीडी में आये थे, तो उस समय उनकी आयू केवल सोला वर्ष की वे श्रीडी में तीन वर्ष तक रहने के बाद फिर कुछ समय के लिए अंतरधान हो गए, कुछ काल के उपरांच वे औरंगाबाद के समीब निजाम स्टेट में प्रकट गए और चान पाटी के बारात के साथ उनकी आयू बीस वर्ष की थी, उन्होंने लगातार साथ वर् अब सुनिये, बाबा का धेय और उपदेश, सत्रवी शताब्दी 16-18 से 16-18 में संथ गामदास प्रकट हुए, और उन्होंने यवनों से गायों और ब्राह्मनों की रक्षा करने का कार्या सफलता पुर्वग किया, परतु दो शताब्दियों के प्यतित हो जाने के बाद, हि इसे दूर करने के लिए ही साई बाबा प्रकट हुए, उनका सभी के लिए यही उपदेश था कि राम, जो हिंदों का भगवान है, और रहीम, जो मुसल्मानों का खुदा है, एक ही है, और उनमें किंचित मात्र भी भेद नहीं है, फिर तुम उनके अनुयाई क्यों पृतक प्रकट करो, कलह और विवात व्यर्थ है, इसलिए न जगड़ो, और नहीं परस पर प्राण भातक बन, सदय वे अपने हित तथा कल्यान का विचार करो, श्री हरी तुम्हारी रक्षा अवश्य करेंगे, योग, वैराग्य, तप, ज्यान, आदी इश्वर के समीम पहुंच से, तो तुम्हारा जन व्यर्थ है, तुम्हारी कोई कितनी भी निंदा क्यों न करे, तुम उसका प्रतिकार न कर, यदि कोई शुभकर्म करने की इच्छा है, तो सदय वद, दूसरों की भलाई कर, संच्छेप में यही श्री साई बाबा का उपदेश है, कि उपर युक्त कथना नुसार आचरन करने से, भाउतिक तथा आध्यात्मिक दोनों ही छेत्रों में तुम्हारी प्रगती होगी। पवित्र और अधार्मिक होते हैं। श्री साई बाबा ने धार्मिक निश्ठा प्रदर्शित करने का विचार भी कभी मन में नहीं किया। दही गुद्धी उन्हें किंचित मात्र भी छून गई थी, परन्तु उनमें में मेक्तों के लिए असीन प्रेम था। गुरू दो प प्रति पत्र लगा देते हैं। परन्तु नियत गुरू की संगती मात्र से दैत गुद्धी का राज शीघ्र हो जाता है। गुरू और भी अनेक प्रकार के होते हैं। जो भिन्न भिन्न प्रकार की सांसारिक शिक्षाएं प्रदान करते हैं। यतार्थ में जो हमें आत्मस् जिखे प्रावा करूब्र अब उन्हें दों एक समान थे भाग्या और दुर्भाग्या का उनपर कोई प्रभावना था वे कभी संशे ग्रस्पी नहीं हुए देह धारी होकर भी उन्हें देह की किंचित मात्र आ सकती न थी देह तो उनके लिए केवल एक आवरन मात्र था यथाक में तो वे नित्यमुक्त थो वे श्रीडी वासी धन्य हैं जिन्होंने श्री साही बाबा के इश्वर रूप में उपासना थी सोते जाकते, खाते पीते, वाडे या खेत तथा घर में अन्यकार्य करते हुए भी वे लोग सदैवा उनका स्मरण तथा गुंगान करते थे साही बाबा के अतरिक दूसरा कोई इश्वर वे मानते ही न थे शिर्डी की नारियों के प्रेम की माधूरी का तो कहना ही क्या है वे बिल्कुल भूली भाली थी उनका पवित्व प्रेम, उन्हें घ्रामिन भाशा में भजन रचने की सदैव प्रेणा देता रहता था यद्यपी वे शिक्षित न थी, तो भी उनके सरल भजनों में वास्तविक काव्यती छलक था ये कोई विजवत्ता न थी, वरहन उनका सच्चा प्रेम ही इस प्रकार की कविता का प्रेरत कविता तो सच्चे प्रेम का प्रगट स्वरूप ही है जिसमें चतुर शोता गण ही यथार्थ दर्शन या रसिक्ता का अनुभव करते हैं अब सुनियें बाबा की बिनाई शीर्या ऐसा कहते हैं कि भगवान में छे प्रकार के विश्रेश गुण होते हैं यथा कीरती, श्री, वैराध्य, ज्यां, अईश्वर्य और उदारत श्री साही बाबा में भी ये सब गुण विद्यमान थे उन्होंने भक्तों की इच्छा पूर्ती के निमित दही सगुन अउतार धारन किया उनकी कृपा बड़ी ही विच्चतर थे भक्तों के हेतू, वे अपने श्रीमुक से ऐसे बचन कहते जिनका वरणन करने का सरस्वती भी साहस न कर सकती उनमें से यहां एक रोचक नमुना दिया जाता है बाबा अतीब विनमरता से इस पकार बोलते दासान गास, मैं तुम्हरा रिनी हूँ कैसी भी नमरता है यज़पी बाईय दृष्टी से बाबा विशे पदार्थों का उपभोग करते हुए प्रतीत होते थे परन्तु उन्हें किंचित मात्र भी उनकी गंध न थी और नहीं उनके उपभोग का ज्याम थे वे खाते अवश्यत थे, परन्तु उनकी जिवा को कोई स्वाद न थे वे नेत्रों से देखते थे, परन्तु उस दृष्ट में उनकी कोई रुची न थे काम के संबन्ने, वे हनुमान सदृष्ट अखंड ब्रह्मचारी थे उन्हें किसी पदात में आसकती न थे वे शुद्ध चैतन्य स्वरूप थे, जहां समझत इच्छाएं, एहंकार और अन्य चेश्टाएं विश्राम फाती थे संख्षेप में वे निस्वार्त मुक्त और पूर्ण ब्रह्मच थे इस कथन को समझने के हितु, एक रोचक कथा का उधारन यहां दिया जाता है वो स्वयम ही गादी पर बैठना चाता था, इसलिए उसने बाबा को वहां से हटने को कहा बाबा ने तुरंद गादी छोड़ दी और तब नाना वली वहां विराजमान हो गया थोड़े समय वहां बैठ कर वो उठा और बाबा को अपना स्थान ग्रहन करने को कहा बाबा कुना आसन पर बैठ गया यह देखकर नाना वली उनके चरणों पर गिर पड़ा इस प्रकार अनायास ही आग्या दिये जाने और वहां से उठाये जाने के कारण बाबा में किंचित मात्र भी और पसंदनाता की जलत न थी सुगमपत संतों की कथाओं का श्रवन करना और उनका समागव उसके बारे में सुनाता यद्यपी बाहिय द्रिष्टी से श्री साई बाबा का आचरण सामान्य पुर्षों के सद्रुशी थे परद्दू उनके कारियों से उनकी असाधारन बुध्यमत्ता और जट्राइस पश्ठी प्रतीत होती थी उनके समस्तकर्म भक्तों की भलाई के निमित्त ही होते थे उन्होंने कभी भी अपने भक्तों को किसी आसन या प्राणायाम के नियमों अत्वा किसी उपासना का आदेश कभी नहीं दिया और न उनके कानों में कोई मंत्र ही पुका उनका तो सभी के लिए यही कहना था कि चातुर्य त्याक कर सदे वसाई साई स्मरण करो इस प्रकार आचरन करने से समस्त बंधन छूट जाएंगे और तुम्हें मुक्ती प्राप्त हो जाएगे पंचागनी, तप, याग, स्मरण, अश्टांग योग आदी का साध्य होना केवल प्रामनों को ही संभाव है मन का कारिय विचार करता है बिना विचार किये, वो एक शंड भी नहीं रह सकता यदि तुम उसे किसी विश्य में लगा दोगे तो वो उसी का चंतर करने लगेगा और यदि उसे गुरू को औरपन कर दोगे तो वो गुरू के संबन में ही चंतर करता रहेगा आप लोग बहुत ध्यान दुर्वक साई की महानता और स्रेश्टता का श्रवन कर चके हैं ये कथाएं सांसारिक भै को निर्मुल कर अध्यात्मिक पत पर आरूर करती हैं इसलिए इन कथाओं का हमेशा श्रवन और मनन करो कथा आचरण में भी लाओ सांसारिक कारियों में लगे रहने पर भी अपना चित, साई और उनकी कथाओं में लगाये रहे तब तो ये निश्चित है कि बेख खृपा अवश्यत रहें ये मार्ग अतिसरल होने पर भी क्या कारण है कि सब कोई इसका अवलंबन नहीं कर देग कारण केवल ये है कि इश्चित रुपा के अभाव वश्यत लोगों में संत कथाएं श्रवण करने की रुची उत्पन्द नहीं हो इश्वर की कृपा से ही प्रत्यकार्य सुचारू एवं सुन्दर धंग से चलता है संतों की कथा का श्रवण ही संत समागां सद्रुष्ट संत सानिध का माहत्व अतिमहान है उससे देहिग बुद्धी आहेंकार और जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्ति हो जाती है रिदय की समस्त ग्रंथियां खुल जाती है और इश्वर से मिलन हो जाता है जो चैतन्य घं स्वरूप है विशेयों से निश्य ही विरक्ति बढ़ती है तथा दुखों और सुखों में स्थिर रहने की शक्ति प्राप्त हो जाती है और अध्धात्मिक उन्नती सुलब हो जाती है ज़ि तुम कोई साधन जैसे नामस्मरण, पूजन या भक्ति त्यादी नहीं करते परंदु अनन्य भाव से केवल संतों के शर्नागत हो जाओ तो वे तुम्हें आसानी से भावसागर के पार उतार देंगे किसी कार्य के निमित संत विश्व में प्रकट होते है पवित्र नदिया, गंगा, यमुना, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदी जो संसार के समस्त पापों को धो देती है वे भी सदय वे इच्छा करती हैं कि कोई महत्मा अपने चरण सपश से हमें पावन करे ऐसा संतों का प्रभाव, गत जन्मों के शुबकर्मों के खलस स्वरूप ही श्री साई चरणों की प्राप्ति, समभव है श्री साई के मोह विनाशक चरणों का ध्यान कर, यona थाय, समाप्त करता है उनका स्वरूप, इतना सुन्दर और मनोहर है मस्जित के किनारे पर खड़े हुए वे सब भक्तों को उनके कल्यानार उदी वितरन किया करते हैं जो इस विश्व को मिठ्या मान कर सदा आत्मानन में निमगन रहते हैं ऐसे सचिदानंद श्री साई महराज के चर्णकमलों में मेरा बार बार नमस्कार है यहाँ अध्या दस्त समापत कुता है श्री सगरू साईनाथार पणमस्तों शुहंद बदों ओम श्री साईनाथार आत्यानाथाई अध्याई ग्यारवप्रारम्त बाबा का अशिर्वात और अनुमति से हम अध्याय ज्यारवे का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरोप्यो नमाहा श्री खुलदयवताय नमाहा श्री सीता रामचंद्राभ्याम नमाहा श्री सद्गुरु साईनाथाय नमाहा सगुन ब्रह्म श्री साई बाबा, डॉक्टर पंडिक बारा पूजन, हाजी सिद्धिक ठाल के तत्वों पर नियंत्रण, इसके बारे में शोताओं को सुनाता हूँ, तो सुनिये इस अध्याय में अब हम श्री साई बाबा के सगुन ब्रह्म सवरूप, उनका पूजन तथा तत्व नियंत्रण का परणन करेंगे सगुन ब्रह्म श्री साई बाबा ब्रह्म के दो स्वरूप हैं निर्गुन और सगुन निर्गुन निराकार है और सगुन साकार यद्यपी वे एक ही ब्रह्म के दो रूप है फिर भी किसी को निर्गुन और किसी को सगुन उपासना में दिल्चस्पी होती है जैसा कि गीता के अध्याय बारा में वरनन्त किया गया है सगुन उपासना सरल और सेष्ट है मनुष्य स्वयम आकार शरीर इंद्रिय आदी में है इसलिए उसे इश्वर की साकार उपासना सवावता ही सरल है जब तक कुछ काल सगुन उपासना न की जाए तब तक प्रेम और भक्ति में व्रिधी ही नहीं होती सगुन उपासना में जैसे जैसे हमारी प्रगति होती जाती है हम निर्गुन उपासना की और अग्रसर होते जाते है इसलिए सगुन उपासना से ही श्री गनेश करना अत्युत्तम है मूर्ती, वेदी, अग्नी, प्रकाश, सूर्य, जल और ब्राह्मन आदी सब्त उपासना की बस्कुएं होते हुए भी सद्गुरु ही इनमें सब में स्रेश्ट है श्री साही का सरूप आँखों के समुखला जो वैराग्यती प्रत्यक्ष मूर्ती और अनन्य शर्णागर भक्तों के आश्रद आता है उनके शब्दों में विश्वास लाना ही आसन और उनके पूजन का संकल्प करना ही समस्त इच्छाओं का त्याग कोई कोई श्री साही बाबा की गणना भगवद भग अथ्वा एक महा भगवद याने महान भग में करते थे क्या करते हैं परन्तों हम लोगों के लिए तो वे इश्वरावटार हैं वे अत्यंत प्षमाशील, शान, सरल और संतुष्ट थे जिसके कोई उक्मा ही नहीं दी जासा यद्यपी वे शरीर भड़ी थे पर यथात में नर्गुन, निराकार, अनंत और नित्मुत थे गंगा नदी समुद्र की ओर जाती हुई मार्ग में ग्रिश्म से व्यतित अनेक प्राणियों को शीतलता पहुँचा कर अनंदित करती हसलों और जुक्षों को जीवनदाद देती और जिस प्रकार प्राणियों की ख्षधा शांत करती है उसी प्रकार श्री साई संत जीवन बतित करते हुए भी दूसरों को सांत्वना और सुख पहुचाते है बगवान स्री कृष्ण ने कहा है संत ही मेरी आत्मा है वे मेरे जीवन प्रतिमा और मेरे ही विशुथ रूप है मैं स्वया वही हूँ यह अवर्ननिय शक्तिया या इश्वर की शक्ति जो कि सत, चित और आनन्द है शिर्ली में साही रूप में अवतीरन हुई थी शुर्ती दैतरिय उपनिशिद में ब्रह्मा को आनन्द कहा गया है अभी तक ये विशय केवल खुस्तों को में पढ़ते और सुनते थे परंतु भक्तगर्ण ने शिर्ली में इस प्रकार का प्रत्यक्ष आनन्द पा लिया है बाबा सब के आश्वरेदा था उन्हें किसी की साहेता की आवश्रता न थी उनके बैटने के लिए भक्तगर्ण एक मुलायम आसन और एक बड़ा सा तकिया लगा देते थे बाबा भक्तों के भावों का आदर करते और उनकी इच्छानुसार पुजनादी करने देने में किसी प्रकार की आपत्ती न करतेते कोई इत्र, कोई चंडन लगाते, कोई सुपारी, पान और अन्य वस्तुएं भेट करते और कोई नैवेद्य ही अर्पित करते थे यद्यपी ऐसा जान पड़ता था कि उनका निवासस्थान शिर्डी में है परन्तु वे तो सर्वव्यापत थे इसका भक्तों ने नित्रप्रती अनुभाव किया ऐसे सर्वव्यापत गुरुदेव के चलनों में मेरा बार बार नमस्कार है अब सुनिये दॉक्टर पंडित की भक्ती एक बार श्री तात्या नुलकर के मित्र दॉक्टर पंडित बाबा के दर्शनारत शिर्डी बला से बाबा को प्रणाम कर वे मस्जित में कुछ देर तक बैठे बाबा ने उन्हें दादा भट केल कर के पास पजिजा जहांबर उनका अच्छा स्वागत हुआ फिर दादा भट और डॉक्टर पंडित एक साथ पूजन के लिए मस्जित तोंचे थे दादा भट ने बाबा का पूजन किया बाबा का पूजन तो प्राया सभी किया करते थे परंतु अभी तक उनके शुभ मस्तक पर चंदन लगाने का किसी ने ही साहस नहीं किया तो केवल एक महलसा पती ही उनके गले में चंदन लगाया करते थे दोक्टर पंडित ने फूजन की थाली में से चंदन लेकर बाबा के मस्तक पर त्रपुंडा कार लगाया लोगों ने महानाश्चर्य से देखा कि बाबा ने एक शब भी नहीं का संध्या समय दादा भट ने बाबा से पूछा क्या करण है कि आप दूसरों को तो मस्तक पर तंदन नहीं लगाने देते और तो डॉक्टर पंडित को आपने कुछ भी नहीं का बाबा कहने लगे दोक्टर पंडित में मुझे अपने गुरू श्री रभुनात महराज धुपेश्वर कर जो कि काका पुरानी के नाम से प्रसिद्ध हैं कि समान मुझे समझा और अपने गुरू को वे जिस पकार चंदन लगाते थे उसी जवना से उन्होंने मुझे चंदन लगाया तब मैं कैसे रोग सकता था पूछने पर डॉक्टर पंडित में दादा भट से कहा कि मैंने ब पूजन की ठाली फेक कर उद्रावतार धारन कर लेते थे तब उनके समीब जाने का साहज किसी को नहों सबसा था कभी वे भक्तों को जड़कते थे और कभी मौम से भी नरम होकर शांती तथा क्षमा की मूर्ती से प्रतीत होते थे कभी कभी वे प्रोधावस्था में कमपायमान हो जाते और उनके लाल नेतर चारो और भूमने लगते थे तथा भी उनके अंतरकरन में प्रेम और मात्रूस नेता स्क्रोध बहा ही करता था भक्तों को बुला कर वे कहा करते थे कि उन्हें तो कुछ ज्याती नहीं है कि वे कब उन पर प्रोधित हुए यदि ये संभव हो कि समुद्र नदियों को लोटा दे तो वे भक्तों के कल्यान की भी उपेक्षा कर सकते हैं वे तो भक्तों के समीम भी रहते हैं और जब भक्त उन्हें पुकारते हैं, तो वे तुरंत ही उपस्तित हो जाते हैं, वे तो सदा भक्तों के प्रेम के भूके हैं। अब सुनिये हैं, हजी सिद्धिक फालके, ये कोई नहीं कह सकता था कि कब श्री साइई बाबा अपने भक्तों अपना कृपा पातर बना लेंगे, ये उनकी इच्छा पर निर्भर थे, हजी सिद्धिक फालके की कथा इसी का उधारन, कल्यान निवासी एक यवन, जिसका नाम सिद्धिक फालके था, मक्का शरीव की हज करने के बाद शिर्डी आया, वे चावडी में उत्तर की ओर रहने लगे, वे मस्जित के सामने खुले आंगल में बैठा करते थे, बाबा ने उन्हें नौ माह तक मस्जित में प्रविष्ठ होने की आग्या न दी, और नहीं मस्ज द्वारा बाबा के पास पहुंचने का प्रहतना, जिस प्रकार भगवान शंकर के पास पहुंचने के लिए नंदी के पास जाना आवश्रक होता है, उसी प्रकार बाबा के पास भी शामा के द्वारा ही पहुंचना चाहिए, फलके को ये विचार उचित प्रकित हुआ और उन्होंने शामा से साहता की प्रात्मा की शामा ने भी आश्वासन दे दिया और अउसर पाकर वे बाबा से इस प्रकार बोले कि बाबा आप उस बुड़े हाजी को मस्जिद में किस कारण नहीं आने देते अने भक्त स्वेच्छा पुबक्त आपके दर्शन को आया जाया करत अच्छा तुम उससे पूछाओ कि क्या वो बारवी कुएं की निचली पकडंडी पर आने को सहमत हैं शामा स्विकारात्मक उत्तर लेकर पहुंचे पिर बाबा ने पुना शामा से कहा कि उससे फिर पूछो कि क्या वो मुझे चार किष्टों में 40,000 रुपे देने को तयार है फिर शामा उत्तर लेकर लोटे कि आप कहें तो मैं 40,000,000 रुपे देने को तयार हूँ मैं मस्जित में एक बकरा हलाल करने वाला हूँ उससे पुछो कि उसे क्या वुचिकर होगा बकरे का मास नाद या अंड़कोश शामा ये उत्तर लेकर लोटे कि यदि बाबा के अगर उठा कर फैंग दी और अपनी कप्री उठाये हुए सीधे हाजी के पास पहुचे वे उनसे कहने लगे कि वेरती नमाज क्यों पढ़ते हो अपनी स्रेश्टता का पदर्शन क्यों करते हो ये वृद्ध हाजियों के समान वेशब हुशा तुमने क्यों धारन की है क्या तुम तुरान शरीफ का इसी परकार पठन करते हो तुम्हें अपने मक्ता हज का अभिमान हो गया और उन्तुर तुम मुझसे अनभिक गया हो इस परकार डाट सुनकर हाजी घबडा गया बाबा मस्जित को लॉट आये और कुछ आमों की ठोक्तियां खरीद कर हाजी के पास इस परकार हाजी बाबा के दर्वार में सम्मेलित हो गया अब सुनिये बाबा का तत्वों पर नियंत्रन बाबा के तत्व नियंत्रन की दो घटनाओं के उलेक के साथ ही ये अध्याय समप्त हो जाएगा एक बार संध्या समय शरीडी में भयानत संधावात आया आकाश में और काले बादल चाय होए थे पवन जपो रहा था बादल गरज रहे थे और बिजली चमक रही थे मुसलाधार वर्शा प्रारम हो गए जहां देखो वहाँ जल ही जल दुश्टी गोचर होने लगा सब पशुपक्षिया और शिर्डी वासी अधिक भैवित होकर मस्जिद मे इकत्रित हो गए शिर्डी में देवियां तो आने को है परन्तु उस दिन साहता के लिए कोई ना आई इसलिए सभी ने अपने भगवान साही से जो भक्ति के ही भुके थे संकट मिवारन करने की प्राथने की बाबा को भी दया आ गई और वे बाहर निकला आया थे मस्जिद आकाश में चंद्रदेव उदित हो गए तब सब लोग अति प्रसंद होकर अपने अपने घर लोगाए एक अन्या उसर पर मध्धान के समय धूनी की अग्णी इतनी प्रचंड होकर जरने लगी कि उसकी लप्ते उपर छट्ट्र कहुंचने लगी मस्जिद में बैठे हुए लोगों की समझ में ना आता था कि जल डालकर अग्णी शांत कर दें अथा कोई अन्या उपाय काम में लावे बाबा से कुछने का साहस भी कोई नहीं कर पा रहा था परंतु बाबा शीख्र परिस्ति को जान गए उन्होंने अपना सक्का उठा कर सामने के खंबे पर बलपुर्वक प्रहार किया और बोले नीचे उत्रो और शांत हो जाओ सट्के की प्रत्यक फोकर पर लप्ते कम होने लगी और कुछ मिनिटों में ही धूनी शांग और यथा पुर्वक हो गई श्री साई इश्वर के उतार है जो उनके सामने नत होकर उनके शर्नागत होगा उस पर वे अवश्यक पिर्पा करेंगे जो भक इस अध्याई की कथाएं प्रकिदिन श्रद्धा और भक्ति पूर्वक पठन करेगा उसका दुखों से शीग रही चुपकारा हो जाएगा किवल इतना ही नहीं वरंद उसे सदय वसाई चनों का समर्ण बना रहेगा और उसे अलपकाल में ही इश्वर दर्शन की क्राप्ति होकर उसकी समस्त इच्छाएं पूर्ण हो जाएगा और इस प्रकार वो निश्टान बन जाएगा यहां अध्याएक ज्यारवा समाप करता का श्री सद्गरू साई नाथार प्रमस्तू शुभम भवत शुभम भवत शुभम भवत शुभम भवत बाबा की अनुवती लेकर और अश्रवात पाकर हम अध्याए बारा का श्रवन करें इस अध्याए में काका महजनी धुमाल वकीर श्रीमती निमोन कर नासिके मुलेशाफ की एक डॉक्टर के द्वारा बाबा की लिलाओं कानुपा इसका वर्णन किया गया है इस अध्याए में बाबा किस प्रकार भक्तों से भेख करते हैं और कैसा बर्ताव करते थे इसका वर्णन किया गया है अब सुनिये संतों का कारी हम देख चुके हैं कि इश्वरी आउतार का ठेय साधु जनों का परित्करान और दुष्टों का सहमार करना है परंतु संतों का कार्य तो सर्वता भी नहीं है संतों के लिए साधु और दुष्ट प्राया एक समान ही है यथर्ट में उन्हें दुष्कर्म करने वालों की प्रतम चिंता होती है और वे उन्हें उचित पत पर लगा देते हैं वे भावसागर के कष्टों को सोखने के लिए अगस्ते के सद्रुष्ट है और अध्यान दथा अन्रक्कार का नाश करने के लिए सूर्य के समान है संतों के रिदय में पगवान वासुदेव निवास करते हैं वे उनसे प्रत्रत नहीं है श्री साही भी उसी कोटी में है जो कि भक्तों के कल्यान के लिए नमित कही अफदिर्ण हुए थे वे ज्यान जोती स्वरूफ थे और उनकी दिव्यप्रभा अपूर्वती उन्हें समस्त प्राणियों से समान प्रेम था वे निश्काम तथा नित्यमुत्त थे उनकी द्रिष्टी में शत्रू, मित्र, राजा और भिक्षुक सर्ब एक समान से शोता हूं अक्रिपया उनका यश्रवन करें भक्तों के लिए उन्होंने अपना दिव्यगुन समोह कुरुन तहा प्रेयोग किया और सदय वे उनकी साहता के लिए तत्पर रहे उनकी इच्छा के बिना कोई भक्त उनके पास पहुँची नहीं सकता था यदि उनके शुभकर्म उदित नहीं हुए है तो उन्हें बाबा के स्प्रती भी कभी नहीं आई और नहीं उनकी लिलाएं उनके कानों तर पहुँच सकता तब फिर बाबा के दर्शनों का विचार भी उन्हें कैसे आ सकता था अनेक व्यक्तियों की श्री साही बाबा के दर्शन की इच्छा होते हुए भी उन्हें बाबा के महासमाधी लेने तक कोई योग प्राप न हो सकता अता, ऐसे वर्षी जो दर्शन लाग से वन्चित रहे हैं, यदि वे शब्धा पुर्वक साही लीलाओं का अश्रवन करेंगे, तो उनकी साही दर्शन की इच्छा बहुत कुछ सीमा तक क्रिप्त हो जाएगा। भाग्यवश, यदि किसी को किस पकार बाबा के दर्शन हो भी गए, तो वो वहाँ अधिक ठैर न सकता। इच्छा होते हुए भी केवल बाबा की आध्यातर ही वहार उपना संभव था और आध्याफोते ही स्थान छोड़ देना आवश्रत हो जाता था। अता, ये सब उनकी शोड़िच्छा पर ही अवलंबित था। अब सुनिये काका महाजनी, एक समय काका महाजनी बंबे से शिर्डी पहुत था। उनका विजाथ एक साथ ठैरने और गोकल अश्रमी उत्समे सम्मिलित होने का था। दर्शन करने के बाद बाबा ने उनसे पूछा, तुम कब अश्चरियता हुआ, उत्तर देना तो आवश्चक ही था। इसलिए उन्हें ने कहा, जब बाबा आ गया दे। बाबा ने अगले दिन जाने को करता। बाबा के शत कानून थी, जिनका पालन करना नितान तो आवश्चक था। काका महाजनी ने तुरंथी प्रस्थान जब बंबे में अपना ओफिस में पहुंचे थे, तो उन्हें अपने सेट को अती उत्षफता पूरवक्त प्रतिक्षा करते पाए। मुनिम ने अचाने की अस्वस्त हो जाने के कारण काका की उपस्तिती अनिवार्य हो गई थी। सेट ने शिर्डी को जो पत्र काका के लि रहे थे। मार्ग में वे शिर्डी उत्रे थे। उन्होंने बाबा के दर्शन किये और तकाल ही निवार्य को प्रस्थान करने लगे। परम्तु बाबा की स्विकृती प्राप्त न हुई। उन्होंने उन्हें शिर्डी में एक सता और रोप गिया। इसी दीच निवार्य क उदर पीडा से प्रस्ट हो गया इस कारान उनका मुकदमा इसी अगले दिन के लिए बढ़ाया गया एक सतावाद हाउसर को लोटने की अनुमती मिली इस मामले की सुनभाई कई मेहनों तक और चार नयाधिशों के पास थी अलस्वरूप दुमाल ने मुकदमे में सफलता क्राप की और उनका मौकिल मामले में बरी हो गए अब सुनिये श्री मती निमोनकर श्री नाना साहिब निमोनकर जो निमोनकर के निवासी और अवैतनिक नयाधिश्ट थे श्रीडी में अपनी पत्नी के साथ खेरे होए थे निमोनकर तथा उनकी पत्नी बहुत सा समय बाबा की सेवा और उनकी संगती में व्यतित किया करते थे एक बार ऐसा प्रसंग आया कि उनका पुत्र बेलापूर में रोख से पीडित हो गया तब उसकी माता ने बहां जाकर अपने पत्र और अन्य संगन्यों से मिलने तथा कुछ दिन वही व्यतित करने का निश्टेक दिया परंतु श्री नाना साहब ने दूसरे दिन ही उन्हें लोट आने को कहा वे असमन्यस में पढ़ गई कि आप क्या करना चाहिए परंतु बाबा ने साहब तक श्रीडी से प्रस्थान करने के पूर वे बाबा के पास दे बाबा साथे बाड़ा के समीर नाना साहब और अन्य लोगों के साथ खड़े होय थे उन्होंने जाकर चरणवंदना की और प्रस्थान की अनुमती मन बाबा ने उनसे कहा शीखर जाओ घबराव ने शांत चित्तु से बेलापूर में चार दिन सुथोर वक रहकर सब संबन्दियों से मिलो और तब शिर्डी आ जागा बाबा के शच्फ कितने सामईग थे श्रीम निमोन करकी आगया बाबा द्वारा रद्ध हो गए अब सुनिये नासि के मुले शास्त्वी जोती शी नासि के कर्मनिष्ट अगनी हुद्र ब्रामन थे जिनका नाम मुले शास्त्वी था इन्होंने चे शास्तों का अठेन किया था और जोतिश तथा सामुद्रिक शास्त्र में भी पारंगत वे एक बार नाक्तों के पसित करोड़ पती श्री बापुसाइब गुटी से भेट करने के बार अन्य सजनों के साथ बाबा के दर्शन करने मस्जिद में गए बाबा ने फल बेचने वाले से अनेक प्रकार के फल और अन्य पदार्था खरीदे और मस्जिद में उपस्तित लोगों में उनको भी तरित कर दिया बाबा आम को इतनी चतुराई से चारो और से दबा देते थे कि चूस्ते ही संपूर्ण रस मूँ में आ जाता तथा गुठली और छलका तुरंद फेक दिया जासा बाबा ने केले चील कर वक्तों में बाट दिया और उनके छलके अपने लिए रख ली थे हस्तर एका विशारत होने के नाते मुले शास्त्री ने बाबा के हाथ का परिक्षण करने की प्राप्धना की परन्तु बाबा ने उनकी प्राप्धना पर कोई ध्यान न देकर उन्हें चार्प के लिए इसके बाद सब लोग वाड़े को लोड़ा अब मुले शास्त्री ने स्नान किया और पवित्र वस्त्र धारण कर अग्निहोत्र आदी में जुट गए बाबा भी अपने नियमानुसा अर्लेंडी को रवाना हो गए जाते जाते उन्होंने कहा कि कुछ गेरू लाना आज भगुआ वस्त्र रंगेंगे बाबा के शब्दों का अभिप्रायक दिसी को समझ में ना आया कुछ समय के बाबा लोड दे अब मध्यान ने बेला की आर्ती की तैयारियां प्रारंण हो गई थे वापसहब जोग ने मुले से आर्ती में साथ करने के लिए पूछा उन्होंने उत्तर दिया कि वे संध्या समय बाबा के दर्शनों को जाए तब जोग अक वे सुचने लगे कि मैं तो एक अगनिहोतर ब्राह्मन हूँ फिर मुझे दर्शना देना क्या उच्जित है मना कि बाबा महान संथ है पर उन्हों ने उन्होंने सोचा कि जब बाबा सरीके महान संथ दर्शना मांग रहे हैं और बूटी सरीके करोर पतील लेने को आये हैं त वे उनकी अवहिलना कैसे कर सकते हैं इसलिए वे अपने प्रित्य को अधुराही छोड़कर तुरन बूटी के साथ मस्जित को गया वे अपने को शुद्ध और पवित्र तथा मस्जित तो अवभित्र जानकर कुछ अंतर से खड़े हो गया और दूर से हाथ जोड़कर उन् परन्तु जागरत होते हुए भी मेरे गुरु महराज यहां कैसे कुछ समय पर उनके मूँ से एक शब्भी दो निकल उन्होंने अपने को चिकोटी ली और पुना विचार किया परन्तु वे निरने न कर सके कि कैलास वासी गुरु घुलक स्वामी मस्जित में कैसे आप और गुरु के चरणों पर किर्फ साथ जोड़कर स्थुती करने लगे दूसरे भक्तो बाबा की आर्ति का रहे थे परन्तु मुले शात्री अपने गुरु के नाम की ही गर्जना कर रहे थे पर सब जाती इपाती का एहन का तथ पवित्रता और अपवित्रता की कलपना त्य कर वे गुरु के श्री चरणों पर पनक धिर पुड़े उन्होंने आखे मून दी परन्तु खड़े होकर जब उन्होंने आखे खोली तो बाबा को दक्षना मांगते हुए देगा बाबा का आनंद सरूख और उनकी अनिर्वचनिया शक्षिदे मुले शात्री बाबा की ये अद्बुत लिला देखकर सब भक्त और मुले शात्री दरवित हो गया गेरुला आज भगवा वस्तर रंगेंगे बाबा के इन शब्दों का अर्थ अब सब की समझ में आ गया ऐसे अद्बुत लिला श्री साही बाबा की थी अब सुनिये डॉक्टर एक समय ए असाहमत थे। मामलत्दान ने समझाया कि तुम्हें नमन करने को कोई बाते न करे और नहीं तुम्हें कोई ऐसा करने को कहे अता मेरे साथ चलो अनन रहें। वे शिल्डी पहुंचे और बाबा के दर्शन को गए। परंतु डॉक्टर को ही सब से आगे जाते देख और उन्हें नमसकार किया। जब वे ऐसा कह रहे ही थे तब ही उन्हें साइं बाबा का रूप पुरह दिखने रगा। वे आश्चेरे चकित होकर बोले क्या यह सवक्न हैं। यह यवन कैसे हो सकते हैं। अरे अरे यह तो पूरन योग आवतार हैं। दूसरे दिन से उन्होंने उक्वास करना पारव कर दिया उन्होंने प्रतिग्या की कि चब तक बाबा स्वयम बुला कर आशिरवात नहीं देंगे तब तक मस्जिद में कदापी नजाओना इस प्रकार तीन दिन गतीत हो गए चौते दिन उनका एक इश्ट मित्र खांदेश से शिर्यार वे दोनों मस्जिद में बाबा के दर्शन करने गए नमस्कार होने के बाद बाबा ने डॉक्टर से कुछा आपको बुलाने का कैस्ट किसने किया आप यहां कैसे पदा रहे ये प्रश्ण सुनकर डॉक्टर द्रवित हो गया और उसी रात्री को बाबा ने उन पर कृपा की टॉक्टर कुनिद्रा में ही परमानन का अनुभव हुआ वे अपने शेह लोट आये तो भी उन्हें पंधरा दिनों तक वैसा ही अनुभव होता है इस प्रकार के उनकी साही वक्ति कई गुना बढ़ गए उपर योक्त कथाओं की शिक्षा है विशिश्त हा मुले शास्त्री की यही है कि हमें अपने गुरु में द्रड़ विश्वास होना चाहिए अगले अध्याय में अन्न लिलाओं का वर्णम होगा यहां बारवा अध्याय समाप्त होता है श्री सद्गरू साइनाता अलपरमस्तु के शुभं भवटे ओम श्री साइनाताय नमाप्तimize अध्याय प्राड़म करते हैं बाबा की अनुमती से अब हम अध्याय तेरा का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाह, श्री सरस्वत्य नमाह, श्री गुरोभ्यो नमाह, श्री कुलदय वताय नमाह, श्री सीतारामचंद्राभ्याम नमाह, श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाह, इस अध्याय में अन्य कई लीला हैं, रोग निवारव, भीमाजी पाटिल, बाला जंपत द माया की अभेद्य शक्ती बाबा के शब्द सदयव संख्षित अर्थपूर्ण भूर और विद्बत्ता पूर्ण समतोल रहते थे वे सदा निश्चिंद और निर्भय रहते थे उनका कथन था कि मैं पकीर हूँ न तो मेरी स्प्री है और न घरद्वार ही सब चिंदाओं को ज इस स्थान पर रहता थे थे माया मुझे घष्ट पहुंचाया करती है मैं स्वयम को भूल चुका हूँ परंटो माया मुझे नहीं भूल की क्योंकि वो मुझे अपने चक्र में ठसा लेती है श्री हरी की ये माया ब्रहमादी को भी नहीं चुड़ती थे फिर मुझ जैसे पक और बावा का भी कहना यही था कि वेभग्यशा जी जिनके समस्तफात नश्ट होने को हो ते ही मेरी उपसना की ओर अग्रसर होते हैं यदि तुम केबल साई साई का ही स्मरण करोगे तो मैं तुम्हें भवसाजर से पार उतार दूगा इन शब्दों पर विश्वास करो तुम्हें आवश्चर लावत होगा मेरी पुजा के निमित तो कोई सामगरी या आश्टांग योग की भी आवश्चरता नहीं मैं तो भक्ती में ही निवास करता हूँ अब आगे देखिए कि अनाशितों के आश्वे दाता साही ने भुतों के कल्यानार के क्या क्या दे अब सुनिये भिमाजी पाटिल सत्य साइव लग नारायना जो तालुका जुनत और जिलापुने के एक महनुभाव भिमाजी पाटिल को सन 1909 में वक्सस्तल में एक फैंकर रोग गवा जो आगे चलकर शहरोव में परणित हो गया उन्होंने अनेक प्रकार की इत्सा की परन्तु कुछ लाग न हो अंत में हताश होकर उन्होंने भगवन से प्रात्ना की हे नारायन, हे प्रभव, मुझ अनार्ट की कुछ साहता कर ये तो विदित ही है कि जब हम सुखी रहते हैं तो भगवत स्मरण नहीं करते हैं परन्तु जो ही दुर्भा के फेर लेता है और दुर्दिन आते हैं तभी हमें भगवान की याद आती है इसी लिए भिमाजी ने भी इश्वर को पुटा रहा उन्हें विचार आया कि कि ये उन्हें साही बाबा के परमभग श्री नाना साहर चांदरुकर से इस विशे में परामश लिया जा और इसी हिक्रूप उन्होंने अपनी स्थिती पूर्ण विवरंग सही थी उनके पास लिए भी भीजी और उचित मारगे दर्शन के लिए प्राता है प्रत्रिक्पर में श्री नाना साहर ने लिख दिया कि अब को केवल एक ही उपाय शेष है और वो है साही बाबा के चरण कमलोग की शरणा लिए नाना साहर के वच्छनों पर विश्वास कर उन्होंने श्री प्रस्थान की तैयारी की उन्हें श्री नाना साहर और श्रामा भी इस समय वहीं उपस्तित थे बाबा बोले कि ये पूरवजन के बुरे कर्मों का ही फ्ल इस कारण मैं इस धंजट में नहीं बढ़ना चाहर ये सुनकर रोगिया अतंत निराश होकर करुणा कुरुणा स्वर में बोला मैं बिल्कुल निसाहय हूँ और अंति माशा लेकर आपके श्री चर्णों में आया हूँ आपसे दया की भीक मांता हूँ ये दिनों के शरण मुझ पर दया करूँ इस प्राथना से बाबा का रिदय द्रवित हो आया और वे बोले की अच्छा फैरो चिंता ना करूँ तुम्हारे दुखों का अंध शीख रहोगा कोई कितना भी दुखित और पीडित क्यों नहीं जैसे ही वो मस्जिद की सीडियों पर पैर रखता है वो सुखी हो जाता है मस्जिद का फकीर बहुत धयालू है और वो तुम्हारा रोग भी निर्मुल कर देगा वो तो सब पर प्रेम और दया रखतर रक्षा करता है रोगी को हर पांचवे मिनिट पर खून की उल्टियां बहुत रती थी पर नतुब बाबा के समख उसे कोई उल्टी न हुई जिस समय से बाबा ने अपने श्री मुख से आशा और दयापूर्न शब्दों में उप्त उदगार प्रगट किये उसी समय से रोग ने भी पढ़ उसका रोग परण कर लिया पहले स्वपन में रोगी ने देखा कि वो एक विद्यात्ती है और शिक्षक के सामने कविता मुखागर न करने के दंड़ सरूप पेतों की मार से असानिया कश्ट भोग रहा है दूसरे स्वपन में उसने देखा कि कोई रिदय पर नीचे से उप और उपर से नीचे की ओर पत्फर घुमा रहा है जिससे उसे असर्य पिड़ा हो रही स्वपन में इस पकार कश्ट आकर वो स्वस्थ हो गया और घर लोड़ा है फिर वो कभी-कभी शिर्डी आता और साही बाबा की दयाता स्वरण कर साश्टां प्रणां कर रहा है बाबा अपने काउं पहुंचने पर भीमा जी ने भी सत्यनारायन के स्थान पर एक नया ही सत्यसाई व्रत प्रारंग कर दिया अब सुनिये बाला गंपत दर्जी एक दूसरे भग जिनका नाम बाला गंपत दर्जी था एक समय जीरन जवत से पीडित हुए उन्होंने सब प्रकार क दवाईयां और पढ़े लिए पर तो इनसे कोई लाब ना हुआ जब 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 तिल मात्र भी न खटा तो वे श्रीडी दोड़े आए और बाबा के श्री चरणों की शरंग लिए बाबा ने उन्हें विच्छतर आदेश दिया कि लक्षमी मंदिर के पास जाकर एक काल और तही उस पुत्ते के सामने करते जिसे वो तुरंधी खा गया इस चरितर की विशेष्टा का वरना कैसे करते कि ये उपर युकता उपाय करने मात्र से ही बाला दर्जी काजवार हमेशा के लिए जाका रहा है अब सुनिये बापु साहिब गूटी श्रीमान बापु साहि इतनी गंदिर हो गई कि वे अब मस्जिद में जाकर बाबा के दर्शन करने में भी असमर्ख थे बाबा ने उन्हें बुला कर अपने समुख बिठाया और बोले सावत अब तुम्हें दस न लगे में अपनी उंगली उठा कर पिर कहने लगे उल्टियां भी अवश्य प्रक्टर पिल्ले ने हर प्रकार के उप्चार किये परंतु स्थिती नस भी अंध में वे फिर बाबा के पास पहुंचे और उनसे तुरुशा रोग निवारन के आउशदी के लिए प्राठना शंकर बाबा ने उन्हें मिठे दूद में उबाला हुआ बादा अक्रोड और पिस्ते का काढ़ा पियो यह अउशदी बता दूसरा डॉक्टर या हकीम बाबा की बताई हुई इस अउशदी को पुरान घा तक भी समझता परन्तु बाबा की आक्या का पालन करने से ये रोगनाशक सिध्ध हुई और आश्चरी की बात है कि रोग समूल नश्ट हो गया स्वामी के कान में असय पीड़ा था जिसके कारण उन्हें एक पल भी विश्राम करना दुश करता है उनकी शल्लत पिट्सा भी हो चुकी थी फिर भी ठिती में कोई विशेश परिवरत नहुआ था दर्थ भी अधिक था वेकिंग करतब या विमूर होकर वापिस लोटने के यह बाबा से अनुमती मांगने गए यह देखर शामा ने बाबा से प्राठना की कि स्वामी के कान में अधिक वीड़ा है आप इन पर ठिपा करो बाबा आशवासन दे कर गोले अल्लाह अच्छा करेगा स्वामी जी पुना वापस लोट गए और एक साताह के बाद उन्होंन सर्जन ने जांच करने के बाद कहा कि शल्यच इत्सा की कोई आवश्क्ता नहीं बाबा के शब्दों का गुडार हम नेरे मुर्ग क्या समझें अब सुनिये काका महाजनी काका महाजनी नान के अन्यभक तो अतिसार की बिमारी हो गए बाबा का सेवा क्रम कें तूट नजाय इस कारण वे एक लोटा पानी भरकर मस्जिद के एक पोने में रख देते थे ताकि शंका होने पर श्रीग रही बाहर जा सके श्री साही बाबा को तो सब विजी थी फिर भी काका ने बाबा को सूचना इसलिए नहीं दी कि वे रोग से श्रीग रही मुक्ती पा जाए मस्ज जरवड़ी में कोई आद्मी मुंखली की एक चोटी सी फ्रेली वहां भूल गया बाबा ने उसमें से एक मुठी मुंखली निकाली और दाने चील कर दाने काका को खाने के लिए दे दी क्रोधित होना मुंखली चीलना और उन्हें काका को खिलाना ये सब कारिया एक साथ ही चलने लगा तो हम बाबा ने भी उसमें से कुछ मुंखली खाई जब ठेली खाली हो गई तो बाबा ने कहा कि मुझे प्यास लगी जाकर थोड़ा जल ले आओ काका एक घड़ा पानी भर लाए और दोनों ने उसमें से पानी पिया फिर बाबा बोले कि अब तुम्हारा अत क्या मुंखली अतिसार रोग की आउशदी है इसका उत्र कौन दे दे वरतमान चिकिचा प्रणाली के अनुसार तो मुंखली से अतिसार में विद्धी ही होती नकि मुद्धी इस विशे में सदैवे की भाती बाबा के श्री वजन ही आउशदी स्वरूप थे अब सुनिये ह हरदा के दत्योपन हरदा के एक सज्जन जिनका नाम श्री दत्योपन था चौदा वश से उदर लोग से पीडित किसी भी आउशदी से उन्हें लाब नहुआ अचानक कहीं से बाबा की कीती उनके कानों में पड़ी कि उनकी द्रिश्टी मातर से ही रोगी स्वस्थ हो जाते अतह बेभी भाग कर शिल्डी आये और बाबा के चरणों की शरण बाबा ने प्रेम द्रिश्टी से उनकी ओर देखकर आशिरवाद देखकर अपना परदहस्त उनके मस्तक पतक आशिश और उदी प्राग कर वे स्वस्थ हो गये तथा विश्व में उन्हें फिर कोई पीड दो वर्ष पच्चात उन्हें पुना वही पीड़ा उत्पन न हुई बाबा से बिना परामर्श लियाए वे उसी काड़े का सेवन करने लगे परणाम ये हुआ कि रोग अधिक बढ़ गया परन्तु बाद में बाबा की क्रपासे शीग रही ठीक हो गया काका महाजनी के बड़े भाई गंगाधर पंत को कुछ वर्षों से सदवे उधर की पीड़ा बनी रहती बाबा की किरती सुनकर वे भी शिड़ी आए और आरोग के प्राप्ति के लिए प्राथना करने लगे बाबा ने उनके उधर को स्पर्ष कर कहा अल्लह अच्छा करेग इसके पश्चात कुरंती उनकी उधर पिड़ा मिट वे और वे पूरन अतहा स्वस्त हो गए श्री नाना साहिट कांदरकर को भी एक बार उधर में बहुत पिड़ा हो गए वे दिन रात मचली के समान तड़पने लगे डॉक्टर ने अन्हें कुछाट किये और उन्तु की पुता है कि सच्छी आउशदी जिससे अनेकों को स्वास्थिलाब कुआ वो बाबा के केवल श्रीमुक से उच्चारित पचनों एवं उनकी क्रिपा का ही प्रठावत यहां अध्याय तेरा समाक्त पुता है श्री सगरू सायनाथार पनमस्तू शुभन मुपतू सप्ताह पारायना वित्यविश्रा अगराण अगराण शुभन श्री सायनाथा अनमा को अध्याइच चौदा प्रारम बाबा की अनमतिया और आशिरवात लेकर अब हम अध्याय चौदा का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरोप्यो नमाहा श्री कुलदय वताय नमाहा श्री सीता राम चंद्राभ्याम नमाहा श्री सद्गुरू सायनाथाय नमाहा इस अध्याय में नन्नेट के रतंजी वाडिया सन् दक्षिना मिमाउसा, गंपत्राव गोड़स, श्रीमती तर्कट, दक्षिना का मर्म इसका वर्णन किया गया है। उनके अन्यकार्य भी, जैसे भोजन, चलना, फिरना, तथा स्वाभाविक अमृतोपदेश, बड़े ही मधुर, वे आनन के अवतार, इस पर्मानन का उन्होंने अपने भक्तों को भी रसा स्वादन कराया, और इसलिए उन्हें उनकी चिरस्मृतिक बनी दें। भिन्न भिन्न प्रका के कर्म और कर्तम्यों की अने कर्थाएं भक्तों को उनके द्वारा प्राप्त हुई, जिससे वे सत्व मार्थ का अवलंबन कर सके। बाबा की सदयव यही इच्छा थी कि लोग संसा में सुखी जीवन गतित करें, और वे सदयव जागरूप रहकर अपनी जीवन का परम लक्ष, आत्मानु भुति या इश्वर दर्शन अवश्य प्राप्त करें। पिछले जन्मों के शुखकारियों के हलस्वरूप ही यह देह प्राप्त हुई है, और उसकी साथता तभी है, जब उसकी साहता से हम इस जीवन में भक्ति और मोक्ष प्राप्त कर सके। हमें अपने अंध और जीवन के लक्ष के हेतू सदयव सावधान तथा ततपर रहना चाहिए, यदि तुम निद्य श्री साही के लिलाओं का श्रवन करोगे, तो तुम्हें उनका सदयव दर्शन भता रहेगा, दिन रात उनका रिदय में स्वरन करते रहो, इस प्रकार नंदेड के रतंजी, अब हम इस अध्याई की मूल कथा का वर्नन करते हैं, निजाम रियासत नंदेड में रतंजी शाफुर जी वाडिया नामक एक प्रसिद्ध व्यापारी रहते थे, उन्होंने व्यापार में यथेष्ट धनराशी संग्रह कर ली थी, उनके पास अतुल में वे वैसे न थे, विधाता की रचना कुछ ऐसी विजित्र है कि संसार में पूर्ण सुखी कोई नहीं और धनाड्य रतंजी भी इसके अकवाद न थे, वे परोपकारी तथा दानशील थे, वे दिनों को बोजन और वस्त्र वितरन करते तथा सभी लोगों की अनेक प्रक वाध्यरहित संगीत, यग्योपवित रहित ब्राह्मण, व्यावारी ज्यान रहित कलाका, पश्चाता प्रहित तीर्थ यातरा और कंठमाला यानि मंगल सूत्र रहित अलंका, उत्तम प्रतीत नहीं होते, उसी प्रकार संतान रहित ग्रहस्त का घर भी सूना ही रहता है, प् सदय वह उदास रहते थे उन्हें भोजन से भी अरुची हो गई उत्र की प्राप्ति कब होगी यही चिंता उन्हें सदय वह घेरे रहती थी उनकी दासगणु महराज पर दृढ़न निष्ठा थी उन्होंने अपना रुदय उनके सम्मुक खोल दिया तब उन्होंने श्री सा के लिए और बाबा के दर्शन कर उनके चड़नों पर गिरे उन्होंने एक संदर हार बाबा को पहना कर बहुत से फल खूल भेट किये तत्पश्टात आदर सहित बाबा के पास बैटकर इस पकार प्राथना करने लगे अनेक अपति ग्रस्त लोग आपके पास आते हैं और आ कि सुनकर मैं भी बड़ी आशा से आपके श्री चड़नों में आया मुझे बड़ा भरोसा हो गया है किरपया मुझे निराश न कीजिए श्री साई बाबा ने उनसे पांच रुपिया दक्षना माई जो वे देना ही चाहते थे पर अन्तु बाबा ने कुनक कहा मुझे तुम में लगे कि ये श्री आने का मेरा प्रथमी आउसर है और ये बड़े आश्चरिय की बात है कि इन्हें तीन रुपे चौदा आने पहले ही प्राक्त हो चुके हैं वे ये पहली हल न कस्त है वे बाबा के चल्मों के पास ही बैठे रहे तता उन्हें श्रीज दक्षना अर्प इसके बाद बाबा ने उदी देकर अपना वर्द हस्त उनके मस्तक पर रख कर कहा अल्लह तुमारी इच्छा पूरी करेगा बाबा की अनुमती प्राप्त कर रतंजी नांदेर लोट आये और शिर्डी में जो कुछ हुआ उससे दासवणू को सुनाया रतंजी ने कहा सब का रुपया समझाईए कि इसका क्या आर्थ इससे पूर्ग मैं श्रिडी कभी गया नहीं फिर बाबा को वे रुपय कैसे प्राप्त हो गया जिसका उन्होंने उल्लेक किया दासवणू के लिए भी ये एक पहली ही थी बहुत दिनों तक वे इस पर विचार करते रहें कई दिन नांदेर के एक प्रसित दसंत थे जो खुली का काम किया करते थे जब रतंजी ने श्रिडी जाने का निश्चे किया था उसके कुछ दिन पूर्व ही मौला साहिब अनायास ही रतंजी के घर आये रतंजी उनसे अच्छी तरह परिचित थे तथा उनसे प्रेम करते थे इसलि वाबा का त्रिकालग ज्यान विदित हो गया यज़यपी वे श्रिडी में विराजमान थे परांटु श्रिडी के बाहर क्या हो रहा है इसका उन्हें पूरा पूरा ज्याना तरह अने श्लिट में बाबाभू और प्रत्तिक आतमात था रिदय के साथ सम्भद्द थे एक तो समय पर उनके यहां एक पुत्र का जन्द गुआ जिससे उनके हर्ष का पारावार नरा कहते हैं कि उनके यहां बारा संताने हुई जिन में से केवल चार शेश रहे इस अध्धाय के नीचे लिखा है कि बाबा ने राव बाहदूर हरी विनायक साथे को उनकी पहली पत्नी की मृत्यू के पेस्टाद दूसरा ब्याह करने पर कुत्र रत्न की प्राप्ति बताइए अब सुनिये दक्षणा मिमावसा दक्षणा के समझ में कुछ अन्य बादो का निरूपन कर हम याध्याय समाप करेंगे ये तो विदित्खी है कि जो लोग बाबा के दर्शन को आते थे उनसे बाबा दक्षना लिया करते थे यहां किसी को भी शंका उत्पन्न हो सकती है कि जब बाबा फकीर और पूर्ण विरत्त थे तो क्या उनका इस प्रकार दक्षणा ग्रहन करना और कांचन को महत्व देना उचित था अब इस प्रश्ण पर हम विस्तुत रूप से विचार करेंगे बहुत काल तक बाबा भगों से कुछ भी स्विकार नहीं करते थे वे जली हुई दिया सलाईयां एकत्रित कर अपनी जेब में भर लेते थे चाहे भगो या और कोई वे कभी किसी से कुछ भी नहीं मांगते थे यदि किसी ने उनके सामने एक पैसा रख दिया तो वे उसे स्विकार करके उसे तमाकू अथ्वा तेल आदी खरीद लिया करते थे वे प्राया बिडिया चिलम लिया करते थे कुछ लोग ने सोचा कि बिना कुछ भेट किये संतों का दर्शन उचित नहीं है इसलिए वे बाबा के सामने पैसे रख दे थे यदि एक पैसा होता तो वे उसे जेभ में रख लेते और यदि दो पैसे हुए है तो तुरंट उसमें से एक पैसा वापस कर देते जब बाबा की तीर्ति दूर दूर तक ठैली और लोगों के जण के जण बाबा के दर्शनार आने लगे तब बाबा ने उनसे दक्षना लेना आरम कर दिया शुरुती कहती है कि स्वन मुद्रा के अभाव में भागवत पूजन भी अपूर्ण अतः जब इश्वर पूजन में मुद्रा आवश्रक है तो फिर संथ पूजन में क्यों न हो इसलिए शास्क्रों में कहा है कि इश्वर, राजा, संद या गुरू के दर्शन अपनी सामर्थ्यान उसार बिना कुछ अरपन किये कभी न करना चाहिए उन्हें क्या भेट दी जाया अधिकतर मुद्रा या धन इस संबन्ने उपनिशिदों में बरनित नियुमा का अवलोकन करे पुरहदा रण्यक उपनिशिद में बताया गया है कि दक्षप प्रजापती ने देवता मनुष्ण और राक्षतों के सामने एक अक्षर दो का उच्चारन किया देवतां ने इसका अर्थ लगाया कि उन्हें दम, अर्था, आत्म, नियंतरन का अभ्यास करना चाहिए मनुष्ण ने समझा कि उन्हें दान का अभ्यास करना चाहिए तथा राक्षतों ने सोचा कि हमें दया का अभ्यास करना चाहिए मनुश्यों को दान की सलादी गई कैते भी ये उपनिशित में दान वा अन्य सत्व गुणों को अभ्यास मिलाने की बात कही गई दान के संबन में लिखा है विश्वास पुरवक दान करो उसके बिना दान गर्थ है उदार गृदय तथा विनम रबनकर आदत और साहन भूती पुरवक दान करो वक्तों को कांचन त्याक कापाट पढ़ाने तथा उनकी आसकती दूर करने और चित्त शुद्ध कराने के लिए ही बाबा सबसे दक्षना दिया करते परंतु उनकी एक विशेष्टा भी थी बाबा कहा करते थे कि जो कुछ भी मैं स्विकार करता हूँ मुझे उसे सो गुना से अधिक पापस करना पड़ता है इसके अपने प्रमान है अब सुनिये एक घटना श्री गंपत्राव बोडस प्रसिध दकलकाव अपनी आत्मकथा में लिखते हैं कि बाबा के बार बार आगरह करने पर उन्होंने अपने रुपियों की फेली उनके सामने उड़े ले श्री बोडस लिखते हैं कि इसका प्रड़ाम ये हुआ कि जीवन में फिर उन्हें धन का भाव कभी न हुआ तथा प्रचुर मात्रा में लाभ ही होता रहा इसका एक धिन अर्थ भी है अने को बार बाबा ने किसी प्रचाटी दक्षणा स्वीकार भी नहीं की इसके दो उधारण है बाबा ने प्रोफेसर सी के नारके से पंधरा रुपे की दक्षणा माने वे प्रक्षणतर में बोले की मेरे पास तो एक पाई नहीं है तब बाबा ने कहा कि मैं जानता हूँ तुम्हारे पास कोई द्रव्य नहीं परंतु तुम योग वशिट का अठ्यन तुखटे हो उसमें से ही दक्षणा दो यहां दक्षणा का अर्थ है उस तक से शिक्षा ग्रहन कर दिद्धे अंगम करना जो कि बाबा का निवास थान है एक दूसरी घटना में उन्होंने एक महिला श्रीमती आरे तर्खड से छे रुपे दख़णा माई महिला बहुत दुखी हुई क्योंकि उनके पास देने को कुछ भी ना दे उनके पती ने उन्हें समझाया कि बाबा का अर्थ तो शर्रिक्वों से जने बाबा को समर्कित कर देना चाहिए बाबा इस अच्छ से सहत हो गया ये रधान देने की योग्या है कि बाबा के पास दख़णा के रूप में बहुत साथ दरव्या एकत्रिक हो जाता सब दरव्यवे उसी दिन व्याय कर देते और दूसरे दिन फिर सदयवे की भाती निर्धन बन जाते थे जब उन्होंने महा समाधी ली तो दस वर्ष तक हजारों रुप्या दख़णा मिलने पल भी उनके पास वल प्राशी ही शेशी शेशी संक्षेप में दक्षणा लेने का मुख्य धेत और भुत्तों को केबल शुद्धी करण का पार्टी से सनाते अब सुनियें दक्षणा का मर्म ठाने के श्री बीवी देव सेवा निम्रत प्रांत मामलद्दार जो बाबा के परंभद थे उन्होंने इस विशय पर एक लेख साही लिला पत्रिका भाग साथ प्रिश्ट 623 अन्य विशयों सहित प्रकाशित किया है जो निम्रत प्रकार बाबा प्रत्यक से दक्षणा नहीं लेती थे यदि बाबा के बिना मांगे किसी ने दक्षणा भेट की तो वे कभी तो स्विकार कर लेते और कभी और स्विकार भी कर देते थे वे के बल भक्तों से ही कुछ मांग करते थे उन्होंने उन लोगों से कभी कुछ ने मांगा जो सोचते थे कि बाबा के मांगने पर ही दक्षणा देंगे यदि किसी ने उनकी इच्छा के विरुद दक्षणा दे दी तो वे वहाँ से उसे उठाने को कह दे दे थे स्तुरी और बालोकों से भी दक्षणा ले ले दे थे उन्होंने सभी धनाड्यों या निर्धनों से भी कभी दक्षणा नहीं मांगी बाबा के मंगने पर भी जिन्होंने दक्षणा न दी उनसे वे कभी प्रोधित नहीं हुए यदि किसी मित्र द्वारा उन्हें दक्षणा भिजवाई गई होती और उसका उन्हें स्मरण न रहता तो बाबा किसी ने किसी पकार उसे स्मरण करा कर वो दक्षिना ले ले लेते कुछ औसरों पर वे दक्षिना की राशी में से कुछ अंश लोटा भी देते और देने वालों को संभाल कर रखने या पूजन में रखने के लिए कह देते थे इससे दाता या भक तो बहुत लाब पहुंसता था यदि किसी ने अपनी इच्छित राशी से अधिक फिट की तो बे वो अधिक राशी लोटा देते थे किसी किसी से तो बे उसकी इच्छित राशी से भी अधिक मांग कर बैठते थे और यदि उसके पास नहीं होती तो दूसरे से उधार लेने या दूसरों से मांगने को भी कहते थे किसी किसी से तो दिन में 3-4 बार दक्षणा मांगा करते थे दक्षणा में एकत्रित राशी में से बापा अपने लिए बहुत फोड़ा खर्ट किया करते थे जैसे चिलन पीने की तमापू और धूनी के लिए लख्णिया मोल लेने के लिए आदि शेश्ट अन्न विक्तियों को विविन्न राशियों में बिख्षा सरुप दे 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 थे श्रीडी संस्तान की समस्त सामग्रिया प्राधा कृष्णमाई की प्रेना से ही धनी वक्तों ने एकत्रकीत अधिक मुल्यवाले पदाथा लाने वालों से बाबा अतिक रोधित हो जाते थे और अपशब्द कहने लगते थे उन्होंने श्री नाना साथ चांदोकर से कहा कि मेरी समस्ती केवल एक कौपिन और अम्रेल है लोग बिना कारण ही मुल्यवान पदार था लाकर मुझे दुख्धित करते थे कामिनी और कांचन मार्ग में दो मुख्य बाधायें हैं और बाबा ने इसके लिए दो बाट शालाएं फुली थे यथा दक्षणा ग्रहन करना और राधा कृष्ण माई के यहां भेज़ना इस बात की परिक्षा करने के लिए कि क्या उनके भुक्तों ने इस आसक्तियों से चुकरा पालिया है या ने इसी लिए जब कोई आता तो बे उनसे दक्षणा मांगते और उनसे शाला में याने राधा कृष्ण माई के घर जाने को कहते यदि बे इन परिक्षाओं में उप्तिर्ण हो गए अर्फात ये सिद्ध हुआ कि बे कामिनी और कांचन की आसक्ति से विरक्त है तो बाबा की क कि किसी दिफ्ध स्थान में इसी पुज्ज संत को दिया हुआ दान दाता को बहुत कल्यानकारी होता है शिर्डी और शिर्डी के प्रमुक देवता साई बाबा से पवित्रत और है ही क्या यहां हमारा अध्याई चौदा समाप्त होता है श्री सद्गरू साई नाथार अध्याई पंद्रवा प्रारम प्री बाबा का आशिर्वात लेकर और उनकी अनुमती से अब हम अध्याई पंद्रा का श्रबन करेंगे इस अध्याई में नारदिय पिर्तन पंथटी श्री चोलकर की शक्र रहिचाय दो छिपकलिया इसका वरनन किया गया है श्रोताओं को स्मरण होगा की छटे अध्या के अनुसार शिर्णी में रांग नोमी उत्सों मनाया जाता था ये कैसे प्रारम हुआ और पहले वर्ष भी इस अफसर पर किर्टन करने के लिए एक अच्छे हरिदास के मिलने में क्या-क्या पिठनाया हुई इसका भी वर्णन वहां किया गया इस अध्याय में दास्गरों की किर्टन पर्थती का वर्णन होगा आप सुनिये नारदिय किर्टन पर्थती बहुदा हरिदास किर्टन करते समय एक लंबा अंगरखा और पूरी पोशा पहनते हैं वे सिर्फर फेटा या साफा बांगते हैं और एक लंबा कोट पताबधीतर कमीज कंदे पर प्रमचा और सदयवेती भाती एक लंबी भोती पहनते हैं एक बार गाओं में किर्टन के लिए जाते हुए दासगनों भी उपर युखतर हीती से सचधश पर बाबा को प्रणाम करने पहुंचे बाबा उन्हें देखते ही कहने लगे अच्छा दूले राजा इस प्रकार बंठन कर कहा जा रहे हो उत्तर में मिला की किर्टन के लिए बाबा ने पूछा कि कोट गंचा और फेटे इन सब की आवशक्ता ही क्या है इनको अभी मेरे सामने ही उतागए इस शरीर पर इन्हें धारन करने की कोई आवशक्ता नहीं है दासगणों ने इन वस्तों को कभी नहीं पहने वे सदेवर कमर के उपर अंग खिले रखकर हाथ में कटाल और गले में हार पहन कर ही किर्टन किया करते जिए ये पद्धती यद्यपी हरी दासों द्वारा अपनाई गई पद्धती के अनुरूप नहीं है परन्तु फिर भी शुद्ध तथा पवित्र किर्टन पद्धती के जन्मदाता नारद मुनी कटी से उपर सिर्थ तक कोई वस्तों धरन नहीं कटे जिए वे एक हाक में बेना लेकर हरी किर्टन करते हुए त्रिलोग में घूंते थी अब सुनिये श्री चोलकर की शक्कर रही चाय बाबा की कि किर्टी कौंकर में भी खैल दे इसका श्रेर केवल श्री दाजगोनों को ही है बगवान उन्हें सजय वस्खी रख रखे उन्होंने अपने संदर प्रखतिक ठिकन से बाबा को घर घर पहुंचा दिया श्रोताओं की रुची राया भिन्न भिन्न प्रकाट की होती है किसी को हरी दासों की विद्वत्वा, किसी को भाव, किसी को गाया, तो किसी को चुख्कुले कथा किसी को वेधानत विवेचन और किसी को उनकी मुथ्थ नियुका कताय रुचिकर कतीः कुती ही परन्तु ऐसे बिले ही है जिनके रिदय में संत कथा या किर्टन सुनकर शत्था और प्रेम हमरता था श्री दास गणू का किर्टन शोताओं के रिदय पर स्थाई प्रभाव डालता था एक ऐसी घटना वेटी जो अभी में बता दिवाला था एक समय ठाने के कौपनेश्वर मंदिर में श्री दास गणू किर्टन में श्री साई बाबा का गुणगान करता है शुरताओं में एक चोलतर नामत प्विक्ति जो ठाने के दिवानी नहायले में एक अस्थाई कर्मचारी था वो भी बहाँ उपस्तित था दास गणू का किर्टन सुनकर वो बहुत प्रभावित कुआ और मनी मंद बाबा को नमन कर प्राथना करने लगा कि के बाबा मैं एक निर्धन व्यक्ति हूँ और अपने कितुं का भरण कोशन भी भली भाती करने में असमर्थ हूँ यह दिने आपकी ख्रिका से विभागिया परिक्षा में उत्तिरन हो गया तो आपके श्री चड़ों में उपस्तित होकर आपके निमित मिश्रिफा फिसाज बाटन भागियने कल्टा खाया और चोलकर परिक्षा में उत्तिरन हो गया उसकी नोक्री भीस थाई हो गई अब के श्री यात्रा के लिए मार्ग व्याई जुटाने में असमत हुआ हाने जिले में एक कहवत प्रचलित है कि नाने घाट बसयात की परवत श्रेणियां कोई भी सरलता पुरुवत पार कर सकता है परन्तु गरीब को उम्बर घाट व्यह चक्कर पार करना बड़ा ही कठिन होता है श्री छोलकर अपना संकल शिग्राती शिग्र पुरा करने के लिए उच्छ था उसने मितव्याई बनकर अपना खर्च घटा कर पैसा बचाने का निष्टे की इस कारण उसने बिना शक्कर की चाय पिना प्रारम किया और इस तरह कुछ दरब एकत्रित कर वो श्रीडी पॉं प्रसंदा हुई है मेरी समस्ते इच्छ आएं तो आपके कृपा खर्ष्टी से उसी दिन पूर्ण हो चुकी थी मस्जिद में श्री छोलकर का अर्थित्त करने वाले श्री बापुसे जोग भी वहीं उपस्तित थे जब वे दोनों वहीं से जाने लगे तो बाबा जोग से इस प्रकार कहने लगे कि अपने अतितिको चाई के प्याले में अच्छी तरह शक्कर मिला करते ना इस अर्थकूर्ण शब्दों को सुनकर श्री छोलकर का रिदय भर आया और उसे बड़ा आश्चरिय होगे उनके नित्रों से अश्री धराएं प्रवाहित होने लगी और वे प्रेंट से विबल होकर श्री चर्णों में गिर पड़े श्री जोग को अधिक शक्कर सही चाई के प्याले अतितिको दो ये विजितरा आग्या सुनकर बड़ा कउदुहल हो रहा था कि यथात में इसका अर्थ क्या है बाबा ने उन्हें सिंकेत किया था कि रेशक्त छोड़ने के गुप निष्टे से ब्ली फाती परीचित है बाबा का ये कतन था कि यदि तुम श्रद्धा पुर्वत मेरे सामने हाथ पहलाओगे तो मैं सदैवत तुम्हारे साथ रहूँगा यद्यपी मैं शरीर से यहां हूँ परंदु मुझे साथ समुद्रों के पार भी घटित होने वाली घटनाओं का ग्यान है जिसका तुम्हारे तथा समस्त प्राणियों के रिदे में वाज है उसकी ही पुजा करो धन्यम और सौभा के शाली वही है जो मेरे सर्ववयापी स्वरूप से परिचित है बाबा ने श्री चोलकर को पुत्नी संदर तथा महत्वकूर्न शिक्षा प्लाना भी अब सुनियें दो छिपकलियों का मिलन दर अब हम दो छोटी छिपकलियों की कठा के साथ ही ये अर्पाय समाप करेंगे एक बाबा मजज़िद में बढ़े थे कि उसी समय एक चिपकली चिकशिक करने लगर तो उतुहल बश एक भखने बाबा से पूछा की चिपकली के चिकशिक काने का या कोई विशेश अर्थ है? ये शुभ है ये अशुभ? बाबा ने कहा की इस चिपकली की बहन आज औरंग प्रशाबाद से एक आदमी भोड़े पर बाबा के दर्शनाग खाया। कर क्रेम पुर्वत नाचने लगी। कहां शिर्डी और कहां औरंगाबाद। किस प्रकार एक आदमी भोड़े पर सवार होकर खेली में चिप्किली को लिये हुए वहां पहुंसता है। और बाबा को उन दो बेहनों की भेट कपता कैसे चल जाता है। ये सब धतना आश्चेव दूर हो जाएंगे और वो पूर्ण सुखी बनकर शंती को प्राक्त करेगा। यहां अध्याए 15 समाच होता है। श्री सद्गुरु साई नाथार पनमस्तु शुभंध होता है। ओम श्री साई नाथाय नमाः अध्याय सोला तथा सत्रा का प्रारंब। बाबा की अनुमति से हम उनका आश्रवार लेकर अध्याय सोला तथा सत्रा का श्रवन करें। श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोभ्यो नमाः श्री कुलदय वताय नमाः श्री सीता रामचंदरा प्ख्याम नमाः श्री सद्गुरु साई नाथाय नमाः इस अध्याय में श्री ग्रब्रमग्यान की प्राप्ति प्रमग्यान की योग्यता म बाबा का उपदेश, बाबा का वैशिष, इन दोनों अध्यायों में एक घनाड़ ने किस प्रकार साई बाबा से शीगर ब्रह्मग्यां प्राप्त करना चाहा उसका वरणना है। यदि वहेंकार सहीद भेट की गई तो वो अस्विकृत कर दी जाती थी। पूर्ण सचिदा अनंद होने के कारण वे बाइया आचार विचारों को विशेश महत बनना देते थे और गिनमरता और आदर सहीद भेट की गई बस्तु का स्वागत करते थे। यदात में देखा जाये तो सद्गुरू साही बाबा से अधिक दयालुआ और हिटेशी दूसरा इस संसार में कौन हो सलता है। उनकी तुलना समस्तर इच्छाओं को कुरुन करने वाली चिंतामणी या कामधेनु से भी नहीं हो सकती। जिस अमुल्या निधी की उपलब्धी हमें सद्गुरू से होती है वो कल्पना से भी वरे है। ब्रह्मा ज्यान की प्राफ्टी की हिच्छा से आये हुए एक धनाड्य वक्ति को श्री साही बाबा ने किस प्रकार उप्देश किया उसे अब श्रवन करें। एक धनी वेक्ति दुर्भा के से मौल गरंत में उसका नाम और परिचर नहीं दिया गया है। अपने जीवन में सब प्रकार से संपन मत था। उसके पास अकुल संपति, भोड़े, भूमी और अन्हीं दास दासियां था। जब बाबा की किर्ति उसके कानों तक पहुंची तो उसने अपने एक मित्र से कहा कि मेरे लिए अब किसी वस्तु की अभिलाशा शेष नहीं रह गई। इसलिए अब शिर्डी जाकर बाबा से ब्रहमध्यां प्राप्त करना चाहिए और यदि किसी परकार उसकी प्राप्ति हो गई तो फिर मुझसे अधिक रखी और पौन हो सकता है। जाए और सीधे मस्जित करना चाहिए और सीधे मस्जित करना चाहिए। प्राप्त करना चाहिए और मैं उधार कभी नहीं करता है। इसी का मैं अनेक लोगधन, स्वास्त्य, शक्ति, मान, पद, आरोग्य, तथा अन्या पदार्थों की इच्छा पुट्टी कहे तू, मेरे समीप आते हैं। ऐसा तो कोई बिरला ही आता है, जो ब्रह्माग्यान का पिकासु है। बहुत इक पदार्थों की अभिलाशा से यहां आने वाले लोगों का कोई आप्दाव नहीं। परंदो आत्यात्मिक जग्यासों का आत्मन बहुत भी दुरलब है। मैं सुचता हूँ कि ये एक शंच मेरे लिए बहुत धन्यत अथा शुब है। जब आप सरीखे महन भाग्यान यहां पदार कर मुझे ब्रह्माग्यान देने के लिए जोख दे रहे हैं। ये कहकर बाबा ने उन्हें ब्रह्मादर्शन कराने के हित्व अपने पास बठा लिया और इधर उधर की चर्चाओं में लगा लिए जिससे कुछ समय के लिए वियापना प्रश्टम भूल गए। उन्होंने एक बालग को बिलाकर नंदू मारवाडी के यहां से पांच रुपे उधर लाने को भेजा लड़के ने वापसा कर बताया कि नंदू का तो कोई पता नहीं है और उसके घर पर ताला पड़ा है। फिर बाबा ने उसे दूसरे व्यापारी के यहां लिए इस बार पर नंदू धर पर नहीं है। यह नटक तो उन्होंने केवल अनवे शक्षपे परिक्षार के ही रचाता था। ब्रह्म जिक्यासों महाशेजी के पास नोटों की घडियां थी और यदि वे सत्मुची ब्रह्मग्यान के आकांशी होते तो इतने समय तक शांत न बढ़ बढ जब बाबा गरता खुरुबक पांच उपए उधार लाने के लिए बालक को यहां वहां दवड़ा रहे थे तो वे दर्शक बने ही न बैठे रहते थे। यह जानते थे कि बाबा अपने वच्षण पूरा कर रिनवश्च चुकाएंगे। यदि भी बाबा द्वारा इक्ष की अतिस्रेश्ट वस्कू है उसकी प्राप्दी करने के लिए आया। यदि बाबा से सस्मुच प्रेम करने वाला अन्य कोई वक्ति होता तो वो केवल दर्शक न बनकर तुरंत की पांच रुपे दे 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 परन को इन महाशे की दशा को बिल्कुल ही विपरित की उन्होंन इस नाकत से तुम्हारी समझ में कुछ नहीं आया। मैं तुम्हे ब्रह्म धर्शन कराने का ही तो प्रेप्न कर रहा है। संक्षेपमितात्परियोह यह है कि ब्रह्म का दर्शन करने के लिए पांच गोस्कू का तया करना पड़ता हा। पांच प्राण, पांच इंद्रिया मन, पुध्धी तथा एहनका ये हुआ ब्रमग्या आत्मान भुधी का मारगी उसी प्रकार है जिस प्रकार तलवार की धार पर चलना श्री साही बाबा ने फिर इस विशे पर विस्तुरुद वक्तपे दिया जिसका सारांश ये है ब्रमग्यान या आत्मान भुधी की योकिता है सामाने मनुशों को प्राया अपने जीवन काल में ब्रमग के दर्शन नहीं होते उसकी प्रक्ति के लिए कुछ योकिताओं का भी ओना निदानत आवश्चत मुमग्शुत्व, मुक्ति की तीवरुद कंटा जो सोचता है कि मैं बंधन में हूँ और इस बंधन से मुख्ष होना चाहे तो इस धेर की प्राक्ति के लिए उच्शुता और द्रिड़ संकल्प से प्रैत्न करता रहे तथा प्रत्यक परिस्थिती का सामना करने को तयार रहे वही इस अठात्मिक मार्ट पर चलने योग क्या है विरक्त, लोग पर लोग के समस्त पताफों से उधासिंता कफाव अहिक वस्तु हैं, लाग और प्रतिष्था जो कि कर्मचन जन्यन है जब तक इनसे उधासिंता उत्पन्न नहोगी तब तक उसे अठात्मिक जगत में प्रवेश्च करने का अधिकार नहीं अंतरमुक्ता इश्वन ने हमारी इंग्रियों के रचना ऐसी की है कि उनकी स्वाभावी क्युट्ती सदयवे बाहर की और अक्रुष्ट करती है हमें सदयवे बाहर का ही धान रहता है नहीं कि अंतरकर जो आत्मदर्शन और दैविक ख्रीवन के इच्छुष्ट है उन्हें अपनी दृष्टी अंतरमुक्ती बना कर अपने आप में ही लीन होना चाहिए पापशुष्टी जब तक मनुष्ट जोष्टता त्याकर जोष्टर्म करना नहीं छोड़ता तब तक ना तो उसे पूरन शांती ही मिलती है और नमन ही स्थिर होता वो मात्र, बुद्धि बल द्वारा, ग्यान लाप, कतापी नहीं कर सकता उचित आच्छरा जब तक मनुष्ट सत्यवाजी, जागी और अंतरमुकी बनकर द्रमचर्यों बरत का पाला करते हुए जीवन गतित नहीं करता तब तक उसे आत्मों पलब्धी संभव नहीं सारवस्टूग ग्रहन करता दो प्रकार की वस्टूएं है, नित्या और अनित्या पहली आध्यात्मिक विशेओं से संभन्दिक है तथा दूसरी सांसारी क्विशेओं मनुष्टों इन दोनों का सामना करना पड़ता है उसे विवयक तवारा किसी एक का चुनाव करना पड़ता है विद्वान पुरुष्ट अनित्या से नित्या को श्रेस करवानते है परन्तु जो मूड मती हैं वे आसक्तियों के वशिवूत होकर अनित्या को ही स्रेष्ठ जानकर उस पर आचरण करते है मन और इंद्रियों का निग्रफ शरीफ एक रत है आत्मा उसका स्वामी तथा गुद्धी सारती है मन लगाम है और इंद्रिया उसके घोड़े इंद्रिया नियंत्रण ही उसका पत्र है जो अलपगुद्धी है और जिनके मन चंचल है तथा जिनकी इंद्रिया सारती के दुष्ट घोड़ों के समान है वे गंतव्य स्थान पर नहीं पहुंचते तथा जन्ममुर्ट्यू के चक्र में ही भूमते रहते हैं परंतु जोग विवेक शीर हैं जिनोंने अपने मन पर मियंत्रन कर लिया है तथा जिनकी इंद्रियां सारती के उत्तम धोडों के समान मियंत्रन में हैं वे ही गंतव्य स्थान कर पहुंच पाते हैं अर्थात उन्हें परंपत की प्राप्ती हो जाती है और उनका पुनल जन्म नहीं होता जो व्यक्ति अपनी बुद्धि द्वारा मन को वश्च में कर लेता है वो अंत में अपना लक्ष प्राक कर उस सर्वश्क्रिमान भग्वान विष्ण के लोग में पहुंच जता है मन की पवित्रता जब तक मनुष्ण निश्काम कर्म नहीं करता तब तक उसे चित्ध की शुद्धी एवं आत्मदर्शन संभव नहीं है विषद्धमन में ही विवेक और वायरा के उत्पन्न होते हो जिससे आत्मदर्शन के पत्में प्रगती हो जाती है एहंकार शुन्य होय बिना तृष्ण से च्छकारा पाना संभव नहीं विशयवासना आत्मानु भूती के मार्ग में विशेश आधक है ये धर्णा है कि मैं शरीर हूँ एक धर्ण यदि तुम्हें अपने जीवन के धेय याने आत्म साक्षाथकार को प्राग करने की अभिलाशा है तो इस धर्णा तथा आसक्तिका सर्वधा जाक कर दो गुरू की आवश्यक्त आत्मग्यान इतना गूड और रहस्यमे है कि मात्र निजप्रयतन से उसकी प्राग्ती संभव नहीं इस कारण आत्मानों हुटी प्राग्त गुरू की साहता परम आवश्यक्त अत्तिन तकठिन परिश्रम और कष्टों के उपरांत भी दूसरे क्या दे सकते है जो ऐसे गुरू की ख्रिपा से सहज ही प्राग्त हो सकता है जिससे स्वयन उस मात्र का अनुसरन कर अनुभाव कर लिया है वही अपने शिश्रकों भी सरलता पुर्वत पत पर अध्यातनिक उन्नति करा सकता है अन्त में इश्यक्त परमावश्यक है जब भगवान किसी कर ख्रिपा करते हैं तो बेख उसे विवेख और वैरा के देकर इस धवसागर से पार करा देते हैं यह आत्मानों भुदी न तो नाना प्रकार की विद्याओं और गुद्धि द्वारा हो सकती है और न शुश्क वेदा ध्यन द्वारा ही इसके लिए जिस किसी को यह आत्मा वरन करती है उसी को प्राप्त होती है तथा उसी के सम्मुख वो अप्रासपरुख प्रकट करती है पठोप निशिद में ऐसा ही वरनम किया गया बाबा का उपदेश जब ये उपदेश समात हो गया तो बाबा उन महाशाय से बोले कि अच्छा महाशाय आपकी जेब में पांच रुपे के पचास गुना रुपियों के रूप में ब्रह्मा है उसे रुपेया बाहर निकाल लिया उसने नोटों की कड़ी बाहर निकाली और गिन्ने पर सबको अच्छंत आश्चरी हुआ तिपेय दस-दस की 25 नोट थे बाबा की ये सरवग्यता देखकर वे महाशाय ज्रवित हो गया और बाबा के चरणों पर गिरकर आश्रवात की प्रार्थना करने लगे तब बाबा बोले की अपना ब्रह्म का ये बंडल हपेट रो यानि की नोटों का बड़बर जब तक तुम्हारा लोग और तिर्शा से पूर्ण चुटकारा नहीं हो जाता तब तक तुम ब्रह्म के सकते सरूप को नहीं जान सकते जिसका मन, धन, संता और आईश्वरिय में लगा है वो इन सब आसक्तियों के त्यागे बिना कैसे ब्रह्म को जाने की आशा कर सकता है आसक्ति का ध्रम और धन की तुम्हारा तुक का एक खबर है जिसमें एहनकार और इर्शालपी मगरों का वाज है जो इच्छा रहित होगा केवल वही ये भवसागत पार कर सकता है तुर्शा और ब्रह्म के पारसपारिक सम्मन इसी प्रकाज़े है अतर वे परसपर कटर शत्रू हो तुलसिदाजी कहते हैं जहां राम तहा काम नहीं जहां काम नहीं राम तुलसी कबहूं खोत नहीं रवी रजनी कठाँ जहां लोग है वहां ब्रह्म के चिंतन या ध्धान की कुझाईश ही नहीं फिर लोभी पुरुष को विरक्ती और मौक्ष की क्राप्ती कैसे हो सकी लाल्ची पुरुष को न तो शाम्ती है और न संतोश ही यदि फलप्राप्ती की इच्छा या अपने करतोब्यों का प्रकिफल पाने की भावना से मुक्ष नहीं है और यदि उनके प्रती उसमें अरूचियोत पन्न ना हो तो सब कुछ व्यर्थ ही हुआ वो आत्मानों भूती प्राप्त करने में सफल नहीं हो सकता जो एहंकारी तथा सदयव विशय चिंतन में रद्ध हैं उन पर गुरू के उपदेशो तथा शिक्षा का कोई प्रभाव नहीं पड़ अतर मन की पवित्रता अध्यंत आवश्यक है क्योंकि उसके बिना आध्यात्मिक साधानाओं का कोई महत्व नहीं तथा वो निरा अतंबह ही है इसलिए श्रेयसकर यही है कि जिसे जो मार्ग बुद्धिकम में हो वो उसे ही अप्रभाव मेरा ख़दाना पूर्ण है और मैं प्रत्यक की इच्छा नुसार उसकी पूर्ती करता हूँ पर उनको मुझे पात्र की योग्यता अयोग्यता का भी ध्यान पड़ना पड़ता है जो कुछ मैं करना है यदि तुम उसे एकाकर होकर सुनोगे तो तुम्हें निश्के ही लाब होगा इस मस्जिद में बैठकर मैं कभी असथ के भाशन नहीं करता जब भर में किसी अतिती को निमंत्रन लिया जाता है तो उसके साथ परिवार, अन्यमित्र और संबंदी आदी भी भोजन करने के लिए आमंत्रिक किये जाते है बाबा द्वारा धनी महाशे को दिये गए इस ज्यान भोज में मस्जित में उपस्थित सभी जन सम्मेलित भी बाबा का आशिरवात प्राफ कर सभी लोग उन धनी महाशे के साथ खर्श और संतोश पुरवर अपने अपने घरों को लोड़ गया अब सुनिये बाबा का वैशिष ऐसे संग अने जो घर प्याक्टर जंगल की कुखाओं या जोप्टियों में एककांत वाज़ करते थे अपनी मुक्ति या मोख्श प्राफ्टि का प्रैद्न करते रहते है वे दूसरों की किंचित मात्र भी आपक्षान न कर सदा नस्त रहते है श्री साइववा इस परक्रती के नस्त यत्यपी उनके कोई खरद्वार स्त्री और संता समीप या दूर के संबंदी नस्त फिर भी प्राफ्टि के निचे निवास करते तथा समस्त संसारिक रवाहा करते रहते इस विश्व में रहकर किस पकार आचरन करना चाहिए इसकी भी बेशिक्षा देते ते ऐसे साधू या संथ प्राया बिरले ही होते जो स्वयम भगवत प्राप्ति के पश्टाद लोगों के कल्य इसलिए हेमाडपंत कहते हैं वो देश धन्या है वो कुटुम धन्या है तथा वे माता पिता धन्या है यहां साई बाबा के रूप में ये असाधारन परमस्रेष्ट अनमोल विश्व धरत्न उत्पन्न हुआ है यहां हम सोलक और सत्रा अध्याय समाक्त करते हैं श्री साई नातार पणमस्रेष्ट शुभं भवत अमो भगवते साई देवाया ओम श्री साई नाताय नमातार अध्याए 18 और 19 बाबा की अनुमति से और आशिरवात देकर हम अध्याय 18 और 19 का श्रवन करें श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोभ्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीता रामचंद्रा भ्याम नमाः श्री सद्गुरू साईनाताय नमाः इस अध् और श्रीमदी देश्मुक की कथा, उत्तम विचारों को फुट्साहन, उपदेश में नविंता, निंदा संबंदी उपदेश, और परिश्रफ के लिए मजदूरी, इसका वर्नन किया गया है। परिश्रम के प्रतिफल के संबंद में, किस प्रकार उपदेश किया, इनका इन दो अध्यायों में वर्नन किया जाए। पूर्व विशेश, ये विदित है कि सद्गुरु पहले अपने शेश्य की योग्यता पर विशेश राम देते हैं। उनके चित्त और किंचित मात्र भी उसे अन्य लोगों में प्रसारित न करना चाहिए। उनके ऐसी भी धारणा है कि उसे प्रकट कर देने से उसका महत्व घट जाता है। यत्हारत में ये दृष्टिकों संकुचित है। सद्गुरु तो वर्षा वित्व के मेगस दृष्ट जो सर्वत्र एक समान वरसते हैं अर्थाद वे अपने अमर्द घुल्य उपदेशों को विस्दुद शेत्र में प्रसारित करते हैं। प्रतमता उनके सारानश को रहन कर आत्मसार्थ कर लें और पिर संक्रिनता से रहित होकर अन्य लोगों में प्रसार करें। ये नियम जागरत और स्वक्न दोनों प्रसाओं में प्राक्त उपदेशों के लिए है। उधारनार्थ बुद्रकुशी क्रिशी ने स्वक्न में प्राक्त प्रसिद्ध रामरक्षास चोत्र साधारन जन्ता के हितार्थ प्रगट कर दिया था। जिस प्रकार एक दयालु माता बालक के उपचारार्थ कड़वी आउसदी बलपुर्वत प्रयोग करती है। उसी प्रकार श्री साही बाबा भी अपने भक्तों के कल्यानार्थ ही उपदेश दिया करते थे। वे अपनी प्रधती गुप्त नवरत कर पूर्न स्पष्टता को ही अधित महत्व देते थे। इसी कारण जिन भक्तों ने उनके उपदेशों का पूर्न दहा पालन किया। वे अपनी भक्तों की प्राप्टी में सथल हुए। श्री साही बाबा जैसे सद्गुरु ही जान अचक्षों को खोल कर आत्मा की दिव्दता का अनुभाव देने में समर्थ है। विशय वासनाओं से आसती नश्ट कर वे भक्तो का सान्मिध्य प्राप्ट को तथा सेवा के पश्चात हम उनके प्रेम को प्राप्ट कर सके। तब ही भक्त काम अकल्पतरू हैं हमारी साहय अतार कर आ जाते हैं। वे हमें कष्टों और दुखों से मुख़गत सुखी बना देते हैं। यह सब प्रगती केवल सद्गुरु की किपासे ही संभाव गया जो की स्वयम इश्वर के प्रफीक हैं। इसी लिए हमें सद्गुरु की खोज में सदय वर आहना चाहिए। अब हम मुख़्विश्य की ओर आते हैं। श्री साथे। एक महनुभाव का नाम श्री साथे का। प्राफट के शासन काल में कई श्री साथे को व्यापार में अधिक खानी हुई और परिस्तितियां प्रतिकूल होने के कारण उन्हें बड़ा धक्का लाई। व्यात्त दुख्यत और निराश हो गये और अश्रान्थ होने के कारण घर छोड़कर किसी हेकांत स्थान में वास करने का विचार करने विए। बवदा मनुष्यों को इश्वत की सुर्ति आपतिकाल तथा दुल दिनों में ही आती है। और उनका विश्वास भी इश्वत की ओर ऐसे ही समय बढ़ जाता है। तब ही वे प्रक्ष्टों के निवारनार्थ उनसे प्राथना करने लगते हैं। यदि उनके पापकर्म उन्हें शिर्डी जाने की सलाथ जहां मन की शांती प्राथ करने और इच्छा पूर्ति के निमित देश के कोने कोने से लोगों के जण के जण आ रहे हैं। उन्हें ये विचार अतिरुचिकर प्रतित्वा और संग 1917 में वे शिर्डी गए। बाबा के सनातन, पूर्ण ब्र जन्मों के संचित शुभकर्मों के फलस्वरूपी आज मैं श्री साही बाबा के पवित्र चर्णों तक पहुँचने में समत हो सका है। श्री साथे द्रढ़ संकल्थ के वेक्टी थे। इसलिए उन्होंने शीगरही गुरु चरित्र का पारा और प्राण कर दिया। जब ए रहे हैं तथा श्री साथे सम्मोर बैठे ध्यान पुर्वक श्रवन कर रहे हैं। जब उनकी निद्रा भंग हुई तो स्वपन को स्मरण कर वे बहुत प्रसंद दो है। उन्होंने विचार किया कि ये बाबा की अत्यंत ख्रिपा है जो इस प्रकार अच्छे तनाव अस्थ में पड़े हुए को जागरत कर उन्हें गुरु चरिकर का अमरत्पान करने का अउसर प्रदान करते हैं। उन्होंने ये स्वपन श्री काका सहीब दिक्षित को सुनाया। और श्री साई बाबा के पास प्रार्थना करने को कहा कि इसका यधार्था क्या है। और क्या एक श्री काका सहीब दिक्षित ने उचित असरपा कर बाबा से पूछा कि हे देव उस दृष्टान से आपने श्री साथे को क्या उपदेश दिया है। क्या वे पारायन सप्ताह स्थित करते हैं। वे एक सरल गृधय भक्त हैं। इसलिए उनकी मनों का मना आप पूर्ण और हे देव कृपा कर उन्हें इस वक्न का यथार्ध अर्थ भी समझा देए। तब बाबा बोले कि उन्हें बुरुचरितर का एक सप्ताह और पारायन करना उचित है। यदि वे ध्यान पुर्बर पाट करेंगे तो उनका चित शुद्ध हो जाएगा और श्री रही कल्या इश्वर भी प्रसन नहोकर उन्हें भबबंधन से मुद्ध करा देंगे। इस अउसर पर श्री हेमाडपन भी वहाँ उपस्तित थे और बाबा के चरण कमलों की सेवा कर रहे थे। बाबा के वचन सुनकर उन्हें विचार आया कि साठे को केवल सप्ताह के पारायन से ही मन मेरा गत्त साथ वर्ष का 1910 से 17 तक सहवाज क्या व्यर्थ हो गया। चातक पक्षी के समान मैं सदा उस प्रुपा घंकी रहा देख रहा ह। जो मेरे उपर अम्रुद वर्षन कर रहा है। वे तब मुझे अपने उपदेश देने की क्रिपा करेंगे। ऐसा विचार उनके मस अचारों को प्रुटसाइब करते हैं। हिमाड़पन का ऐसा विचार जानकर बाबा ने तुरंथ ही आग्या दी कि शामा के यहां जाओ और कुछ समय उनसे वार्थालाब कर पंधर रुपे दक्षना ले आओ। बाबा को दया गई थी। इसी कारणों नोंने ऐसी आग्या उनकी अवग्या करने का साहस भी किसे जाओ श्री हेमाड़पन श्री ग्रशामा के घर पर पर जाओ इस समय श्रामा समान कर धोती पहन रहे थे। उन्होंने बाहर आकर हेमाड़पन से पुछा कि आप यहां के से जान पड़ता है कि आप मस्जिद से ही आ रहे हैं तथा उदाज क्यों है आप अकेले ही क्यों आए हैं आईए बैठिये और थोड़ा विश्राम तो करिये जब तक मैं पुजनादी से भी निवर्त हो जाओ तब तक आप खृपा करके पान आदी लें इसके पश्चात ही हम और आप सुख पुर्वक वारतालाब करें ऐसा कहकर वे दीतर चले गए दालाब में बैठे-बैठे हेमाडपन की द्रिष्टी आचानक खिट्टी पर रखी नात भगवत पर पड़ी नात भगवत श्री एकनात द्वारा महा भगवत के ग्यारवेस कंत पर मराठी भशा में की हुई एक पिका है श्री साई बाबा क्यानुसार श्र जिसका नाम भवार्थ दीपिका या ज्यानिश्वरी है कृष्ण और भगवत श्री कृष्ण उध्व समवार और एकनात का महां ग्रंथ भवार्थ रामयन का पठन किया करते थे जब भगवत से कोई प्रश्न कुछने आते तो वे कभी आंचिक उत्तर देते और कभी उनको उपर युक्त भागवत पथा प्रमुक ग्रंथों का श्रवन करने को कहते थे जिनने सुनने पर भगवतों को अपने प्रश्नों के पूर्ण तयहा संतोश्प्रत उत्तर प्राप्त हो जाते थे श्री हैमाडपंधी नित्यप्रती नाथ भगवत के कुछ अंशों का पाठ आज प्रता मस्जित को जाते समय कुछ भगवतों के सत्संत कारण उन्होंने अपना नित्यम्यमान उसार पाठ अधुरा ही चोड़ दिया थे उन्होंने जैसे ही वो गरंथ उठा कर खोला तो अपने अपुर्ण भाग का प्रिश्ट सामने देखकर उनको आश्चरिया उन्होंने सोचा कि बाबा ने इसी कारण ही मुझे यहां भेजा है ताकि मैं अपना शेश पाठ पूरा कर ले और उन्होंने शेश अंज का पार आरंग कर दिया पार पूर्ण होते ही शामा भी बाहर आये और उन दोनों में वार्तालाब होने लगा हिमार्पंत ने कहा कि मै मैं बाबा का एक संदेश लेकर आपके पास आया हूं उन्होंने मुझे आपसे पंधरा रुपे दक्षना लाने तथा पूरी देर वार्तालाब कर आपको अपने साथ लेकर मस्जिद वापस आने की आग्या दी शामा आश्चरे से बोले मेरे पास कोई कूटी कौडी भी न है इसलिए आप रुपियों के बद्रे दक्षना में मेरे पंधरा नमस्कार ही ले जाओ तब हमार तंत में कहा कि ठीक है मुझे आपके पंधरा नमस्कार ही स्विकार आईए अब हम कुछ वाता लागते और प्रिपा कर बाबा की कुछ लीलाएं आप मुझे जनाएं जिससे इस परमेश्वर की लीला अद्धुत है कहां मैं अशिक्षित देहा दी और कहां आप एक विद्वान यहां आने के पस्चाद तो आप बाबा की अनेक लीलाएं स्वयम देखी चुके हैं जिनका अब मैं आपके समक्ष कैसे वरनत कर सकता हैं अच्छा ये पांस परी तो खा शामा बाहर आये और फिर उन दोनों में इस परकार वातालाब होने लगा शामा बोले इस परमेश्वर की लीलाएं अगाध है जिसका कोई पार नहीं वे तो लीलाओं से अलिप रहकर सदय वविनोत क्या करते हैं इसे हम अग्यानी जीर क्या समझ सकते हैं वाबा स्वयम ही क मुर्द के पास क्यों भेजागा उनकी कार्य प्रणाली ही कल्पना के परे हैं मैं तो इस विशे में केवल इतना ही कह सकता हूँ कि वे रिजवकिक नहीं हैं इस भूमिका के साथ ही साथ शामा ने कहा कि अब मुझे एक कथा किसमर्थी हो आई है इसे मैं व्यक्त रूप से जाम तक जैसी भक्त की निष्टा और भाव होता है बाबा भी उसी पतार उनकी साहता करते हैं कभी-कभी तो बाबा भक्त की कढःन परिछा लेकर ही उसे उपदेश दिया करते हैं उपदेश शल्ट सुंकर साथे के गुरुत रिक्र पारायां के घटना का तबकाली स्पर पिर भी वे अपने विचार को प्रगट न करें शामा की कथा को ध्यान पुर्वत सुनने लगा उन सब कथाओं का सार केवल यही था कि अपने भक्तों के पती बाबा के मन में कितनी तया और स्नेह था इन कथाओं को श्रवन कर हेमारतन को आंतरिक लास्कान हो हने लगा तब श श्री मती राधावाई देश्मुट एक समय एक प्रिधा श्री मती राधावाई जो खाशावा देश्मुट की मान थी बाबा की खिर्थी सुनकर संगमनेर के लोगों के साथ शिर्डी आ जा जा बाबा के श्री दर्शन कर उन्हें अत्यंत प्रसन्नता हुई श्री साही चल उन्होंने विश्राम ग्रह में आकर उन्होंने अन्न जल्द जाग दिया और इस प्रकार तीन दिन गतित हो गया मैं इस गृध्धा की अगनी परिक्षा से बिल्कुल भेभीत हो गया और बाबस से प्राथना करने लगा देवा आपने आप यह क्या करना आरंग कर दिया ऐसे दुर्भाग्यवश उसे कुछ हो गया तो लोग गर्थी आपको दोशी ठेराएंगे और कहेंगे कि बाबा से उपदेश प्राक्तम होने की वज़े से ही उसकी मृत्यू हो गई इसलिए अब दया कर उसे आशिश और उपदेश दीजिए विर्धा का हिसा द्रहनिश्य करना चाती हो तुम मेरी मां और मैं तुम्हारा बेटा तुम मुझ پर दया करो और जो कुछ भी मैं कहूँ उसे द्ध्यान पुर्वक hazard मैं अज़नी सवयम की कथा तूमसे कहता है और यदि तुम उसे द्ध्यान पुर्वक श्रवण करोगी तो तुम्हें अवश्य परम-श मैं उनसे कभी अलग होना भी नहीं चाहता था मेरी प्रबल उतकंठा थी कि उनकी सेवा कर जिस प्रकार भी संभव को बन प्रप्राब करें परंदू उनकी रीती तो जारी ही थी उन्होंने पहले मेरा मुंडन कर मुझसे दो पैसे दक्षना में मांगे जो मैंने तुरंद ही दे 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 यदि तुम प्रश्ण करो कि मेरे गुरू तक्षना निश्कान थे तो उन्हें पैसे मांगना क्या शोभनिया था और फिर उन्हें विरत भी कैसे कहा जासा था इसका उसकर किवल ये है कि वे कंचन को टुकराया करते थे क्योंकि उन्हें उसकी स्वप्न में भी आवश्रक्ता न थे उन्हें दो पैसों का अर्थ था द्रिडर निश्ठा और ठेड़ जब मैंने ये दो वस्तों उन्हें अर्पित कर दी तो वे अर्थिन को पसंद न हुए मैंने बारा वर्ष उनके श्रीच रणों की सेवा में ही व्यतिक किये उन्होंने ही मेरा भरण कोशन किया तह मुझे भोजन और मस्त्रों का कोई अभाव न वे प्रेम की मुर्तिते अथ्वा यों कहो कि वे प्रेम के साक्षा अवतार थे मैं उनका वर्णन ही कैसे कर सकता है क्योंकि उनका तो मुझे पर अधिक स्नेह था और उनके समान कोई विल्ला ही गुरू मिलेगा जब मैं उनकी और निहारता था तो मुझे ऐसा प्रतीत होता कि वे गंभीर मुद्रा में ध्यान मतना है और तब हम दोनुआ अनंदित हो जाते थे आठो प्रहर मैं एक टक उनके ही श्रीमू की और निहारा करता था मैं भूक और प्यास की सुद्वत खो बैटा उनके दर्शनों के बिना मैं अशान्त हो उटता था गुरु सेवा की चिंथा क्या तिरिक मेरे लिए और कोई चिंतनीय विशय या पदार्थ नहीं था मुझे तो सदायव उन्हीं का ध्यान बहता था अतक मेरा मन उनके चरनकमलों में लीन हो गया ये हुई एक पैसे की दख्ष था धेर्य है दूसा पैसे मैं धेर्य पुर्वत बहुत काल तक प्रतिक्षा कर गुरु सेवा करता रहा यही धेर्य तुम्हे भी भवसागर से पार उता देगा धेर्य ही मनुश्य में मनुशत भख़़गा धेर्य धारन करने से समस्तपा और मोहन नश्ट होकर उनके हर प्रकार के संकट दूर होते तथा भख़य जाता रहता है इसी प्रकार तुम्हे भी अपने धेय की प्राप्टी हो जाएगा धेर्य तो गुनों की खान वहुत्तम भुचारों की जननी है निश्टा और धेर्य दो जुड़वा बहनों के समान ही है जिन में परस पर प्रगाण फ्रेम की मेरे गुरू मुझसे किसी वस्कुष की आकांशा न रखते थे उन्होंने कभी मेरी उपेख्षा न की परंसदय बर रक्षा चकते रहे यद ज़िए मैं उनके सदय बर उनके चर्णों के समीप को रहता था फिर भी कभी किनी अन्यस खानों पर यदि चला जाता तो भी मेरे प्रेम में कभी कमी न हुई वे सदा मुझ पर प्रपाद रिष्टी रखते थे जिस प्रकार कछवी प्रेम द्रिष्टी से अपने बच्चों का पालम करती है जाहे बे उसके समीप को अथ्वा नदी के उस पाद सोहे मां मेरे गुरू ने तो मुझे कोई मंत्र सिखलाया ही नहीं तब मैं तुम्हारे काम में कैसे कोई मंत्र फोकूप केवल इतना ही ध्यान रखो कि गुरू की भी कछवी के समान ही प्रेम द्रिष्टी से हमें संतोष प्राप्त होता है इस कारण गर्थ में किसी से उपदेश प्राप्त करने का प्रेतन ना करो मुझे ही अपने विचारों तथा कर्मों का मुख्य अध्य बना और तक तुम्हें निसंदे हैं प्रमात की प्राप्ती हो जाएगे मेरी और अनन्य भाव से देखो तो मैं भी तुम्हारी और वैसे ही देखूंगा इस मस्जिद में बैठकर मैं सत्य ही बोलूँगा कि किनी साधनाओं या शास्तों के अध्यान के आवशक्षा ने कुरन केबल गुरु में विश्वास ही परियाप पूर्न विश्वास रखो की गुरु ही करता है और वो धन्य ने जो गुरु की महनता से परिचित हो उसे हरी खर और ब्रह्म का अवतार समझता है इस प्रकार समझाने से ब्रिध मैला को सांपुना मिली और उसने बाबा को नमन कर अपना पूर्वास या गिया ये कथा ध्यान पुर्वक एका ग्रता से श्रवन कर सथा उसके उपयुक अर् आश्चरियों के उनका रुदय भराया और उन्हें रोमान छोग था अत्यंत आनन विभोर हो जाने से उनका कंड रुंद गया और बे मुख से एक शब भी न बोल सके उनकी ऐसी सिखी देख शामा ने पूछा कि आप ऐसे इस तब क्यों हो गया बात क्या है बाबा की तो इस प्रका की लिलाएं अगनित हैं जिनका वर्नन मैं किस मूख से करूं ठीक उसी समय मस्जिद में भेंटानाद होने लगा जो की मध्यान पूजन तथा आर्ती के आरम का त्योत था तब शामा और हेमाडपन भी शीग रही मस्जिद की ओर चले बापसाइब जोग ने पूजन अरम कर दिया था स्त्रिया मस्जिद में उपर खड़ी थी और पुरुश्वर नीचे मंडब था सब उच्छस्वर में वात्यों के साथ साथ आर्ती गा रहा है तब हेमाडपन का हाथ पकड़े हुए शामा भी उपर पहुँचे और वे बाबा के दाहिनी ओर तथा बाबा ने का अच्छा ठीक है तो अब मुझे ये बताओ कि तुम दोनों में आपस में किस विशाय पर वाताला पकुआ है तब घंटे ढोल और सामोही गान की धनी की चिंता न करते हुए हेमाडपन उतकंठा पुरुवक्त उन्हें वो वाताला सुनाने गा बाबा भी सुन अगाल और इस कथा की ही ओट में आपने मुझे पर विशेश ख्रिपा की तब बाबा ने कहा वो तो बहुत ही आश्चरिय पूर्ण है अब मेरी तुम पर ख्रिपा पैसे हुई इसका पूर्ण विवरंद सुना वाताला जो उनके रिदय पठल पर अंकित हो चुका था वो स पर ख्रिपा की हां बाबा आया तो है उससे मेरे चित्त की चंचलता नश्ट हो गई अब यथास में मैं वास्तविक शांति और सुप का अंधो कर रहा हूं कथा मुझे सत्यमाद का पता चल गया है तब बाबा बले सुनो मेरी पतती भी अध्वितिय है यदि इस कथा का प्योगी सिद्ध होगी आत्मग्यान प्राप्ट करने के लिए ध्वान अत्यंत आवश्ट है और यदि तुम इसका निरंदर अभास करते रहोगे तो कूप रवृतियान शांत हो जाएगी तुम्हें आसकती रहित होकर सदय वैश्वर का ध्वान करना चाहिए जो सर्व प प्रितियान केंदरित हो जाएगी तथा ध्वाता ध्यां और धेय का प्रतकत्व नाश्ट हो ध्याता चैतन्य से एकत्व को प्रात कर ब्रह्म के साथ अभिन्ह हो जाएगी तो छोबी नदी के इस किनारे पर रहती है और उसके बच्चे दूसरे किनारे न वो उन्हें का ही समरण करते रहते हैं उन चोटे चोटे बच्चों पर पच्चोवी की केवल दृष्टी ही उन्हें अमृत्तुल्य आहाद और अनन प्रदान करती है ऐसा ही गुरू और शिष्ष का भी सम्मन ना बाबा ने ये अंतिम शक्त कहे ही थे किया आती समाथ हो गई और सब ने जैकार में सम्मिलित है और ती समाथ होने पर पसाद वितरन हुआ बपसाइब जोग हमेशा की तरह आगे बढ़े और बाबा को नमस्कार कर कुछ मिश्री का पसाद दिया ये मिश्री हेमाड़ पंत को देकर वे बोले कि यदि तुम इस कखा को अच्छी तरह से सदय वर समर रखोगे तो तुमारी भी स्थिती इस मिश्री के समान मधूर होकर समस्ता इच्छाएं पूर्ण हो जाएंगे और तुम सुखी हो जाओगे हेमाड़ पंतने बाबा को साश्टांग प्रणाम किया और स्तुती की की प्रभो इस प्रकार दया कर सदय वर मेरी रक्षा चति रहो तब बाबा ने आशिरवाद देकर कहा कि इन कथ्रों को श्रवन कर नित्यमनन तथा निदी ध्यासन कर तत्व को प्रहन करो तब तुम्हें इश्वर का सदा स्मरण तथा ध्यान बना रहेगा और वो स्वयम तुम्हारे समक्ष अपने स्वरूप को प्रगट कर देगा प्यारे शोता हूं हेमाड़पन को उस समय मेश्री का पसाद घली भाती मिला जो आज हमें इसका थामरूद के पान करने का अफसर प्राप्त हुआ आओ हम भी उस कथा का मनन करें तथा उसका ग्रहन कर बाबा की किर्पा से स्वस्थ और सुखी हो जाए 1908 के अंत में हमाड़पन ने कुछ और भी विश्यों का वरनाई किया है जो यहां दिये जाते है अपने बरताव के संबन में बाबा का उपदेश नीचे दिये हुए अमुल्य वच्छन सर्वसाधरन अक्तों के लिए है और यदि उन्हें धान में रखकर आचरन में लाया तो सदय वही कल्यान होगा जब तक किसी से कोई पूर्वन आता या संबन ना हो तब तक कोई किसी के समीप नहीं आता है यदि कोई मनुष्य या प्तानी तुम्हारे समीप आये तो उसे अभधरता से नुट पराओ उसका स्वागत कर आदर तुलवक भरता कर यदि तुरु ना होंगे यदि कोई तुमसे द्रव्य याचना करे तो तुम्हारी इच्छा देने की न हो तो न दो परन्तु उसके साथ अभधर वेवहार न करे तुम्हारी कोई कितनी ही निंदा क्यों न करे फिर भी कटता उत्तर देकर तुम उस पर फ्रोद न करे यदि इस प्रकार ऐ अर्थात इश्वर ही सर्व शक्तिवान है और उसके सिवा अन्यकोई सावरक्षन करता नहीं है उनकी कार्य प्रणाली अलव की अनमोल और कल्पना से परे हैं उनकी इच्छा से ही सब कार्य होते हैं वही मार्ग पदर्शन कर सभी इच्छाएं फूर्न तप्रे हैं प्रिणानो बन के कारण ही हमारा संगम होता है इसलिए हमें परस कर प्रेम कर एक दूसरे की सेवा कर सद तक प्राण है तब तक जीवी दिन उत्तम विचारों को प्रुच्छा है ये ध्यान देने योग्य बाद है कि श्री साइबाबा सदेगों उत्तम विचारों को प्रुच्छान दिया तो इसलिए यदि हम प्रेम और भक्तिकृवक अनम्य भाव से उनकी शरण जाए तो हमें अ स्मरण दिन भर करों तो वो तुम्हारा विदेख अक्यन तबिकसित और प्रसन्न कर देगा हिमार पंदी इसका अनुहाव करना चाहते थे इसलिए इस पवित्र शिरडी भुमी पर अगले गुरवार के समूचे दिन नाम स्मरण और कितन में ही व्यतिक करूँ ऐसा विचार पार कर बूटी वाड़े के समीब से जा रहे थे तो उन्हें एक मधुर भजन की धनी जो मस्जित की ओर से आ रही थी सुनाई पर एक नात का ये भजन अउरंगा बात कर मधुर लाइक पुरवत बाबा के समक्ष गार है गुरु कृपा अंजन पायो मेरे भाई राम बिना क जहां देखे वहां राम सरीखा भजन अनेकों हैं परंतु विशेश कर ये भजन ही क्यों औरंगा बात करने की क्या ये बाबा द्वारा ही संयोजित विछी तरह अनुरुकता नहीं और क्या ये हिमाड़पन के पिछले दिन अफंद राम नाम स्परण के संकल्प को जाँ पाने के लिए इसे एक अमोग उपाय बतलाते हैं अब सुनिए बिन्दा संबंदी उपदेश उपदेश देने के लिए किसी विछे समय क्या हस्तान के पर्तिक्षा ना कर बाबा ये थायोग के समय पर ही स्वतनतरा प्रुवत उपदेश दिया गा पिए एक बार एक कटू वाक्टों का प्रयोग किया कि सुनने वालों को भी उसके पती खिना होने लिए बहुदा देखने में आता है कि लोग गत्थी दूसरों को निंदा कर चखड़ा और बुरायां उत्पन करते हैं संतो निंदा को दूसरी ही दृष्टी से देखा करते हैं उनका कथन है कि शुद्धी के लिए अनेक बिधियों में मिट्टी, जल्ग और साबुन परियापत है परंतु निंदा करने वालों की उपयोगिता भी नहीं होती है वे दूसरों के दोशों को केवल अपनी जिवा से ही दूर करते हैं और इस प्रकार, वे दूसरों की निंदा कर उनका उपकार ही किया करते हैं जिसके लिए वे धन्यवाद के पाक रहें निंदा को उचित्मात पर लाने के लिए साही बाबा की पत्थी, सर्वताई ही भिन्नत थे वे तो सर्वग्यत थे ही इसलिए उस निंदक के कारिये को पिर समझ गए मध्यान नकाल में जब लेंडी के समीब उससे भेंट कुई तब उन्होंने विश्ठा खाते हुए एक सुर की और उंगली उठा कर उससे कहा कि देखो वो कितने प्रेम पुर्वत विश्ठा खा रहा तुम जी भरके अपने भाईयों को सदा पशब पता करते हो और ये तुम्हारा आचरन भी ठीक उसी के सदरुश है अने शुबह करमों के परणाम खरूप ही तुम्हें मानोतन प्राप्ट हुआ और इसलिए यदि तुमने इसी प्रकार आचरन किया तो श्रडी तुम्हारी साहता क्या कर सके बक्त ने उप्देश ग्रहन कर लिया और वहां से चला गया इस प्रकार असंगा नुसार ही वे उप्देश गिया करते थे यदि उन पर ध्धान देकर नित्टे उनका पालम किया जाए तो अध्यात्निक भे अधिक दूर न होगा एक कहवत प्रचलित है कि यदि मेरा श्री हरी होगा तो वो मुझे चार पाई पर बैटे बैटे ही भोजन पहुंचाए ये कहवत भोजन और बस्तर के विशय में सब्ते प्रतित हो सकती है परतु यदि कोई इस पर विश्वास कर आलस से वश्व बैठा रहे तो वो अध्यत्निक शेक्र में कुछ भी प्रगती न कर उल्टे पतन के और अंधक्रार में निमगन हो जाएगा इसलिए आत्मान भूती प्राक्ति के लिए प्रत्यक को अन्वरत परिश्रम करना चाहिए और जितना प्रयत्न वो प्रेगा उतना ही उसके लिए लाभप्रद्धी होगा बाबा ने कहा है मैं तो सर्व व्यापी हुई और विश्व के समस्त भूतों तथा चराचर में व्याप्त रहकर भी अनन्दग केवल उनके भ्रम निवार्णार थे ही जिरकी दृष्टी में बे साड़े तीन हाथ के मानव से स्वयं सगुन रूप धारण कर अप्तिरन हुए इसलिए जो भक अनन्यभाव से उनकी शरण आये और जिनोंने दिन रात की उनका ध्यान किया उन्हें उनसे अभिन्नता प्राप्थ हुई जिस प्रकार की माधुरिया और मिश्री लहर और समुद्र तथा नेप्र और कांकी में अभिन्नता हुआ करती है जो आवागमन के चक्र से मुप्त होना चाहे वे शांत और स्थिर होकर अपना धार्मीक जीवन प्यतीत करे दुखदाही कटू शब्दों के प्रयोग से किसी को दुख्यत न कर सदय वर उत्तम कारियों में सल्लग्न रहकर अपना करतब करते हुए अनन्य भाव से भैरहित हो उसकी शरण में जाना चाहिए जो पूर्ण विश्वास से उनकी लीलाओं का श्रवन कर उनका मनन करेगा तथा अन्य वस्तों की चिंता याद देगा उसे निस संदे आत्मानों भूती की प्राप्ती होगी उन्होंने अने को से नाम का जाप कर अपनी शरण में आने को कहा जो ये जानने को उत्सुप थे कि मैं कौन हूँ बाबा ने उन्हें भी लिलाएं श्रवन और मनन करने का परामर्ष दिया किसी को भगवत लिलाओं का श्रवन किसी को भगवत पाद पूजन तो किसी को अध्यात मरामायन और ज्यानेश्वरी तथा धार्वी क्रंथों का पठन एवं अध्यान करने को कहा अनेको को अपने चर्वों के समीप ही रखतर बहुतों को खंडोबा के मंदिर में भेजा तथा अनेको को विश्णू सहस्रणाम का जाब करने वाच्छांदोग्य उपनिशित तथा गीता का अध्यान करने को कहा उनके उपदेशुफी कोई सीवा नहीं उन्होंने किनी को प्रतेक्ष और बहुतों को स्वपन में द्रिश्टाम दिये एक बार वे एक मदिरा सेवी के स्वपन में प्रकट फोकर उसकी श्ठाती पर चड़ गए और जब उसने मद्यपान प्यागने की शपत खाई तब ही उससे छोड़ा किसी किसी को मंत्र जैसे गुरूर व्रमा आधिका अर्थ स्वपन में समझाया तथा कुछ खठयोग्यों को हठयोग छोड़ने का नदेश देकर चुपचाप बैट धहरी अगतने को का उनके सुगमपत्व और विधी का वरणन ही असंभाव है साधरन सांसारिक गवारों में उन्होंने अपने आचरन द्वारा ऐसे अने को उधारन प्रस्तुत किये जिन में से एक यहां मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ अब सुनिये परिश्रम के लिए मजदूरी एक दिन बाबा ने राधा कृष्णमाई के घर के सिनिप आकर एक सीड़ी लाने को का तब एक भक सीड़ी ले आया और उनके बताए हुए अनसार वामन गौनकर के घर पर उसे लगा रही वे उनके घर पर चड़ गए और राधा कृष्णमाई के छपर पर से होकर दूसरी छोर से नीचे उतरा रही इसका अर्थ किसी के समझ में ना आया राधा कृष्णमाई इस समय जवर से काप रही थी इसलिए हो सकता है कि उनका जवर दूर करने के लिए ही उन्होंने ऐसा किया है नीचे उतरने के पश्चाद शीग रही उन्होंने सीड़ी लाने वाले को दो रुपे पारिश्रमिक्स परूप दिये तब एक ने सहसकर उनसे पूछा कि इतने अधित पैसे देने का च्यार खरता है उन्होंने कहा कि किसी से बिना उसके परिश्रम का मुल्य चिपाए कार्या न कराना चाहिए और कार्या करने वाले को उसके श्रम का शीखर निप्टारा कर उदार रदय से मज़दूरी देनी चाहिए यहां हमारा अठारा और उन्नीस वाद है समात्तुता है श्री सद्गरू साहिनाथार पनमस्तू शुभं धुवत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत प्रारम बाबा की अनुमती से अब हम अध्याय बेश का श्रवन करें। प्रारम बाबा की शिक्षा इसके बारे में हम इस अध्याय में सुनेंगी। आओ श्री साई बाबा का ध्यान वस्वारन करें। और फिर श्रीडी चलकर ध्यान पुर्वक्त मध्यन की आर्ति के पश्चात का कारेकरम देखें। जब आर्ति समाक्ष हो गई तप्श्री साई बाबा ने मस्जिद के बाहर आकर एक किनारे खड़े होकर बड़ी करुणा तथा प्रेम के साथ बक्तों को उदी वितरन की। बप्त गणभी उनके समाक्ष खड़े होकर उनकी ओर निहार कर चरण चूटे और उदी वितरन का आनंद लेते थे। बाबा दोनों हाथों से बच्तों को उदी देते और अपने हाथ से उनके मस्टकपप उदी का त्किका लगाते थे। बाबा के रिदय में भक्तों के पğती असीन प्रेम था, वे भक्तों को प्रेम से समधित करते, ऑभूद, अब जाओ, बोजन करो, अन्प, तुम भी अपने घर जा, बापू, तुभी जा, बोजन कर, इसी प्रकार वे प्रत्यक भक्त से समाशन करते और उन्हें गर लटाया प करते हैं अहां क्या दिन थे वे जो अस्त हुए तो ऐसे कि फिर इस जीवन में कभी न मिले हैं यदि तुम कल्पना करो तो अभी भी उस आनन का अनुभव कर सकते हैं अब हम साई की आनन मैं मूर्थी का ठान कर नमरदा प्रेल और आदर पुर्वक उनकी चरणवंदना कर इस कखा आरंब करते हैं इशोपनिशित एक समय श्री दासगणों ने इशोपनिशित पर टीका इशावास भावर्त बोधिनी लिखना प्रारम किया प्रणन करने से पूर्व इस उपनिशित का संक्षित परिच्छे देना भी आवश्चक है इसमें बज्दिक संहिता के मंत्रो इशोपनिशित के नाम से भी प्रसिद्ध है वैदिक संहिता का समावेश होने के कारण इसे उन अन्य उपनिशितों की अपिक्षा स्रेश्टतर माना जाता है जो कि ब्रह्मण और अरण्यक अर्थात मंत्र और धर्म इन विश्यों के विवरनात्मक घ्रंथ की कोटी में आत इशोपनिशित एक लगू उपनिशित होते हुए उसमें अनेक विश्यों का समावेश है जो एक असाधारन अंतद्रिश्टी प्रतान करता है इसमें केवल 18 श्लोकों में ही आत्मतत्व वरन एक आदर्श संट की जीवनी जो आकर्शन और कष्टों के संसर्ट में भी अचल रहता है कर्म योग की सिर्फंदों का प्रतिविम्म जिसका बाद में सूत्री करण किया गया तथा ज्यान और करतबी के पोशक तत्वों का वरनन है जिसके अंत में आदर्श चमतकारिक और आत्मा संबंदी गूड तत्वों का संगर है इस उपनिशित के संबंद में संखि को ग्रहन न कर सकने के कारण उन्हें अपने कार्य से संतोष न हुआ इस प्रकार असंतुष्ट होकर उन्होंने कई विद्वानों से शंका निवारनार्थ परामर्ष और वाद्विवाधी किया परंतु समाज से आप पुरुववत जटिल ही बनी रही और संतोष जनक खावार इस अस्ता के प्रयोक से जन्म मरण का बंधन छिन भिन हो जाता है और मुप्ति की प्राप्ती होगी अतर श्री दास गुण को विचार आया कि जिसे आत्म साप्षातकार हो चुका हो के वल वही उपनिशित का वास्तविक अर्थ कर सकता है जब कोई भी उनकी शंका का निव वन्दना करने के प्रस्टाथ उपनिशत में आई भी कटिना या उनके समख्ष रक कर उन से हल करने की प्रापने श्री साही बबा ने आशिरवाद दिकर कहा कि चिंदा करने की कोई आवश्युथ्ता नहीं उसमें कटिना आई क्या जब तुम लोटोगे तो विले पार्ले म काका दिक्षित की नौकरानी तुम्हारी शंका का निवारान कर दोगे। उपस्तित लोगों ने जब ये वचन सुने तो वे सोचने लगे कि बाबा केवल विनोधी कर रहे हैं। और कहने लगे कि क्या एक अशिक्षित नौकरानी भी ऐसी जटल समस्या का हल कर सकती है। पर अ अबाके वचनों में पूर्ण विश्वास कर वे शिर्डी से विले पारले, जो कि एक बंबे का उपनगर है, वहां पहुँचकर काखा दिक्षित के यहां ठहरे। दूसरे दिन दासगणू सुभई की मीठी निन का अनन ले रहे थे, तभी उन्हें नर्धन वालिका के सुन नारे कितने सुन्दर थे इत्यादीत्या, उन्हें वो गीत अतिरुचिकर क्रतित कुआ, इस कारण उन्होंने बाहरा कर देखा कि ये गीत एक बालिका नामे की बहर, जो काका साहिद दिक्षित की नौकरामी का रही, बालिका बरतन मांज रही थी और केवल एक फटे इतनी दरिद्र परिस्तिती में भी उसकी प्रसंद मुत्रा देखकर दासगण को दया आगे, और दूसरे दिन श्री दासगणु ने श्री M.V. प्रधान से उस निर्धन बालिका को एक उत्तम साड़ी देने की प्राठान, जब राव बाहदूर M.V. प्रधान ने उस बालि उसने नई साड़ी पहनी और अत्यम तहर्शित होकर नाचने कुदने लगी, एवं अन्य बालिकाओं के साथ वो खुगडी खेलने में मद नगे, अगले दिन उसने नई साड़ी संभाल कर संदुक में रख दी, और पुर्ववत फटे पुराने कपड़े पहन कर आई, फिर तो अब तो उसके पास नई साड़ी थी, जिसे उसने संभाल कर रख लिया और फटे कपड़े पहन कर भी उसे गर्व और आनंद का अनुभव करती रहे, उसके मुद पर दुख या निराशा का कोई निशान भी नहीं गानी, इस पकार उन्हें अनुभव हुआ कि दुख औ और जो भी स्थिती उसकी दया से प्राक्त है, वो अपने लिए अवश्य ही लावपरत होगी, इस विशिश्य खटना में बालिका की निर्धनावज था, उसके फटे पुराने कपड़े और नई साड़ी देने वाला तथा उसकी स्वीकृती देने वाला ये सब इश्वर द होता है, सब उसी की इच्छा से नियंत्रित है, अतक उसी में संतुष रहने में हमारा कल्यान है, अब सुनिये अद्वितिय शिक्षा पर्धति, उपर योक्त ध्रखना से शोताओं को विदित होगा, कि बाबा की पर्धति अद्वितिय और अपूर्वत, बाबा शेड़ी क किसी को मच्छंदरगर, किसी को कॉला कूर, या सोला कूर साधनाओं के लिए भेजा, किसी को दिन में, किसी को रातरी में दर्शन दिया, किसी को काम करते हुए, तो किसी को निद्रावस्था में दर्शन दिया, और उनकी इच्छाएं पूर्ण, वक्तों को शिक्षा देने की दासगणू को बाहर घजने के आवशकता ही क्या था क्या वे स्वयम ही नहीं समझा सकते थे उनसे मेरा कहना है कि बाबा ने उचित मार्भा ही आपनाया अन्य था श्री दासगणू किस प्रकार का एक अमुल्य शिक्षा उस निर्धम नवकरानी को उसकी साड़ी द्वारा प्राप करते जिसकी रचना स्वयम साई नहीं की थी अब सुनिए इशोपनिशित की शिक्षा इशोपनिशित की मुख्य देन नीति शास्ट कसंबंदी उपदेश के हर्ष की बात है कि इस उपनिशित की नीती निश्टित रूप से अध्यात्मिक विश्यों पर आधारित है जिसका इसमें ब्रहत रूप से वर्णन किया गया है उपनिश्ट का प्रारम्भी यहीं से होता है कि समस्त वस्तुएं इश्वर से ओत अप्रोत है यह आत्मविश्यत स्थिती का भी एक उपसर्धान है और जो नीती संबंदी उपदेश उससे ग्रहन करने योग्या है वो यह है कि जो कुछ इश्व सुपा से प्राप्त है उसमें ही अहनंद मानना चाहिए और द्रेड़ भावना रखनी चाहिए कि इश्वर ही सर्वश्धिवान है और इसलिए जो कुछ उसने दिया है वही हमारे लिए उपवयुक्त है ये भी उसमें प्राप्तिक रूप से वर्नित है कि परायधन की प्रिश्णा की प्रवृत्ती को रोपना चाहिए सारांश ये है कि अपने पास जो कुछ है उसी में संतुष प्रहना क्योंकि यही इश्वर की इच्छा है चरित्र संबंदी दितिय उपदेश ये है कि कर्तव्य को इश्वर इच्छा समझते हुए जीवन व्यतित करना चाहिए विशेष्टा उन कर्मों को जिनको शास्त्र में व्रनित किया गया है इस विशे में उपनिशत का कहना है कि आलसे से आत्मा का पतन हो जाता है और इस प्रकार निरपेट्ष कर्म करते हुए जीवन व्यतित करने वाला ही और कर्मन्यता के आदर्श को प्राप्त कर सकता है अंत में कहा है कि जो सब प्राणियों को अपना ही आत्मस्वरूप समझता है तथा जिसे समस्त प्राणी और पदार आत्मस्वरूप हो चुके हैं उसे मोह कैसे उत्पन नहों सकता ऐसे विक्ति को दुख कोई कारण नहीं हो सकता सर्वभूतों में आत्मदर्शन न कर सकने के कारण बिन्न बिन्न प्रकार के शोप, मोह और दुखों की वृद्धी होती है जिसके लिए सब बस्तुएं आत्मसरूप बन गई हो वो अन्य सामान्य मनुशों का चद्रान वेशन क्यों करें अब वीषवा अध्या यहां समाप करते हैं श्री सद्गरू साइनाथार पनमस्तूप शुभम धवतों अध्याए 21, प्राराम, बाबा की अहनुमती और अश्रवात से अब हम अध्याए 21 का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमा, श्री सरस्वच्य नमा, श्री गुरोभ्यो नमा, श्री खुलदय वताय नमा, श्री सीतारामचंद्राभ्याम नमा, श्री सद्गुरू साइनाथाय नमा, इस अध्याय में हेमाडपंत ने श्री विनाय खरिष्चंद्र ठाकुर बिये, श्री अनुंत्र तो आध्यात निकपत पर शोतागन अवश्य अग्रसर होंगे। प्रारम ये एक साधरन सा नियम है कि गज जन्मों के शुभकर्मों के फलस्वरूफी हमें संतों का सान्मिध्य और उनकी कृपा प्राप्त होती है। उजारना, हेमाडपन स्वहम अपनी घटना प्रस्तुत करते हैं। वे अनेक वर्षों तक बंबई के उपनगर बांदरा के स्थानिया नायदिश रहे। पीर मौलाना नामक के एक मुस्लिम संत भी वहां निवास करते थे। उनके दर्शनार अनेक हिंदू, पार्सी और अन्य धर्माव लंबी वहां जाया करते थे। उनके मुझावन ने हेमाड़ पंसे भी उनका दर्शन करने के लिए बहुत आगरह किया। परंतु किसी ने किसी कारण वर्ष उनकी भेंट उनसे नहों सोथो। अनेक वर्षों के उपरान जब उनका शुभकाल आया तब वेश्र जी पहुंचे और बाबा के दर्बार में सथाई रूप में सम्मिलित हो गये। भाग्यहिनों को संत-समागम की प्राक्ति कैसे हो सकती है। इवल वे ही सवभागयशाली हैं जिनें ऐसामसर प्राप्त हो। संतो द्वारा लोक शिक्षा कैसे प्राफ्ट होती है , उसके बारे में स्रवण करेंगे। संतो द्वारा लोक शिक्षा का कार्यत चर्काल से ही इस विश्व में संपादित होताया है। अनेको संत, बिन अभिन स्थानों पर किसी निश्चित उद्देशक की कुर्टि के लिए स्वयम प्रगट होते हैं, जड़िपी उनका कारियस्थल धिन्ना होता है, परंतु वे सब पूर्ण तहा एक ही हैं, वे सब उस सर्व शक्तिमान परमेश्वर की संचालन शक्ति के अंतरगत एक ही लहर में कार्या करते हैं, उन्हें प्रत्तिक के कार्या का परस पर ज् मचारी थी, वे एक समय भूमी मापक दल के साथ कार्या करते हुए बेलगाओं के समीब वडगाओं नामक ग्राम में पहुंचे, वहां उन्होंने एक कानड़ी संत पुरूष इनका नाम अप्पा था, उनके दर्शन कर उनकी चरण वंदना की, वे अपने भक्तों को निश् पूर्ण हो जाएगी, तथा जब कालंतर में तुम उत्तर दिशा में जाओगे, तो सभाग्यवश तुम्हें एक महान संच से भेट होगी, जो मारगे प्रदर्शन कर तुम्हारे रिदय को शांती और सुप्रदान करेंगी, बाद में उनका स्थानांतरन जुन्नर को हो गय जहांकि नाने घाट पार करके जाना पड़ता है, ये घाट अधिक गहरा और पार करने में कठिन था, इसलिए उन्हें पेंसे की सवारी कर घाट पार करना पड़ा, जो उन्हें अधिक असुईधा जनक तथा कश्टकर प्रतित हुआ, इसके पश्चाथ उनका स्थानांतरन का लैंड में एक उच्चपत पर हो गया, और वहां उनका नाना सेफ चांदोलकर से परीचे हुआ, उनके द्वारा उन्हें साही वाबा के सम्मन में बहुत कुछ ग्यात हुआ, और उनके दर्शन की तीवर कंठा हुई, दूसरे दिन ही नाना सेफ श्रड़ी को प्रस्थान हो गए, ठाने पहुँचने पर मुकदमे की तारीक आगे के लिए बढ़ गए, इसलिए उन्हें नाना साथ का साथ मुन देने पर पश्टा प्ताप हुआ, फिर वे श्रड़ी पहुँचे, तब वहां उन्हें ग्यात हुआ, कि नाना से पिछली दिन ही यहां से चले गए है वे अपने कुछ मित्रों के साथ, जो उन्हें वहीं मिल गए थे, श्री साई बाबा के दर्शन को बैए, उन्होंने बाबा के दर्शन किये, और उनके चरनक अमलों की आराधना कर अत्यंत हर्शिक हुए, उन्हें रोमांच हो आया, और उनकी आँखों से अश्रुधराएं प्रभाहित होने लिए, तिकाल दर्शी बाबा ने उनसे कहा, इस थान का मार इतना सुगम नहीं, जितना की कानडी संथ अप्पा के उपदेश पर, नाने घाट पर, भैसी की सवारी थी, अध्यत्मिक पत पचलने के लिए तुम्हें घोर परिश्रम करना पड़ेगा, क्यो उन्होंने दोनों हाथ जोटतर बाबा के चरनों पर अपना मस्तक रखा, और उनसे प्राथना की, प्रभणों, मुझ पर क्रिपा करो, और इस अनात को अपने चरन कमलों की शीतल चाया में स्थान दो, तब बाबा बोले, जो कुछ अप्पा ने कहा, वो सत्यत, उसका अभ् प्रिपा के बिना ग्रंथाव लोकन तथा आत्मान भूती निरर्थक ही है, श्री ठाक्तों ने अभी तक केवल विचारो सागर गंथ में सैज्ध्यांतिक प्रक्रन ही पढ़ा था, परंतु उसकी प्रत्यक्ष विवाहर प्रणाली तो उन्हें श्रडी में ही ग्याथ हुई एक दूसरी कथा भी इस सक्ट का और अधिक सशक्त प्रमान हैं, अब श्री आनंत्राव पाटन के कथा संदे हैं, पुना के एक महाश्य श्री आनंत्राव पाटन के श्री साही बाबा के दर्शन के इच्छुप थे, उन्होंने श्री डिया के बाबा के दर्शन किये, प्रेद, वेदांत और उपनिशिदों का भी अध्यन किया। तथा अन्य पुरान भी शरवन किया। फिर भी मुझे शांती न मिल सकते। इसलिए मेरा प्रठन वर्थी सित हुआ। एक मेरा अग्यानी भग अनुस से कहीं स्रेश्ट है। जब तक मन को शांती नहीं मिलती तब तक गंठाव लोकन व्यर्थी है। मैंने ऐसा सुना है कि आप येवल अपनी द्रिश्टी मात्र से और विनो दुक्तून वचनों के द्वारा दूसरों के मन को सरलता पुर्वक शांती प्रतान करते हैं। यही सुनकर मैं भी आया हूँ। कृपा कर मुझ दास को भी आशिर लिए और इस प्रकार उसके चित को शांती प्रतान कर इस कथा का कुछ भी आत समझना सके। इसलिए उन्होंने श्री गणेश दामोदर अपनाम दादा केलकर से अज समझाने की प्रतान कर और पूछा बाबा के कहने का अभिप्राय क्या है। वे बोले कि जो कुछ बाबा क नवविधा भक्ति यथा एक श्रवण, दूसरा प्रतन, तीसरा नामस्वण, चौथा पादसेवन, पांचवा अर्चन, छटा बंदन, सातवा दास, आठवा सक्य, और नवा आत्मन वेदन। ये भक्ति के नौ प्रकार है। इन में से यदि एक को भी सत्यता से कारिय जाये तो भगवान श्री हरी अति प्रसन्न होकर भक्त के घर प्रगट हो जाएंगे। समस्त साधनाएं अर्था जब तब योगा भ्यास तथा वेदों के पठन पाठन में जब तक भक्ति का संपुट न हो, बिल्कुल शुशके ही हैं। वेद ज्यानी या ब्रह्म ज्यानी की किर्ती भक्ति भाव के अभाव में निरर ठक है, अवशक्ता है तो केवल पूर्ण भक्ति की। अपने को भी उसी सवदाकर के समान ही जान कर और व्यगरता तथा उत्चुप्सा पुरवक सक्त को खोच कर नौ प्रकार की भक्ति को प्राप्ट करो। तब कहीं तुम्हें बाबा ने उन्हें आश्रवार दे कर सांतुना दी की तुम्हें सुख और शांती प्राप्त हो जाएगी। जिससे सुनकर श्रीपाटर करके हर्श का पारावार न रहाए। आईए, अब सुनते हैं पंधरपूर के वकील की कथा। बक्तों के दोश दूर कर उन्हें उजित बाबा उनके और देखकर कहने लगे कि लोग कितने धूर थे हैं जो यहां आकर चरणों पर गिरते हैं और दक्षना देते हैं और उन्हें पीट बीचे गालियां देते रहते हैं कितने आश्चरी की बात है ना। यह पगड़ी वकिल के से पर ठीक बैठे और उन्हें उसे चुलारन दिया वो मेरी ही और लक्षकर कहा गया था ये सक्ष है वो केवल चेतामी ही थी कि मुझे किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए एक समय जब उपन आयादिश श्री नूलकर स्वास के लाग करने के लिए पंधरपूर से श्रीडी आकर ठेरे तो बारवूम में उनके विवात का विशय था कि जिस व्यादी से उपन आयादिश अस्वस्त हैं क्या विना उच्दी सेवन किये केवल साही बाबा के शरन में जाने से ही उससे चुटकारा पाना संभव है और क्या श्री नूलकर सदुरुष एक शिक्षित व्रति को इस मात का अवलंबन करना उच विवास नहीं वरन एक उप्तार है जो के वल उपदेश है कि मुझे किसी की निंदा न करनी चाहिए और नहीं दूसरों के कारियों में बिगन डालना चाहिए श्री और पंधरपुर में लगवर तीन सो मिल का अंतर है फिर भी बाबा ने अपनी सरवग्यता द्वारा जान मार्ग में आने वाली नदियां जंगल और पहाड उनकी सरवग्यता के लिए रोड़ा न थे वे सब के रिदय की गुईयबाद जान लेते थे और उनसे कुछ छिपा नहीं समीबस्त या दूरस्त प्रत्यक वस्तू उनके लिए दिन के प्रकाश के समान जाज्वल्यमान थी श्री साही बबा के महानता कोई न आग सका और नहीं उनके अद्वुत लिलाओं का अन्थी पा सका उनकी जीवनी भी तद अनुरूफी है क्योंकि वे परब्रम्म स्वरूप हैं यहां 21 अध्याय समाप्त होता है श्री सद्गरू साही नाथार प्रणमस्तू शुभम ओम श्री साही नाथाय नमाः अध्याय 22 प्रारम नमाः बाबा की अनुमति और आश्रिवात से अब हम अध्याय 22 का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाहा, श्री सरस्वत्य नमाहा, श्री गुरोप्यो नमाहा, श्री खुलदय वताय नमाहा, श्री सीतारामचंद्राभ्याम नमाहा, श्री सद्गुरु साईनाताय नमाहा इस अध्य में सर्पविश्ख से रक्षा कतां पांच है श्री बाला साहब मिजिरीकर श्री बापू साहब बूटी श्री हमीर शक्कर श्री हेमाडपन और बाबा के विचाथ इसके वारे में श्रवन करते हैं अब सुनिये बाबा की सर्प माने कर सला श्री साही बाबा का ध्यान पैसे किया जाए उस सर्वश्क्तिमान के प्रक्ति अगाद है जिसका वरणन करने में वेद और सहस्त्र मुखी शेशनाग भी अपने को और समर्थ पाते है बक्तों की रिची स्वरूप वरणन से नहीं उनकी तो दिड़धारना है कि आनन की प्राप्ति केवल उनके श्री चर्णों से ही संभव है उनके चर्णकमलों के ध्यान के अत्रिक उन्हें अपने जीवन के सर्वोच लक्षकित काप्ति का अन्यमाद विदीथी में प्राप्ति बक्ति और ध्यान का जो एक अति सरलमाच सुझाते हैं वो है कृष्णपक्ष के आरम में होने पर चंद्र कलाएं दिन प्रति दिन घटी जाती है तथा उनका प्रकाश भी क्रमशाहा ख्षीन होता जाता है और अन्त में अमावास्या के दिन चंद्रमा के पूर्ण विलीन रहने पर चारो और निशा का भेंगर अंधेरा चाजाता है परंतु जब शुक्लपक्ष का प्रार्म होता है तो लोग चंद्रदर्शन के लिए अति उत्सुत हो जाते हैं इसके बाद वित्या को जब चंद्र अधिक्स पष्ट नहीं होता तब लोगों को ब्रिक्ष की दो शाखाओं के बीच से चंद्रदर्शन के लिए कहा जाता है और जब इन शाखाओं के बीच उत्सुता और धान गुर्वग देखने का प्रैतन किया जाता है तो दूर ख्षिक्षपत छोटी सी चंद्र रेखा के द्रिष्टी गोचल होते ही मानाती प्रफलित हो जाता है इसी सिध्धान का अनुमोदन करते हुए हमें बाबा के श्री दर्शन का भी रैतनक करना जाए बाबा की चितर के ओर देखो आहा कितना सुन्दर है वे पैर मोड कर बैठे हैं और दाहिना पैर बाय गुतने पर रखा गया बाय हाथ के उंगलियां दाहिने चरन पर फैली हुई है दाहिने पैर के अंगुठे पर तरजनी और मध्यमा अंगुलियां फैली हुई है इस अत्रती से बाबा समझा रहे हैं कि यदि तुम्हें मेरे अध्यात्मिक दर्शन करने की इच्छा हो तो अभिमान शुन्य और विनम रहोकर उक्त दो अंगुलियों के बीच से मेरे चरन के अंगुठे का ध्यान करो तब कहीं तुम उस सत्य सुरूप का दर्शन करने में सफल हो सकोगे बक्ती प्राप्त करने का ये सबसे सुगम पंत है अब एक शन्ट श्री साही बाबा की जिवरी का आमलोकन करें साही बाबा के वाद से ही शीरी तीर्थस्तल बन गया है चारों और से लोगों की भीड़ वहां पृति जिन बढ़ने लगी है तथा धनी और निर्धन सभी को किसी न किसी रूप में लाब पहुँच रहा था बाबा के असीन प्रेम उनके अद्बुत ज्यान भंडा और सर्व व्यापत्ता का वर्वन करने का सामर्थ किसे है धन्य तो वही है जिससे कुछ अनुदो हो चुका है कभी कभी वे ब्रह्म में निमग न रहने के कारण तीर घमावन धारन कर लिया करते थे कभी कभी वे चैतन्य घान और आनन मूर्ती बन लोगों से घिरे हुए रहते थे कभी द्रिष्टान देते तो कभी हाज से विनोत किया करते थे कभी सरल चित रहते तो कभी कुर्थ भी हो जाया करते थे भक्तों को उनके मुखमंडल के अवलोकन वार्तालाब करने और लिलाएं सुनने की इच्छाएं सदा अत्रुती ही बनी रहे थे फिर भी हम फूले न समाते थे जलब रिष्टी के कणों की गणना की जा सकती है वायो को भी चर्ण की थैली में संचित किया जा सकता है परंतु बाबा की लिलाओं का कोई भी अंत न पा सकता है अब उनकी लिलाओं में से एक लिला यहां दर्शन करें वक्तों के संकटों के घटित होने पूर वही बाबा उपयुक्त अउसर पर किस पकार उनकी रक्षा किया क्या थे श्रीव बाला साहिब मेरी कर जो सरदार काका साथ के सुपुत्र तथा कोपर गाउं के मामलत दार थे एक बार दोरे पर चितली जा रहे थे तभी मार्ग में वे साही बाबा के दर्शनात श्रीडी पढ़ा रहे उन्होंने मस्जिद में जाकर बाबा की च्रणवंदना की और सदेवे के भापी स्वास्तित तथा अन्य विश्यों पर चर्चा जड़ा की बाबा ने उन्हें चेतामी देकर कहा की जहां तुम बैठे हो वहीद वाका माना जो उसकी गोद में बैठता है वो अपने बच्चों के समस्त दुखों और कठिनाईयों को दूर कर देती है ये मस्जिद माई परम दयालु है सरल रिधे भक्तों की तो वो माँ है और संकटों में उनकी रक्षा अवश्यक रेगी जो भी उसकी गोद में एक बार बैठता है उसके समस्त तकश दूर हो जाते है जो उसकी च्छत्र चाया में विश्राम करता है उसे आनंद और सुख की फ्राप्ती होगी तद उपरांक बाबा ने उन्हें उदी देकर अपना वरदहस्त उनके मस्तक पर रख आश्रिवात दिया जब श्री बाबा सहिब जाने के लिए उट खड़े हुए तो बाबा बोले क्या तुम लंबे बाबा अर्थात सर्प से परिचित हो और अपनी बाई मुक्ती बंद कर उसे दाहिने हाथ की कुहनी के पास ले जाकर दाहिने हाथ को साथ के सदर शिला कर बोले की वो आती भैंकर है पर उतु द्वार का माई के लालों का वो करी क्या सकता है जब स्वयम द्वार का माई उनकी रक्षा करने वाली है तो सर्थ का सामर्थ ही क्या है वहाँ उपस्तित लोग इसका आर्थ तथा मेरी करको इस प्रकार की छिकावनी देने का कारण जानना चाहते थे पर उन्तु पूछने का साहस किसी में भी नो था बाबा ने शामर को बलाया और बाला साथ के साथ जाकर चितली आत्रका अननन लेने की आग्यात है तब शामर ने जाकर बाबा का आदेश बाला साथ को सुनाए वे बुले कि मार्च में अस्विधाएं बहुत है अतर आपको वेर्थी कष्ट उठाना उचित नहीं है बाला साथ ने जो कुछ कहा वो शामर ने बाबा को अदा बाबा बले अच्छा की कहना जाओ सदेवे उचित अर्थ ग्रहन कर स्रेश्ट कारिये ही करना चाहिए जो कुछ होने वाला है सो तो होकर ही रहे बाला साथ ने पुना बिचार कर शामा को अपने साथ चलने के लिए पाथ तब शामा पुना बाबा की आग्या प्राप्तर बाला साथ के साथ तांगे मेरा वाना हो वे नौ बजए एक चित्ली पहुँचे और मारती मंदिर में जाकर ठैरे अफिस के कर्मचारी गण अभी नहीं आये थे इस कारण बे यहां वहां की चत्रा करने लिए बाला साहर देनिक पत्र पढ़ते हुए चटाई पर शाम की तुरग बैठे थे उनकी धोती का उपरी सीरा कमर पर पड़ा हुआ था और उसी के एक भाकवर एक सर्फ बैठा हुआ था किसी का भी ध्यान उधर नहीं था वो सीसी करता हुआ आगे रहने लगा यह आवाज सुनकर चप्रासी दोड़ा और लाल्टें ले आये सर्फ को देखकर वो साहब साहब बहकर उच्चसवर में चिलाने लगा तब बाला साहब वती भैवित होकर कापने लगे शामा को भी आश्चरी हुआ तब वे तथा अन्य वेक्ति वहाँ से धीरे धीरे हटे और अपने हाथ में लाठिया ले ले सर्फ धीरे धीरे कमर से नीचे उचराया तब लोगों ने उसका ततकाल ही प्रानांत कर दिया जिस संकट्टी बाबा ने भुरिश्वानी की थी वो टल गया और साही चर्णों में बाला साहब का प्रेम द्रिड हो गया अब बाकु साहब बूटी कथा सुनिये एक दिन महान जोच्छी सी नाना साहब डेंगले ने बाकु साहब बूटी से जो उस समय स्रिडी में ही थे कहा आज का दिन तुम्हारे लिया तंत अशुब है और तुम्हारे जीवन को संकट प्रद है ये सुनकर बाकु साहब बड़े अधिर हो थे जब सदेवे के भाती बाबा के दर्शन करने गए तो वे बोले की ये नाना क्या कहते है वे तुम्हारे अम्रत्य की भविश्यवानी कर रहे है परंतु तुम्हें भैबित होने की किंचित मात्र भी आवश्यक्ता ने इनसे द्रदता पुरव कैदों की अच्छा देखें काल मेरा किस तरहा परंट करता है जब संध्या समय बापू अपने शौच ग्रह में गए तो वहां उन्हें एक सर्प दिखाई दिया उनके नोकर ने भी सर्प देख लिया और उसे मानने को एक पत्थर उठाया बापू साहब ने एक लंबी लखड़ी मंगवाई परंतु लखड़ी आने के पूरव ही वो सांप दूरी पर रंगता हुआ दिखाई दिया और तुरंथी द्रिष्टी से ओजल हो गया बापू साहब को बाबा के अभय पूर्ण वचनों का स्मरण हुआ और बड़ा ही संतोश हो था अब सुनियें अमीर शक्कर की कहाँ अमीर शक्कर कोरले गाउं का निवासी था जो कोपर गाउं कालुके में है वो जाती का कसा ही था और बांदरा में दलाले का धंदा किया करता वो प्रसिद्ध विक्तियों में से एक था एक बार वो गठिया रोग से अधिक कश्ट पा रहा था जब उसे खुदा की इसमुर्टी आई तब कामदंदा छोड़कर वो शुड़ी आया और बाबा से रोग निव्रत्ती की प्राथना करने लगा तब बाबा ने उसे चावड़ी में रहने के आग्या दे दिया चावड़ी उस समय एक अस्वास्थ कारक स्थान होने के कारण इस प्रकार के रोगियों के लिए स्रवथा अयोग यह थे गाउं का अन्यकोई भी स्थान उसके लिए बहतर होता परंतो बाबा के शक्त तो निर्णायात्मक तथा मुख्य अउशदी स्वरूप थे बाबा ने उसे मस्जित में ना आने दिया और चावड़ी में ही रहने किया दिया दिया वहां उसे बहुत लाध हुआ बाबा प्रातः और सायंकाल चावड़ी से निकलते थे तथा एक दिन के अंतर से जलूस के साथ वहां आते और वहीं विश्राम किया करते थे इसलिए अमीर को बाबा का सानित सरलता पुर्वत प्राप्त हो जाया करता था अमीर वहां पूरे नौ मास रहा जब किसी अन्य कारणबश उसका मन उस थान से उग ग गया तब एक रात्री में वो चोरी से उस थान को छोड़कर को परगाओं की थम साला में जाट गया वहां पहुँचकर उसने वहां एक फकीर को मरते हुए देखा जो पानी मांग रहा था अमीर ने उसे पानी दिया जिसे पीते ही उसका देहान थो गया अब अमीर केंग करतव विमूर हो गया उसे उचाराया कि अधिकारियों को इसकी सुचना दे दूँ तो मैं ही मुल्ट्य के लिए उत्तरदारी ठहराया जाओंगा और प्रथम सुचना पहुचाने के नाते कि मुझे अवश्य इस विशय की अधिक जानकारी होगी सबसे प्रथम नहीं पकड़ा जाओंगा तब बिना अग्या शिर्डी छोड़ने की उतावली पर उस वाप अच्छाता हो उसने बाबा से मानी मन काथना की और शिर्डी लोटने का निश्चे कर उसी रात्री बाबा का नाम लेते हुए वहाँ फटने के पूरवे ही शिर्डी वापस पहुंचकर चिंता मुथ हो गया फिर वो चावडी में बाबा की इच्छा और अग्या नुसार ही रहने लगा और शिर्ग रही रोग मुथ हो गया एक समय ऐसा हुआ कि अर्धर अत्री को बाबा ने जोर से खुकारा की ओ अब्दुल कोई दुश्ट प्राणी मेरे बिस्तर पर चड़ रहा है अब्दुल ने लालचें लेकर बाबा का बिस्तर देखा पर तो वहाँ कुछ भी न देखा बाबा ने ध्यान दुर्वक सारे स्थान का निरिक्षिं करने को रहा है और वे अपना सट्का भी जमीन पर पटखने ले बाबा की ये लीला देखकर अमीर ने सुचा कि हो सकता है कि बाबा को किसी साथ के आने की शंका हुई हूई दीर विकाल तक बाबा की संगती में रहने के कारण अमीर को उनके शब्दों और कारियों का अर्थ समझें आ गया था उन्होंने अपने बिस्तर के पास कुछ रेंगता हुआ देखा तब उन्होंने अब्दुल से बत्ती मंगवाई हैं और एक सांप को कुंडली मारते हुए वहां बैठे देखे जो अपना फखन खिला रहा था फिर वो सांप तुरंथी मार डाला गया इस प्रकार बाबा ने सामाईक सूचना देकर अमीर के प्राणों की रक्षा चाज़ा अब हेमाडपन की कहानी सुनिये वो है विच्चू और सांप कार बाबा की आगया नुसार काका सेथ दिक्षिश श्री एकनाद महराज के दो गुंतों भागवत और भावार्थ रामाईन का नित्य पाराण की आगया पिरते एक समय जब रामाईन का पाट हो रहा था तब श्री हेमाडपन भी श्रोताओं ने सम्मिले थे अपनी मा के आदेश आनुसार के इस प्रकार हर्मान ने श्री राम की महांता की परिक्षा लिए ये प्रसंग चलवा था सब श्रोताजन मंत मुग्ध हो रहे थे तथा हेमाडपन की भी वही स्थिती थी पता नहीं कहां से एक बड़ा बिच्चू उनके ओपर आगिरा और उनके दाहिने कंधे पर बैठ गया जिसका उन्हें कोई भान तक न हुआ इश्वर को श्रोताओं की रक्षा स्वयम करनी पड़ती है अचानक की उनकी दृष्टी दंधे पर पड़ गए उन्हें ने उस बिच्चू को देख लिया वो मुर्तप्राई सा प्रतीत हो रहा था मनों वो भी कथा के आनन में तल्लीन ही हरी इच्छा जानकर उन्हें श्र खिद्र में से भीतर खुसाया और कुंडली मार कर बैट गया वत्ती लाने पर पहले तो वो थुआ चमका फिर वहीं चुक्चा बैठा रहा और अपना खान हिलाने लगा बहुत से लोग चड़ी और टंडा लेकर वहां दाउड़े परंदु वो एक ऐसे सुरक्षित स्थान कर बैठा था जहां उस पर किसी के प्रहार का कोई भी असर ना पड़ता था लोगों का शोर सुनकर वो शीगर ही उसी चिद्र में से अद्रिश हो गया तब कहीं अब लोगों की जान में जाना अब सुनते हैं कि बाबा के विचार क्या है एक बहत मुताराम कहने लगा कि चल लना ही उचित तो दूसरे का इसके विपरीत मत था रात्रियाधिक हो जाने के कारण किसी निश्करश पर कहुंचे बिना ही उन्हें विवात स्थगित करना पड़ा दूसरे दिन ये प्रशन बाबा के समक्ष लाया गया तब बाबा निरने आत्मक वचन बोले कि सब जीवो के बिना कोई भी दूसरे को आनी नहीं पहुंचा सकता समस्त विश्वाम के आधीन है तथा स्वतंत्र कोई भी नहीं है इसलिए हमें सब प्राणियों से दया और स्नेह करना चाहिए वैमनस्य या संहार करना छोड़कर शांत्चित से जीवन जतीत करना चाहिए इश्वर का ही रक्षत है यहां अध्याय 22 समात्थ होता है श्री सद्गरु साइना अथार पनमस्तु शुभं भवतु सप्ताह पारायना तृतिय विश्वाम ओम श्री साइना अध्याय नमा अध्याय तेईस प्रारम बाबा के आशिरवाद और अनमती से अब हम अध्याय तेईस का श्री गनेशाय नमा श्री सरस्वत्य नमा श्री गुरो भ्यो नमा श्री खुलदय वताय नमा श्री सीता राम चंद्राभ्याम नमा श्री सद्गरु साइना अथाय नमा इस अध्याय में योग और प्याज श्रामा की सर्दंश्वे मुक्ति विशुचिका याने हैजार उस वस्तुताहा मनुश्र लीगुण मया, तीन गुण अर्थात, सत्व, रज, तम, ये हैं। तथा माया के प्रभाव से ही उसे भासित होने लगता है कि मैं शरीर हूँ। के स्वी चरणों में अटल प्रेम और भक्ती। सबसे महान अभिने करता भगवान साई ने भक्तों को पूर्ण आनन पहुंचा कर उन्हें निजस्वरूप में परिवर्तित कर लिया। वो परियुक्त काहनों से हम साई बाबा को इश्वर का ही आवतार मांगते हैं। परंतु उन्हें लोगों के समक्ष प्रस्तित किया। जो सब जड़ और चेतन पदार्थों में इश्वर के दर्शन करता हूँ। उसको विनशीलता ही उपयुक्त थी। उन्हें किसी की उपेक्षाय आनागर नहीं किया। वे सब प्राणियों में भगबद दर्शन करते थे। उन् और नहीं हमें ग्यात है कि वे किस प्रकार आचरण क्या करते हैं। अथवा उन्ती दिन चर्या इत्यादी क्या। इश्वर्पा से केवल हमें इतना ही ग्यात है कि व्याग्जान और बद्ध जीवों के निमित स्वयम अफदीरन होते हैं। शुभतर्मों के परिणाम स्वर उसने पातिंजली योग सुत्रत था योग शास्त्र के अन्य ग्रंथों का विशेश अध्यन किया था। परंतु व्यावहारी कन्हों से बंचित था। मन एकाग्र नहों सकने के कारण वो थोड़े समय के लिए भी समाधी न लगा सकता था। यदि साही बाबा की कृपा प् विचा राया कि ये कच्छी प्याज सहीत सूखी रोटी खाने वाला वेक्ती मेरी कठिनाईयों को किस परकार हल कर सकेगा। साही बाबा अंतर ग्यान से उसका विचार जानकर तुरन नाना साहब से बोले कि ओ नाना जिसमें प्याज हजम करने की शक्ति है उसको ही उसे खान प्राप किया और इस प्रकार संतुष्ट और सुखी होकर बाबा के दर्शन और उदी लेकर वो श्रडी से चला किया। अब सुनते हैं शामा की सर्थ दंस्ते मुप्ती के बारे कथा प्रारम करने से पूर्व हेमाड़पन लिखते हैं कि जीव की तुलना पाल्तू तोते से पीजा साथी हैं क्योंकि दोनों ही बद्ध हैं एक शरीर में तो दूसरा फिंजे में दोनों ही अपनी बद्धावस्ता को श्रयस कर समझते हैं परंतो यदि हरी कृपा से उन्हें कोई उत्तम गुरू मिल जाए और वो उनके ज्यान चक्षू खोल कर उन्हें बंधन मुप् श्रोतागर्ण अब उसी प्रकार की एक और कथा श्रवन करें एक बार शामा को विशदर सर्थ ने उसकी हाथ की उंगले में डस लिया समस्त शरीर में विश्क का प्रसार हो जाने के कारण वे अत्यंत कर्ष्ट का अनुभव करके करंदन करने लगे कि अब मेरा अंतकाल समी उनके इश्टमित्र उन्हें भवान विठोबा के पास ले जाना चाते थे जहां इस प्रकार की समस्त पीडाओं की योग्यति कित्साफ होती थी पर उन्तु शामा मस्जिद की और ही दवरा अपने विठोबा श्री साही बाबा के पास जब बाबा ने उन्हें दूर से आते नीचे उतर श्री साही बाबा को इस प्रकार अत्यंत प्रोदी देख शामा उलजन में पड़ गया और अंदिनाश होपर सोचने लगा कि किवल मस्जिद ही तो मेरा घर है और साही बाबा मातर आसायों के आश्रे दाता है और जब वे इस प्रकार मुझे यहां से भगा रहे हैं तो मैं अब किसकी शरन में जाओं उसने अपने जीवन के आशा ही छोड़ दी और वहीं शांती पुरवक बैट गया थोड़े समय के पश्चात जब बाबा पुरवक शांत होए तो शामा उपर आकर उनके समीप बैट गया तब बाबा बदे डरो नहीं तीर मातर भी चि था त्यार गया उन्हें घर विजवाने के पश्चा थी पीछे से बाबा ने तात्या पार्टिल और काका साहिब दिक्षित चिद्वारा ये कहला भेजा कि वो इच्छा नुसार भोजन करें घर में टेहलते रहें लेटे नहीं और नशयन करें कहने की आवश्यक्ता नहीं क आदेशों का अक्षर शाहा फालन किया गया और थोड़े समय में ही बेपूरन स्वस्त हो गया इस विशे में केवल यही बात स्परणी हो गया है कि बाबा के शब्द हट दूर हट नीचे उतर शामा को लक्ष करके नहीं कहे गये थे जैसे कि उपर से पतीत होता है वरन उस स और उसके विश के लिए ही यह आग्या थी अथा शामा के शरीर में विश न पहलाने की आग्या थी अन्य मंतर शास्त्रों के विशे शग्यों की तरह बाबा ने किसी मंतर या मंतरोक्त चावल या जल आदी का प्रयोग नहीं किया यह साम पिछले जन्द में बमन था इसकी और संकेत है साम को ग्रामन भी माना जाता है इस कथा और इसी प्रकार की अन्य कथाओं को सुनकर साही बावा के चर्णों में ये दिड़ विश्वास हो जाएगा कि यदि माया युक संसार को पार करना हो तो केवल श्री साही चर्णों का अरिदे में ध्यान करों अब सुनि तब गाओं के पंचों ने एकत्रित होकर दो आदेश पसारिक किये पहला लकडी की एक भी गाड़ी गाओं में न आने दी जाए और दूसरा कोई भी बकरे की बली न दे इस आदेश का उलंगन करने वाले को मुख्या और पंचों द्वारा दन दिया जाए बागा तो जानत ये समाझा कहीं बाबा के पास पहुंग तब वे स्वयम वहाँ आये और गाड़ी वाले से गाड़ी मस्जिद में ले चलने को खा बाबा के विरुद कोई चूच अपट तक भी न दो सका यथात में उन्हें धूनी के लिए लकडियों की अत्तनता आवश्यक्ता थी और इस उसमें किसी ताले चावी की आवश्यक्ता न थी डाउं के गई बादमी अपने उपयोग के लिए उसमें से लकडिया निकाल भी ले जाया करते थे परन्तो बाबा ने इस पर कभी कोई आपती नहीं बाबा तो संपूर्ण विश्व को इश्वर से ओत अप्रोध देखते थ इसलिए उनमें किसी के प्रती घ्रणा या शतुता की भावना न थी पूर्ण विरक्त होते हुए भी उन्होंने एक साधारन ग्रस तकासा उधारन लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया अब हम सुनते हैं गुरु भक्ती की कठिन परिक्षाटे बारे अब देखिए दूसरे आदेश की भी बाबा ने क्या देशा चाए वो आदेश लागू रहते समय कोई मस्जिद में एक बक्रा बली देने लाया गया वो अत्यंत दुर्बल गूरा और मनने ही बाबा था उस समय माले गाउं के फकीर पीर मुहमद और बड़े बाबा भी उनके समीब भी करे थे बा अन्यमक्ते जब दोपहर को भोजन फरोज दिया जाता तब बाबा बड़े बाबा को आदर कुर्वत बुलाकर अपने दाहिनी ओर लिखाते और तब सब भोजन करते बाबा के पास जो दक्षना एकत्रित होती उनमें से वे पचास उपर प्रति दिन बड़े बाबा को दे जब लोठते तो बाबा भी उनके साथ सौ कदम तक जाया करते थे उनका इतना अधर होते हुए भी जब बाबा ने उनसे बकरा काटने को कहा तो उन्होंने अंस्विकार कर पशच शब्दों में कह दिया कि बली चणाना गर ती है तब बाबा ने शामा को बकरे की बली के ल देर तक मस्जित में न रोके, तब काका से बिख्षिक्ची बारी आई, वो सोना सच्छा तो था, परंतो उसको कसावटी पर कसना भी अत्या आवश्यक था, बाबा ने उनसे चाकुल आकर बखरा काटने को का, वे साथे वाड़े से एक चाकुल ले आये, और बाबा की आज्य था कि बड़े बाबा, एक यवन होते वे भी बखरा काटने को सहमत नहीं है, और ये एक सनातर ब्रामन, बकरे की बली देनी की तयारी कर रहा है, उन्होंने अपनी धोती उपर चड़ा ली, फिंटा कस लिया, और चाकुल लेकर हाथ उपर उठाकर बाबा की अंतिमाग्या क पर तिक्षा करने लगे, बाबा बुले, अब विचार क्या कर रहे हो, ठीक है, मारो, जब उनका हाथ नीचे आने ही वाला था तब बाबा बुले, ठेरो, तुम कितने दुश्ट हो, ब्रामन होकर तुम बकरे की बली दे रहे हो, पाका साहिब, चाकु नीचे रखकर बाबा क्या करते हैं, हमें ये विचार करने की आवश्यक्ता नहीं कि बकरे को माना उचित है या उचित है, और ना हम इसका कारण ही जाना चाहते हैं, हमारा करतव और धर्म तो निश्टन कोच होकर गुरू की आग्या का पूर्ण तहा पालम करने में ही है, तब बाबा ने काका सा अमर्ग भक्तों के इस प्रकार का वर्णंकर श्री हेमाणपंद ये अध्याय समाप करते हैं। भक्त तीन प्रकार के हैं। एक उत्तम, दूसरा मध्यम और तीसरा साधरा। प्रथम श्रणी के भक्त वे हैं जो अपने गुरू की इच्छा पहले से ही जांकर अपना करते विम किया करते हैं। भक्त गर्ण, यदि अपनी जाकरत गुद्धी और धैर्य धारन कर द्रड़ विश्वास थिर करें। तो निस संदेह, उनका अध्यात्मिक धेय उनसे अधिक दूर नहीं है। श्वास उच्छवास का नियंत्रा, हठयोग या अन्यकठिन साधनाओं की कोई आवश्चता नहीं है। जब शिश्य में उपरियुक्त गुणों का विकास हो जाता है और जब अगरिम उपदेशों के लिए भूमी का तयार हो जाती है। तभी गुरु स्वयम प्रगट होकर उसे पूरनता की ओर ले जाते हैं। अगले अध्याय में बाबा के मनोरंजक खास सिवनोत के संबन में चर्चा करेंगे। यहां तेईस वाध्याय समापत करते हैं। श्री सद्गरु साइनाथार पनमस्तू शुभं भवतू। अध्याय 24 पा और आरामाद। बाबा की अनुति और आशिरवात से अब हम अध्याय 24 का श्रवण करें। प्रारमाद। अगले अध्याय में अमुक अमुक विश्यों का वर्मन होगा। ऐसा कहना एक प्रकार का एहनकार ही है। जब तक एहनकार गुरुचरणों में आर्पित न कर दिया जाए। तब तक सत्य स्वरूप की प्राप्ति संभव नहीं। यदि हम निराविमान हो जाएं तो सफलता प्राप्त होना निश्चित ही है। श्री साइं बाबा की वक्ति करने से ऐहीक तथा अध्यात्मिक दोनों प्राप्तों की प्राप्ती होती है। और हम अपनी मूल प्रक्षिती में स्थिरता प्राप्त कर शांति और सुप के अधिकारी बन जाते हैं। अतर मुमुक्षों को चाहिए कि वे आदर सहित श्री साई बाबा की लीलाओं का श्रवनतर उनका मनन करें। यदि वे इस प्रकार प्राप्त में तब पे रहेंगे तो उन्हें अपने जीवन धेयर तथा परमानन की सहज ही प्राप्ती हो जाएगा। अभी ऐसा एक अपना ही उधारण प्रस्तुत करते हैं। तो सुनिये, श्री में बाजार पती रहवार को लगता है। निकटवर्ती ग्रामों से लोग आकर महा रास्तों पर दुकानी लगाते और सवदा बेशते हैं। मध्यान के समय मस्जिद लोगों से ठसा ठस भर जाया करती थी। परम तो इत्वार के दिन तो लोगों की इतनी अधिक विड़ होती कि प्राया दम भी घुटने लगता था। ऐसे ही एक रहवार के दिन श्री हेमाडपन बाबा की चरण से बाकतर रह रह दे। शामा बाबा के बाई और तथा वामन राव बाबा के दाही में बाज़ते। इस अफसर पर श्रीमान बूटी साहिब और काका सहिब दिक्षिद्धी वहां उपस्तिक थे। तब शामा ने अपनी बाई कुहनी सीधी की तो चने के कोई दाने लुड़कतर नीचे भी गिर पड़े जो उपस्तिक लोगों ने बिनकर उठाए। वक्तों को तो आजसा का विश्य मिल गया और सभी आश्यरेच कित होकर भाती-भाती के अमान लगाने लगे। परंतु कोई भी ये न ज दान सकता कि ये चने के दाने वहां आये कहा से और इतने समय तक उसमें कैसे पसे रहे। इसका संतोश प्रद उत्तर किसी के पास न परंतु इस प्रहस से कभी जानने को हर कोई उठ्चुक था। तब बाबा कहने लगे कि इन महाशया अन्ना साहब को एकांत में खाने की हेमारपन बोले कि बाबा मुझे कभी भी एकां में खान की आदत नहीं फिर इस परकार मुझे पर दोशाल उपन क्यों करते हैं अभी तक मैंने शिल्जी के बाज़ा के दर्शन भी नहीं किये तथा आज के दिन को मैं भूल कर भी बाज़ा नहीं गया तब उनके खाने की ब तुम्हें कभी मेरी स्मुती भी आती है क्या मैं सदय वो तुम्हारे साथ नहीं हूँ फिर क्या तुम पहले मुझे ही अरपन कर भोजन किया करते हो शिक्षा इसके बारे में सुझे इस घटना द्वारा बाबा क्या शिक्षा प्रदान कर रहे हैं थोड़ा इस ओर ध्यान करनेके आवश्कता इसका सारांश यह है कि इंद्रियां मन और बुद्धी द्वारा पाड़्ध का रसा स्वाधन करने के पूर बाबा का स्मरण करना जाए उनका स्मरण ही अरपन की एक विधी है इंद्रिया विशय परार्थों की चिंता किये बिना कभी नहीं रह सकते इन परार्थों को उपभोग से पूर्व इश्वरार्पन कर देने से उनकी आसकती स्वभावता नश्ट हो जाती है इसी प्रकार समस्त गुरू की ओर मोड़ देना जाए यदि इसका नित्या अभ्यास किया जाए तो परमेश्वर तुम्हारी गूप रवुद्धियों के दमन में साहियत होंगे विशय के रसा स्वादन के पूर्व वहां बाबा की उपस्तिती का धान अवश्य रखना जाए तब विशय गुरू और इश्वर में कोई कृतकतव नहीं और जो उन्हें भिन्न समझता है वो निराअग्यानी है तथा उसे इश्वर धर्शन होना भी दुरलब है इसलिए समस्त भेद्धाव को भूल कर गुरू और इश्वर को अभिन्न समझना चाहिए इस प्रकार गुरू सेवा क इश्वर दिपाप राप्त होना निश्चित ही है और तभी वे हमारा चित शुत कर हमें आत्मानु भूती प्रगान करेंगे। सारांच ये है कि इश्वर और दुरू को पहले अर्पन किये बिना हमें किसी भी इंद्रिय ग्राईय विशे का रसासादन न करना चाहिए। इस प्रकार अभ्याज करने से भक्ती में उत्रोत कर विद्धी होगी फिर भी साहीं बाबा की मनोहर सबुन मूर्थी सदेव आँखों के सम्मुथ रहेगी जिससे भक्ती वैराज्य और मोक्ष की प्राप्ती शीवर हो जाएगी। ध्यान प्रगार होने से एक शुधा और संसार के अस्तिक्व की विस्मृती हो जाएगी और सांसरी क्विशें का आकर्शन स्वताहा नश्ट होकर चित्यकों सुख और शांती प्राप्त होगी। संदीपनी रिशी की पत्मी ने सुधामा को भी उसी कार्य के निमित वन भेजा तथा तीन विद्यार्थियों के खाने को कुछ चने भी उन्होंने सुधामा के द्वारा भेज ज़ते। सुधामा की गोद में अपना सिर रखते ही वे प्रकाड निद्रा में निमकनफ हो गया। तभी सुधामा ने अफसर पाकर खने चबाना प्रारम कर गया। इसी बीच में अचानक कृष्ण पूझ बैठे कि लादा तुम क्या खा रहे हो और यह कड़कर की धनी कैसे हो रही है। सुधामा ने उत्तर दिया कि यहां खाने को है ही क्या। मैं तो शीत से काक रहा हूँ और इसलिए दान कड़कर बज रहे हैं। देखो तो मैं अच्छी तरह से विष्णू सहस्र नाम भी उच्चारन नहीं कर पा रहा है। यह सुनकर अंतर यामी क्रिश्चन ने कहा कि दादा मैंने अभी स्वपन में देखा कि एक बेक्ति दूसरी की बस्तों खा रहा है। जब उससे इस विष्णु मैं प्रश्ण किया गया तो उसने उत्तर दिया कि मैं खाक मतलब धूल खा रहा है। तो प्रश्ण करता ने कहा एवमस्त ऐसा ही हो। तादा ये तो केवल स्वपन था। मुझे तो ग्यात है कि तुम मेरे बिना अन्नका दाना भी गरहन नहीं करते है। परंतु श्रम के वशिभूत होकर मैंने तुमसे ऐसा प्रश्ण किया। यदि सुदामा किंचित मात्र भी कृष्ण की सर्वग्यता से परिजित होते तो बे इस भातिया अचरन कभी न करते है। सुदामा को अपना शेष जिवन दरिद्धा में वशित करना पड़ा। परंतु केवल एक ही मुठी रूखे चावल जो उनकी स्त्री सुशिला ने अत्कंद परिश्रम से उपाजित किये थे। भेट करने पर स् उसके बदले में स्वरन नगरी प्रदान करती है। जो दूसरों को दिये बिना एकांत में खाते हैं। उन्हें इस कथा को सदेव स्वरन रखना चाहिए। शूति भी इस मत का प्रतिपादन करती है कि प्रत्थम ईश्वर को ही आर्पन करें। तथा उच्ष्ट हो जाने के उपरान थी उसे ग्रहन थे यही शिशा बाबा ने हासे के रूप में दी है। अब मौसी भाई और अन्ना चिंचनी करके बारे में सुने। अब श्री हेमारपन एक दूसरी हासे पूरन कर्था का वरनन करते हैं। जिसमें बाबा ने शांति स्थापन का कारियद किया है। ज़्यपी व्यावाहरीक दृष्टी से वेरूखे और असहिश्णू प्रतीत होते थे। परंतु अंतक्करण से कपट हीन और व्यवाहार कुशलते। इसी कारण बाबा उन्हें विशेश प्रेम करते थे। सभी भग अपनी अपनी इच्छानुसार बाबा के अंग अंग क जाते थे। वे एक शुद्धरेदे की व्रिद्ध मेला थी। वे उस समय दोनों हाथों की अंगलिया मिला कर बाबा के शरीर को मसन सकी थे। जब वे बलपुरवक उनका पेट दबाती तो पेट और पीट का प्राया एकी करण हो जाता थे। बाबा भी इस दबाव के कारण यहां महसरक रहे थे। अन्ना दूसरी और सेवा में दस्क थे। मौसी भाई का सिर आथों की परिचालन क्रिया के साथ नीचे उपर पो रहा था। जब इस प्रकार दोनों सेवा में चुटे थे तो अन्यायासी मौसी भाई का मुक अन्ना क्याती निकटा गया। मौसी अन्ना करोदित होकर बोले तुम कहती हो कि मैं एक वित और बुड़ा विक्ती हूं क्या मैं मुर्ख हूं। तुम खुद ही छेड़ खानी करके मुस्से जगड़ा कर रही ह। वहां उपस्तित सब लोग इस विवाद का आमन ले रहे थे। बाबा का अस्निह तो दोनों पर गए और सब उपस्तित लोग जी भरके ठाहा का मार कर बाबा के विनोट का आनन्द देने ले अब सुनिये बाबा की भक्त पराया थे। बाबा भक्तों को उनकी इच्छा नुसार ही सेवा करने दिया कर थे। और इस विशे में किसी प्रकार का हस्तक शेप उन्हें सहन नथ एक अन्य उसर पर मौसी भाई बाबा का पेट बलब पुर्वक मसल रही थी जिसे देखकर दर्शक गर्ण गगर होकर मौसी भाई से कहने लेगे मां किरपा कर धीरे धीरे ही पेट दबाब इस प्रकार मसलने से तो बाबा की अंतड़ियां और नाडियां ही तूड जाएंग और दूसरा चोड जमीन पर रख उसे पेट से ठका देंगे शटका लगबग दो या तीन फूट लंबा था अब ऐसा प्रतीत होने लगा कि वो पेट में चिदर कर प्रवेश कर जाएगा लोग भिवित हो थे कि अब पेट ठकने ही वाला है बाबा अपने अस खान पर हो यथार्थ में भटगर्ण का संकेत मौसी भाई को केवल इतना ही था कि वे सहज रीती से सेवा शर्शर्शा करें किसी की इच्छा बाबा को कष्ट पहुचानी की न थी वक्तों ने तो ये कार्य केवल सज्वावना से प्रवित होकर ही किया था परन्तों बाबा तो अपन बाबा का प्रोच शान्त हो गया और सक्का छोड़कर प्रवित प्रविराजवान हो गया इस ख़तना से भक्तों ने शिप्सा ग्रहन की कि अब दूसरों के कार्य में कभी हस्तर्शे न तर गए और सब को उनकी इच्छा नुसार ही बाबा की सेवा परने देगी केवल बाब देगाई सेवा का मूल्य आतने में समर्थे यहां अध्याई 24 समाक्त होता है श्री सगरु साइनातार परमस्तु शुभम भग। बाबा की अनुमती और आशिर्वात से हम अब अध्या 25 का श्रवण करें। प्राकतन जो अकारण ही सभी पर दया करते हैं तथा समस्त प्राणियों के जीवन वह आश्रे दाता हैं जो परब्रम के पूर्ण आवतार हैं। हम उन साहिनात की चरण वंदना करते हैं जिन्होंने अपने जीवन का अंतिमध्यय प्राक्ट कर लिया था। श्री साही बाबा अनिर्वचनिय प्रेम स्वरूप है। हमें तो केवल उनके चरण कमलों में द्रण भक्ती ही रखने चाहिए। जब भक्त का विश्वास द्रण और भक्ती परिपक्त हो जाती है तो उसका मनोरत भी श्री रही सखल हो जागा। जब हेमाडपन को साही चरित्र तथा साही लिलाओं के रचने की तीवर उतकंठा हुई तो बाबा ने कुरंत ही वो कूर्ण कर दी। जब उन्हें स्पृति पत्र इत्यादी रखने की आग्या हुई तो हेमाडपन्त में स्पूर्ती, बुद्धिमत्ता, शक्ती तथा कार्य करने की श्मता स्वयम ही आ लगी। वे कहते हैं कि मैं इस कार्य के सरवदा अयोग्य होते हुए भी श्री साही के शुभाद शिरवा वसाई लीला रूपिया अमरिज छरा करता है ताकि श्रोतागर्ण जी भरकर उसका पान करे। जब भक पुर्ण अंतक्रम से श्री साही बाबा की भक्ती करने लगता है तो बाबा उसके समस्त तकष्टों और दुरभाग्यों को दूर कर स्वयम उसकी रक्षा करने लगते ह एमर्दगर के श्री दामोदर सावलाराम रासने कासार की निम्न लिखित कथा उपर युक्त कथन की पूश्टी करती दामोण श्रोताओं को स्मरण होगा कि इन महाशय का प्रसंद चटवे अध्धाय में श्रीडी के राम नुमी उत्सव के प्रसंद में आ चुका ये लग रित गरीब इकश्कों को भोजणादी करया करते थे दामोण रर्ना के सवड़ी इसके बारे में श्र jobbar करते हैं पहला है रुहिका सवदा दामोण इनelsonना को बंबई के उनके एक मित्रा ने लिखा कि वो उनके साथ साज़ेदारी में रुहिका सवदा करना चाहते हैं जिसमे कि एक साज़ेदारी से हाथ खीच कर मुझ पर ही सारा भार छोड़ने वाला था दलाल ने लिखा था कि धंदा अत्युत्तम है और हानी की कोई आशर्का नहीं ऐसे स्वर्णिम उसर को हाथ से नखोना चाहिए तामोणना के मन में नाना पकार के संकल्प विकल्प उठ रहे थे परंतु स्वयम कोई निर्नाय करने का साहस बें न कर सके उन्होंने इस विशे में कुछ विचार को अवश्य कर लिया परंतु बाबा के भक्त होने के कारण पूर्ण विवरंड सहीत एक पत्र शामा को लिख लिए जिसमें बाबा से परामर्श प्राप्ट करने की प्राथन ये पत्र शामा को दूसरे ही दिन मिल गया, जिसे दो पहर के समय मस्ज़ित में जाकर उन्होंने बाबा के समक्ष ठक, शामा से बाबा ने पत्र के सम्मन में पूछ आच की, उत्तर में शामा ने कहा की, एमन अगर के दामण ना कासार आपसे कुछ आग्या प्राप्त करने की रहें बाबा ने पुछा वो इस पत्र में क्या लिख रहा है कि उसने क्या योजना बनाई मुझे तो ऐसा प्रतीत होता है कि वो आकाश को चुना चाहता है उसे जो कुछ भी भगबत प्रिपा से फ्राक्त है वो उसे संतिश्ट नहीं अच्छा पत्र पढ़कर सुना शामा ने कहा जो कुछ आपने अभी कहा वही तो पत्र में भी लिखा हुआ है हे देवा आप यहां शांत और स्थीर बैठे रहकर भी वक्तों को उद्विखन कर देते हैं और जब वे अशांत हो जाते हैं तो आप उन्हें आतरशित कर किसी को पत्रों द्वारा यहीं खीच लेते हैं जब आपको पत्र का आशय विदित ही है तो फिर मुझे पत्र पढ़ने को क्यों विवश कर रहे हैं बाबा कहने लगे कि शामा तुम तो पत्र पढ़ो मैं तो ऐसे ही अनाप्षनाग मतता हूँ मुझे पर कौन विश्वास करता है तब शामा ने पत्र पढ़ा और बाबा उसे ध्यान गुरुवक सुनकर चिंतित होक कहने लगे कि मुझे ऐसा प्रतित होता है कि सेट दामुर्णा पागल हो गया है उसे लिख दो कि उसके घर किसी वस्तो का अभाव नहीं है इसलिए उसे आधी रोटी में ही संतोशकर लाखों के चक्कर से दूर ही रहना चाहिए शामा ने उत्तर लिख कर भेज दिया जिसकी पतिक्षा उच्छता पुरवक दामौना कर रहे है पत्र पढ़ते ही लाखों रुपय के लाभ होने की उनकी आशा पर ख़ानी की उन्हें उस समय ऐसा विचार आया कि बाबा से परामर्श कर उन्होंने भूल की परन्तु शामा ने पत्र में संके दिया था कि देखने और सुनने में फर्क हुआ करता है इसलिए श्रेयस कर तो यही होगा कि स्वयम शिड़ी आकर बाबा की आग्या प्राप करो बाबा से स्वयम अनुमती लेना उचित समझकर वे शिड़ी आए बाबा के दर्शन कर उन्होंने चरण सेवा की परन्तु बाबा के समझक सवयम वाली बात करने का साहस बेन न कर सकता उन्होंने संकल्प किया कि यदि उन्होंने खृपा कर दी तो इस सवयम में से कुछ लाभाउश उन्हें भी अरपन कर बना यदि ये विचार दामो अन्हा बड़ी गुप तरीती से अपने मन में कर रहे थे तो भी त्रिकाल दर्शी बाबा से क्या चपा रहे सकता था बालग तो मिश्टान मांगता है परन्तु उसकी मां उसे कडवी अउशदी देती है क्योंकि मिठाई इस स्वास्थे के लिए हानी करक रुपी और इस कारण वो बालग के कल्यानारत उसे समझा बुझा कर कडवी अउशदी किला दिया क्याती है बाबा एक दयालु मां के समान थे वे अपने भक्तों का वर्तमान और भविश्ट जानते थे इसलिए उन्होंने दामु अन्ना के मन की बात जानकर कहा कि बपू मैं अपने को इस संसारिक जंजटों में प्रिसाना नहीं चानगे बाबा की अस्विक्रुती जानकर दामु अन्ना ने ये विचार क्या जाए अब श्रवन करेंगे अनाज का साओधा उसके बारे कुछ समय तक तो अनाजो का भाव चड़ता ही गया और ऐसा प्रतित होने लगा कि संभव है बाबा की भविश्यमानी सत्यनी परंतु दो एक मास के पश्चा थी सब स्थानों में परियात ब्रिश्टी हुई जिसके फलसरूब भाव अचानक ही गिर गए और जिन लोगों ने अनाज संग्रह कर लिया था उन्हें यतेश्टा खानी उठानी पड़ी पर दामो अनाज इस विपत्ती से बच गए ये कहना व्यर्थ नह होगा कि रुई का सौदा जो कि उस दलाल ने अन्य व्याकारी की साज़ेदारी में किया था उसमें उसे अधिक खानी की बाबा ने उन्हें बड़ी विपत्तियों से बचा लिया ये देखकर दामो अना का साही चरणों में विश्वास द्रिड हो गया और वे जीवन परियंत बाबा के सच्चे भक्त बने रहे अब सुनिये बाबा के आम रिली एक बार गुआ के एक मामलतदार ने जिसका नाम राले था लगबर टीम सो आमों का एक पारसल शामा के नाम चिर्डी हुई पारसल खुनने पर प्राया सबी आम अच्छे निए था वक्तों में इनके विवरंग का कारिया था शामा को सौपा गया था उनमें से बाबा ने चार आम दामों अच्छे ना के लिए प्रथक निकाल कर रगए दामों अच्छे ना की तीन स्थिया था परंटों अपने दिये हुए बक्तव्य में उन्होंने बताया कि उनकी केवल दो ही स्थिया था वेसंजान हीं थे इस कारण उन्होंने अने जोतिशियों से इसका समाधान करा है और स्वयम भी जोतिशास्त का थोड़ा सा अध्यम कर्द क्यात कर लिया कि जन कुंडली में एक वापगरह के स्थित होने के कारण इस जीवन में उन्हें संतान मुख देखने का कोई योग नहीं परंतु बाबा के पती तो उनकी अटल सब्धा थी परसल मिलने के दो गहते पश्चा थी वे पूजणार था मस्जिद में उन्हें देखकर बाबा कहने लगे कि लोग आमों के लिए चक्कर काट रहे हैं परंतु ये दो दामू के हैं जिसके हैं उन्ही को खाने और मनने इन शब्दों को सुन दामू अन्हा के रिदह पर बचरागात साथवा परंतु महलसा पती ने उन्हें समझाया कि इस मृत्यू शब्ध का अर्थ एहंकार के विनाश से है और बाबा के चरणों की किर्पा से तो वो आशिरवात परूप है तब वे आम खाने को तयार को गए इस पर बाबा ने कहा कि वे तुम न खाओ उन्हें अपनी चोटी स्थी को खाने दो इन आमों के प्रभाव से उसे चार पुत्र और चार पुत्रियां उत्पन्न होंगी या अग्या शिरोधार्यकर उन्होंने वे आम ले जाकर अपनी चोटी स्थी को दिए धन्य है श्री साई बाबा की दीड़ा जिन्होंने भाग्य विधान पलटकर उन्हें संतान सुप दिया बाबा की इस श्वेच्छा से दिये वचन सत्य हुए जोती शियों के नहीं बाबा के जिवनकाल में उनके शब्दों ने लोगों में अधिक विश्वास और महिमा स्थापिती परंतु महान आश्चरिया है कि उनके समाधिस्त होने के उपरांथ भी उनका प्रभाव कुर्ववत ही है बाबा ने कहा है कि मुझ पर पूर्ण विश्वास है यदि पी मैं देहत्याग भी कर दूँगा परंतु फिर भी मेरी अस्थियां आश्चा और विश्वास का संचार करती रहेंगे केवल नहीं नहीं मेरी समाधि भी वार्तालाग करेगे चलेगी फिरेगी और उन्हें आशा का संदेश पहुचाती रहेगी जो अनन्यभाव से मेरे शरनागत होगा निराशन होना की मैं तुमसे विदा हो जाऊंगा तुम सदय वह मेरी अस्थियों को वक्तों के कल्यानार्थ ही चिंतित पाऊगे यदि मेरा निरंतन स्मरंड और मुझ पर द्रडव श्वास रखोगे तो तुम्हें अधिक लाव होगा प्रार्थना एक प्रार्थना कर हेमाडपन ये अधाय समाप करते है हे साई सब्गुरू हमारी आपसे प्रार्थना है कि आपके अभे चरणों की हमें कभी विश्वृति न आपके श्वी चरण कभी भी हमारी द्रिष्टी से ओजल न हम इस जन्मृत्यू के चक्र से इस संसार में अधिक दुखी है अब दयाकर इस चक्र से हमारा शीग्र उधार कर दे हमारी इंद्रियां जो विश्व पदार्थों की और आतरशित हो रही है उनकी बाई ये प्रवृति से रक्षा कर उन्हें अंतरमुकी बना कर हमें आत्मदर्शन के योग जो बना दो चब तक हमारा इंद्रियों की बहिरमुकी प्रवृति और चंचल मन पर अंकुष नहीं है तब तक आत्म साक्षातकार की हमें कोई आशान है हमारे पुत्र और मित्र कोई भी अंत में हमारे काम न आए हे साही हमारे तो एक मात्र तुमी हो जो हमें मौक्ष्ट और आनन्त रदान करोगे हे प्रभू हमारी तर्क वितर्क तथा अन्यत कूप रउल्टियों को नश्ट कर दो हमारी जिवा सदय वह तुम्हारे नामस्वरन का स्वाद लेती रहे हे साही हमारे अच्छे बुरे सब प्रकार के विचारों को नश्ट कर दो रबो कुछ ऐसा कर दो कि जिससे हमें अपने शरीर और ग्रहर में आ सकती न रहे हमारा एहंकार सर्वतार निर्मल हो जाए और हमें एक मात्र तुम्हारे ही नाम की स्कुती बनी रहे तथा शेश सबका विस्वरन हो जाए हमारे मन के अशांती को दूर कर उसे स्थिर्द और शांत करो है साई यदि तुम हमारे हाथ अपने हाथ में ले लोगे तो अग्यान रूपी राथी का आवरन शीवर दूर हो जाएगा और हम तुम्हारे ग्यान प्रकाश में सुख पुरवक विचरण करने लगेंगे ये जो तुम्हारा लिला मुरुद पान करने का सौभाग्या हमें प्राप्त हुआ तथा जिसने हमें अखंड निद्रा से जाग्रत कर दिया है ये तुम्हारी ही कृपा और हमारे गत जन्मों के शुभकारियों का ही फल है विशेश इस संबन में श्री दामवणना के उपरो कत्थन को उध्रत किया जाता है जो ध्यान देने योग यह है एक समय जब मैं अन्यलोकों सहित बाबा के श्री चर्णों के समीब बैठा था तो मेरे मन में दो प्रशन उठी उन्होंने उनका उत्तर इस प्रकार दिया पहला प्रशन जो जनस मुदाइश वी साई के दर्शनाथ सिर्डी आता है क्या उन सभी को लाग पहुंचता है इसका उन्होंने उत्तर दिया कि बाब लगे आम व्रिक्ष की और देके यदि सभी बार फल बन जाया तो आमों की गणना भी न हो सकेगी परन तो ऐसा होता है बहुत से बार ज़र कर किर जाते हैं कुछ फले और बढ़े भी तो आंदी के ज़करों से गरकर नश्ट हो जाते हैं और उनमें से कुछ ही शेश रह जाते हैं प्रश्न दूसरा मेरे स्वयम के विशय में यदि बाबा ने निर्वान ले लिया तो मैं बिल्कुल ही निरा श्रित हो जाऊँगा तब मेरा क्या होगा इसका बाबा ने उत्तर दिया कि जब और जहां भी तुम मेरा समरन करोगे मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा इन बचनों को उन्होंने सन 1918 के पूर्व भी निभाया और सन 1918 के परश्चाथ आज भी निभा रहे हैं वे अभी भी मेरे ही साथ रहकर मेरा पत्रदर्शन कर रहे हैं ये घटना लगबग सन 1910-11 की है उसी समय मेरा भाई मुझे पृत्खवाया और मेरी बहन की मुट्की होगी मेरे घर में चोरी हुई और पुलीस जांच पड़ताल कर रही थी इन्ही सब भीतनाओं ने मुझे पागल सा बना दिया थी मेरी बहन का स्वरवास होने के कारण मेरे दुख का पारावार न रहा और जब मैं बाबा की शरण गया तो उन्होंने अपने मधूर उपदेशों से मुझे सांत बना दे कर अपपा कुलकर्णी के घर पुरन पुली खिलाई तथा मेरे मस्तक पर चंदन लगा जब मेरे घर में चोरी हुई और मेरे ही एक तीस वर्षिय मित्र ने मेरी स्त्री के गहनों का संदुख जिसमें मंगल सूत्र और नथ आदी थे चुरा लिये तब मैंने बाबा के चितर के समक्ष रुदन किया और उसके दूसरे ही दिन वो गप्तीस वयम गहनों का संदुख मुझे लोटा कर शमा प्राथना करने लगा यहां हमारा पच्चीसवा अध्याय समात्त होता है श्री सद्गरू साइनाथार पड़मस्तू शुभम भवद शुभम भवद ओम श्री साइनाथार या नमात्त अध्याय चब्वीस प्रारम बाबा के आशिरवाद और अनुमति से अब हम अध्याय चब्वीस का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोभ्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीताराम चंद्राभ्याम नमाः श्री सद्गुरू साहीना थायनवाह इस अध्या में बगपन, हरिश्चन रपितले और गोपाल अम्रेकर की कथाएं सुनें इस स्रिष्टी में थूल, सूक्ष, चेतन और जड़ आधी जो कुछ दृष्टी गोचर हो रहा है वो सब एक ब्रह्म है और इसी एक अध्यवीतिय वस्तू ब्रह्म को ही हम भिन्न भिन्न नामों से संबोधित करते तथा भिन्न भिन्न दृष्टियों से देखते हैं जिस परकार अंधेरे में पड़ी हुई एक रसी यहार को हम धमवश सच समझ लेते हैं उसी परकार हम समस्त पलार्थों के केवल बाय स्वरूप को ही देख रहे हैं नकि उनके सत्य स्वरूप एक मात्र सद्गुरु ही हमारी दृष्टी से माया का अवरण दूर कर हमें वस्तूओं के सत्य स्वरूप का यथार्थ में दर्शन करा देने में समर्थ हैं इसलिए आओ, हम श्री सद्गुरू साही महराज की उपासना कर उनके सत्य का दर्शन कराने की प्राथना करें जो कि इश्वर के अतुरिक और कुछ भी नहीं है अंतरिक पूजन के बारे में सुनिए श्री हेमाडपन उपासना की एक सर्वता नवीन पधती बताते हैं वे कहते हैं कि सद्गुरू के पाद प्रक्षालन के निमित आनन अश्रू के उश्न जल का प्रयोग करो उन्हें सत्य प्रेम रूपी चंदन का लेप कर दिढ़ विश्वास रूपी वस्त पहनाओ तथा कोमन और एका करचित रूपी फल उन्हें अर्पित कर भाव रूपी बुक्का उनके श्री मस्तक पर लगा बक्ती की कच्छनी बांग अपना मस्तक उनके चर्णों पर लगा इस पकार साई को समस्त आभूशनों से विभूशित कर उन्हें अपना सर्वस्व निचावर कर उश्नता दूर करने के लिए भाव की सदा चवर डिलाओ इस पकार आनंद दायक पूजन कर उनसे चारता ना करो हे प्रभु साई हमारी प्रणुत्ती अंतरमुकी बना दो सत्य और असत्य का विवेग दो तथा सांसारी पदार्थों से आसरती दूर कर हमें आत्मानु भुती प्रदान कर हम अपनी काया और प्राण आपके श्री चड़ों में अर्पित करते हैं हे प्रभु साई मेरे नित्रों को तुम अपने नित्र बना दो ताकि हमें सुख और दुख का अनुभा ही ना हे साई मेरे शरीर और मन को तुम अपनी इच्छन पूल चलने दो तथा मेरे चंचल मन को अपने चड़ों की शीचल चाया में विश्राम करने दो अब हम इस अध्याई की कथाओं की ओर आते हैं ये कथा भक्त पंध की है एक समय एक भक्त जिसका नाम पंध था और जो एक अन्यसर गुरू के शिश्षत है उन्हें शिर्ड़ी पढ़ाने का स्वभाग प्राप्ट हो उनकी शिर्ड़ी आनी की इच्छा तो न थी परन्तु मेरे मन कच्छो और है विधाता के कुछ और वाली कहावत चलितार्थ हुई वे रेल द्वारा यात्रा कर रहे थे पुरानी बीबी सी आयरे जहां उन्हें बहुत से मित्र और संबंदियों से अचानक ही भेट हो गई जोकि शिर्ड़ी आत्रा को जाही रहे उन लोगों ने उनसे शिर्ड़ी तक साथ साथ चलने का प्रस्तार किया पर न ये प्रस्तार और स्विकार न पसकर तब वे सब लोग बंबे में उत्रे और पंथ विरार में उत्रे अपने सद्गुरु से शिर्डी प्रस्तान करने के अनुमती लेकर तथा आवश्यक खर्च आदिका प्रबन कर सब लोगों के साथ रवाना होते वे प्रातक काल वहां पहुंच गए और लगबग ग्यारा वजे मस्जित हो गए वहां पूजनार वक्तों का एकत्रित समधाय देख सबस्वाती प्रसन्नाता हुई परंतु पंथ को अचाने के मुर्चा आगा और वे बेशुद होकर वहीं गिरबगे तब सब लोग भिबीत होकर उन्हें स्वस्थ करने के समस्तों क्यार करने लगे बाबा की खिरपासे और मस्तक पर जल के चीचे देने से वे स्वस्थ हो गए और ऐसे उठ बैटे जैसे कि कोई नीन से जगा प्रिकालग के बाबा ने ये सार जानकर कि ये अन्य गुरु का शिश्य है उन्हें अभैदान देकर उनके गुरु में ही विश्वास को द्रड़ करते होगे कहा कि कैसे जियाओ पर उन्तु भूलो नहीं अपने ही स्थम को द्रड़ता पुर्वत पकड़कर सदेवस थीर हो उनसे अभिन्नता प्राप्त करो पंतुरंत इन शब्दों का आशाय समझ गये और उन्हें उसी समय अपने सदगुरु की स्थवती हो आई उन्हें बाबा के इस अनुगरह की जीवन भर स्थवती बनी गए श्री हरिष्चंदर पितले इनके बारे में सुआ है बंबबै में एक श्री हरिष्चंदर पितले नामक सद ग्रहस्त थे उनका पुत्र मिर्गी रोग से पीडित था उन्हें अने अन्यक वर कार पी देशी वो विदेशी खिकित्साएं कराई परन्तु उनसे कोई लाब नहीं हो अब केवल यही उपाई शेश रह गया था कि किसी संत के चरण कमलों की शरणी है पंद्रावे अध्या में बतलाया जा चुका है कि तासगणों के सुमधू कीरतन से श्री साई बाबा की कीरती मंबई में अधिक खैल चुकी पितले ने भी सन 1910 में उनका कीरतन सुना और उन्हें ग्यात हुआ कि श्री साई बाबा के केवल करस पर तथा द्रिश्टी मात्र से ही असाध्यरोग समूल नश्ट हो जाते हैं तब उनके मन में श्री साई बाबा के शुवदर्शन की तीवर इच्छा जागत है यातरका प्रबंद कर भेट देने के हितूप फलों की टोक्री लेकर पत्नी और बच्चों सहीत बेश्रडी बढ़ा गया मस्जित पहुंच कर उन्होंने चरणवंदर्णा की तथा अपने रोगी पुत्र को उनके श्री चरणों में डाल दिया बाबा की दृष्टी उस पर पढ़ते ही उसमें विचित प्रपरिवर्तन हो गया बच्चे ने आँखे फेर दी और बेसुद होकर गिर पर उसके बूर से जाग निकलने लगी तथा शरीर पसीने से भिग गया और ऐसी आशनका होने लगी कि उसके प्राण निकलने ही वाले ये देखकर उसके माता पिता अत्यंत निराज होकर खबराने लगी बच्चे को थोड़ी मुर्चा तो अवश्चा आ जाया करती थी और तो ये मुर्चा गिर काल तक रहे माता की आँखों से आशूं की धारा बह रही थी और वो दुख ग्रासी थो आर्टनाथ करने लगी कि मैं इसी सिती में हूँ जैसी की एक प्रत्ती चोरों के डर से भाग कर किसी घर में प्रविष्ट हो जाए और वो घर ही उसके उपर गिर पड़ती तब बाबा ने सांतुना देते हुए कहा कि इस प्रकार का प्रलाब न करो धहरी अधारन करो बच्चे को अपने निवास्थान पर ले जाओ वो आदा घंटे के पश्चात खोश में आ जा तब उन्होंने बाबा के आदेश का तुरन पाला गिए बाबा के बच्चन सब के निकले जैसे ही उसे वाड़े में लाए कि बच्चा स्वस्थ हो गया और पितले परिवान पती पत्नी वह अन्य सभी लोगों को महान हर्श हुआ और उनका संदेह दूर हो गया गया श्री पितले अपनी धन पत्नी सहीद बाबा के दर्शनों को आए और अतिविनम्र होकर आदर पूरवक्ट चरणवंदना कर पादसेवन करने लगे मनी मन में वे बाबा को धन्यवाद दे रहे थे तब बाबा ने उसको राख रख कहा क्या तुम्हारे समस्त विचार और शंकाय मिट गई है जिन्हें विश्वास और थैर्य है उनकी रक्षा श्री हरी अवश्य करेंगे श्री पितले एक धना डेवती थे इसलिए उन्होंने अधिक मात्रा में मिठाई बाटी और उत्तम फल तथा पान बीड़े बाबा को भेट किये श्री मती पितले सात्वी पित्ति की नहिला था वे एक स्थान पर बैटकर बाबा की ओर प्रेम अपूर नद्रिष्टी से नि या भाव से पूजन करते हैं उनकी रक्षा संत करते हैं श्री में कुछ दिन सुख पुर्वक प्रती कर पितले परिवार में बाबा के सनीफ मस्जिद में जाकर और चरण बंदना कर श्री से प्रस्तान करने की अनुमती मामी बाबा ने उन्हें उदी देकर आशिरवार दि इससे तुम्हरा कल्यान हो श्री पितले ने उन्हें प्रसाद सरूप ग्रहन कर बाबा को पुना साश्टां करणां किया तथा आशिष के लिए प्रातना की उन्हें ये विजार गी आया कि प्रतम अवसर्व होने के कारण मैं इसका अज समाजने में अलसमात हुए कि दो पूरी तरह विचार करने पर उन्हें पुरानी हुटना की स्थिख हो आई जिसने ये समस्या खल कर गी उनकी व्रिद्ध माता कहने लगी कि जिस प्रता तुम अपने प्रकुले कर शी साई बाबा के दर्शनार्थ कहे थे ठीक उसी प्रता तुम्हें लेगर तुम्हारे पि योगी त्रिका लगे और बड़े उदार तुम्हारे पिता परमभग थे इस कारण उनकी पूजा स्विकार की तब महराज ने उन्हें पूजनार्थ दो रुपे दिये थे जिनकी उन्होंने जीवन परियंत पूजा गया उनके पश्चात उनकी पूजा यकाविधी नहो सक कर दिया है अब भविष्य में जागरूप रहकर समस्त शंकाय और सोच विचार छोड़कर अपने प्रवजों को स्मरण कर रिवाजों का आनुकरन कर उत्तम प्रकार का आच्रण अपना अपने पुलदेव तथा इन रुप्यों की पूजा कर उनके यतात स्वरूप को संज और संतों का आशिरवात ब्रहन करने में गर्व माना श्री साही समत ने दया कर तुम्हारे रिदे में भक्ति का विजार ओपन कर दिया है और अब तुम्हारा करतब यह है कि तुम उसकी पृद्धी कर दो दो माता के मधुर वचनाम रुद्ध का पानकर श्री पितले को अत्यन्त हर्ष को उन्हें बाबा की सर्वकालग यता विदीत हो गई और उनके श्री दर्शन का महत भभी जात हो गया इसके पुश्चा वे अपने विभार में अधिक सावधान हो गये सुनो श्री अम्रेकर पि परंतुबे सखल न हो तब उन्हें दर्वाग्या ने चारों और से खेर लिया जिससे उनके आर्थिक स्थिती और भी अधिक दयनिये हो गई ऐसी परिस्थिती में उन्होंने साथ वर्ष श्री जाते और अपनी दुगदाई कथा वारता बाबा को सुनाया करते सन 1916 में उन परिस्थित्वाड़े के सामने एक बैल गारी पर बैठे बैठे उन्होंने कुवे में गिल कर प्राणांत करने का और साथ ही बाबा ने उनकी रक्षा काने का निश्चे के वहीं समीप ही एक भोजनाले के मालिक श्री सगुन मेरुन नाया थी उसी समय बाहर आकर उनसे इस वातालाब करने लगे कि क्या आपने कभी श्री अखलकोर्ट महराज की जीवनी पढ़ी है सगुन से पुस्तक लेकर उन्होंने पढ़ना प्रार्म कर दिया पुस्तक पढ़ते बे एक ऐसी कत्तक पर पहुंचे जो इस पकार थी श्री अखलकोर्ट महराज के जीवन काल में एक प्रक्ती असाद्य रोग से पीड़ी थी जब वो किसी प्रकार के प्रशक सहन सका तो वो बिल्कुल निराज हो के और एक रात्री को कुवे में पुद तक शंभी महराज महां पहुंच गया और उन्होंने स्वयम अपने हातों से उसे बाहर में वे उसे सम्झाने लगे क तुम्हें अपने शोब शुक कर्मों का फल अवश्य ही भोगना चाहिए यदि भोग अपूर्ण रह गया तो पुनर्जन मधरन करना पड़ेगा इसलिए मृत्यू से ये श्रेयसकर है कि कुछ काल तक उन्हें सहन कर पूर्वजन्मों के कर्मों का भोग समाप्त कर समकेत प्राप्त न होता तो अभी तक उनका प्राणांती हो गया होता बाबा की व्यापत का और दयालता देखकर उनका विश्वास द्रिड़ हो गया और वे बाबा के परमभग रंदे उनके पिता श्री अक्तलकोर्ट महराज के शुशत थे और बाबा की इच्छा भी उन् अपना शेश जीवन्त सुक्त और शांति पुर्वत प्रतितिया यहां हमारा चब्रीस वाज्या समाफ्त होता श्री सद्गुरू साइनातार पनमस्तु शुभं भावतु अध्याय सताइस अब हम साही बाबा की अनुमती और आशिरवात से सताइस वे अध्याय का श्रवन करें। श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरोभ्यो नमाहा श्री खुलदय वताय नमाहा श्री सीता रामचंद्राभ्याम नमाहा श्री सद्गुरू साइनाताय नमाहा इस अध्याय में भागवत विश्णु सहस्र नाम प्रदांकर अनुग्रहित करना गीता रह्ज्य दादा साइब खापड़े इनके बारे में सुनेगे इस अध्याय में बताया गया है कि श्री साइब बाबा ने किस प्रकार धार्मी प्रंथों को करसपश से पवित्र कर अपने भक्तों को पारायन के लिए देकर अनक्रहित किया तथा और भी अन्य कई घटनाओं का उल्ले किया गया प्रारम जन्र साधारन का ऐसा विश्वास है कि समद्र में स्नान कर लेने से ही समस्त्र तीर्थों तथा पवित्र नद्यों में स्नान करने का पुर्ण्य प्राप्त हो जाता है ठीक इसी प्रकार सद्गुरू के चरणों का आश्रे लेने मात्पर से ही तीनों शक्तियों याने ब्रम्हा, विश्णु महेश और प्रब्रम्म को नमन करने का श्रेय सहज ही प्राप्त हो जाता श्री सक्चिदानंद साई महराज की जय हो वे तो भक्तों के लिए कलपतरू दया के सागर्थ और आत्मानों भूती देने वाले हैं ये साई तुम अपनी कथाओं के श्रवण में मेरी शद्धा जाकरत कर दो गंगोर वर्षा रितुमें जिस प्रकार चाफर पक्षी स्वाती नक्षत रखी केवल एक बून का पान कर प्रसंद्न हो जाता उसी प्रकार अपनी कथाओं के सार सिंधू से प्रगटित एग जल कंड का संस्त्रांच दे दो जिससे शोताओं के रिदे तुप्थ होकर प्रसंद्नता से प्रपूर हो जाए शरीर से स्वेध प्रवाहित होने लगे आसों से नेत परिपूर्ण हो जाए प्रांट स्थिरता पाकर चित एकाग्र हो जाए और पल पल पर रोमांच हो उठे ऐसा सात्वी भाव सभी में जा पित हो जो जदि वे सब भाव उत्पन होने लगे तो इसे गरू प्रिपा के लच्छन माना इन भामों को अंतक्रण में उधित देखकर गरू अत्यनत प्रसंद्न होकर तुम्हें आत्मानों भूती की ओर अग्रसर करेंगे माया से मुक्त होने का एक मात्व सहर उपाय अनन्यभाव से केवल स्वी साई बाबा की शरण जाना ही है वेद वेदान तभी माया रुपी सागर से पार नहीं उतार सकते ये कार्य तो केवल सब्गरू द्वारा ही संभव है समस्तत्राणियों और भूतों में इश्वर दर्शन करने के योग्य बनाने की क्षमता केवल उनी में है पवित्र गरंठों का पता शरण खरू गत अध्याय में बाबा की उपदेश चैली की नविंता ज्यात को चुकिये इस अध्याय में उसके केवल एक उधारन का ही वर्नन करेंगे वक्तों को जिस गरंठ विशेश का पारायन करना होता है उसे वे बाबा के करकमलों में भेट कर देते हैं और यदि बाबा उसे अपने करकमलों से सपर्ष कर लोटा देते हैं तो वे उसे स्विकार कर लेते हैं उनकी ऐसी भावना हो जाती है कि ऐसे गरंथ का यदिनित्य पठन किया जाएगा तो बाबा सदय वे उनके साथ ही होंगे एक बार काका महाजनी श्री एकनाथी भागवत लेकर शिड़ी आ गा शामा ने ये गरंथ अध्यान के लिए उनसे ले लिया और उसे लिये हुए वे मस्जिद में पहुचे तब बाबा ने वो गरंथ शामा से ले लिया और उन्होंने उसे स्पर्ष कर कुछ विशेश पुरुष्टों को देखकर उसे समाल कर रखने के आजिया दे कर वापस लोगा दी शामा ने उन्हें बताया कि ये गरंथ तो काका साथाब का है और उन्हें इसे वापस लोगा नहीं तब बाबा कहने लगे नए नए ये गरंथ तो मैं तुम्हें दे रहा है तुम इसे सावधानी से अपने पास रखो ये तुम्हें अत्नत उपयोगी सिर्थ होगा कुछ दिनों के पश्टा पाका महाजनी उन्ह श्री एकनाती भागवत की दूसरी प्रती लेकर आये और बाबा के करकमरों में भेट लगी जिसे बाबा ने प्रसाद सरूप लोटा कर उन्हें भी उसे सावधानी से समाल कर रखने किया दिया साथ ही बाबा ने उन्हें आश्वासन दिया कि ये तुम्हें उत्तम स्थिती में पहुचाने में साहयक सिर्थ होगा काका ने उन्हें प्रणाम कर उसे स्विकार कर लिया अब सुनते हैं शामा और विष्टू सहस्थ्र नाम करता शामा बाबा के अंतरंग भक्त थे इस करण बाबा उन्हें एक विच्ट्र धंग से विश्णू सहस्त्र नाम प्रसाद गुपने देने की क्रिपा कमा चाते थे तभी एक रामदासी आकर कुछ दिन शिर्डी मेट थे वो नित्या नियमान उसार प्रातकाल उपता और हात मुध हने के पश्चाद स्नान कर भगुआ वस्तर धारन करता तथा शरीर पर भस्मा लगा कर विश्णू सहस्त्र नाम का चप्तिया करता और बहुदा इन्ही ग्रंटों को ही पढ़ा करता कुछ दिनों के पश्चाद बाबा ने शामा को भी विश्णू सहस्त्र नाम से परिचित कराने का विचार कर रामदासी को अपने समी बुला कर उससे कहा कि मेरे उधर में अत्यंत फीड़ा हो रही है और चब तक मैं सोना मुखी का सेवन न करूँगा तब तक मेरा कश्ट दूर न हो तब रामदासी ने अपना पाट स्थगित कर दिया और वो औशदिलाने बाजार चाट लिया उसी समय बाबा अपने आसन से उठे और जहां वो पाट किया क्याता था वहां जाकर उन्होंने विश्णु सहस्रमान की वो पुस्टिका उठाई और अपने आसन पर विराज़मान होकर शामा से कहने लगे कि ये बुस्तक अमुल्य और मनोवांचित फल देने वाली है इसलिए मैं तुम्हें इसे प्रदान कर रहा हूँ ताकि तुम इसका नित्र पठ़न करो एक बार जब मैं बहुत रुग्ण था तो मेरा रिदय ठटकने का मेरे प्राण पखेरू उड़ना ही चाहते थे कि उसी समय मैंने इस सद्ग्रंट को अपने रदेतर रखी है कैसा उस्तुक पहुंचाया इसने उस समय मुझे ऐसा ही भान हुआ मानो अल्ला ने स्वयम ही पृत्वी पराकर मेरी रक्षण इस कारण ये ग्रंट मैं तुम्हें दे रहा इसे तोड़ा धीरे-धीरे कम सकम एक फ्लोग को कि दिन अवश्य पढ़ना जिससे तुम्हारा बहुत भड़ा हो तब शामा कहने लगा कि मुझे इस ग्रंट की अवश्यक्ता नहीं क्योंकि इसका स्वामी रामदासी एक पागल हटी और अतिक्रोधी रिखती जो गयर थी अभी आकर लड़ने को त्यार हो जाए रहती अलपर शिक्षित होने के नाते मैं संस्क्त भाशा में लिखित इस प्रंट को पढ़ने में भी असमत भी शमा की धरना थी कि बाबा मेरे और रामदासी के बीच मन मुटाव करवाना चाहते हैं इसलिए ही उन्होंने ये नाते प्रचा बाबा का विच्छा उनके पती क्या था ये उनकी समझ में ना बाबा ने ये नकेन परकारण विश्कु स्वास नाम उसके कंट में उतार देना चाहते थे वे तो अपने एक अलपशिक्षित अंतरंग भक्तो सांसारी दुखों से मुट्ध कर देना चाहते थे इश्वा नाम के जाब का महत पतो सभी को विदित्धी है जो हमने कौपों से बचा कर थे फूब विदियों से हमारी रक्षा करता जन तथा मुट्धी के बंधन से चुड़ा देता है या आत्मशुद्धी के लिए एक उत्तम साधाम के जिसमें न किसी सामगरी के आवश्चता है और न किसी नियम के बंधन के इससे सुगम और प्रभावकारी साधन अन्यकोई नहीं बबा की इच्छा तो शामा से ये साधना कराने की थी परन तो शामा ऐसा न चाते थे इसलिए बाबा ने उनकर दबाउट ऐसा बहुदा सुनने में आया है कि बहुत पहले श्री एकनात महराज ने भी अपने एक पड़ोसी ब्राहण से विश्णू सहस्वनाम का जाब कराने के लिए आगरह कर उसके रख्षा थी विश्णू सहस्वनाम का जाब चित्त शिद्धी के लिए एक स्रेष्ट तथा सरल माल इसलिए बाबा ने शामा को अनरोध पुर्वत इसके जाप में परवित किया रामदासी बाजा से तुरंट सोना मुखी लेकर लोड़ा अन्ना चिंशनी कर जो वहीं उपस्तित थे राया पुरे नारद मुनी ही दिया और उन्होंने उक्त घटना का संपुर्ण वित्ता ना रामदासी को बता रहा रामदासी क्रोधा वेश में आकर शामा की ओर लपका और कहने लगा कि ये तुम्हारा ही कालिया जो तुमने बाबा के द्वारा मुझे उदर पिड़ा के बहाने आउशरी लेने को भेजा यदि तुमने पुस्तक न लटाई तो मैं तुम्हारा सिर्ट ओड़ो शामा ने उसे शांत दुर्वक संजाया परम तुमने का कहना ब्यर्थी हुआ तब बाबा प्रेम दुर्वक बोले की अरे रामदासी ये क्या बात है क्यों उपद्रव का रहे हो क्या शामा अपना बालक नहीं है तुम उसे ब्यर्थी क्यों काली दे रहे है मुझे तो ऐसा प्रतित होता है कि तुम्हारी प्रती ही उपद्रवी क्या तुम नम्र और मुर्दलवानी में नहीं बोल सकते तुम नित्य प्रतीन पवित्र गृत्व का पाट गया करते हो और फिर भी तुम्हारा चित अशुब रही है जब तुम्हारी इच्छाएं ही तुम्हारे वश्व नहीं है तो तुम रामदासी कैसे है तुम्हें तो समस्त वस्तों से अना सक्त होना चाहिए कैसी रिचितर बात है कि तुम्हें इस पुस्तक पर तुना अधिक मोँ है सच्छे रामदासी को तो ममतात जाग कर समदर्शी होना चाहिए तुम तो अभी बालक शामा से केवलग छोटी सी पुस्तक के लिए जड़ा कर रहे है जो अपने आसन पर बैठे पैसों से पुस्तके तो अनेक प्राप्त हो सकती है परंतु मनुष्यन है उत्तम विचारक बनकर विवेक्शिल हो जाओ पुस्तक का मुल्य ही क्या है और उसे शामा को क्या प्रेज़ा मैंने स्वयम उठा कर वो पुस्तक उसे दी ये सोच कर कि तुम्हें तो ये पुस्तक पुर्णता कंठस्त है शामा को उसके प्रेज़ से कुछ लाप को इसलिए मैंने उसे दे दी बाबा के ये शब कितने मृदू और मार्मिक तथा अमृत किल्या है इनका प्रभाव रामदासी पर पड़ा वो चुप हो गया तथा फिर शामा से बोला की मैं इसके बड़ले में पंचरत्नी गीता की एक प्रतीस विखार कर लूँगा तब शामा भी प्रसंद होकर कहने लगे की एक ही क्यों मैं तो तुम्हें उसके बड़ले में दस पतियां देने को तयार है इस प्रकार ये विवाद तो शांत हो गया परन्तो अब प्रशन आया कि रांदासी ने पंचरत्नी गीता के लिए एक ऐसी फिस्तक जिसका उसे कभी ध्यान भी ना आया इतना अग्रह क्यों किया और जो मस्जिद में हर दिन धार्मी ग्रंतों का पाट करता हो वो बाबा के समक्ष ही इतना अलकपात करने पर क्यों उतारू हो गया हमने जानते कि इस दोश का निरा कर्म कैसे है और किसे दोशी खेड़ा हम तो केवल इतना ही जान सके हैं कि यदि इस प्रणाली का अनुसरा नो किया गया है तो विश्य का महत اور इश्वर नाम की महिमा तत्हा शामा को विश्व सहस्वर नाम के पथन का शुब और सरही प्राप्त नो इससे यही प्रतीच होता है कि बाबा के उगधेश विश्य लिए और उसके प्ठ़्टिया अद्विती है शामाने धीरे धीरे इस ग्रंद का अध्यान कर लिया है और उन्हें इस विशे का इतना ग्यान हो गया कि वो श्रीमान बूटी साहिब के दामान प्रोफेसर जी जी नाके को भी उसका यथार्थ अज़ समझाने में पूरन सफाल कोई अब गीता रहस्य के बारे में श्रवन करेंगे ब्रह्मा बिद्या यानि अध्यात मका जो वक्त अध्यान करते थे उन्हें बाबा सदव तोच्छाइद करते थे इसका एक उधारन है कि एक समय बापुसाहिब जोग का एक पासल आए जिसमें श्री लोगमन ने तिलक्रत गीता भाष्य की एक प्रकी थी जिसे काट में दवाय हुए वे मस्जिद में आए जब ले चरणवन ना के लिए जुके तो वो पासल बाबा के श्री चरणवा में गेर बढ़ा तब बाबा उनसे तुछने लगे कि इसमें क्या है श्री जोग ने तकाली पासल से वो पुस्तक निकाल कर बाबा के करकमलों में रख बाबा ने खोड़ी देर उसके कुछ पुरश्ट देखकर जेब से एक रुपया निकाला और उसे उसक पुस्तक पर रखकर जोप लोटा लिए और कहने लगे कि इसका ध्यान पुरवक पध्यान करते रहो इससे तुहरा कल्यान हो श्रीमान और श्रीमती खापड़े एक बार श्री दादा से खपड़े सकुटम शर्जिया और कुछ पास महीं ठेर उनके ठेरने के नित्य कारेक्तन का वर्मन श्री साई लिला पत्रिकात ये प्रथम भाग में प्रकाशित हुआ है दाला कोई सामान्य वक्ति न थे वे एक धनाध्या और अम्रावती के सूप्रसिद्ध वक्तील तथा केंद्रिय धारा सभा के सदस्यते थे वे विजवान और प्रवीन वक्ता भी थे इतने गुणवान होते हुए भी उन्हें बाबा के समक्ष मूँ खोलने का साहस न होता अधिकांश भग्त गंटो बाबा से हर समय अपनी शंका का समाधन कर लिया करते थे किवल तीन वेक्टी खापरड़े नूलकर और बूटी ही ऐसे थे जो सदेव मावन धारण किये रहे थे तथा अतिविनम्र और उत्तन प्रप्ति के वेक्टी थे दादा सहे बिद्धारण अस्वामी द्वारा रचित पंच दशी नामत प्रसिद्ध संस्कृत ग्रन जिसमें अध्वैत वेदानत का दर्शन है उसका विवरण दूसरों को तो समझाया करते थे परंतु जब वे बाबा के समीब मस्जिद में आये तो वे एक शक्त का भी उच्छरण नहीं कर सकते य दोनों अपने शेड़ी प्रवास से अत्यंत प्रसंद थे श्रीमती खपड़े शधालू तक खपूर्ण प्रसंद थे इसलिए उनका साही चर्णों में अत्यंत प्रसंद प्रति दिन दोपहर को वे स्वयम नाइबेद दे लेकर मस्जिद को जाती थे और जब बाबा उसे ग्रहन कर लेते तब ही वे लोटर अपना भोजन क्या करती थे बाबा उनके अठल शधा की जाक्ति का दूसरों को भी दर्शन कराना चाते थे एक दिन दोपहर को वे सांजा पूरी भाद सार खीर और अन्य भोज जुकलात लेकर मस्जिद में आने और दिनों तो भोजन प् कि यह पक्षपात क्यों है दूसरों के ठली उपर तो आप दृष्टी तक नहीं डालते उल्टे उन्हें फैंक देते हैं परन्तो आज इस भोजन को आप बड़ी उच्छता रुची से खा रहे हैं आज एक बाई का भोजन आपको इतना स्वादिश क्यों लगा ये विशे दूद देती थे पशियोनी त्याकर इसने एक माली के ठिकम में जन लिया उस जन के उपरां फिर एक चत्रिया वंच में उत पर नहीं की और उसका ब्याप एक क्यापारी से हो दिरगा काल के पश्चाद इंसे भेट हुई इसलिए इनके ठाली में से फ्रेम पुर्वक चार प्रास तो खाले ने दो ऐसा कहकर बाबा ने फर पे ढोजन किया और फिर हात मूँ धोकर और त्रित्री के चारपार ड़कारे लेकर वे अपने आसन पर पुना आव बिराद पिर श्रिमतिक हापने ने बाबा को नमन किया और उनके पाज़र सेवन करने लगे बाबा उन से एक दूसरे की सेवा कर रहे हैं उनकी सच्ची लगन देखकर बाबा तंदक वमल तथा मुर्द श्रिमुक से कहने लगे कि अब सदय वो राजाराम राजाराम का जाप किया करो और यदि तुमने इसका अभ्यास करमबद कर लिया तो तुम्हें अपने जीवन के धेयर के प् अत्यधिक लाग तो अध्यात्मिक विश्यों से अपरिचित व्यक्तियों के लिए ये गतना साधरन सी पतीच होगी परंतुशास्त्रिय भाषा में ये शक्तिपात के नाम से विदित अर्था गुरुद वाराज शिष्य में शक्ति संचार करना बाबा के वे शक्ति कितने चाली और प्रभाव करी थे जो एक चंड में ही विदय कमल में प्रवेश कर गये और वहां अंकृत होट ये घटना गुरु शिष्य संबन में आदर्श की ज्योतक गुरु शिष्य दोनों को एक दूसरे को अभिन्न जानकर प्रेम और सेवा कमी चाहिए क्योंकि उन दोनों प्रवेश कर गुरुदेव के चंड मस्तक रख रहा है ये तो केवल एक पाई दृष्य मात्त है अंतरिक दृष्टी से दोनों अभिन्न और एक ही है तथा जो उन में भेश समझता है वह अभी अपरिपक्व और पूर्न ही है शोताओं यहां हमारा अध्याय सप्राइश सम शुभम भवत ओम नमो भगवते साइदेवाया ओम श्री साइनाथाय नमाह अध्याय 28 प्रारम साही बाबा की अनुमति से और आश्रवात से अब हम अध्याय 28 का अश्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाह श्री सरस्वत्य नमाह श्री गुरो भ्यो नमाह श्री खुलदय वताय नमाह श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमाह श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाह इस अध्याय में चिडियों का श्रीडी को खीचा जाना लक्षमी चन्द, बुर्हान पूर की महलाएं, मेगा का निर्वान, इसके बारे में सुनेंगे प्राक कत्व, श्री साई अनन्त है, वे एक चीन्टी से लेकर ब्रमान्द परियंत सर्वभूतों में व्याप्त है वेद और आत्म विज्ञान में पूर्ण परंगत होने के कारण, वे सद्गुरू कहलाने के सर्वथा योग्या है चाहे कोई कितना ही विज्ञान क्यों नहीं हो, परंतु यदि वो अपने शिष्ञ की जागरती कर, उसे आत्म स्वरुप का दर्शन न करा सके तो, उसे सद्गुरू के नाम से कदापी संबोदित नहीं किया जा सका साधर अंता है, पिता के वल इस नश्वर शरीर का ही जन्म दाता है, पर तु सद्गुरू तो जन्म और मृत्यू दोनों से ही मुक्ति करा देने वाले हैं, अता है वे अन्य लोगों से अधिक दयावन्त हैं श्री साही वबा हमेशा कहते थे की, मेरा भग चाहे एक हजार कोज की दूरी पर ही क्यों न हो, वो श्रीडी को ऐसा खीचा चला आता है, जैसे धागे से बंदी हुई चिडियां खीच कर स्वयम ही आ जाती है, इस अध्याय में ऐसी ही तीन चिडियों का वरनन है, सबसे पह श्री छोड़कर वे रेलवे विभाग में आया, और फिर वे मेसर्स, रेली ब्रदर्स एंड कंपनी में मुन्शी का कार्या करने वे, उनका सन 1910 में श्री साही बागा से संपर्ख हो, वड़े दिन, याने क्रिस्मस से लगबग एक या दो मास पहले, सांता क्रूज में उन् यम था कि वे किर्तन करते समय शोताओं के सम्मुख श्री साही बाबा का चित्र रख लिया करते थे, लक्षमी चन को ये चित्र देखकर महान आश्चर्य हुआ, क्योंकि इस वपन में उन्हें जिस वृत्र के दर्शन हुए थे, उनकी आकरती भी ठीक इस चित्र के किर्तन और उनके संद्वकाराम पर प्रवचन आदिका कुछ ऐसा प्रभाव उन पर पढ़ा कि उन्होंने श्री यात्र का द्रड़ संकल्प कर लिया, वक्तों को चिर्काल से ही ऐसान हो होता आया है कि जो सद्गुरू या अन्य किसी अध्यात्निक ज्यान के खोज में निक तुरंथी श्रीडी चलने का निश्चय कर दिया, एक मारबाडी से पंदरे रुपे उधार लेकर तथा अन्य आवश्चक प्रभन कर उन्होंने श्रीडी को प्रस्थान कर दिया, रेल गाड़ी में उन्होंने अपने मित्त के साथ कुछ देर भजन भी किया, उसी जिब्ब जब वे एक कोपरगाओ पहुंचे तो बाबा को भेट देने के लिए कुछ अमरूद खरीदने का उन्होंने विचार किया, वे वहाँ के प्राकतिक संदर्यमाई ग्रिश्च देखने में कुछ ऐसे तलिन हुए कि उन्हें अमरूद लेने की सुधी ही न रही, परन्तु तब वो वृद्धा उनसे कहने लगी कि कृपाकर ये शेश अमरूद भी मेरी और से बाबा को भेट कर देने, ये सुनकर तक्षन ही उन्हें विचार हो आया कि मैंने अमरूद खरीदने की जो इच्छा पहले की थी और जिसे मैं भूल गया था, उसी की इस वृद्धा ने पुनस्मृती करा दी है, श्री साई बाबा के प्रती, उनकी भक्ती देख, वे दोनों बड़े चकित प्रत, लक्षमी चन्न नहीं ये सोच कर कि हो सकता है कि इस वपन में जिस वृद्ध के दर्शन मैंने किये थे, उनकी ही ये कोई रिष्टेदार हो, वे आगे बड़े, उनके दर्शन कर व्यत्यंद आनन्दित होए तथा उनके शीचल चरनों से ऐसे लिपते, जैसे एक मध्युक्ती कमल के मकरन की सुगन से मुख्ध होकर उससे लिपट जाती है, तब बाबा ने उनसे जो कुछ कहा, उसका वरनन हिमार पंत ने अपने मूल गरंत में इस प्रक पाड़ी से उधार रेने की क्या जरूरत थी? हुई क्या मुराद पूरी? ये शक्त सुनकर उनकी सर्व व्यापकता पर लक्षमी चंद को बड़ा अचंभा हुआ, वे बड़े लजजित हुए कि घर से शिरडी तक मार्क में जो कुछ हुआ, उसका उन्हें सब पता है, इस वक्त ने सांजे का प्रसाद लाकर दिया, जिससे पाकर वे बड़े प्रसन्न हुए, दूसरे दिन भी वे सांजा की आशा लगाए बैठे रहे, परन तो किसी वक्त ने वो प्रसाद न दिया, जिसके लिए वे अति-उत्सप थे, तीसरे दिन दो पहर की आरती पर बापु स प्रसाद से कहा, तुमको भूग लगी है, अच्छा हुआ, कमर में दर्ध भी है, लो, अब सांजे की ही करो दवा, उन्हें पना अचबभा हुआ कि मेरे मन के समस्त विचारों को उन्होंने जान लिया, वस्तताहा, बे सरवग्य है, ये हेमडपन के मूल ग्रंत में इस प्र कारण शायद किसी की नजर लगी हो, दूसरे दिन प्रातक काज, जब बाबा मस्जिद को गए, तो शामा से कहने लगे, कल जो मुझे कपसे पीड़ा हो रही थी, उसका मुठ्य कारण किसी की कूज रिष्टी ही है, मुझे तो ऐसा प्रतित होता है कि किसी की नजर लग गई इसलिए ये पीड़ा मुझे हुई, लक्षमी चन के मन में जो विजार उठ रहे थे, वही बाबा ने भी कह दिये, बाबा की सरवग्यता के अनेक प्रमान तथा भक्तों के पते उनका स्नेहा देखकर, लक्षमी चन बाबा के चरणों पर गिर पड़े और कहने लगे, आपक अपने चरणों के दीन दास की रक्षा कर उसका कल्यान करें, आपके भववायन आशक चरणों का स्परण करते हुए, मेरा जीवन आनन से रतीत हो जाए, ऐसी मेरी आप से विनम्र प्रातना है, बाबा से आशिरवाद और उदी लेकर वे मित्र के साथ प्रसन और उनकी किर्ती का गुणगान करते हुए, घर वापस लोटा आए, और सदैवा, उनके अनन्म्य भक्त बने रहे, शिर्डी जाने वालों के हाथ, वे उनको हार, कपूर और दक्षना भेजा करते थे, अब सुनिये बुरहन पूर की महिला की करते, अब हम दूसरी चिडिया या ये स्वपन अपने पती तथा अन्य लोगों को सुनाए, उसका फती डाक विभाग में नोप्री करता था, वे दोनों ही बड़े धार्मिक थे, जब उनका स्थानांतरन अकोला को हुआ, तो दोनों ने शिर्डी जाने का भी निष्ठे किया, और एक शुब दिन उन्होंने शिर्डी को प्रस्थान कर दिया, मार्ग में गुमती कीर्थ होकर, वे शिर्डी पहुंचे थे, और वहां दो महां तक थे, प्रते दिन वे मस्जच जाते, और बाबा का पूजन कर आनन से अपना समय व्यतित करते थे, यद्यपी दंपती खिचडी का नेवे जबेट करने क वही आते थे, परन्तु किसी कारणबाश उन्हें चौदा दिनों तक ऐसा सायोग प्राप्त नहों से, उनकी तरी इस कारिया में अब अधिक विलंबन नह करना चाहती थी, इसलिए जब पंधावे दिन दोपहर के समय वो फिचडी लेकर मस्जच में पहुंची, तो उसने परदा हटा कर भीतर चलिया जा, बड़े आश्चरी की बात थी कि उसने देखा कि बाबा की इच्छा उस दिन सबसे पहले खिचडी खाने की ही थी, जिसकी उन्हें आवश्यक्ता था, जब वो थाली लेकर भीतर आई तो बाबा को बड़ा हर्श हुआ और वे उसी में से ख अब तृतिय महान पक्षी की चत्था समय था, बिरम गाउं में रहने वाला मेगा अत्यंतर सीधा और अनपढ़ व्यक्ति था, वो रावादुर हवी साठे के यहां रुसरिये का काम किया करता था, वो शिवजी का परमभग था, और सदेव पंचाक्षरी मंत्र नमस्षिव संध्या की विधी तथा गायत्रि मंत्र चिख़ा दिया, साठे साभ ने श्री साइई बाबा को शिवजी का साक्षात अवतार बतला कर, उसे शिवजी भिजने का निश्टे किया, किन्तु साठे साभ से पूछने पर उन्होंने बताया कि श्री साइई बाबा तो यवन है, इसलिए मेगा ने सोचा कि श्रडी में एक यवन को प्रणाम करना पड़े, ये अच्छी बात नहीं, भोला भला आदमी तो वो था ही, इसलिए उसके मन में असमंजस पैदा हो गया, तब उसने अपने स्वामी से प्राफना की कि किर्पा कर मुझे वहां न भेज़े, पर हम त एक पत्र भेजा की मेगा का परिज़े बाबा से करा दे, श्रडी पहुंचने पर जब वो मस्जिद में घुसा तो बाबा अतन तो क्रोधित हो गया और उसे उन्होंने मस्जिद में आने से मना ही कर दे, वे गरजन करके कहने लगे, इसे बाहर निकल दो, फिर मेगा की और देखकर कहने लगे, कि तुम तो एक उच्छ कुलीन ब्राम्वन हो, और मैं निम्न जाती का एक यवन, तुम्हारी जाती भरष्ट हो जाएगी, इसलिए यहां से बाहर जाओ, यह शब सुनकर मेगा काप उठा, उसे बड़ा आश्चर यह हुआ, कि जो कुछ उसके मन में व प्रिम्बकेश्वर है, महां चला गया, वर्षभर के पश्चाथ, वो पुना शिर्डी आया, और इस बार दादा केल करके कहने से, उसे मस्जिद में रहने का उसर प्राप्ट हो गया, साई बाबा मौकिक उपदेश्वारा, मेगा की उन्नती करने के बदले, उसका अंतरीक सुधार कर रहे थे, उसकी स्थिती में परियाक तरिवतन होकर यतेश्ट प्रगती हो चुकी थी, और अब तो वो साई बाबा को शिवजी का साक्षात आवतार समझने लगा था, शिववपूजन में बिलवपत्रों की आवश्चता होती थी, इसलिए अपने शिवजी का प पूजन करता और इसके पश्चात की मस्जित में बाबा को परणाम करता, तथा कुछ देर चरण सेवा के पश्चात की चरणाम रत्वान करता, एक बार ऐसा हुआ कि खंडवा के मंदिर का द्वार बंत, इस कारण वो बिना पूजन किये ही वहां से लोट आया, और जब मस् ने उसे अपना पूजन करने की अमयोती थी, अब श्रवन कीजिए गंगास्तान के बारे, एक बार मकर संक्रांती के अउसर पर मेगा ने वचार किया कि बाबा को चंदन का लेप करूं, तथा गंगा जल से उन्हें स्नान कराण, बाबा ने पहले तो इसके लिए अपनी तब उसने बाबा को तैयार होने की सूचना थी, बाबा ने पुना मेगा से अनरोत किया कि मुझे इस जंजट से दूर ही रहने दे, मैं तो एक फकीर हूँ, मुझे गंगा जल से क्या प्रयोगे, परन्तु मेगा कुछ सुनता ही न, मेगा की ये द्रड धारना थी, कि शिव परवपर अपने शिव जी को स्नान कराना हमारा परम करतव्य है, अब तो बाबा को सहमत होना ही पड़ा, और नीचे उतर कर वे एक पीड़े पर बैड़ तथा अपना मस्तक आगे करते हुए कहने लगे कि, अरे मेगा, कम से कम इतनी कृपा तो करना कि केवल मेरे सिर पर ही पानी डालना सिर शरीर का परधा नम है, और उस पर पानी डालना ही पुरे शरीर पर पानी डालने के सदृष्ष certified, मेगा ने अच्छा-च्छा कहते हुए, बरतन खाकर सिर पर पानी डालना प्रारम किया, ऐसा करने से उसे इतनी प्रसंद्धा हुई कि उसने अब सिर ही भीगा और शेश भाग क्यों का क्यों बिलकुल सूखा ही है ये देख उसे बढ़ाश चरिया हुआ अब सुनिये त्रिशूल और पिंडी के बारे मेगा बाबा को दो स्थानों पर स्नान कराया करता था पहले वो बाबा को मस्जित ने स्नान कराता और फिर वाड़े के लिए उसे दर्शन दिया एक दिन प्रातक काल मेगा जब अर्दन निद्रावस्ता में अपनी शया पर पड़ा हुआ था तभी उसे उनके दर्शन हुए बाबा ने उसे जागरत जानकर अक्षद थेंके और कहा कि मेगा मुझे इत्रिशूल लगाओ इतना कहकर वे अद् उनके शब्द सुद्गत उसने उस सुद्धा से अपने आखे खुली परन तु देखा कि कोई नहीं केवल अक्षद ही यहां वहां दिखरे पड़े तब वो उटकर बाबा के पास गया और उन्हें अपने स्वप्न को सुनाने के पश्चाद उसने उन्हें त्रिशूल लग जागरत कर दिया है परन तु सभी द्वार कुर्ववत ही बन देखकर मैं मूरमती भ्रमित हो उठा हूँ कि कहीं स्वप्न तो नहीं देख रहा था बाबा ने आगे कहा कि मुझे प्रवेश करने के लिए किसी द्वार की आवश्चा नहीं है न मेरा कोई रूप ही है और नह मेगा वाड़े को लोट आया और बाबा के चित्तर के समीफी दिवार पर एक लाल त्रिशुल थी जिया दूसरे दिन दिन एक रामदासी भक पूने से आया उसने बाबा को प्रणाम कर शंकर की एक पिंडी भेट उसी समय मेगा भी वहां पहुंचे तब बाबा उनसे कहने लगे कि देखो शंकर भोले आ गये हैं अब उन्हें समभालो मेगा ने पिंडी पर त्रिशुल लगा देखा तो उसे महन विस्में हुआ वो वाड़े में आये इस समय काका साहिब दिख्षे थे स्नान के पश्चात सिर पर तवलिया डाले साई नाम का जाप कर रहे थे तब उन्हें कुछ घड़ी पूर्व ध्यान में देखे कुछ दिनों में जब त्रिशुल का खीचना पूर्ण हो गया तो बाबा ने बड़े चितर के पास ही उस पिंडी की स्थापना कर दिया जहां पे मेगा नित्य पूजन करता था मेगा को शिव पूजन से बड़ा प्रेम त्रिपुन ड़कीचने का अउसर देकर तथा पिंडी की स्थापना कर बाबा ने उसका विश्वास द्रिड़ कर दिया इस प्रकार कई वर्षों तक लगातार दोपहर और संध्या को नियमित आर्ती तथा पूजा कर 1912 में मेगा परलोग वासी हो गया बाबा ने उसके मृ अंति भोज ब्रह्मनों को दिये जाने की आध्या की इसका पालं काका साहिब दिख्षित ने किया यहां हमारा अध्याए 28 समाफ्त होता है श्री सद्गुरु साइनाथार पड़मस्तु शुभम भवत सप्तह पाराणा जतुर्थविश्वार्ण श्री साइन अमामा श्री स अम श्री साइनाथाय नमाहा अध्याए 29 प्राड़म साइ वबा की अनुमतिव और आशिर्वार दे कर अब हम अध्याए 29 का श्रवन करेंगा श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गोप्यो नमाहा श्री खुलदय वताय नमाहा श्री सीताराम चंद्राभ्याम नमाहा श्री सद्गुरु साइनाथाय नमाहा इस अध्याय में मदरासी भजनी मेला, तेंडूल कर पिताब और पुत्र, डॉक्टर कैप्टन हाटे और वामन नार्वेकर आदी की कथाएं सुनें मदरासी भजनी मेला लगबग 1916 में एक मदरासी भजन मंडली पवित्रकाशी की तीर थे यात्रा पर निकली उस मंडली में एक पुरुष उनकी स्त्री, पुत्री और साली थी, अभागे वश्ट, उनके नाम यहां नहीं दिये जा रहे हैं मार्ग में कहीं उनको सुनने में आया कि एहमद अगर के कोपर गाउं कालुका के श्रीडी ग्राम में श्री साई बबा नाम के एक महान संत रहते हैं जो बहुत बयालुआ और पहुचे हुए हैं वे उदार जिदै और अहेतुत खृपा सिंदू हैं वे प्रति दिन अपने भक्तों को रुपया बाठा करते हैं यदि कोई कलाकार महां जाकर अपनी कलाका पतर्शन करता है तो उसे भी पुरसकार मिलता है प्रति दिन दक्षणा में बाबा के पास बहुत रुपय एकठा हो जाया करते हैं इन रुप्यों में से बेनित्ग एक रुपएा बक्तखॅणाजी की तीन वर्षिय तन्याआ अमनी को किसी को रुपए से पांच रुपे तक छे रुपे अमनी की मा जमली को और دس से बीस रुपे तक और कभी-कभी पचास रुपे भी अपनी इच्छानुसार अन्यवद्टो को दिया करते थे ये सुनकर मंडली शिर्डिया करूखी थी मंडली बहुत सुन्दर भजन और गायन क्या करती थी परन्तु उनका भीतरी थे तो द्रूब्यो पारजन ही था मंडली में तीन वक्ति तो बड़े ही लाल्ची थी के वल प्रधान स्त्री का ही सभाव इन लोगों स से उसके इश्ड़ रूप में दर्शन दिया और केवल उसे ही बाबा सीतानात के रूप में दिखलाई दिये जबकि अन्य उपस्तित लोगों को सामाने ही अपने प्रिय इश्ड़ का दर्शन पाकर वो द्रवित हो गई तथा उसका कंट रूंद गया और आँखों से श्री राम स्परूप में उसे कैसे दर्शन हुए इत्यादी उसने सब बताए पती ने सुचा कि मेरी स्ट्री बहुत भूली और ठाउक है अतख इसे राम का दर्शन होना एक मानसी क्रिकार क्यातरिक तुछ नहीं उसने ऐसा कहकर उसके उपक्षा कर दी कि कहीं ये भी संब स्थिर और संत्रुक्त हो चुका था अब सुनिया आश्टेरिया जनक तर्शन के बारे इस प्रकार दीन बीटे गए एक दिन रातरी में उसके पती को एक विचितर स्वपन आया उसने देखा कि एक बड़े शहर में पुलिस ने गिरफतार कर रसी से बांकर उसे कारावास मे डाल दिया तक पश्चा थी उसने देखा कि बाबा शांत मुद्रा में सिकंजों के बाहर उसके समीब खड़े हैं उन्हें अपने समीब खड़े देखकर वो गिरगरा कर कहने लगा आपकी किरती सुनकर ही मैं आपके स्वी चर्णों में आया फिर आपके निकट होते हुए मेरे उपर ये विपदा क्यों आई तब वे बोले तुम्हें अपने बुरे कर्मों का फल अवश्च बगतना चाहिए उपना बोला कि इस जीवन में मुझे अपने ऐसे कर्म की सुनती नहीं जिसके कारण मुझे ये दूर दिन देखने को मिला बाबा ने कहा कि यदि इस जन उसे भस हो जाना चाहिए जिस प्रकार सुकी घास अगनी दौरा शीग रभस को हो जाती है बाबा ने कुछा क्या तुम्हारा सचमुच ऐसा द्रड़ विश्वास है उसने कहा हाँ बाबा ने उससे अपनी आँखे बं करने को कहा और जब उसने आँखे बं की उसे किसी भा बाबा बोले बच्चू अब तुम्हारी अच्छी तरह खबर ली जाएगी पुलीस अजीकारी अभी आएंगे और तुम्हें गिरफ़तार कर लेगा तब वो गिरफ़तार करने लगा कि आप क्या तिरे मेरी रक्षा और कौन कर सकता है मुझे तो एक मात आपी का साहरा है भ बाबा ने पूछा कि मुझे बताओ तो तुम्हारे इस नमस्कार और पिछले नमस्कारों में किसी प्रकार की भिनता है या नहीं इसका उत्तर अच्छी तरह सोच कर तो वो बोला कि आकाश और पाताल में जो अंतर है वही अंतर मेरे पहले और इस नमस्कार में हैं मेरे तुम्हारा यवन पीरों में विश्वास नहीं, प्रत्युत्तर में उसने कहा है जी नहीं, तब वे फिर पुछने लगे कि, क्या तुम्हारे घर में एक पंजा नहीं, क्या तुम्हारे घर में अभी भी एक काड़ बीबी नामक देवी है, जिसके सामने तुम विवा तथा अ बाबा ने जो ही उससे पीछे घुमने को कहा तो उसने देखा कि श्री रामदास स्वामी उसके सामने खड़े हैं और जैसे ही वो उनके चरणों पर गिरने को तक्र हुआ वे तुरंत अदुर्श हो गए। तब वो बाबा से कहने लगा आप तो बृत प्रतीत होते हों क्या आ बाबा लुप्त हो गया और तभी उसकी नीन भी खुल गए। जागरत होते ही वो गंविरता पुर्वा के इस वपना पर विचार करने लगा उसकी मानसिक प्रवृत्ती में पूर्ण परिवर्तन हो गया। अब उसे बाबा की महनता विदित हो चुकी थी। उसकी लोभी त जब सब लोग मस्जद में आर्टी के ने में तरिकत रित हुए तब बाबा ने उसे पसाद में लगबग दो रुपे की मिठाई है और दो रुपे नगत अपने पास से दे कर आशिवा दिया। उसे कुछ दिन और रोक कर उन्होंने आशिश देते हुए कहा कि अल्ला तुम में कोई कश्ट या अस्विधा न हुई और वे अपने घर सरकुछल पहुंगे उन्हें बाबा के श्री वच्छनों तथा आशिर्वार और उनकी कृपा से प्राप उस आननं की सदय वस्कृति बनी रहे। इस खथा से विजित होता है कि बाबा किस प्रकार अपने भक्तों करने मराठी भाषा में श्री साइनात हाजनमाला नामत एक कुस्तक प्रिक्षी है जिसमें लगबर आट सो अभंग और पदों का समावेश तथा बाबा की लिलाओं का मधरु वालनन है ये बाबा के भक्तों के पढ़ने योग्य कुस्तक है उनका जैश्ट कुत्र बाबू परिक्षा में बैटने के लिए अन्वरत अभ्यास कर रहा है उसने कई जोतिशियों को अपनी जन कुंडली दिखाई परन्तु सभी ने बतलाया कि इस वर्ष उसके ग्रह उत्तम नहीं है किन्तु अगले वर्ष परिक्षा में बैटने से उसे अवच्छ सखलता प्राप्त ह परिक्षा में बैटने से उसे बड़ी निराशा हुई और वो आशांत हो गया थोड़े दिनों के साथ उसने अपने कुटर की निराशा कर दथा आशांती के बाद भी बाबा से कहते है उनके कुछ दिनों के पश्चात ही परिक्षा में बैटना था बाबा कहने लगे कि परश उत्रण हो जाए उससे कहना कि निराश होने की कोई बात नहीं माने घर आकर माबा का संदेश पुत्र को सुना दिया उसने परिश्रम किया और परिक्षा में बैट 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 सब परचों के जवाब बहुत अच्छे लिखे थे परंतु फिर भी संचय ग्रस्थ होकर उसने सोचा कि संभव है कि उत्रण होने योग्यांक मुझे प्राप्त नहों हो सो इसलिए उसने मौफी परिक्षा में बैटने का विचार त्याग दे परिक्षत तो उसके पीछे ही लगा था उसने एक इत्यारती द्वारा सोचना भेजी कि उसे लिखित परिक्षा में उत्रण होने लायक अंग प्राप्त है अब उसे मौफी परिक्षा में होस्चा ही बैटना चाहिए इस प्रकार प्रत्सान पाकर वो उसमें भी बैट गया तथा दोनों परिक्षाओं में उत्रण हो गया उस वर्ष्ट की ग्रहद अशा विपरित होते हुए भी बाबा की किर्पा से उसने सफलता पाई यहां केवल इतनी ही बात ध्यान देने योग्या है कि कश्ट और संशे की उत्पत्ती अंत में द्रण विश्वास में परिणित हो जाती है जैसी भी हो परिक्षा तो होती ही है परनतों यदि हम बाबा पर द्रण विश्वास और श्रत्ना रखकर रायतन करते रहें तो हमें सफलता अवश्य ही मिले इसी बालक के पिता रखुनात राव बंबई के एक विदेशी गलसाइट पम में नोख्री करते थे वे बहुत बृद्ध हो चुके थे और अपना कार्या सुचारू रूप से नहीं कर सकते थे इसलिए वे अब चुट्टी लेकर विश्राम करना चाहते थे चुट्टी लेने पर भी उनके शारीरिक स्वास्त में कोई परिवर्तन न हुआ अब ये आवश्रक था कि सेवा निमृत्ती की पुर्वकालिक छुट्टी ली जाए एक प्रित्र और विश्वास पात्र नौकर पोने के नाते प्रधान मैनेजर ने उन्हें पेंशन देकर सेवा निमृत्त करने का निरने नहीं नहीं पेंशन कितनी दी जाया ये प्रशन विचाराधीन था उन्हें देर सो रुपे मासिक पेंशन मिलता था इस हिसाब से पेंशन हुई 75 रुपे जो कि उनके किटम के निर्वा है तू और परियाप थी इसलिए वे बड़ी चिंखी थे निरने होने के 15 दिन पूर वही बाबा ने श्रीमती तेंडुलकर को इस फ़क्त में दर्शन देकर कहा कि मेरी इच्छा है कि पेंशन सो रुपे दी जाया क्या तुम्हें इससे संतोश होगा श्रीमती तेंडुलकर ने कहा कि बाबा मुझदासी से आप क्या पूछते हैं हमें तो आपके श्री चरणों में पूर्न विश्वास है यह दिपी बाबा ने सो रुपे कहे थे परन्त उसे विशेष प्रकरन समझ कर 10 रुपे अधिक अर्थाथ 110 रुपे पेंशन निश्च रखते थे अब क्याप्टन हाटे साब की कहानी सुखी बिकानर के निवासी क्याप्टन हाटे बाबा के परमभग थे एक बास वप्षा कि क्या तुमें मेरी विसमृती हो गई श्री हाटे ने उनके श्री चरणों से लिपट कर कहा कि यह दिबालत अपनी मा को भूल जाए तो क्या वो जीवित रह सकता है इतना कहकर शीहाटेश शीगरम बगीचे में जाकर कुछ वल पपड़ी तोड़ा है और एक ठाली में सिधा यानि सूखी भीक्षा तथा दक्षिना रखकर बाबा को भेट कर गया उसी समय उनकी आँखे खुल गई और उन्हें आईसा भान हुआ कि ये तो एक स्वक्ण था फिर वे इस सब बस्टूएं जो उन्होंने स्वक्ण में देखी थी बाबा के पास श्रीडी भेजने का निश्चे कर ज़िए कुछ दिनों के पश्चा तो एगवालियर आये और वहां से अपने एक मित्र को बारा रुपयों का मनी ओर भेज कर पत्र में लिख भेजा कि दो रुपयों में सीधा की सामगरी और वल पपड़ी आदी मोल लेकर तथा दस रुपए दक्षणा स्वरूप रखकर मेरी और से बाबा को भेट देदा उनके मित्र ने श्री आकर सब बस्तुएं तो संग्रह कर ली और तो वल पपड़ी प्राक्ट करने में उन्हें अतनत कठिनाई हुई थोड़ी देर के पश्चाथ की उन्होंने एक स्ट्री को सिर्पर टोपड़ी रखे सामने से आपे देखा उन्हें ये देखकर अक्कंता अश्चरी हुआ कि उस टोपरी में वल पपड़ी के अतिरे के कुछ भी न था तब उन्होंने वल पपड़ी खरीद कर सब एकत्री तवस्तुएं लेकर मस्जित में जाकर श्री हाटे की ओर से बाबा को भेट कर दूसरे दिन श्री निमोन करने उसका नेवेद्य याने चाबल और वल पपड़ी के सब्जी तैयार कर बाबा को भोजन करा सब लोगों को बड़ा विस्वए हुआ कि बाबा ने भोजन में केवल वल पपड़ी ही खाई और अन्य वस्तों को सपर्ष तक न किया उनके मित्र द्वारा जब इस समाचार को पता कैप्टन हाटे को चला तो वे गदगद होटे और उनके हर्ष का पारावार मेरा पवित्र रुपया एक अन्य उसर पर क्याप्टन हाटे ने विचार किया कि बाबा के पवित्र करकम लो द्वारास परशित एक रुपया लाकर अपने घर में अवश्य ही रखना चाहिए अचानकी उनकी भेट अपने एक मित्र से हो गई जो श्रीडी जा रहा है उनके हाथ ही श्री हाटे ने एक रुपया भेज़ी श्रीडी पहुंचने पर बाबा को यथायों के परणाम करने के पश्चाद उसने दक्षना भेट जिसे उन्होंने तुरंधी अपने जेब में लगे कि उदी सहीत ये रुपया अपने मित्र को लोड़ते हैं मुझे उनसे कुछ नहीं चाहिए उनसे कहना कि वे आनन पुर्वक रहे हैं मित्र ने ग्वालियर आकर हो रुपया खाटे को देकर वहां जो कुछ हुआ था वो सब उन्हें सुना जिससे सुनकर उन्हें बड वामन नार्वेकर श्रोतागर्ण अब एक भिन कथा श्रवन करें एक महाशय जिनका नाम वामन नारवेकर था उनकी साई चर्णों में प्रगाड प्रिती थी एक बार वे एक ऐसी मुद्रा लाये जिसके एक और नाम लक्षमन और सीता तथा दूसरी और करबद्ध मुद्र वामन मालती का चित्रंकित था उन्होंने ये मुद्रा बाबा को इस अभिप्राय से भेंट की कि वे इसे अपने करसपश से पवित्र कर उदी सहीत लोटा दे परंतु उन्होंने उसे तुरंत अपनी जेब में रख लिया शामा ने वामन राव की इच्छा बता कर उनसे मु पच्छी सुप्या देना स्विकार करें तो मैं इसे लोटा दूँगा वो मुद्रा वापस पाने के है तू श्री वामन राव ने पच्छी सुप्या एकत्रित कर उन्हें भेट तब बाबा कहने लगे कि इस मुद्रा का मूल ये तो पच्छी सुप्यों से कहीं अधिक है श हमारा 29 अध्याय समाप्त होता है श्री सद्गोरु साइनाथार पनमस्तुद शुभम भवत जो अम श्री साइनाथायनमहा आध्या तीस प्रालम बाबा की अनुमति से अब हम अध्याय तीस का श्रवण करेंगे इस अध्याए में शिर्री को खीचे गए भाग उनके बारे में सुनिया गए बणी के काकाबै दूसरे थे खुशालचन और बंबे के रामलाल पंजाब इस अध्याए में बतलाया गया है कि तीन अन्यभक किस प्रकार श्रीडी के ओर खीचे गए प्राक कथन जो बिना किसी कारण भक्तों पर स्निह करने वाले दया के सागर है तथा निर्गुन होकर भी भक्तों के प्रेमवश ही जिनोंने स्वेच्छा पुर्वक मानव शरीर धारन किया जो ऐसे भक्तव अच्छल हैं कि जिनके दर्शन मात्र से ही भाउसागर के भय और समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं ऐसे ही श्री साइनात महराज को हम नमन करें भक्तों को आत्मदर्शन कराना ही संतों का प्रधान कारिया है श्री साइन जो संत शिरोमनी है उनका तो मुख्य धेय ही यही है जो उनके श्री चरणों की शरण में जाते हैं उनके समस्त पात नश्ट होकर निश्चित ही दिन प्रति दिन प्रगती करते हैं उनके श्री चरणों का स्मारण कर पवित्र स्थानों से भक्तगंड शिरिडी आते और उनके समीब बैटकर श्लोक पढ़कर गायत्री मंत्र का जाप किया करते थे परंतु जो निर्बल तथा सर्व प्रकार से दीन हीन है और जो ये भी नहीं जानते कि भक्ति किसे कहते है उनका तो केवल इतना ही विश्वास है कि अन्य सब लोग उन्हें असाहय छोड़कर उपेक्षा भले ही करते हैं परंतु अनाथो के नाथ और प्रभूशी साई मेरा कभी परित्याक न करें जिन पर वे कृपा करें उन्हें प्रचंड शक्ति मित्यानित्यमे विवेक तथा ज्यान सहज ही प्राप्त हो जाता है वे अपने भक्तों की इच्छाएं जानकर उन्हें पूर्ण किया करते हैं इसलिए भुक्तों को मनोवांचित फल की प्राप्ती हो जाया करती है और वे सदाक्रितक्य बने रहते हैं। हम उन्हें साश्टांग प्रणाम कर प्राथना करते हैं कि वे हमारी तुरूटियों की और ध्यान न देकर हमें समझ तकष्टों से बचा लिए। जो विपत्ती ग्रस प्राणी इस प्रकार श्री साई से प्राथना करता है उनकी क्रिपा से उसे पूर्ण शांती तथा सुक्र समर्द भी प्राप्त होती है। जो प्राथना करेगा उसे श्री साई की महांता और सर्व वैपक्ता विपित हो जाएगा। विवाल और अलोचना करना चाहते हैं। उन्हें इन कथाओं के और ध्यान देने की आवश्यक्ता भी नहीं है। यहां तर्की नहीं। परन प्रगाड, प्रेन और भक्ती के अतिंदा प्रेक्षा है। विद्वान भक्त तथा श्रधालुजन अत्वा जो अपने को साई पत सेवक समझते हैं। उन्हें ही ये कथाएं रुचिकर्द तथा शिक्षाप्रद पतीत होंगी। अन्य लोगों के लिए तो वे केवल कपोल कलपना हैं। श्री साई के अंतरंग भक्तों को श्री साई लिलाएं कलपतरु के सद्रुष हैं। श्री साई लिला रुपिय अमरतपां करने से अग्यानी जीवों को ग्यान, ग्रस्था श्रमियों को संतोश, तथा ममुक्षों को एक उच्छ साधन प्राक्त होता है। अब हम इस अध्याई की मूल कफा पर आते हैं ये कथा काका जी बैद की है नासिक जिले के वणी ग्राम में काका जी बैद नाम के एक रख्ती रहते थे वे श्री सप्ते श्रंगी देवी के मुख्च पुजारी थी एक बार वे विपत्तियों में कुछ इस परकार ग्रासित हुए कि उनके चित की शांती भूंद हो गए और वे बिलकुल निराश हो उटे एक दिन अती व्यत्थित होकर देवी के मंदे में जाकर अंतकरन से वे प्रार्थना करने लगे की हे देवी हे दया मई मुझे प्रष्टों से शीख रमुक्त करो उनकी प्रार्थना से देवी प्रसंद हो गई और उसी रात्री को उन्हें स्वापन में बोली की तू बाबा के पास जा वहां तेरा मन शान और स्थिर हो जाए बाबा का परिचाए जानने को काटा जी बड़े उच्चुप थे और अग्तु देवी से प्रश्ण करने के पूरव ही उनकी निद्रा भंग हो गई वे विचारने लगे कि ऐसे ये कौन से बाबा है जिनकी और देवी ने मुझे संकेत किया है कुछ देर विचार करने के पश्चार थे वे इस निशकर्ष पर पहुंचे की संभव है कि वे त्रमकेश और बाबा शिवजी ही हो इसलिए वे पवितर तीर थे त्रमकेश वर गए और वहाँ दस दिन ब्यतित थे वे प्रातकाल उटकर स्नानादी से निवृत्त हो रुद्रमंत्र का जापकर साथी साथ अभिशेक वान्यधार्मिक त्रित्य भी करने लगए वरन तो उनका मन पुर्ववत का शांत बना रहा तब फिर अपने घर लोटकर व्याति करून स्वर में देवी की स्थूति करने लगे उसी रात्री में देवी ने पुना स्वप्ण में दर्शन देकर कहा कि तु व्यर्था ही द्रम्बकेश्वर क्यों गया बाबा से तो मेरा अभित्राय था श्रिडी के श्री साई समझ से अब काकाजी के समख मुख्य प्रश्ण ये उपस्थित हो गया कि वै कैसे और कब श्रीडी जाकर बाबा के दर्शन का लाब उठाएं यथार्थ में यदि कोई व्यक्ति किसी संथ के दर्शन को आतुर हो तो किवल संथ ही नहीं भगवान भी उसकी इच्छा पूर्ण कर देते हैं वस्तुता यदि पुछा जाए तो संथ और अनंद एक ही है और उनमें कोई भिन्नता नहीं यदि कोई कहे कि मैं स्वता ही अमुग संथ के दर्शन को जाऊंगा तो इसे निरे दंभ के अतिरिक्प्रक्ट और क्या कहा जा सकता है संथ की इच्छा के विरुद उनके समीव जाकर कौन दर्शन ले सकता है उनकी सक्ता के बिना वृट्ष का एक पत्ता भी नहीं हिल सकता जिनकी तीवरो उतकंठा नहीं शिख्रता से उनकी मनोकामना भी पूर्ण हो जो निमंतरण लेता है वो आदरातित्य का प्रबन भी करता है काका जी के संबन में सच मुछ यही हुआ शामा की मान्यता के बारे में सुने जब काका जी शेड़ी यात्रा करने का विचार कर रहे थे उसी समय उनके यहां एक अतित्थी आया जो कि शामा के अतिरिक और कोई नोई है शामा बाबा के अंतरंग भक्तों में से वे ठीक इसी समय बड़ी में क्यों और कैसे आप हुँचे अब हम इस पर द्रिश्टी दागे बाल्या वस्था में वे एक बार बहुत बिमार पड़ गए थे उनकी माता ने अपनी कुलदेवी सफ्तश्रंगी से प्राफ्थना की कि यदि मेरा पुत्र निरोग हो जाए तो मैं उसे तुम्हारे चरणों पर लाकर ड़ा लिए कुछ परशों के पश्चाथ ही उनकी माता के स्तन में दाध हो गए तब उन्हें पुनत देवी से प्राफ्थना की कि यदि मैं रोग मुक्त हो जाऊं तो मैं तुम्हें चांदी के दो स्तन चड़ाऊं पर ये दोनों वचन अधुरे ही रहे परन्तु जब वे बृत्टी शया पर पड़ी थी तो उन्होंने अपने पुत्र शामा को समीब बला कर उन दोनों वचनों की स्वृति दिलाई तथा उन्हें पूर्ण करने का आश्वासन फाकर प्राण जाग दिया कुछ दिनों के पश्चाथ वे अपनी ये प्रतिग्या भूल गए और इसे भूले पूरे तीस वर्ष बतीत हो गए तभी एक प्रसित जोच्छी श्रीडी आया और महां लगबग एक मास पर श्रीमन बूटी साहिब और अन्य लोगों को बतलाई उनकी सभी भविश्यवानी प्राया सही नहीं जिन से सब तो पूर्ण संतोष्थ था शामा के लगूब भ्राता बापाजी ने भी उनसे कुछ प्रश्ण पूचे तब जोच्छी ने उन्हें बताया कि तुम्हारे जेश्ट भ्राता ने अपनी माता को मृत्युशया पर जो वचन दिये थे उनके अब तक पूर्ण न किये जाने के कारण देवी असंतुष्ठ होकर उन्हें कष्ट पहुचा रही है जोच्छी की बाद सुनकर शामा को उन्हें अपूर्ण वचनों की सुर्टी हो आई अब और विलम करना खतरनाख समझ कर उन्होंने सुनार को बलाकर शीधर चांदी के दोस्तन तयार कराए और उन्हें मस्जित में ले जाकर बाबा के समक्ष प्रक दिया तथा प्रणाम कर उन्हें सुर्टी कर वचनमत करने की प्रक शामा ने कहा कि मेरे लिए सब्ते सुन्गी देवी आप ही है पर उन्तु बाबा ने साग्रह कहा कि तुम इन्हें स्वयम ले जाकर देवी के चड़नों में आर्पित कर दो बाबा क्या क्या वो उदी लेकर उन्होंने वणी से प्रस्थान कर दिया पुजारी का घर पुछते पुछते वे काका जी के पास जा पांचे काका जी इस समय बाबा के दर्शनों को बड़े उच्चुक थे और ठीक ऐसे ही मौके पर शामा भी वहां पहुँच गया वो सयोग भी कैसा विच्चतर था काका जी ने अगंतुक से उनका परिचप राक्तर पुछा कि आप कहां से पढ़ा रहे हैं जब उन्होंने सुना कि वे श्रड़ी से ही आ रहे हैं तो वे एकदम प्रेमान मत्त हो शामा से लिपड़ गए और फिर दोनों का श्री साई लीडाओं का वाकाला आरंभ हो गया अपने वचन सन्बंदी कुट्कियों को पूर्ण कर वे काका जी के साथ सिर्डी लवगा है काका मस्जिद वांच कर बाबा के श्री चरणों से जा लिपने उनके नेद्रों से प्रेमा श्रोमों की धारा बहने लगी और उनका चित स्थिर हो गया देवी के दृष्टांता अनुसार जैसे ही उन्होंने बाबा के दर्शन किये उनके मन की अश्रांती तुरंट नश्ट हो गई और वे परम शांती का अनुभा करने लगे वे विचार करने लगे कि कैसी अद्वत शक्ती है कि बिना कोई संभाशन या प्रश्णोत तर किये अठ्वा आश्शिष पाये दर्शन मात्र से ही अपार प्रसनता हो रही सच मुच में दर्शन का महत वतो इसे ही कहते हैं उनके तुर्शित नेत्र साही जणों पर स्थिर हो गए और वे अपनी जिवा से एक शब भी न बोल सकी बाबा की अन्या लिलाएं सुनकर उन्हें आपार आनंद हुआ और वे पूर्न तहा बाबा के शर्णागत हो गए सब जिन्ताओं और कश्टों को भूल कर वे परम आनंदित हुए उन्होंने वहां सुख परवत बारा दिन व्यतित किये और फिर बाबा की आग्या आशिरवात तथा उदी प्राक्ट कर अपने घर लोग गए अब रहता निवासी खुशाल चन की कहानी सुने ऐसा कहते हैं कि प्रातब बेला में जो स्वपना आता है वो बवधा जागरता उस्था में सक्के ही निकलता है ठीक है ऐसा ही होता होगा और तो बाबा के संबन में समय का ऐसा कोई परतिबन नहीं ऐसा ही एक उधारन ट्रस् अंदेश सुनकर उन्हें महान आश्चर हुआ और वे कहने लगे कि दोपहर को भोजन के उपरान थुड़ी देर मुझे जपकी आ गई थी तब ही बाबा स्वपन में आये और मुझे शीग्रही शिरडी आने को कहा वरं तो फोड़े का उचित प्रबंद नहों सकने के कारण मैंने अपने पुतर को ये सुचना देने के लिए ही उनके पास भेजा था जब वो गाउं की सीमा तक ही पहुँचा था तब ही आप सामने से तांगे में आते दिखें थे दोनों उस तांगे में बैटकर शिरडी पहुँचे तथा बाबा से भेटकर उन्हें बड़ी प्रस देकर शिर्डी आने पुपा उन्हें नाम ग्राम का कुछ भी पता न चल रहा था उनको श्री दर्शन करने की तीवरोत कंथा तो थी पर उनको पताठी का ना ज्यात नो होने के कारण वे बड़े असमंजस में पड़े हुए थे जो आमंतरन देता है वही आने का प्रबन भ वे इस चित्र के ही सद्रिश थे पूश्टाच करने पर उन्हें ग्यात कुआ कि ये चित्र शिर्डी के श्री साई समर्थ का है और तब उन्होंने शीगर ही श्री को प्रस्थान कर दिया तथा जीवन परियंत श्री में ही निवास किया इस प्रकार बाबा ने अपने भक्त प्रस्थान के लिए श्रीडी में बुलाया और उनकी लोकिक तथा पाल लोकिक समस्त इच्छाएं पूर्ण की तीसवा अध्या यहां समाप्त उता है श्री सगरू साई नाथार पनमस्तु शुभममवदवदवदवदवदवदवदवदवदवदवदवदवदवदव इस अध्याय में मुट्टिदांद शन्या सी लिजयानन, बाला रम मानकर, नूलकर, मेखा, बाग की मुक्ति इसका वरनन किया गया है इस अध्याय में हेमारपन बाबा के सामने कुछ भक्तों कीमर्ट्यु तथा बात के प्राण क्या की कथा का वरनन करते है प्रालम वो जो कुछ भी द्रिश्ष देखता है स्री कृष्ण ने गीता के आठवे अध्धाय में कहा है कि जो अपने जीवन के अंतिम खण में मुझे स्परन करता है वो मुझे ही प्राप्त होता है तथा उस समय वो जो कुछ भी दृष्ष देखता है उसी को अंत में पाता है ये कोई भी निश्चयात्मक रूप से नहीं कह सकता कि उस खण हम केवल उत्तम विचार ही कर सकेंगे जहां तक अनुभों में आया है ऐसा प्रपीत होता है कि उस समय अनेक कारणों से भैवित होने की संभावना रहती है इसके अनेक कारण है इसलिए मन को इच्छानुसार किसी उत्तम विचार के चिंतन में ही लगाने के लिए नित्याभ्यास अत्यंत आवश्चत इस कारण सभी संथों ने हरी स्मरण और जाप को ही स्रेष्ठ बताया ताकि मृत्यू के समय में हम किसी घरेलू उल्जन में न पड़ जाने अतक ऐसे उससर पर भक्तगन पूर्ण ताहा संतों के शरनागत को जाते है ताकि संत जो कि सर्वग्या है उचित पथपथशन कर हमारी यतेश्ट साहता कर इसी परकार के कुछ उधारन नीचे दिया जाते है सुनिये विजयानन एक मदरासी सन्यासी विजयानन मान सरोवर की आत्रा करने में की मार्ग में वे बाबा की कीरती सुनतर शिर्डी आए जहां उनकी भेंट हरिद्वार के स्वामदेव जी स्वामी से हुई और इनसे उन्होंने मान सरोवर की यात्रा के संबन में पूश्टाच की स्वामी जी ने उन्हें बताया कि मान सरोवर गंगोत्री से पांसो मिल उत्तर की ओर है तथा मार्ग में जो कष्ट होते हैं उनका भी उल्लेक दिया जैसे कि बर्ख की अधिक्ता, पचास कोश तक भाषा की बिन्नता तथा भूटानवासियों के संशेई स्वभाव जो यात्रियों को अधिक कश्ट पहुचाया करते हैं यह सब सुनकर सन्यासी का चित्व उदास हो गया और उसने यात्रा करने का विज़ार ट्याकर मस्जित में जाकर बाबा के श्री चर्णो का स्परश किया बाबा कुरोधित होकर कहने लगे इस निकमे सन्यासी को निकलो यहां से इसका संथ करना बगर्थ है सन्यासी बाबा के सभाव से पूर्ण अपरिचित उसे बड़ी मिराशा हुई पर उन्तु महां जो कुछ भी गतिविधिया चल रही थी उन्हें वो बैठे-बैठे ही देखता रहा प्रातक्काल का दर्बार लोगों से ठसा ठस भरा हुआ था और बाबा को यथाविधी अविशे कराया जा रहा था कोई पात प्रक्षालं कर रहा था तो कोई चाणों को छूकर तथा कोई तिर्थसपश से अपने नेत्रत्त कर रहा था कुछ लोग उन्हें चंदन का लेप लगा रहे थे मदरास से पत्र आया कि उसकी मा किस्तिती अत्यंत चिंता जनक इससे पढ़कर उसे बड़ी निराशा हुई और वो अपनी मा के दर्शन की इच्छा ठाने लगा परन्तु बाबा की आग्या के बिना वो शिर्डी से जाही कैसे सकता था इसलिए वो हाथ में पत्र लेकर उनके समीब गया और उनसे घर लोटने की अनुदी मा तरिकाल दर्शी बाबा को तो सब का भविश्य बिदी थी था उन्होंने कहा कि जब तुम्हें अपनी मां से इतना मोह था तो फिर सन्यास धारन करने का कश्ट ही क्यों उठाया ममता या मोह भगवा वस्त्रधारियों को क्या शोभा देता है जो चुपचाप अपने स्थान पर रहेकर कुछ दिन शांती पुरवग बिताओ परंतु सावधान वाडे में चोर अधिक है इसलिए द्वार बन कर सावधानी से रहना नहीं तो चोर सब को चुरा कर ले जाए लक्ष्मी याने संप्रती चंचला है और ये शरीर भी नाश्वान है ऐसा ही समझकर इह लोकिक वो पारलोकिक समस्त पदार्थों का मोह त्याकर अपना करतब व्यकर जो इस प्रकार का आचरण कर श्री हरी के शरनागत हो जाता है उसका सब कष्टों से शीग रचुटकारा हो उसे परमानन की प्राप्ती हो जाती है जो परमात्मा का ध्यान वचिंतन प्रेम और भक्ति पुर्वक करता है परमात्मा भी उसकी अविलम्व साहता करते है पूर्व जन्मों के शुभस अंसकारों के फ्लस रूप ही तुम यहां पहुंचे जाते है और अब जो कुछ मैं कहता हूं उसे ध्यान बुर्वक सुनो और अपने अंतिम धेये पर विचार कर इच्छा रहित होकर कल से भागवत का तीन सप्टाह तक पठन पाठन प्रारम क तब भगवान प्रसन्न होंगे और तुम्हारे सब दुख दूर करतेंगे माया का आवरन दूर होकर तुम्हें शांती प्राप्त होगी बाबा ने उसका अंतिकाल समीब देखकर उसे ये उक्छार बता दिया और साथ की राम विज़ा पढ़ने की भी आगया जिससे अधिक प्रसन्न होते हैं। बाबा ने इस प्रकार सन्यासी की साहता कर उसे सद्गती प्रकाने अब सुनिये बाला राम मानकर बाला राम मानकर नामक एक ग्रहस्त बाबा के परमभक थे जब उनकी पत्नी का देहान्त हुआ तो वे बड़े निराश हो गये और सब घरबार अपने लड़के को सौंप प रहने को का मानकर कि इच्छा उनका सान्यत जो छोड़कर अन्यतर कहीं जाने की नर थी परन्तु बाबा ने उन्हें समझाया कि तुम्हारे कल्यानार्थ ही मैं ये उत्तम उपायकों ने बतला रहा हूं इसलिए वहां जाकर दिन में तीन बार प्रभु का ध्यान करो बाबा द्वारा बताई गई विधी से उसने प्रभु का ध्यान करना प्रारम कर दिया और कुछ दिनों के पश्चात ही उसे दर्शन प्राप्त हो गया बहुदा भक्तों को समाधी या तुरियावस्था में ही दर्शन होते हैं परन्तु मानकर जब तुरियावस्था से प्रकृता पर उठने लगे थे, इसी कारएं, मैंने तुम्हें वहाँ भेजा कि तुम्हारे चंचल मन को शांती प्राप्त हो, तुम्हारी धारणा थी कि मैं शिर्डी में ही विद्धिमान हूँ, और साड़े तीन हाथ के इस पंच तत्व के पुतले के अत्रिक कुछ नहीं हूँ, परं से दादर रेल द्वारा जाना काता था, परंतु जब वो टिकेट घर पहुंचा, तो वहाँ अधिक भिड़ के कारण वो टिकेट खरी दी से, इतने में ही एक देहा थी, जिसके कंदे पर एक कंबल पड़ा था, तथा शरीर पर केवल एक लंगोटी के अत्रिक कुछ नहीं वहाँ आया, और मानकर से पूछने लगा, आप कहां जा रहे हैं, मानकर ने उत्तर दिया कि मैं दादर जा रहा हूं, तब वो कहने लगा कि मेरा ये दादर का टिकेट आप ले लीजे, क्योंकि मुझे यहाँ एक आवश्यक कारिया आज आने के कारण मेरा जाना आज न हो सक मानकर को टिकेट पाकर बड़ी प्रसंदता हुई और अपनी जेब से वे पैसे निकलने लगते, इतने में टिकेट देने वाला आदमी भीड में कहीं अदुर्श हो गया, मानकर ने भीड में परियाप चानवीन की, परंतु सब गर्थ ही हुआ, जब तक गाड़ी नहीं ऑब वो सदयो बाबा के वचनों और आग्या का पालन करने लगा, अंतो अधगए शाली ने बाबा के सम्मक उंका आशिरवाद प्राप्तर कर अपने प्रांट क्याता है, अब तात्या सहले नूलकर के बारे में सुनिए, हेमाड़ पंत ने तात्या सहले नूलकर के संबन मे कोई विवरन नहीं लिखा है केवल इतना ही लिखा है कि उनका देहान श्रीडी में हुआ था साई लीड़ा पत्रिका में संचित विवरन प्रकाशित हुआ था सन 1909 में जिस समय ताट्या साहिब पंधरपुर में उपनियादीश थे उसी समय नाना साहिब चांदोर कर भी वहाँ के मामलत दार थे ये दोनों आपस में बाउधान मिला करते और प्रेम पुर्वक वार्थला किया करते थे ताट्या साहिब संतों में अविश्वास करते थे जबकि नाना साहिब तो संतों के पती विशेश रथा थे नाना साहिब ने उन्हें साई बाबा की लिडाएं सुनाई और एक बार शिड़ी जाकर बाबा का दर्शनलाब उखने का आगरह भी किया वे दो शर्टों पर चलने को तयार कोई उन्हें ब्राम्वन रसोगिया मिलना चाहिए बेट के लिए नाकुर से उत्तम संद्रे होने चाहिए शिग्रही ये दोनों शर्टे पूर्ण हो गए नाना साहिब के पास एक ब्राम्वन नोक्री के लिए आए जिसे उन्होंने तात्या साहिब के पास भिजवा दिया और एक संत्रे का पार्सल भी आया, जिस पर भेजने वाले का कोई पता न लिखा था, उनकी दोनों शर्ते पूरी हो गई थी, इसलिए अब उन्हें श्रीडी जाना ही पड़ा, पहले तो बाबा उनके प्रोधित हुए, परन तो जब धीरे धीरे तात्या साहिक तो विश्वा जब उनका अंतिकाल समी पाया, तो उन्हें पवित्र धर्मिक पाट सुनाया गया और अंतिम उख्षनों में उन्हें बाबा का पाजतित्वी दिया गया, उनके बृत्यु का समाचा सुनकर बाबा बोल उखे, अरे ताट्या तो आगे चला गया, अब उसका पुना जन्म न बाबा के साथ चले और बाबा भी उनके साथ सम्मिलित हुए, तथा उन्होंने उसके मृत्य शरीर पर फूल बस आया, दहा सद्सकार खोने का पश्टार बाबा के आँखों से आसु बितने लगे, एक साधारन मनुश्य के समान, उनका भी रिदाय, दुख से विदीर न हो उसके शरीर को फूलों से ठकत, एक निकट संबन्दी के सद्रुष, रोते फिटने वे मस्जित को लोट, सद्गती प्रतान करते हुए, अनेक संद देखने में आया है, परन्तु बाबा की महनता, अद्वितिय, यहां तक कि बाग सरी का एक इंसक पशु भी, अपनी रक्ष उसका भयानक मुद गाड़ी के पीछे की ओर था, वो किसी अध्यात पिड़ा या दद से दुखी था, उसके पालग तीन दर्वेश थे जो एक गाउं से दूसरे गाउं में जाकर उसका नित्य प्रदर्शन करते और इस प्रकार यथेश्ट दर्वे संजय करते थे, और यह उसे जंजिरे पकड़ कर उन्होंने बाग को मस्जिद के दर्वादे पर खड़ा कर दिया, वो सभाता ही भयानक था, पर रुखन होने के कारण वो बैचेन था, लोग भै और आश्चरे के साथ उसकी ओर देखने लगे, दर्वेश अंदर आया और बाबा को सब हाल बता कर वे बाग को उनके सामने लाए, जैसे ही वो सीड़ियों के समी पहुंचा है, वैसे ही बाबा के तेज़पुंज स्वरूप का दर्शन कर एक बार पीछे हड़ गया और अपनी करदन नीचे जुका लगी, जब दोनों की दृष्टी आपस में एक हुई, तो बाग सीड़ी पर चड़ गया और प्रेम अकुरन दृष्टी से बाबा को निहारने लगा, उसने अपनी पूछ राकर तीन बार जमीन पर पट्की और फिर तक शन ही अपने प्रांट ट्याग दिया, उसे मृत देकर दर्वेशी बड़े मिराश और दुखी हुए, तक पस्चार जब उन् चुक गया तो वो स्वतन्त हो गया और जीवन के अंत में उसे साई चरणों में सद्गती प्राप्त हुई, जब कोई प्राणी संतों के चरणों में अपना मस्तक रखकर प्रांट ट्याग दे तो उसकी मुक्ती हो जाती है, पूर्वजन्मों के शुभत संसकारों के ओम नमो भगवते साई देवाया ओम नमो भगवते साई देवाया ओम श्री साई नाथाय अध्या बगवतिस प्रारम श्री साई बाबा के अनुमती से और आश्रवात से अब हम अध्याय 32 का श्रवन करें गरें इस अध्याय में गुरू और इश्वर्त खोज अपवास अमान में बाबा के सरकार इसका वर्णन किया गया है इस अध्या में हेमाडपंत ने दो विशेयों का वर्णंग किया है किस प्रकार बाबा की अपने गुरू से भेंट हुई और उनके द्वारा इश्वर दर्शन की प्राक्ति कैसे हुई श्री मती गोखले जो तीन दिन से उपवास कर रही थी उनको पुरनपोली का भोजन कैसे कराए प्रस्तामा श्री हेमाडपंत बटबर्ख्ष का उधारन देकर इस गोचर संसार के स्वरूप का वरणन करते है गीता के अनुसा बटबर्ख्ष की जड़े उपर और शाखाएं नीचे को चारो और पहली भी है उर्ध्वमूलमदाहा शाका गीता का पंध्रवा अध्याय श्लोप पहला इस व्रिक्ष के गुण, पोशक और अंकुर इंद्रियों के भो के पतात है जड़े जिनका कारण भुद कर्म है बेस्रिष्टी के मानवों की और पहली ही है इस व्रिक्ष की रचना बड़ी ही विजित्र है न तो इसके आधार, उद्गम और अंध का ही भान होता है और नहीं इसके आधार का इस कठोर जड़ वाले संसार उपी व्रिक्ष को नश्ट करने के हेतू किसी बायमात का आवलंबन करना अत्यंता आवशक है ताकि इस असार संसार में आवागमन से मुक्ती प्राप्ट हो इस पत्पर अगरसर होने के लिए किसी योग्यती दर्शक यानि कि गुरू की निदान ता आवशकता है चाहे कोई कितना ही विद्वान, अथ्वावेर और वेदान तुमें पारंगत क्यों न हो वो अपने निर्दिश्ट स्थान पर नहीं कहुंच सकता जब तक कि उसकी सहायतार कोई योग्यत पत्परदर्शक न मिल जाए जिसके पत्परचिन्हों का अनुसरन करने से ही माग में मिलने वाले गवभरों, खंदकों तथा हिंसक प्राणियों के भैसे मुख्थ हुआ जा सकता और इस विधी से ही संसार यात्रा सुगम तथा कुशलता पुरवक पूर्ण हो सकती है इस विषय में बाबा का अनुभव जो उन्होंने स्वयम बताया वास्तों में आश्च्रिय जनक है यदि हम उसका ध्यान पुरवक अनुसरन करें तो हमें निश्चे ही शर्था भक्ति और मुक्ति प्राक्त होगी अब सुनिये अनुवेशन एक समय हम चार सहयोगी मिलकर धार्मिक एवं अन्यपुस्तों का अध्यान कर रहे हैं इस प्रकार प्रबुद्ध होकर हम लोग प्रम्ह के मूल स्वरुप पर विचार करने लिए एक ने कहा कि हमें स्वयम को ही जाग्रती करनी चाहिए दूसरों पर निर्भर रहना हमें उचित नहीं है पर इस पर दूसरे ने कहा कि जिसने मनों निगरह कर लिया है वो धन्या हमें अपने संकिरन विचारों और धावनाओं से मुक्त होना चाहिए क्योंकि इस संसार में हमारे अतिरिक और कुछ भी नहीं है तीसरे ने कहा कि ये संसार सदैवक वरी वरतन शीर है केवल मिराकार ही शाश्वत अतख हमें सत्य और सत्य में विवेक करना चाहिए तप चौथे जो कि बाबा थे उन्होंने कहा कि केवल कुस्तखिया ग्यान से कोई लाब नहीं हमें तो अपना करतब पे करते रहना चाहिए द्रडविश्वास और पूर्ण निष्ठा पुर्वक हमें अपना तन्मान धन और पंच प्रानादी सर्वव्यापक गुरुदेव को अर्पन कर देने चाहिए गुरु भखवान हैं सबका आलमखार है इस प्रकार बाद विबाद के उपरांथ हम चारोज सहयवी वन में इश्वर की खोश में निकिए हम चार विद्वान गिना किसी के साहता लिए केवल अपने स्वतंत्र बुद्धी से ही इश्वर की खोश करना चाहते थे मार्ग में हमें एक बंजारा मिला जिसने हम लोगों से पूछा कि है सचनो इतनी धूप में आप लोग किस और प्रस्थान कर रहे हैं प्रट्चुतर में हम लोगों ने कहा कि वन की ओर उसने अपनप पूछा कृपया ये तो बताईए कि वन के ओर जाने का उदेश्य क्या है हम लोगों ने उसे चाल मटोल वाला उत्तर दे दिया हम लोगों को निरुदेश्य सगन भयानन जंगलों में भटटते देखकर उसे दया आ दे तब उसने अधिविनम्र होकर हम लोगों से निवेदन किया कि आप अपनी गुप्त खोज काहेतू चाहे मुझे न बता है किन्तु मैं प्रत्यक्ष देख रहा हूं कि मध्यानन के प्रचंड मारतन की तीवर किरनों की उश्नता से आप लोग अधिक कश्ट पा रहे हैं कृपया यहां कुछ शंड विश्राम कर जल्पां कर लीजी आप लोगों को सूर्द है तथा नम्र होना चाहिए बिना पथप्रदर्शक के इस अपरिचित भयानक बन में भटकते फिरने से कोई लाब नहीं यदि आप लोगों की तीवर इच्छा ऐसी ही है तो कृपया किसी योग के पथप्रदर्शक को साथ ले ले उसकी विनम्र प्राथना पर ध्धान न देकर हम लोग आगे बढ़े हम लोगों ने विचार किया कि हम स्वयम ही अपना लक्ष प्राक्ट करने में समर्थ थे तब थिर हमें किसी के साहरे की आवशक्ता नहीं ही जंगल बहुत विशाल और पतहीन था प्रिक्ष कितने उचे और धने थे कि सूर्य की किरणों का भी वहां पहुंच सकना गठिन था परणाम ये हुआ कि हम मात भूल गए और बहुत समय तक यहां वहां भटकते हैं भग्यवश हम लोग उसी स्थान पर पुनह जा पहुंचे जहां से पहले प्रस्थान किया तब वही बंजारा हमें पुनह मिला और कहने लगा अपने चाचुरिये पर विश्वास कर आप लोगों को पत की विस्पृति हो गई है प्रत्ते कार्य में चाहे वो बड़ा हो या छोटा मारगे दर्शक हावश्च है इश्वर प्रेना के अभाव में सत्कुर्शों से भेट होना संभव नहीं भूके रहकर कोई कार्य पूर्ण नहीं हो सकता इसलिए यदि कोई आगरह पुर्वग भोजन के लिए आमंतरित करे तो उसे अस्विकार न कर दो भोजन तो भगवान का पसाद उसे फुकराना उचित नहीं यदि कोई भोजन के लिए आगरह करे तो उसे अपनी सफलता का प्रतीक जाना इतना कहकर उसने भोजन करने का पुना अनुरोद किया फिर भी हम लोगों ने उसके अनुरोद की उपेक्षा कर भोजन करना अस्विकार कर दिया उसके सरल और गूर उपतेशों की और धान दिये बिना ही मेरे तीन साथियों ने आगे प्रस्थान कर दिया अब शुरोता ही अनुमान करे कि बे लोग इतने एहंकारी थी मैं शुधा और त्रिशा से अत्यंत व्याकूल था ही बंजारे के अपूरवा प्रेम ने भी मुझे आकर शुखिए यदिपी हम लोग अपने को अत्यंत विद्वान समझते थे परंतु दया एवं प्रिपाक जिसे कहते हैं उससे सर्वथा अनभिक्य ही थे बंजारा था तो एक शूद्र अनपड़ और गमार परंतु उसके रिदय में महान दया थी जिसने बार बार भोजन के लिए आगरह किया जो दूसरों पर निस्वार्थ प्रेम करते हैं सच मुच में वेही महान है मैंने सोचा की इसका आगरह स्विकार कर लेना ज्यान प्राप्ति के हेतु शुख आवाहन है और मैंने इसी कारण उसके दियर हुए रुखे सुखे भोजन को आदर वो प्रेम पुरवत स्विकार कर लिया शुधा निवारन होते ही क्या देता हूँ ये गुरुदेव तुरंथी समक्ष प्रगट हो गए और प्रश्न करने लेगे ये सब क्या हो रहा था घटि धटना मैंने तुरंथी उन्हें सुना दी उन्होंने आश्वासन दिया कि मैं तुम्हारे रिदय की समस्त इच्छाएं पूर्ण कर दूँगा परन्तु जिसका विश्वास मुझ पर होगा सफलता केवल उसी को फ्राप सुद मेरे तीनों सहयोगी तो उनके वच्छनों पर अविश्वास कर महां से चले गए तब मैंने उन्हें आदर सही प्राम किया और उनकी आग्या मानना सुविकार कर लिया तक पश्चाथ वे मुझे एक कुवे के समीप ले गए और रसी से मेरे पैर बानकर मुझे कुवे में उल्टा लटका दिया मेरा सिर्द नीचे और पैर ओपर कुथे मेरा सिर्द जल से लगबग तीन फूट की उच्चाई पर था न मैं हाथों के दोरा जल ही चूँ सकता था और न मुँ में ही उसके जास्तने की कोई संभावना थी मुझे इस प्रकार उल्टा लटका कर वे ने जाने कहां चले गए लगबग चार-पांच घंटों के उपरां तुवे लोटे और उन्होंने मुझे शीग रही कुवें से बाहर निकाल फिर वे मुझे से पूछने लगे कि तुम्हें वहां कैसा अनुभाव हो रहा था मैंने कहा कि मैं परमानन का अनुभाव कर रहा है मेरे समान मुर्ख प्राणी वहला ऐसे अनन का वरनन कैसे कर सकता मेरा उत्तर सुनकर मेरे गुर्देव अत्तनती ही प्रसन्न हुए और उन्होंने मुझे अपने एर्दे से लगाकर मेरी सरहना की और मुझे अपने संग ले लिया एक चिडिया अपने बच्चों का जितनी सावधभानी से लालन पालन क्रती है उसी परकार उन्होंने मेरा भी पालन किया ंन्होंने मुझे अपनी शाला में सिफान दिया कितनी सुन्दर थी वो शाला वहां मुझे अपने माता पिता की भी बेस्पूर्टी हो गए मेरे समस्त अन्याकरशन दूर हो गए और मैंने सरलता पुरवक बंधरों से मुट्टी पाई मुझे सदा ऐसा ही लगता था कि मैं उनके रिदे से ही चुक्चे रहकर उनकी और निहारा करो यदि उनकी भग्वे मुट्टी मेरे दृष्टी में न समाती तो मैं अपने को नेत्रहीन होना ही अधिक श्रेहसकर समझता ऐसे प्रियत की वो शाला कि वहां पहुँचकर कोई भी कभी खाली हाथ नहीं लगता मेरी समस्त निधी गर, संपत्ती, माता, पिता या क्या को निधी मेरे सरवस्वत थे मेरी इंद्रियाँ अपने कर्मों को छोड़कर मेरे नेत्रों में कंड़ित हो गई और मेरे नेत्र उनके मेरे लियो गुरु ऐसे ही हो चुके थे कि दिन राफ मैं उनके ही ज्ञान में निमक न रहता था मुझे किसी भी बात की सुझन इस प्रकार का ध्यान और चिंतन करते हुए मेरा मन और गुद्धी फिर हो गई मैं स्थम्थ हो गया मानसिक प्रणाम करने लगा अन्य और भी अध्धातनिक केंद्र है जहां एक भी नहीं दृष्ट देखने में आता सादक वहां ज्ञान प्राप करने को जाता है तथा द्रव्य और समय का अपपे करता है कठोर परिश्रम भी करता है परन्तु अंत में उसे पश्चाता भी हात लगता है वहां गुरु अपने गुप्त ज्ञान भंडार का अभिमान प्रदर्शित करते है और अपने को निश्कलंग बतलाते है वे अपनी पवित्रता और शुद्धता का अभिने तो करते हैं परन्तु उनके अंतर्खरण में दयालेश मात्र भी नहीं होती वे उपदेश अधिक देते हैं और अपने खिर्की का स्वयम ही गुणगान करते हैं परन्तु उनके शब्ध रिदय वेधी नहीं होते हैं इसलिए साद्धकों को संतोष प्राप्त नहीं है जहां तक आत्मदर्शन का प्रश्ण है वे उससे कोसों दूर होते हैं इस प्रकार के केंद्र साद्धकों को उप्योगी कैसे सिद्ध हो सकते हैं और उनसे किसी उन्नती की आशा कोई कहां तक कर सकता है जिन गुरु के श्री चर्णों का मैंने अभी वर्ण किया है वे भिद्ध प्रकार के ही थे केवल उनकी खृपाद विष्ची से मुझे स्वताहाई ही अनुभूती प्राप्थ हो गई तथा मुझे न कोई प्रयास और नहीं कोई विशेश अध्ययन करना पड़ा मुझे किसी भी वस्तु के खोजने की आवश्यक्ता नहीं पड़ी वरन पत्यक वस्तु मुझे दिन के प्रकाश के समान उजवल दिखाई देने लगी केवल वे मेरे गुरु ही जानते हैं कि किस प्रकार उनके द्वारा कुए में मुझे उल्टा लटकाना मेरे लिए पर्वानन का कारन सिथ हुआ उन चार सहयोगियों में से एक महन कर्म कांडी थी किस प्रकार करन करना और उससे अलिप्त रहना ये उसे भरी भाकी ग्या था दूसरा ज्यानी था जो सदैवर ग्यान के एहनकार में ही चूर रहता था तीसरा इश्वर भग्त था जो कि अनन्य भाव से भगवान के शर्णागत खूच करता तथा उसे ज्यान था कि इश्वर ही करता जब वे इस प्रकार विचार विनमाए कर रहे थे तभी इश्वर समंदी प्रश्ट पुट पड़ा तथा वे बिना किसी से साहत अप्राप किये अपने स्वतन तरग्यान पर निर्भर रहकर इश्वर की खोज में निकल पड़े श्री साई जो विवेक और वहरागित प्रतेक्ष मूर्टी थे उन चारों लोगों में सिम्मिलित थे यहां कोई शंका कर सकता है कि जब साही स्वयम ही प्रम के अवतार थे तब वे उन लोगों के साथ क्यों सम्मिलित हुए और क्यों उन्होंने ऐसा अजरन किया स्वयम अवतार होते हुए भी और ये द्रध हरना कर कि अन्न ही प्रम है उन्होंने एक शुद्र बंजारे के भोजन को सहर्श स्विकार कर लिया तथा बंजारे के भोजन के आगरह की उपिक्षा करने और बिना गुरू के ग्यांग प्राप करने वालों की क्या दशा होती है इसका उनके समक्ष एक उधारन प्रस्वत किया शृति का कथन है कि हमें माता पिता तथा गुरू का आदर सहीत पूजन कर धार्मी कृंतों का अध्यन करना चाहिए यह चित शृति के मार्ग और जब तक चित की शृति नहीं होगी तब तक आत्मानु भूति की आशा जर्त आत्मा इंद्रियों मन और बुद्धी के परे है इस विशे में ज्यांग और तर्क हमारी कोई साहता नहीं कर सकते है केवल गुरू की कृपा से ही ये सब संभव है धर्म अर्ग और काम की प्राप्ति अपने प्रैत्न से ही हो सकती है परन्तु मौक्ष की प्राप्ति को केवल गुरू कृपा से ही संभव है श्री साई के दर्बार में तरह तरह के लोगों का दर्शन होता था देखो जोच्छी लोट आ रहे हैं और भविशता बखान कर रहे हैं दूसरी और राचकुमार, श्रीमान, संपन्नो और निर्धन, सन्यासी, योगी और गवये दर्शनार थे चले आ रहे हैं यहां तक कि एक पतिशूत्र भी दर्बार में आता है और प्रणाम करने के पश्चात कहता है साई ही मेरे माँ या बाप और वे जन्मरत्य के चक्र से मेरा चुकारा करते और भी अने को तमाशा करने वाले, किरतन करने वाले, अंधे, पंगू, नात्पंथी, नर्कत, वो अन्य, मनो, रंजन करने वाले दर्बार में आते थे जहां उनका उचित मान किया जाता था और इसी प्रकार को प्यक्त समय पर वो बंजारा भी प्रगट कुआ और जो अभी ने उसे सौंपा गया था उसने उसको पूर न किया हमारे विचार से कुए में 4-5 घंटे उल्टे लड़के रहना इसे सामाने घटना नहीं समझना चाहिए क्योंकि ऐसा कोई बिरला ही होगा जो इस प्रकार इतने समय तक रसी से लड़काए जाने पर कश्ट का अनुभाव न कर परवानन का अनुभाव करे इसके विपरित उसे पिड़ा होने की ही संभावना अधिक ऐसा प्रतीत होता है कि समाधी अवस्था का ही यहां चितरन किया गया आनन दो प्रकार के होते हैं प्रथम आइंद्रिक और द्वितिय अध्यात्मिक इश्वर ने हमारे इंद्रियों वत्तन मन की प्रवर्तियों क प्रचना वाये मुखी किये हैं और जब वे इंद्रियां और मान अपने विशे पदार्थों में सल्लगन होती है तब हमें इंद्रिय चैतन्यता प्राप्ट होती है जिसके फ्लस रूफ हमें सुख या दुख और प्र॥क या दोनों का समिलित अनुभा होता है नकि परमानन जब इंद्रियों और मन को उनके विशे पदार्थों से हटा कर अंतर मुख कर आत्मा पर केंद्रित किया जाता है तब हमें अध्यात्मिक बोध होता है और उस समय के आनन का मुख से वरनन नहीं किया जा सकता है मैं परमानन में था तथा उस समय का वरनन मैं कैसे कर सकता हू बाबा ने स्वयम कभी उप्वास नहीं किया नहीं उन्होंने दूसरों को करने दिया उप्वास करने वालों का मन कभी शान्त नहीं रगा तब उन्हें परमार्थ की प्राप्ति कैसे संभावा है प्रथम आत्मा की तिप्ति होना आवश्रक है भूके रहकर इश्वर की काप्टीम नहीं हो सकते यदि शरीर में कुछ अन्न की उर्जा नहो तो हम कौन सी आँख से इश्वर को देखेंगे किस जवासे उनकी महनता का वर्नन करेंगे और किन कानों से उसका श्रवन करेंगे सारान्श ये कि जब समस्त इंद्रियों को यथिष्ट खुरात और शांती मिलती है तथा जब वे बलिष्ट रहती है तब ही हम भक्ति और इश्वर प्राप्ति के अन्यसाधाएं कर सकते थे इसलिए न तो हमें उपवास करना चाहिए और नहीं अधिक भोजन भोजन में सयम रखना शरीर और मन दोनों के लिए उत्तम श्रीमती काशिबाई कानेट श्री साई बाबा की एक भग उन से परीचे पत्र लेकर श्रीमती कोखले दादा केलकर के पास श्रीडी आया वे एक ग्रेड निश्चे करके आई थी कि बाबा के श्री चरणों में बैठकर तीन दिन उपवास करो उनके श्रीडी पहुंचने के एक दिन पूरव ही बाबा ने दादा केलकर से कहा कि मैं शिमगा याने होली के दिनों में अपने बच्चों को भूका नहीं देख सकता हूँ यदि उन्हें भूके रहना पड़ा तो मेरे यहां होने का लाब ही क्या है दूसरे दिन जब वो महिला दादा केलकर के साथ मस्जिद में जाकर बाबा के चरण कमलों के समीब बैठी तो तुरन बाबा ने कहा वो पवास की आवशकता ही क्या है दादा बढ़ के घर जाकर पुरन पुली तयार कर अपने बच्चों को खिलाओ और स्वयम खाओ वे पुली के दिन थे और इस समय श्रीमती केलकर मासिक घर नसे थे दादा बढ़ के घर में रसोई बनाने के लिए कोई न था और इसलिए बाबा की युक्ती बड़ी सामयी थी श्रीमती गोखले ने दादा बढ़ के घर जाकर भोजन तयार किया और दूसरों को भोजन कराकर स्वयम भी खाए कितनी सुन्दर कथा है और कितनी सुन्दर उसकी शिक्षा अब सुनिये बाबा के सरकार बाबा ने अपने बच्पन की एक कहानी का इस प्रकार वरना किया जब मैं चोटा था तब जीवी का उपार जनार्थ मैं बिढगाव आया जहां मुझे जरी का काम ने गया और मैं पूर्ण लगन और उमीद से अपना काम करने ला मेरा काम देखकर सेट बहुत ही प्रसंद न हुआ मेरे साथ तीन लड़के और भी काम कर पे थे पहले का काम पचास रुपे का दूसरे का सौ रुपे का तीसरे का देर सो रुपे का हुआ मेरा काम उन तीनों से दुगना हो गया मेरी निकुंता देखकर सेट बहुत ही प्रसंद हुआ वो मुझे अधिक जाता था और मेरी प्रसंचा भी करता रहता था उसने मुझे एक पूरी पोशाख प्रदाना जिसमें सिर के लिए पगड़ी और शरीर के लिए एक शेला भी था मेरे पास वो पोशाख बैसी ही रखी रहे मैंने सुचा कि जो कुछ मनुष्य निर्वित है वो नाश्वान और अपूर्ण है परन्तु जो कुछ मेरे सरकार बारा प्राप्थ होगा वही अंतक रहे किसी भी मनुष्य के उपहार की उससे समानता संभव नहीं मेरे सरकार कहते हैं ले जाओ लोग मेरे पास आपके कहते हैं मुझे दो दो परन्तु जो कुछ मैं कहता हूँ उसके अर्थ पर कोई धान देने का प्रैत्म नहीं करता मेरे सरकार का खजाना यानि आध्यात्निक भंडार फरकूर है और वो बहरा है मैं तो कहता हूँ कि खोद कर गाड़ी में भर कर ले जाओगा जो सच्ची मां का लाल होगा उसे स्वयम ही भरना चाहिए मेरे फकीर की कला मेरे भगवान की लीला और मेरे सरकार का बरताव सरवथा अद्वितिय मेरा का कि ये शरीर मिट्टी में मिलकर सारे भू बंडल में व्याप्त हो जाएगा तथा फिर ये अवसर कभी प्राप्त न हो मैं चाहे कहीं जाता हूँ या कहीं बैठता हूँ परन तो माया फिर भी मुझे कश्ट पहुंचाती है इतना होने पर भी मैं अपने भक्तों के कल्यानात सदय वे उत्षुखी रहता हूँ जो कुछ भी कोई करता है एक दिन उसका फल उसको अवश्य प्राप्त होगा और जो मेरे इन वचनों को याद रखेगा उसे मौलिक आनन्द की प्राप्ती होगी यहां हम बत्तिस्वा अध्याय समाप करते है श्री सगरू साइनाथार पनमस्तू शुभं भवद शुभं भवद अध्याय थेतिस प्राप्त श्री गनेशाय नमğı श्री सरस्वत्यय नमः श्री गुरो भ्यो नमः श्री कुलदय वताय नमः श्री सीता रामचंदरा भ्याम नमः श्री सत्गुरू साइनाथाय नमः इसमें है उदी की महिमा बिच्छु का डंग प्लेक की कान्ड जामनेर का चमकार, नाराएंडराव, बाला बुवा सुतार, अप्वा सहथ पिलकर्मी, फरी बहुग करनिक, इसका वर्णन किया गया है पूर्व अध्याय में गुरू की महनता का दिक्दर्शन कराया गया है अब इस अध्याय में, उदिके महत्मे का वर्णन किया जाएगा सबसे पहले, प्रस्तावाद, आओ, पहले हम संतों के चर्णों में प्रणान करें जिनकी कृपाद रिष्टी मात्र से ही, समस्त पात वसमुहां भस्म होकर, हमारे आचरन के दोश नश्ट हो जाएंगे उन से वातलाब करना हमारे लिए शिक्षापकत और अतिया आनन्द दायक है वे अकने मन में, ये मेरा और वो तुम्हारा ऐसा कोई भेद नहीं रखते इस प्रणा के भेदभाव की कल्पना, उनके रिदे में कभी भी उत्पन्द नहीं होती उनका रिद इस जन्व में तो क्या, अने जन्वों में भी नहीं चुकाया जा सकती उदी, इसे विभूती भी कहते हैं, उसके बारे में सुनिया ये सवविदित है कि बाबा सबसे दक्षिना लिया करते थे तथा उस धन राशी में से दान करने के पश्चा जो कुछ भी शेश बचता उससे वे इन्धन मोल लेकर सदेव धूनी प्रजलित रखते थे इसी धूनी की भस्ट उदी कहराती है भक्तों के शिर्डी से प्रस्थान करते समयें ये भस्ट मुक्तहस्त से उन सभी को वितरित कर दी जाती थी इस उदी से बाबा हमें क्या शिक्षा देते हैं उदी वितरन कर बाबा हमेशा शिक्षा देते हैं कि इस अंगारे के समान गोचर होने वाले ब्रह्मांड का पतिविम्ब भस्म के ही समान है हमारा तन्धी इन्दन सद्रिश ही है अर्थार पंच भूतादी से निर्मित है जो कि सांसारिक भोगादी के उपरान विनाश को प्राप्त होकर भस्म के रूप में परिनित हो जाएगा वक्तों को इस बात पिसमती दिलाने के हितु ही के अंच में ये देख भस्म सद्रुश होने वाला है बाबा उदी वितरन किया करते थे बाबा इस उदी के द्वारा एक और भी शिक्षा प्रदान करते है इस संसार में प्रमही सत्य और जगत मिध्या है इस संसार में बस्ताहा कोई किसी का पिता, खुत्र, अथ्वास्क्रीम नहीं है हम जगत में अकेले ही आये हैं और अकेले ही जाएंगे पूर्व में ये देखने में आज का है और अभी भी अनुभव किया जा रहा है कि इस उदी ने अनेक शारिरिक और मानसिक रोगियों को स्वास्त प्रदान किया है यथार्थ में बाबा तो भक्तों को दक्षिना और उदी द्वारा सत्य और अस्त्य में विवेक तथा अस्त्य के त्याग का सिध्धान समझाना चाहते थे इस उदी से वैराग्या और दक्षिना से त्याग की शिक्षान लखी थे इन दोनों के अभाव में इस माया रुपी भवसागर तो पार करना कठें है इसलिए बाबा दुसरे के भोग स्वयम भोग कर दक्षिना स्वीकार कर लिया करते थे जब भक्तगंड विदा लेते तब वे प्रसाग के रूप में उदी देकर और कुछ उनके मस्तख पर लगाकर अपना वरद हस्त उनके मस्तख पर रखते थे जब बाबा प्रसन चित्त होते तब वे प्रेम पुर्वत गीत गाया करते थे है ऐसा ही एक भजन उदी के संब्ध में भी है भजन के बोल हैं रमते राम आओ जी आओ जी उदिया की गोनिया लाओ जी बाबा ये शुद्धा और मधुर स्वर में गाते थे ये सब तो उदी के अध्यात्मिक प्रभाव के संबन में हुआ परन्तु उसमें भावतिक प्रभाव भी था जिससे भक्तों को स्वास थी समर्द्धी, चिंता मुक्ती एवं अनेक सांसारिक लाग प्राप्थ हुए इसलिए उदी हमें अध्यात्मिक और सांसारिक लाग पौचाती थी अब हम उदी की कथाएं प्रारम करते हैं सबसे पहले बिच्छु का डंग इसके बारे में श्रवन करें नासिक के श्री नारायन मुतिराम जानी बाबा के परमभग थे वे बाबा के अन्यभग रामचंद्र वामन मोडग के अधिन काम करते थे एक बार वे अपनी माता के साथ च्रड़ी गए तथा बाबा के दर्शन का लाग उठाया तब बाबा ने उनकी माँ से कहा कि नारायन राव के एक मित्र को बिच्छुने काट लिया जिससे उसे असहनियां पीड़ा होने लिगी ऐसे प्रसंगों में उदी तो रामबान कसिद्र ही है काटने के स्थान पर केवल उसे लगा ही तो देना है नारायन ने उदी खोजी और तु कहीं न मिल सकी उन्होंने बाबा के चितर के समक्ष खड़े होकर उनसे साहता की प्राथना की और उनका नाम लेते हुए उनके चितर के समुख जलती हुए अगर्बत्ती में से एक चुट्की भज बाबा के उदी मानकर बिच्छुटे डंक मानने के स्थान पर लेप कर दिया वहां से उनका हाथ हटते ही पीड़ा तुरंट मिट गई और दोनों अति प्रसन्द होकर चले गए प्लेग की कांट उसके बारे में सुनिया थी एक समय एक भग बांदरा में था उसे वहां पता चला कि उसकी लड़की जो दूसरे स्थान पर है प्लेग ड्रस्त है और उसे गिल्टी निकलाई उनके पास उस समय उदी नहीं थी इसलिए उन्होंने नाना साहिब चांदोरकर के पास उदी भेजने के लिए सूचना थी नाना साहिब ठाने रेलवे जानकर उनसे साहता की प्राथना की तथा उस धूल को अपनी पत्नी के मस्तक पर लगा दिया वो भक खड़े खड़े ये सब नाटक देख रहा थी जब वो घर लोगा तो उसे जानकर पती हर्श हुआ कि जिस समय से नाना साहिब ने ठाने रेलवे स्टेशन के पास बाबा स साहता करने की प्राथना की तभी से उनकी लड़की की स्ठिकी में पर्याप सुधार हो चलाता जो गत तीन दिनों से पीड़ी थी अब सुनिये जामनेर का विलक्षन चमतकार उसके बाइब सन 1905 में नाना सेफ चांदोर कर ठांदेश जिले के जामनेर में ममलतदार थी जाम दो-तिन दिनों में उसे प्रसव वैदना हो रही थी आना साहिब ने सभी संभव प्रैत्म किया परंतु बे सब व्यर्थी सिथ हुए तब उन्होंने बाबा का ध्यान किया और उनसे साहता की प्राथना थी उस समय श्रीडी में एक रामगीर बुआ जिने बाबा वापुग रामगीर बुआ के नाम से फुकारते थे अपने घर खंदेश को लौट रहे थे बाबा ने उन्हें अपने समी बुला कर कहा कि तुम घर लौटते समय थोड़ी देर के लिए जामनेर में उतर कर ये उदी और आरती श्री नाना साहिद को दे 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 रामगीर बुआ बोले क कि मेरे पास किवल दो ही रुपे हैं जो किठनाई से जलगाउं तक के किराये को ही परियाप्त होंगे पिर ऐसी स्थी में जलगाउं से तीस मिल और आगे जाना मेरे लिए कैसे संभव होगा बाबा ने उतर दिया कि चिंता की कोई बात नहीं तुमारी सब दवस्ता हो जाए तब बाबा ने शामा से माधव अड़कर द्वारा रचे थे प्रसिफदा आरती की प्रतिलीपी कराई और उदी के साथ नाना साहिप पर पास भेज दी बाबा के वचनों पर विश्वास कर रामजीर बुआ ने शिर्डी से प्रस्थान कर दिया और पौने तीन बजे राती इस समय उनके पास केबल दो आने ही शेश थे जिससे वे बड़ी दूविधा में थे इतने में ही एक आवाज उनके कानों पर पड़ी की शिर्डी से आये हुए बापुगीर बुआ कौन है उन्होंने आगे बढ़कर बतलाया मैं शिर्डी से आ रहा है और मेरा ही नाम बाप पाना हो गए तांगा रोकर खोड़ों को पानी पिला इसी बीच चप्रासी ने रामगीर बुआ से खोड़ासा नाश्ता करने को पाई उसकी दाड़ी मुच्छे तथा अन्योवेश खुशा से उससे मुसलमान समझकर उन्होंने जल्पान करना अस्विकार कर दिया तब उस जल्पान कर उन्हां रवाना हुए और सुर्योदे काल में जामने पहुंच गए रामगीर बुआ लभुशंका को गए और थोड़ी ही देर में जब वे लौट कर आए तो क्या देखते हैं वहां न तो तांगा था न तांगे वाला और नहीं तांगे की भोड़े उनके बाबा की आरती और उदी लेकर आया उस समय मैना ताइक इस्तिकी बहुत ही गंभीर थी और सभी को उसके लिए बड़ी चिंता थी नाना साहिब ने अपने पत्नी को बलाकर उदी को जल्मे मिलाकर अपनी लड़की को पिला देने और आरती करने को कहा उन्होंने सोचा कि ब प्रासी, तांगा तथा जलपान अधी रेलवे स्टेशन पर भेजने के लिए धन्यवाद दिया तो नाना साहिब को ये सुनकर महाना अश्चरिय हुआ और वे कहने लगे खिकी मैंने तो कोई तांगान अप्रासी ही भेजा था और नहीं मुझे श्रडी से आपके पदाने क की कोई पूर्वसुचना ही थी ठाने के सेवा निवृत बीवी देव ने नाना साहिब चांदोरकर के पुत्र बापु साहिब चांदोरकर और श्रडी के रामगीर बुआ से इस संबन में बड़ी पूछता चाए और फिर संतुष्ठ होकर श्री साईलीला पत्रिका भाग 13 म गद्य और पद्य में एक संदर रजना प्रकाशित है श्री बीवी नसीह स्वामी ने भी मैना ताई बापु साहिब चांदोरकर और रामगीर बुआ के कथन किये है जो की क्रमशाह 1 जुन 1936, 16 सितंबर 1936 और 1 दिसंबर 1936 को छपे है और ये सब उन्होंने अपनी पुस्तक भक्तों के अनुह भाग तीन में प्रकाशिक किये है अब ये प्रसंद रामगीर बुआ के कथना नुसार उत्रुत है एक दिन मुझे बाबा ने अपने समीब बुलाकर एक उदी की पुडिया और एक आरती की प्रकिलिपी देकर आग्या दिल की जामनेर जाओ और ये आरती का दिन था मैं शीगर ही रवाना हो गया मैं मनमार साड़े च्छे बजे सायन काल और जलगाओ राती को दो बचकर 45 मिनेट पर पहुंचा उस समय फ्लेग निवारक आदेश जारी थी जिससे मुझे और सुविदा हुई और मैं सोच रहा था कि कैसे जामनेर पहुंचू रात मैं भगूर के समीब मैंने जलपान किया जब प्रातक काल जामने पहुंचा तब उसी समय मुझे लगूशनका करने की इच्छा हुई जब मैं लोटकर आया तब देखा कि वहां कुछ भी नहीं है न तंगा और तंगे वाला सब कुछ अधुरुश है अब सुनिये नारायन भग नारायन राव को बाबा के दर्शनों का तीन बार सभग्य प्राप्ठ हुआ। सन 1918 में बाबा के महा समाधी लेने के तीन वर्ष पश्चार वे शिर्डी जाना चाहते थे। परंतु किसी कारण वर्ष उनका जाना न हो सकते। बाबा के समाधिस्क होने के एक वर्ष के होई दिखाई पड़े और सांतुना दे का कहने लगे घबराओ नहीं तुम्हें कल से आराम हो जाएगा और एक सब्ता में ही चलने फिरने लगोगे। ठीक उतने ही समय में नारायन राव स्वस्थ हो गए। अब ये प्रश्ण विचारनिया है कि क्या बाबा देहधारी होन उनकी शरण में जाता है वो कहीं भी हो उसे वे साहता पहुचाते हैं वे तो सडा हमारे साथ ही खड़े हैं और चाहे जैसा रूप लेकर भग के समक्ष प्रगट होकर उसकी इच्छा पूर्ण कर देते हैं अब सुनिये अप्पा साहे पुलकरनी के था सन 1917 में अप्पा साह नांतरण हो गया उन्होंने बाला साहे भाटे द्वारा प्राप बाबा के चित्र का पूजन करना आरम कर दिया उन्होंने सच्चे रिदय से पूजा थी वे हर दिन खूल चंदन और नेवेड जो बाबा को अर्पित करते थे और उनके दर्शनों की बड़ी अभिजाशा र पाला बॉआ सुतार की कथा बब्मे में बाला बॉआ नाम के एक सन थे जो कि अपनी भक्ती भजन और आचरन के कारण अधुलिक तुकारां के नाम से विख्यात थे सन 1917 में वे शिर्डी आये जब उन्होंने बाबा को प्रणाम किया तो बाबा कहने लगे कि मैं तो इन्हें च हर्थता का बोध हो गया और वे मन ही मन कहने लगे कि संत इतने सरवग्यापत और सरवग्यानी होते हैं तथा अपने भक्तों के प्रती उनके विदय में इतनी दया होती है मैंने तो किवल उनके चित्र को ही नमस्कार किया था तो भी ये खटना उनको ग्यात हो गई इसलिए उन्होंने मुझे इस बात का अनुभव कराया है कि उनके चित्र को देखना ही उनके दर्शन करने के सद्रुष्ट है अब हम अपा साथ की कथा पर आते हैं जब वे ठाने में थे तो उन्हें भिवन्डी दोरे पर जाना पड़ा जहां से उन्हें एक सब्ता हमें लोगना संभव न था उनके अनुपस ठिती में तीसरे दिन उनके घर में अभी जो घटना मैं बताने जा रहा हूँ हो वो विचित्र घटना हुई दो पहर समया पसाड के लिए ऐ कहर पर एक फकीर आया जिसके आफ्कती बाबा के चित्र से ही मिलती जिलती थी श्रीमती कुलकरनी तथा उनके बच्चों ने उनसे पूछा कि आप शर्डी के साई बाबा तो नहीं है इस पर उत्तर मिला कि वे तो साई बाबा के आग्या कारी सेवत है और उनकी आग्या से ही आप लोगों की कुशल क्षेम पूछने यहाँ है फकीर ने दक्षना मांगी तो श्रीमती कुलकर्णी ने उन्हें एक हुप्या भेट किया तब फकीर ने उन्हें उदी की एक पुडिया देते हुए कहा कि इसे अपने पूजन में चितर के साथ रखो इतना कहकर वो वहाँ से चला गया अब बाबा की अध्वत लीला सुने बिवंडी में अप्पा साहिब का घोड़ा बीमार हो गया जिससे वे दवरे पर आगे न जा सकी तब उसी शाम को वे घर लोटा है घर आने पर उन्हें पत्नी के द्वारा फकीर के आगमन का समाचार प्राप्ट हुआ उन्हें मन में थोड़ी अशांती सी ही कि मैं फकीर के दर्शनों से बंचित रह गया तथा पत्नी द्वारा केवल एत रुपया दर्शना देना उन्हें अच्छा निगा वे कहने लगे कि यदि मैं उपस्तित होता तो दस रुपय से कम कभी न देना तब भी वे भूके ही फकीर की खोज में निकल पड़े उन्होंने मस्जिद एवं अन्य कई स्थानों पर खोज परंतु उनकी खोज गर्थी सित हुई श्रताओं अध्या 32 में आपने बाबा के वचनों को सुनग उसे स्परण की भूके वेट इश्वत की खोज नहीं करनी चाहिए अपा साहिब को शिक्षा मिदे भोजन के उपरां वे जब अपने मित्र श्री चित्रे के साथ धूनने को निकले तब थोड़ी ही दूर जाने पर उन्हें सामने से एक फकीर दृत अगती से आता हुआ दिख़्ाई पाथ अपा साहिब ने सोचा कि ये तो वही फकिर प्रतीत होता है जो मेरे घर पर आया है तथा उसकी छबी भी बाबा के चित्र के अनुरूप ही है पकिर ने तुरंती हाथ बढ़ा का दक्षिना मंग बाबा साहिब ने उन्हें एक प्यादे दिया तब वो और मांगने लगा अब अपा साहिब ने दो रुपे दिये तब भी उसे संतोश न हुआ उन्होंने अपने मित्र चित्रे से तीन रुपे उधार लेकर दिये फिर भ अपा साहिब ने कहा कि मेरे पास तो दस रुपे का नोट तो फकीर ने नोट ले लिया और नौ रुपे लोटा कर चला अपा साहिब ने दस रुपे देने को कहा था इसलिए उसने दस रुपे ले लिये और बाबा द्वारास परशित नौ रुपे उन्हें वापस मिल गे अ उसमें फूल के पत्ते और अक्षद हो जब वे कालांतर में शिर्डी गए तो उन्हें बाबा ने अपना एक केश भी दिया उन्होंने उदी और केश को एक ताबीज में रखा और उसे वे सदय वे हाथ पर बांगते थे अब अप्पा साहिब वे उदी की शक्ती विदित हो च इस अस्थाई आकर्शनों के अत्रिक उनके अध्धात्मिक प्रगती भी शिग्रता से होने लिए इसलिए सौभा ग्यवश जिनके पास पूदी है उन्हें इस नान करने के पश्चार मस्तक पर धारन करना चाहिए और कुछ जल में मिलाकर कीर्थ की तरह ग्रहन करना सन 1917 में गुरु पॉर्णिमा के शुब दिन डाहनु जिला ठाने के हरिभव करनिक शिर्डी आये तथा उन्होंने बाबा का यथा विधी पूजन किया उन्होंने वस्तुएं और दक्षणा अधी भेट कर शामा के द्वारा बाबा से लौटने की आग्या प्राप्ती वे मस इसलिए मैं लौटना नहीं चाँ जाँ परन तो शामा का ध्यान उनकी और नहीं गया इसलिए वे एक घर को चल पड़े मार्ग में वे नासिक में काला राम के मंदिर में दर्शन को गया है सन नर्सिय महराज जो कि मंदिर के मुक्ष द्वार के भीतर बैठा करते थे वक्तो आया कि मैंने बाबा को रुपया देने का मन में संकल्प किया था और बाबा ने ये रुपया नासिके नर्सिय महराज के द्वारा ले लिए इस कथा से ही सिद्ध होता है कि सब संथ अभिन्ह तथा वे किसी नकिसी रूप में एक साथ ही कार्यक्या करते हैं यहां हमारा 33 वा अध्या चौतिस प्रारम श्री साई बाबा की अनुमतियों और आशित्वात से अब हम अध्या चौतिस का श्रवन करें श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोभ्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमाः श्री सत्गुरू साईनाथाय नमाः इस अध्याय में उदी की महिमां डॉक्टर कभ इस अध्याय में भी उदी की ही महत्ता रमबद्ध है तथा उन घटनाओं का भी उल्ले किया गया है जिनमें उसका उखयोग बहुत ही प्रभावकारी सिद्धवा अब सुनिये डॉक्टर के भतीजे के बारे नासी जिले के माले गाओं में एक डॉक्टर रहते थे उनका भती भी एक प्रकार का तपे देख उससे पीडी थी उन्होंने तथा उनके सभी डॉक्टर मित्रों ने समस्त उपचार किया यहां तकि उसकी सल्जच कित्सा भी कराया फिर भी बालग को कोई लाग नहों हुआ उसके कश्मों का पारावार नह था मित्रो और संबंदियों ने ब साथ ध्यरोग साथ ध्यकरने के लिए पसिद्ध है अतकर माता कुटा बालग को साथ देकर श्रीडी आया उन्होंने बाबा को साशकांग प्रणाम कर श्री जर्णों में बालग को डाल दिया और बड़ी नम्रता तथा आदर पुरवक बिलन्ती की प्रभुक्त हम लोगों पर दया करो आपका संकट मोचन नाम सुनकर ही हम लोग यहां आये हैं दया कर इस बालग की रक्षा कीजिए प्रभुक्त हमें तो केवल आपका ही भरोसा है प्राथाना सुनकर बाबा को दया आ गई और उन्होंने सांकवना देकर कहा कि जो इस मस्जिद की सीड़ी चड़त नहीं ये तो द्वारगावती है और जो इसकी सीड़ी चड़ेगा उसे स्वास्त और सुप की प्राप्टी होगी तथा उसके कश्टों का अंत हो जाएगा बालग को बाबा के सामने बिच्छाया गया वे उस रोग ड्रस्थान पर अपना हाथ खेटे हुए दया पूरुन द्रष्टी से बालग की ओर निहारने लगे रोगिया प्रसन्न रहने लगा और उदी की लेप से बालग थोड़े समय में ही स्वस्थ हो गया है वहकता पिता अपने को बाबाका रेणियों और कृतर ज़्यमान का बालग पलेकर श्रीड़ी से चले गए थे लीला देकर बाल उनके कान भर दिये इस कारण वे शिर्डी जाने का विचार त्याक कर सीधे बंबई चले के वे अपनी शेश छुपियां अधिबाग में गतीत करना चाते थे परंतु बंबई में उन्हें लगातार तीन रात्रियों तक एक ही धनी सुनाई पड़ी की क्या अभी कुम मुझे पर अविश्वास कर रहे है तब गाप्टों ने अपना विचार बदल कर शिर्डी को प्रस्थान करने का निश्चे किया बंबई में उनके एक रोगी को सांसर हो जाए तो कल ही मैं शिर्डी के लिए प्रस्थान करना आज चलिया है कि जिस समय उन्होंने ये निश्चे किया ठीक उसी समय से जवर में उतार होने लगा और ताप प्रमशा सामान्यस्थिती पर पहुंच गया तब वे अपने निश्चेया नुसार शिर्डी को पहुंच किया बाबा ने उन्हें कुछ ऐसे अनुभव दिये कि बे सदा के लिए उनके भक्त हो गया डॉक्टर वहाँ चार दिन फैरे और उदी तथा आशिर्वात रापकर घर वापस आ गया एक पत्वारे में ही वदों नती पाकर उनका स्थानां तरण विजापूर हो गया पिले बाबा के एक अनिष्ट भक्त थे इसी कारण वे उनकर अधिक स्नेह रखते थे और उन्हें सदा हाउ कहकर कुकारते तथा हर समय उनसे वारकालाग करके प्रत्यक विशे में परामर्श भी लिया करते थे उनकी सदे वे यही चारह की थी कि वे बाबा के समीफी बने र कि इसका मुक्ठ कारण मेरे पूर्व जन्मों के कर्म ही है जाकर बाबा से कहो कि वे मेरी पीड़ा अब दूर करें मैं अपने पिछले जन्म के कर्मों को अगले दस जन्मों में फोगने को तयार हुए तब ताका दिक्षित ने बाबा के पास जाकर उनकी प्राथना कर्मों का फल दस जन्मों में क्यों होकतना पड़ेगा किवल दस दिनों में ही दस जन्मों के कर्म फल समात हो जाये ज़ए तो यहां तुम्हें धार्मिक और अध्धात्मिक कल्यान देने के लिए ही बैठाँ प्राण त्यागने की इच्छा सदापी न करनी चाहिए जओ ए किसी की पीट पर लाकर उन्हें यहां ले आओ मैं सदा के लिए उनका कष्टों से चुटकारा कर दूँगा तब उसी स्थिकी में फिल्ले को वहां लाया गया बाबा ने अपनी दाहिनी और उनके सिराने अपनी गादी देकर सुख से लिटा कर पहर की इसकी मुख्या उशदी तो ये है कि पिछले जन्मों के कर्म फल को अवश्य ही भोग लेना चाहिए ताकि उनसे सदेवे के लिए शुटकारा हो जाए हमारे कर्म ही सुख दुख के कारण होते हैं इसलिए जैसी भी परिस्तिती आये उसी में संतोश करना चाहिए अल्ला ही सब को फल देने वाला है और वही सब का रक्षन करता है ऐसलिए जारकर सदेव उनका ही स्मरण कर वही तुम्हारी चिंता दूर करेगा तन मांधन और वचन द्वारा उनकी अनन्ग शरण में जाओ फिर देखो की ये क्या करते है क्टर पिल्ले ने कहा कि नाना साहिब में मुझे पैर में एक पट्टी बांदी है परन तो मुझे उससे कोई लाब नहीं पहुंचा नाना तो मुर्ख है आवा ने का वो पट्टी हटा नहीं तो मर जाओ थोड़ी देर में ही एक कवा आएगा और वो अपनी चोच इसमे मारे की तब तुम शीघर अच्छे हो जाओ जब वारतलाब हो ही रहा था उसी समय अब्दुल जो मस्जिद में जाडू लगाने का था दियावत्ती आदी स्वच्च करने का कारिया करता था महाँ आए जब वो दियावत्ती स्वच्च कर रहा था तो अचानक ही उसका पैर डॉक्टर पिल्ले के नासूर वाले पैर पर जा पा पैर तो सुजा हुआ था ही और फिर अब्दुल के पैर से दबा तो उसमें से नासूर के साथ कीड़े बाहर ने कश्च असर्णियों हो गया और डॉक्टर पिल्ले उच्चे स्वर में चिलना पड़ा किन्ट कुछ समय के बाद बेशान ठोकर जीद नाने रही तब बाबाने कहा देखा बहु अब अच्छा हो गया है और गाना गा रहा है काने के बोल थे करम कर मेरे हाल पर तु करीम तेरा नाम रह्मान है कि रहीम तु ही दोनों आलम का सुल्तान है जहां में नमाया तेरी शान है फना होने वाला है सब कारोबार रहे नूर तेरा सदा आश्का तो आशिक का हरदम मददगार है फिर डॉक्टर पिल्ले ने पूछा कि वो कववा कब आएगा और चोच मारेगा बाबा ने कहा अरे क्या तुमने कववे को नहीं देखा अब वो नहीं आए अब्दुल जिसने तुम्हारा पैर दबाया वही कववा था उसने चोच मारकर ना सुपो हटा दिया वो अब फिर से क्यों आएगा अब जाकर वाड़े में विश्राम को तुम शीग रही स्वस्थ हो जाओ पूदी लगाने और पानी के साथ पीने से बिना किसी अउशदी या चिकचा के वे दस दिनों में निरोग हो गए जैसा कि बाबा ने उन से कहा था अब शामा के छोटे भाई की पत्नी भाया हो उस बारे में सुनिये थे सावली विहर के समीफ शामा के छोटे भाई बापाजी रहते थे एक बार उनकी पत्नी को गिल्टियों वाला प्लेक हो गया उसे च्वर हो आया और उसकी जांग में फ्लेक की दो गिल्टिया निकल आई बापा जिरॉड कर शामा के पास आया और साहता के लिए चलने को का शामा भैबीत हो उठे उन्होंने सदेवे की भाकी बाबा के पास जाकर उन्हें नमस्कार किया और साहता के लिए उनसे प्राथना की तथा भाई के घर जाने की अनुमत ही मादा बाबा ने कहा कि इतनी रात्वी गतीत हो चुकी है अब इस समय तुम कहा जाओगे केवल उदी ही भेज दो ज़र और गिल्टी की चिंता क्यों करते हो भगवान तो अपने पिता और स्वामी है वो शीग्रही स्वस्थ हो जाएगे अभी मत जाओ रातक काल जाना और शीग्रही लोटाओ शामा को तो उस मृत संजीवनी उदी पर पूर्ण विश्वास था उसे ले जाकर उसके भाई ने थोड़ी सी उदी गिल्टी और माथा को लगा और कुछ चलमें खोलकर रोगी को पिला जा जैसे ही उसका सेवन किया गया वैसे ही पसीना प्रवाहित होने लग ज्वर मंद खड़ गया और रोगी प्रगार निद्रा में निमगन हो गया दूसरे दिन बापाजी ने अपनी पत्मी को स्वस्थ देखकर बड़ा आश्चरिया प्रकट किया कि न तो च्वर है और नहीं गिल्टी का कोई चलमें दूसरे दिन जब शामा बाबा की आग्या प्राप्त कर वहां पहुंचे तो अपनी भाई की स्वस्थ देखकर उन्हें बड़ा आश्चरिया हो अपने भाई से पूछताच करने पर उन्हें पता चला कि बाबा की उदिने एक राती में ही रोग को समूल नश्ट कर दिया तब शामा को बाबा के शब्दों का मर्म समझ में आया कि प्रात तक काल जाओ और शीघ्र लौट कराओ चाए पीकर शामा लौट आया तो बाबा को प्रणाम करने के पश्चात कहने लगा कि दिवा ये क्या नातिक है पहले बवंडर उठाकर हमें आशांत कर देते हो फिर हमारी शीघ्र साहता कर सब खी ठाक कर देते हो बाबा ने इश्वर ही एक सप्ताधारी और प्रिरना देने वाले हैं वेही परम दयालू हूँ मैं न तो इश्वर हूँ और न मालिक केवल उनका एक आग्याकारी सेवक ही हूँ और सदय वो उनका स्वरन किया करता है जो निराभिवान होकर अपने को कृतक के समझ कर उन पर पूरन व उनकी छोटी कल्या गंटे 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 पर मुर्चत हो जाया कती थी उसके दाथ कस जाते थी उसके हाथ पैर एंट जाते और वो बेहोश होकर घुमी पर गिर पड़ती थी जब नाना प्रकार के उपचारों से भी उसे कोई लाग न हुआ तब कुछ लोगों ने उस इरा परले में काका साहिब दिशित के पास से ही प्राक्त हो सकती है तब इरानी महाशाय ने वहां से उदी लाकर जल में घोलकर अपने बेटी को पिलाए प्रारम में जो दोरे एक घंटे के अंतर से आया करते थे बाद में वे साथ घंटे के अंतर से आये और कुछ दिनों के परामश दिया वे बहुत ही वृत तथा दुर्बल थे और अपनी दुर्बलता देखकर उन्हें शल्यती कित्सा चराने का साहस नो हो रहा है इस हलत में उनकी व्याधी का और इलाजी क्या क्या इसी समय में नगर के इनामदार भी वहां आये वे थे जो बाबा के परम भक्त थ जाते ही पत्री मलमुत्र के द्वारा बहार निकल गई और वो व्रित शिग्रही स्वस्थ हो गया अब सुनिये बंबई की महला की प्रसव पीड़ा के बारे बंबई की काईस्त प्रभु जाती थी एक महला को प्रसव काल में और सहनिय वेदना हुआ करती थी जब वो प्रसव काल समीप आया तब सदयवे की भाती गर्भाशे के द्वार में रुकावट के साथ अधिक बेदना होने लिए उनकी समझ मह नहीं आता था कि अब क्या करना चाहिए थोड़ी दर में प्रवसन आई और उसने मनी मन बाबा से साहा था कि प्राथना कर जलमें उधी मि प्रसव होगे वालक तो अपने भाग्यानुसार ही उत्तन हुआ परंतु उसकी मा की पीड़ा और कश्ट सदा के लिए दूर होगे वे अपने को बाबा का बड़ा खतक्य समझने लेबे और जीवन परियंत उनके आभारी रहे यहां अध्याज 34 समाप्त होता है श्री अधार पणमस्तु शुभम भवत्वन ओम श्री साइनाधाय नमाहा अध्याय 35 राड़ा शाही बबा के आशिरवाद और अनुमति से अब हम अध्याय 35 का श्रवण करेंगे श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरोभ्यो नमाहा श्री खुलदय वताय नमाहा श्री सीता रामचंद्रा भ्याम नमाहा श्री सद्गुरू साइनाधाय नमाहा इस अध्याए में काका महाजनी के मित्र और सेट निर्विज मनुप्य बांदरा के एक ग्रहस्त की अनित्रा बाला जी पाटिल नेवास कर बाबा का सर्क के रूप में प्रगट होने इसका वरनन किया गया है इस अध्याए में भी उदिका महात्में ही वरनिक है इसमें ऐसी दो घटनाओं का उल्लेक है कि परिक्षा करने पर देखा गया कि बाबा ने दक्षिना और स्विकार करती पहले इन घटनाओं का वरनन किया जाए अध्यात्मीक विश्यव में साम्प्रता एक प्रवृत्ति उन्नती के मार्ग में एक बड़ा रोड़ा है निराकारवाजियों से कहते सुना जाता है कि इश्वर की सगुन उपासना केवले ध्रम ही है और संतगन भी अपने सदुरुषी सामान्य पुरुष्ट है इस कारण उनकी चरणवंदना कर उन्हें दक्षना क्यों देनी चाहिए अन्य पंथों के अनूर्याईयों का भी ऐसा ही मर्थ है कि अपने सदुरु के अत्रिक अन्य संतों को नमन तथा उनकी भक्ति न करनी चाहिए इसी प्रकार की अनेक आलोचनाएं साई बाबा के संबन में पहले सुनने में आया करती थी तथा अभी भी आ रही है किसी का कथन था कि जब हम शिर्डी गए तो बाबा ने हमसे दक्षना मंगी क्या इस भाती दक्षना एटना एक संत के लिए शोभनिय था जब वे इस प्रकार का आचरण करते हैं तो फिर उनका साधू फर्म कहा रहा परन्तु ऐसी भी कई घटनाएं अनुभव में आई हैं कि जिन लोगों ने शिर्डी जाकर अविश्वास से बाबा के दर्शन किये उन्होंने ही सर्वपरथम बाबा को प्रणाम कर प्राथना भी की ऐसे ही कुछ उदाहरण मैं आपको कहने वाला हूँ काका महाजनी के मित्र निराकारवादी तथा मूर्दी पुजा में सर्वता विरुधध थे कउतोहल वश वे काका महाजनी के साथ दो शर्तों पर शेड़ी चलने को सहमत हो गए कि बाबा को नमस्कार नहीं कहीं और नहीं उन्हें कोई दक्षना दे जब काका ने स्विकारात मत उत्तर दे दिया तब फिर शनवार की रातरी को उन दोनों ने मंबे से प्रस्थान कर दिया और दूसरे ही दिन रातर काल शेड़ी पहुंचे जैसे ही उन्होंने मस्जिद में पैर रखा उसी समय बाबा ने उनके मित्र के ओर थोड़ी देर देखकर उनसे कहा अरे आईए श्रीमान पढ़ारिये आपका स्वागत है इन शब्दों का स्वाइर कुछ बिच्चतरसा था और उनका स्वाइर प्राया उन मित्र के पिता के बिलकुल अनुरूप ही था तब उन्हें अपने कैलास्वासी पिता की स्प्रकी हो आई और वे आनन विभोर हो गए क्या मोही नी थी उस स्वाइर आश्चर ये युप्त स्वार में उनके मित्र के मुख से निकल पड़ा कि निस सन्नेह ये स्वार मेरे पिताजी का ही है तब वे शीग रही दोड कर गए और अपनी सब प्रतिज्याएं भूल कर उन्होंने बाबा के श्री चर्णों पर अपना मस्तक लग दिया बाबा ने काका से तो दो पहर में तथा विदा लेते समय दो बार दक्षना मांगी परंतु मित्र से एक शब भी नहीं था उनके मित्र ने फुस्त उसाते हुए कहा कि बाबा ने तो तुमसे दो बार दक्षना मांगी परंतु मैं भी तो तुम्हारे साथ हूँ फिर वे मेरी इस प्रकाल उपेच्छा क्यों करते हैं काका ने उत्तर दिया कि बहतर तो ये होगा कि तुम स्वयम ही बाबा से पूछ बाबा ने पूछा कि क्या कानाफूसी हो रही है तब उनके मित्र ने कहा कि क्या मैं भी आपको दक्षना दूँ बाबा ने कहा कि तुम्हारी अनिच्छा देकर मैंने तुमसे दक्षना नहीं मांगा परंद तो यदि तुम्हारी इच्छा ऐसी ही है तो तुम दक्षना दे सकते हैं तब उन्होंने 17 रुपे भेंट लिए जितने काटाने दिया तब बाबा ने उन्हें उपदेश किया कि अपने बीच जो तेली की दिवार इसका मतब है भेधभाव है उसे नश्ट कर जिससे हम परस पर देखकर अपने मिलन का पत सुगम बना सकते बाबा ने उन्हें लोटने की अनुमदी देते हुए कहा कि तुम्हारी याक्ता सफल रहेगी यद्यपी आकाश में बादल चाय होए थे और वायू वेक से चल गई थी तो भी दोनों सरकुशल बंबई पहुंच गए घर पहुंचकर जब उन्होंने द्वार तथा खिर्कियां खुली तो वहाँ दो मृत चमगा दर्ड पड़े देते एक किसरा उनके सामने ही पुर्र करके खिर्कि से उड़ दे उन्हें विचार आया कि यदि मैंने खिर्कि खुली छोड़ी होती तो इन जीवों के प्राण अवश्य बच गए होते थे परंतु फिर उन्हें विचार आया कि ये उनके भग्या नुसार ही हुआ है और बाबा ने तिसरे की प्राण रख्षा के हितू हमें शिगर ही वहाँ से वापस भेज दिया अब काका महजणी के सेख ये बारे में सुनिया थे मंबन में ठक्तर धरंसी जेठा भाही सॉलिसितर सॉलिसितर याने कानونी सलागाट की एक फ़म थी काका इस फ़म में व्यवस्थापक थे सेख और व्यवस्थापक के सम्भन परस पर अच्छे थे श्रिवान ठक्तर को ग्याद था कि काका बोदा श्रिडी जाया करते हैं और वहाँ कुछ दिन ठैर कर बाबा की अनुमती से ही वापस लोटते हैं कउतो हलवश बाबा की परिक्षा करने के विचार से उन्होंने भी हुलिक उत्सव के अउसर पर काका के साथ ही श्रिडी जाने का निश्चे किया काका का श्रिडी से लोटना सदयव अनिश्चित सा ही रहता था इसलिए अपने साथ एक मित्र को लेकर वे तिनों रवाना हो गए मार्ग में काका ने बाबा को अर्पित करने है तू दो सेर मनुक का मोल ठीक समय पर श्रीडी पहुंचकर वे उनके दर्शनार के मस्जिद में गए बाबा साथ तर्खड भी तब वहीं पर थे श्री ठखड ने उनसे आने का है तू पूछो तर्खड ने उत्तर दिया कि मैं द द्रित करने की आग्या दे दिया श्रीमन ठकर को भी कुछ मनुक के मिले एक तो उन्हें मनुक का रुचकर न लगता था दूसरे इस प्रकार असवच्छ खाने की डॉक्टर ने मना ही करिया इसलिए वे कुछ निश्चे न कर सके और न चाहते हुए भी उन्हें रहन करना प सोचने लगे कि जब बाबा संथ है तो ये बात उन्हें कैसे अविदित रह सकती है कि मुझे मनुक के ना पसंद है फिर क्या वे मुझे इसके लिए लाचात कर सकते हैं जैसे ही ये विचार उनके मन में आया बाबा ने उन्हें कुछ और मनुक के दिये और उन्होंने खाया और अपने हाथ में ले ले ले, तब बाबा ने उन्हें खा लेने को कहा, उन्होंने आग्या का पालन किया और चबाने पर देखा कि वे सब निर्विज हैं, वे चमतकार की इच्छा रखते थे, इसलिए उन्हें देखने को मिल दे, उन्होंने सोचा कि बाबा समस्त विचारो को तुरंट जाल लेते हैं और मेरी इच्छा नुसार की उन्होंने उन्हें बीजरहित बना दिया क्या तुछ यह है उन्हें फिर शंका निवारनाथ उन्होंने तरखड से जो समी भी खड़े हुए थे और जिन्हें भी थोड़े मनुक्य मिले थे पुछा की किस किस्म के मनुक्य तुम्हें मिले उत्तर मिला अच्छे भी जो आले श्रीमान ठक्र को तब और भी आश्चर यह हुए कि यदि बाबा वास्तों में संथ है तो आप सर्वफ़्थम मनुक्य काका को ही दिये जाने चाहिए इस विचार को जानकर बाबा ने कहा कि आप प्रफ़दरण काका से ही आरब होना चाहिए यह सब प्रमान श्री ठक्र के लिए प्रियाबत है फिर शामा ने बाबा से परिचे कराया कि आप ही काका के सेट है बाबा कहने लगे कि ये उनके सेट कैसे हो सकते है इनके सेट तो बड़े विचित्र हैं काका इस उत्तर से सहवत लिए अपना हट छोड़कर ठकर ने बाबा को प्रणाम किया और वाड़े को लोड़ा मध्याने की अर्थि समापत होने के उपरां वे बाबा से प्रस्थान करने की अनुमती प्रात करने के लिए मस्ज़ित में शामा ने उनकी कुछ सिफारिश की तब बाबा इस प्रकार बोले एक संकी मश्टिश क्वाला सब्भे पुरुश था जो स्वस्थ और धनी भी था शारिरिक तथा मानसिक गथाओं से मुक्थ होने पर भी वो स्वता ही अनावाशिक चिंताओं में डूबा रहता और गर्थी यहां वाँ भटकर आशांत बना रहता था कभी वो स्थिर और कभी चिंचित रहता था उसकी ऐसी स्थिकी देखकर मुझे दया आ गई और मैंने उससे कहा कि कृपया अब आख अपना विश्वास एक इचित स्थान को स्थिर तर ले इस प्रकार जर्थ भटकने से कोई लाब नहीं शिक्र ही एक निर्दिश्ट स्थान चुन लो इन शब्दों से ठक्र की समझ में तुरंत आगया कि ये सरवतान मेरी ही कहानी है उनकी इच्छा थी कि काका भी हमारे साथ ही लोटे के बाबा ने उनका ऐसा विचार जानकर काका को सेट के साथ ही लोटने की अनुवती दे दे किसी को विश्वास न था कि काका इतने शीख शिर्डी से प्रस्थान कर सके इस प्रकार ठकर को बाबा द्वारा विचार जानने का एक और प्रमाण मिल जया तब बाबा ने काका से फंद्रा रुपए दक्षना मांगी और कहने लगे कि यदि मैं किसी से एक रुपए दक्षना लेता हूँ तो उसे दस गुणान लोटाया करता हूँ मैं किसी की वस्तू बिना मुल्य नहीं लेता हूँ अधना तो प्रत्यक से मांगता ही हूँ जिसकी और फकीर इंगित करते है उससे ही मैं मांगता हूँ और जो गजन का रिणी होता है उसकी ही दक्षना स्विकार हो जागा दानी देता है और भविश्य में संदर उपज का विजार उपन करता है धन का उपयोग दर्मो पारजन के निमित्त ही होना चाहिए यदि धन प्रक्तिकत आवशक्ताओं में गय किया गया तो ये उसका दुर उपयोग यदि तुमने पुर्व जन्मों में दान नहीं दिया है तो इस जन्में पाने के आशा कैसे कर सकते हो इसलिए यदि प्राप्ति के आशा रखते हो तो अभी दान करो तक्षना देने से वायराग्य की रिद्धी होती है और वायराग्य क्राप्ति से भक्ति और जान बढ़ जाते हैं एक दो और दस पुना लो इन शब्दों को सुनकर श्री ठक्कर ने भी अपना संकल भूलकर बाबा को पंधरा रुपे भेंट किये उन्होंने सोचा कि अच्छा ही हुआ जो मैं श्रीडिया थे यहां मेरी सब शंकाएं नश्ट हो गई और मुझे बहुत कुछ शिक्षा प्राप्त हो गई ऐसे विश्यों में बाबा की कुछलता बड़ी अध्वीतिय थी यद्यपी वे सब कुछ करते थे फिर भी वे इन सब से अलिप रहते थे नमस्कार करने या न करने वाले दोनों ही उनके लिए एक समान थे उन्होंने कभी किसी का अनादर नहीं किया यदि भक उनका पूजन करते तो इससे उन्हें न कोई प्रसन्नता होती और यदि कोई उनके उपेच्छा करता तो ने कोई दुख ही होता वे सुख और दुख की भावना से परे हो चुके थे अब सुनियें अनिद्रा के बाले मानदरा के एक महाशाय कायस प्रभू बहुत दिनों से मीम न आने के करण अस्वस्त थे जैसे ही वे सुने लगते उनके स्वर्पवासी कितास वक्र में आकर उन्हें पूरी तरह कालियां देते हुए दिखने लगते थे इससे निद्रा भंग हो जाती और वे रात्री भर अशांती महसूस करते थे हर रात्री को ऐसा ही होता था जिससे बे किंग करतव्य विबूर हो गए एक दिन बाबा के एक फक्त से उन्होंने इस विशय में परामर्श किया उसने कहा कि मैं तो संकट मोचन सर्वपीडा निवारनी उदी को ही इसकी रामबान औशदी मान भाए जो शीग रही लाबदायक सिद्ध होगी उन्होंने एक उदी की पुड़िया देकर कहा कि इसे शेयन के पूर्व माथे पर लगा कर अपने सिराने रखे पिर तो उन्हें निर्विगन प्रगाड निद्रा अने लगा ये देखे लिए उन्हें महान आश्चरियत और आनन्द हुआ ये क्रम चालू रखकर वे अब सा अब बालाजी पाटिल निवसकर की कहानी सुनिये ये बाबा के परंभग थे ये उनकी निश्काम सेवा किया करते थे दिन में जिन रास्तों से बाबा निकलते थे उन्हें वे प्रातक काली उठकर जाडू लगाकर पूर नस्वच्छ रखते थे इनके पश्चाद ये कारि अब उन्हें लोटा देते उसी में से वे अपने कुत्म का भरन कोशन किया किया थे ये क्रम अनेक वर्षों तक चला और उनकी मृत्य के पश्चाद भी उनके पुत्र ने इसे जारी रख अब सुनिये उदी की शक्ति और महत्तों के बारे एक बार बालाजी के श्राद्ध नवास कर किंग करतब्य विमोर्सी होबे उन्हें ने सोचा कि ये भोजन सबके लिए परियाक न होगा और कहीं कम पड़ गया तो कुटुम्ड की भारी अपकिरती होगी तब उनकी सास ने उनसे सांत्वना पूर्ण शब्दों में कहा कि चिंटा न कर ये भोजन सामगरी हम हमारी नहीं ये तो श्री साइं बाबा की ही प्रत्य बरतन में उदी डालकर उन्हें वस्त्र से ढख दो और बिना वस्त्र हटाये सबको परोस्त वे ही हमारी लाज पचाएंगे परामर्श के अनुसार ऐसा ही किया गया भोजनार्थियों के त्रिप्ति परवक भोजन करने क पश्चाध्भी भोजन सामगरी यथेश्ट मात्रा में शेश्ट देकर उन लोगों को महान आश्चरिय और प्रसनता हुई यथाथ में देखा जाए तो जैसा जिसका भाव होता है उसके अनुपुल ही अनुभो प्राक्त होता है ऐसी घटना मुझे प्रतम श्रेणी के भोजन हुआ भोजन के समय आमंत्रित लोगों से लगबत पांच गुने अधित भोजन के लिए आया फिर भी भोजन सामगरी कम नहीं हुई बाबा की क्रिपा से सर्थ का भोजन मिला ये देख सबस्वाश्चरिय हुआ अब सुनिये साई बाबा का सर्थ के रूप में नहीं लगे घर के लोग भी खबरा गए परन्तु बाला जी ने सोचा कि श्री साई ही इस रूप में यहां प्रगट वे हैं तब वे एक क्याले में दूर ले आएं और निर्वय होकर उस सर्थ के समोथ रखकर उनको इस प्रकाल समोधित कर कहने लगे कि बाबा आप फुक्त जन तो बहुत धबरा गए और उनकी समझ में न आ रहा था कि अब वे क्या करें थोड़ी ही दिर में सर्थ अद्रुष हो गया और किसी को भी पता न चला कि वो कहां गया तो शाला में सरवत्र देखने पर भी वहां उसका कोई चिन्ध न दिखाई दे यहां पैंतिसवा आधायआद नमाह औहीज कोई और किसी भा कोई अब अधायओ तो श्री न जास्थे सोदूरी Prof. अधायओ ॒े भत्यृत्र निवाद घृत्र श्री खुलद़ए वताये नमाहा, Shri सीता-राम-चंदराप्याँनमाहा, Shri सद्गुरु साईनाताये नमाहा। इस अद्धाय में आश्चरे जनक कत्ta है, गोवा के दो सच्चन, श्री मती अवरंगा बात कर, इसका वर्नन चिया गया है। इस अध्धाय में गोवा के दो महनु भावों और श्री मती अउरंगा बात करकी अध्भुत कत्रों का भर्णन है पहले सुनिये गोवा के दो महनु भाव उनके भज़ा एक समय गोवा से दो महनु भाव श्री साई बाबा के दर्शनात श्रीडी आए उन्होंने आकर उन्हें सहर्ष 35 रुपियाद दक्षिना देने लगा तो उन्होंने उसकी दक्षिना देना अस्विकार कर दिया लोगों को बड़ा आश्चरियों करते हैं उस समय शामा भी वहाँ उपस्तित थे उन्होंने कहा कि देवा ये क्या क्या ये दुनों एक साथ ही तो आया है इन मेंसे एक की दक्षिना तो आप स्विकार करते हैं और दूसरा जो अपनी चासे भेट दे रहा है उसे और स्विकार कर रहे हैं ये भेट क्यों तब बाबा ने उत्तर दिया कि शामा तुम नादान मैं किसी से कभी कुछ नहीं लेता यहां तो मस्जिद माई ही अपना रिंड मांगती है और इसलिए देने वाला अपना रिंड चुका कर मुक्त हो जाता है क्या मेरे कोई घर, संपत्ती या बाल बच्चे हैं जिनके लिए मुझे चिंता हो मुझे तो किसी वस्टू की आवश्यक्ता नहीं है मैं तो सदा सोतंत्र हो रिंड, शत्रुता, तथा हत्या इन सब का प्राश्चित आवश्यक्त करना पड़ता है और इनसे किसी प्रकार भी छुटकारा संभव नहीं अपने जिवन के पुरवार्त में ये महाशे निर्धन दे इन्होंने ईश्वर से पतिज्या की कि यदि मुझे नोपनी मिल गई तो मैं एक महा का वेतन तुम्हे आरपन कर दे इन्हें 15 रुपे महावार की एक लोख्री मिल गए फिर उत्तर उत्तर, उन्नती होते होते 30, 60, 100, 200 और अंत में 700 रुपे तक मासिक प्रतन हो गया समुद्धी पाकर ये अपना बचन भूल गए और उसे पूरा न कर सकता अब अपने शुभत अर्मों के ही प्रभाव से इन्हें यहां तक पहुँचने का सवभाग या प्राप्त हुआ अतर मैंने इनसे केवल 15 रुपे की दक्षना मांगी जो इनके पहले माह की पगाद था अब दूसरी कथा सुनिए समुद्र के किनारे घुंटे घुंटे मैं एक भव्य महल के पास पहुँचा और उसके दालान में भिश्राम करना गया उस महल के ब्राम्हन स्वामी ने मेरा यतोचित स्वागत कर मुझे बढ़िया स्वादिश्ट खोच यपरार कखाने को दिया भोजन के उपरां उसने मुझे अलमारी के समीब एक स्वच्छ स्थान शेयन के लिए बतला दिया और मैं वहीं सो गया जब मैं प्रगाड निद्रा में था तो उस वक्ति ने पत्थर खिसका कर गिवार में सेंग डाली और उसके द्वारा भीतर खुसकर उसने मेरा खिसा गतल निद्रा से उटने पर मैंने देखा कि मैरे तीस हजार उपए चुरा लिये गया मैं बड़ी भी पत्थ में पढ़ गया और दुख्यत होकर रोता हुआ बैड़ गया केवल नोट ही नोट चुरा लिया थे इसलिए मैंने सोचा कि ये कारिया उस ब्राम्वन के अधिरे और किसी का नहीं मुझे खाना पिना कुछ भी अच्छा ने लगा और मैं एक पकोड़े तक दालान में ही बैठे-बैठे चोरी का दुख मनाता रहा इस प्रकार पंद्रा दिन गती थोने पर रास्ते से जाने वाले एक फकीर ने मुझे दुख से बिलखते देखकर मेरे रोने का कारण पूछा तब मैंने सब हाल उससे कैस हो उसने मुझे कहा कि यदि तुम मेरे आदेशा नुसार आचरन करोगे तो तुम्हारा धन वापस मिल जाए मैं एक फकीर का पता तुम्हें बताया देता हूँ तुम उसकी शरन में जाओ और उसकी किरपा से तुम्हें तुम्हारा धन पुना मिल जाए पर तो जब तक तुम्हें अपना धन वापस नहीं मिलता उस समय तक तुम अपना प्रिय भोजन जागा मैंने उस फकीर का कहना मान लिया और मेरा चुराया धन मिल गए तब मैं समुद्र तर्ट पर आया जहां एक जाहाज ख़वा था जो यात्रियों से ठसा ठस भर चुका था भाग्यवश वहाँ एक उदार प्रक्तिवाले चक्वासी की साहता से मुझे एक स्थान मिल गया इस प्रकार मैं दूसरे किनारे पर पहुंचा और महां से मैं रेल गाड़ी में बैठ कर मस्जित दिने में आतो हूँ कथा समाप्त हुते ही बाबा ने शामा से इन अठितियों को अपने साथ ले जाने और भोजन का प्रबन करने को कहा तब शामा उन्हें अपने घर लिवा ले गए और उन्हें भोजन करया भोजन करते समय शामा ने उनसे कहा कि बाबा की कहानी बड़ी ही रहस पूर्ण क्योंकि न तो बे कभी सबुतर की ओर गये हैं और न उनके पास 30,000 रुपे ही थे उन्होंने न कहीं भी यातरा की न उनकी कोई रगम ही चुराई गई और न वापस आई फिर शामा ने उन लोगों से पूछा कि आप लोगों को कुछ समझ में आया कि इसका आर्थ क्या है दोनों अच्छितियों की घिकिया बन गई और उनकी अंखों से असों की धारा बेने गई उन्होंने रोतरोते कहा बाबा तो सर्ववापी अनंत और परब्रमस रूप है जो कथा उन्होंने कही है वो बिलकुल हमारी ही कहानी है और वो मेरे उपर बीच चुकिया है ये महान आश्चरिया है कि उन्हें ये सब पैसे क्यात हो गया भोजन के उपरांथ हम इसका पूरन विवरन आपको सुनाएगे भोजन के पश्चाद पान खाते हुए उन्होंने अपनी कथा सुनाना प्रारंट कर दिया उन्हें से एक ने कहा घाट में एक पहाड़ी स्थान पर हमारा निवास्थान है मैं अपने जीवन निर्वाह के लिए नोप्री ढूरने को आया था तब मैंने भगवान बतातरे को बचन दिया था कि यदि मुझे नोप्री मिल गई तो मैं तुम्हें एक माह की पगार भेट चड़ाओंगा उनकी किर्पा से मुझे पंदर रुपे मासी की नोप्री मिल गई और जैसा कि बाबा ने कहा उसी प्रकार मेरी उन्नती हुई था मैं अपना वचन बिलकुल भूल गया था बाबा ने उसकी स्पृति दिलाई और मुझे पंदर रुपे वसुल कर दे आप लोग इसे दक्षणा न समझे ये तो पुराने रिंड का भगतान है दिर गकाल से भुली हुई प्रतिक्या आज कुर्ण पूई शिक्षा यथार्थ में बाबा ने कभी किसी से पैसा नहीं मांदा और नहीं अपने भक्तों को ही मांगने दिया वे अध्यात्मिक उन्नती में कंचन तो बातक समझते थे और भक्तों तो उसके पाश से सदयर्व बचाते रहते थे भक्त मालसापती इसके उधारन स्वरूप है वे बहुत दिर्धन थे और बड़ी कठिनाई से ही अपना जीवन बिता देते बाबा उन्हें कभी पैसा मांगने नहीं देते थे और नहीं वे अपने पास की दर्षणा में से उन्हें कुछ देते एक बार एक दयालू और सर इदे गापारी हंसराज ने बाबा की उपस्तिती में ही एक बड़ी रखम भलसापती को दी परन्तु बाबा ने उनसे उसे अस्विकार करने को कह दे अब दूसरा आतिती अपनी कहानी सुनाने लगा जा मेरे पास एक ब्राम्वन्ट रसोईया ता जो गत पैंतीस वर्षों से इमानदारी से मेरे पास ठाम करता आया बुरी लतों में पढ़कर उसका मन खलट गया और उसने मेरे सब रुपे चोरी कर दी मेरी अलमारी दिवार में थी और जिस समय हम लोग गही मीन में थे उसने पीछे से पत्थर हटा कर मेरे 30,000 रुपियों के नोट चुरा जा मैं नहीं जाता था कि बाबा को ये ठीक ठीक धनराशी कैसे गया थोगे मैं दिनरात रोता और गुखी रहता था एक दिन जब मैं इसी प्रकार निराश और उदास होकर बरांदे में बैठा था उसी समय रास्ते से जाने वाले एक फकीर ने मेरी इसकी जान कर था मुझसे इसका कारण पूछे ज़िए मैंने उसे सब्ध फाल सुना दिया तब उसने बताया कि कोपरगाओ तालुके के श्रीडी क्राम में श्री साई बाबा नाम के एक आउलिया रहते हैं उन्हें वचन दो तथा अपना रुचकर भोज़ पदार्थ प्याग मन में कहो कि जब तक मैं तुम्हारे दर्शन न कर लूँगा उस पदार्थ को कभी न करूँगा तब मैंने चावल खना छोड़ दिया और बाबा को वचन दिया बाबा जब तक मुझे तुम्हारे दर्शन नहीं होते तथा मेरी चुराई गई धनराशी नहीं मिलती तब तक मैं चावल गहन नहीं करूँगा इस प्रकार जब पंदरा दिन बीद गए तब वो ब्राह्मन स्वायम ही आया और सब धनराशी लोटा कर ख्षमा याचना पुरवक कहने लगा कि मेरी मती भरष्ट हो गई थी जो मुझे ऐसा अपराथ हुआ मैं आपके पैर पड़ता हूँ मुझे ख्षमा कर दिन इस प्रकार सब ठीक ठाक हो गया जिस प्रकार फकीर से मेरी भेंट हुई थी तथा जिसने मुझे साहता पहुचाई थी वो फकीर मेरे देखने में कभी नहीं आया मेरे मन में श्री साई बाबा के दर्शन की जिनके लिए फकीर ने मुझे कहा था बड़ी तीवरोट कंठा हुई मैंने सुचा कि जो फकीर मेरे घर पर आया था वो साई बाबा के अत्रिक अन्यकोई नहीं हो सकता जिनोंने मुझे प्रुपा के दर्शन दिये और मेरी इस प्रकार साहता के उन्हें 35 रुपे का लालच कैसे हो सकता है इसके विपरित वे अहे तुक खिर्पा करके अध्याद्निक नतिके पत ले जाते है जब चोरी गई राशी मुझे पुनक राप्ट हो गई तब मेरे हर्श का पारावार नरा मेरी पुद्धी भ्रमित हो गई और मैं अपना वचर भूल गया कुलाबा में एक रत्री को मैंने साही बाबा को स्वक्न में देखा तब ही मुझे अपनी श्रीडी आत्रा के वच्चन के इसमती हो आई मैं गोवा पहुंचा और वहां से एक स्टीमर द्वारा बंबई पहुंचकर श्रीडी जाना चाता है परन्तो जब मैं किनारे पर पहुंचा तो देखा कि स्टीमर खचा खच भर चुका है और उसमें बिल्कुल ही जगा नहीं कैप्टर ने तो मुझे चड़ने न दिया परन्तो एक अपरिचित चप्रासी के कहने पर मुझे इस टीमर में बैटने की अनुवती मिल गई और मैं इस प्रकार बंबई पहुंचे फिर रेल गाड़ी में बैटकर यहां पहुंच गया बाबा के सरवव्यापी और सरवग्य होने में मुझे कोई शंका नहीं देखो तो हम कौन हैं और कहां हमारा घर हमारा भाग्य कितना अच्छा है कि बाबा हमारी चुराई गई राशी वापस दिला कर हमें यहां खीच लाए आप शेड़ी वासी हम लोगों की अपेक्षा सहसर गुना फ्रिष्ट और भाग्य शारी जो बाबा के साथ मस्ते खेलते हैं मधुर भाशन करते हैं और कई वर्षों से उनके समीप रहते हों या आप लोगों के गज़ जन्मों के शुबसंस्कारों का ही प्रभाव है जो कि बाबा को यहां चीच लाया है श्री साई ही हमारे लिए दक्त है उन्होंने ही हमसे प्रतिज्या कराई तथा जहाज में स्थान दिलाया और हमें यहां लाकर अपनी सर्वग अपत्ता और सर्वग यता का अनुभव कराई श्री मती अवरंगा बात करती कहानी सुनिया सुलापुर के सखराम अवरंगा बात करती पत्नी 27 वर्ष की अवधी के पश्चाद भी नी संतान ही थी उन्होंने संतान प्राप्टी के निमित्त देवी और देवताओं की बहुत मनना देखी परन्तु फिर भी मनो कामना सिद्ध न हुए तब वे सर्वथा निराश होकर अंतिम प्रैत्न करने के विचार से अपने सवतेले पुत्र श्री विश्वनात को साथ ले शिर्डी आया और वहां बाबा की सेवा करते हुए दो महरूप। जब भी वे मस्जच जाती तो बाबा को भक्त गणों से घिरी हुई पड़ी उसकी इच्छा बाबा को एकांत में भेटकर संतान प्राप्ती के लिए प्राथना करने की परन्तु कोई योग याउसर उनक्या हाथ न लग सका अंत में उन्होंने शामा से कहा की जब बाबा एकांत में हो तो मेरे लिए प्राथना करते शामा ने कहा की बाबा का तो खुला दबार है फिर भी यदि तुमारी ऐसी ही इच्छा है तो मैं अवर शुक्रैत में करूँ परन्तु यज देना तो इश्वर के ही हाथ में है भोजन के समय तुम आंगन में नारियल और अगर्पत्ती लेकर बैटना और जब मैं संकेत तरूं तो खड़ी हो जाना एक दिन भोजन के उपरां जब शामा बाबा के गीले हाथ तोलिया से पहुंच रहे थे तभी बाबा ने उनके गाल पर चिकोटी काटे तब शामतरोदित होकर कहने लगे कि देवा, ये क्या आजके लिए उज़ित है कि आज इस प्रकार मेरे गाल पर चिकोटी काटे मुझे ऐसे शरारती देव की बिल्कुल आवश्चता नहीं जो इस प्रकार का आचरन कले हम आप पर आशित तब क्या यही घनिश्टता का फल है बाबा ने कहा अरे तुम तो 72 जन्मों से मेरे साथ हो मैंने अब तक तुम्हारे साथ ऐसा कभी नहीं किया फिर अब तुम मेरे स्पर्श को बुरा क्यों बनते हो शामा बोले कि मुझे तो ऐसा देव चाहिए जो हमें सदा प्यार करे और मित के नया नया मिश्टान खाने करे मैं तुम से किसी प्रकार की इच्छा नहीं रखता और ना मुझे स्वर्क आदी ही चाहिए मेरा तो विश्वास सदाए वो तुम्हारे चर्णों में ही जगरत पर यही मेरी अबिलाशा है तब बाबा बुले कि हाँ सच मुछ मैं इसलिए यहां आया मैं सदाए वो तुम्हारा पाला और उदर पोशन करता आया इसलिए मुझे तुमसे अधिक स्ने है जब बाबा अपनी गादी पर विराजमान हो गए तब ही शामा ने उस त्री को संकेत किया उसने उपर आकर बाबा को प्रणाम कर उन्हें नारियल और धूपती भेंटी बाबा ने नारियल हिला कर देखा तो वो सुखा था और बचता था बाबा ने शामा से कहा कि ये तो हिल रहा है सुनो ये क्या कहता है तब ही शामा ने तुरन कहा कि ये बाई प्रार्थना करती है कि ठीक इसी प्रकार इनके पेट में भी बच्चा गुड़गुड करें इसलिए आशिरवाद सहीत ये नारियल इन्हें लोटा दो तब फिर बाबा बोले कि क्या नारियल से संतान की उत्पत्ती होती है लोग खेसे मुर्ख हैं जो इस प्रकार की बाते गढ़ते हैं शामा ने कहा कि मैं आपके वच्चनों और आशिष की शक्ती से पूर्ण अउगत हो और आपके एक शक्त मातर से ही इस बाई को बच्चों का ताता लग जाए आप तो टाल रहे हैं और आशिरवाद नहीं दे रहे हैं इस प्रकार कुछ देर तक वारता लग चलता रहा बाबा बार बार नारियल खोड़ने को कहते थे परन्तु शामा बार बार यही हट पकड़े हुए थे कि बाबा इसे उस बाई को दे दे अंच में बाबा ने कह दिया कि इसको फुत्र की प्राप्ती होगी तब शामा ने पूछा कि तब तक बाबा ने उत्तर दिया कि बारा मास अब नारियल को खोड़ कर उसके दो तुक्रिक दिये गए एक भाग तो उन दोनों ने खाया और दूसरा भाग उस त्री को दिया तब शामा ने उस बाई से कहा कि दिये बेहें तुम मेरे वज़नों की साक्षी हो यदि बारा मास के भीतर तुमको संतान न हुई तो मैं इस देव के से पर ही नारियल पोड़कर इसे मस्ज़द से निकाल दूँ और यदि मैं इसमें असफ़ रहा तो मैं अपने को माधव नहीं कहूँ जो कुछ भी मैं कह रहा हूँ इसकी सार्थक्ता तुमें शीगर ही विदित हो जाएगा एक वर्ष में ही उसे पुत्र रत्न की प्राप्टी हुई और जब बालक पांच मास का हुआ उससे लेकर वो अपने पती सहीद बाबा के चरणों में उपस तुछी पती पत्नी दोनों ने उन्हें प्राणाम किया और प्रितक के पिता याने श्रीमान अवरंगाबाद करने से पांसो रुपे फेट जो बाबा के बोड़े शामकर्ण के लिए छट बनाने के काम है यहां हमारा अध्याय च्छतिस समाप्त होता है श्री सद्गुरू साइना थार पणमस्तू शुभम भवत्वत्व श्री साइन शरणम मावा ओम श्री साइना थायनमाः अध्याय सैंतिस प्राणमाः श्री साइन ववा के आशिर्वात और अनुमति से अब हम अध्याय सैंतिस का श्रणम करेंगे श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोभ्यो श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीता रामचंद्रा प्ध्याम नमाः श्री सद्गुरू साइना थायनमाः चावडी समारोः इस अध्याय में हम कुछ वेदान्तिक विशेयों पर प्रारम्भिक ग्रिष्टी से समालवचना कर चावडी के भग्व समारोः का वर्नन करेंगा प्रारम धन्य है श्री साहिं जिनका जैसा जीवन था वैसा ही अवर्ननिय लिला विला और अध्भुत क्रियाओं से पूर्ण नित्य के कारेकरम्भ ग्वी तो वे समस्तर सांसारी कारियों से अलिप रहकर कर्म कांडी से प्रपित होते और कभी ब्रह्मानन और आत्मग्यान मे निमगन रहा करते थे कभी वे अनेक कार्य करते हुए भी उनसे असंबत रहते थे यद्यपी कभी कभी वे पूर्ण निश्क्रिय परतीत होते तथा पी वे आलसी नहीं थे प्रशान्त महा सागर के अरह सदय वजागरुद रहकर भी वे गंभीर प्रशान और स्थिर दिखा है ये तो सर्ववितित है कि वे बाल ब्रमचारी थे वे सदय वे पुर्शों को भाता तथा स्त्रियों को माता या बहन सद्रुशी समझा करते थे उनकी संगती द्वारा हमें जिस अनुपम ज्यान की उपलब्धी हुई है उसकी विस्वृती रुत्यु पर्यंत नह होने प करते रहें यही हमारी आतांक्षा है हेमारपंत ने अपने द्रिश्टिकों द्वारा अवश्चक्ता नुसार वेदानत का विवरण देखते चावडी के समारोह का जो वरणन किया है वो इस परकार है चावडी का समारोह बाबा के शैनागार का वरणन पहले ही हो चुका है वे एक दिन मस्जित में और दूसरे दिन चावडी में विश्राम किया करते थे और ये कारेक्रम उनकी महा समाधी परियम तक चालू रहा है वक्तों ने चावडी में नियमेत रूप से उनका पूजन अर्चन 10 डिसंबर सन 1909 से आरम कर दिया था अब उनके चरणाम मुझों उसे ओजल न हो जब चावडी में विश्राम करने की उनकी नियमेत रात्री आती तो उस रात्री को वक्तों का अपार जन समुदाय मस्जित के सभा बंडप में एकत्रित होकर घंटों तक भजन किया करता था उस मंडप के एक और सूसजित रथ रखा रहता था और दूसरी तुलसी व्रंदावन था सारे रसिक जन सभा बंडप में ताल चिपलिस करताल मिर्दन खंजरी और ढोल आदी नाना प्रका के बाद दिलेकर भजन आरम कर देते थे इन सभी भजना नंदी भक्तों को चुबबक के समान आकर्शित करने वाले तो श्री साई बाबा ही थे मस्जित के आंगन में देखो तो भक्त गंड बड़ी उमंगों से नाना प्रकार के मंगलकार या संपन करने में सलगन कोई टोरन बानकर दिपो चला रहे थे तो कोई पालके और रत कश्रिंगार कर निशान आदी हाथों में लिये हुए थे कहीं कहीं श्री साई बाबा की जय जय कार से आकाश मंडल गुंजायमान हो रहा था दिपो के प्रकाश से जगमगाती मस्जित ऐसे प्रतित हो रही थी मानो आज मंगल दाइनी दिपावली स्वयम शिरली में आकर विराजित हो गई हो मस्जित के बाहर दृष्टिपात किया तो द्वार कर श्री साई बाबा का पूर्ण सुसजित भोड़ा शाम संदर ख़़ा था श्री साई बाबा अपनी गादी पर शान तमुद्रा में विराजित थे कि इसी बीच फक्त मंडली सहित तात्या पाटिल ने आकर उन्हें तया पर एक कपड़ा डाल कर चलने को तयार हो गए तभी दात्या पाटिल ने उनके कंदों पर एक सुनेरा जरी का शेला डाल दिया इसके पश्टा स्वयम बाबा ने धूनी को प्रज्वलित रखने के लिए उसमें कुछ डख्णिया डाल कर तथा धूनी के समीव के दीपक को पाएं हाथ से बुझा कर चावडी को प्रस्थान कर दिया अब नाना प्रकार के वाध्य बजने आरंभ हो गए और उनसे विवित स्वर दिकलने लगी सामने रंग बिरंगी आतिश वाजी चलने लगी और नरनारी भाती-भाती के वाध्य बजा कर उनकी खिर्ती के भजन ग खड़े हो गए और उन पर पंखा जलने लेगे फिर पर दूर तक पिछे वे कपड़ों के उपर से समारो आगे बढ़ने लगाता ताट्या पाटिल उनका बाया तथा मालसा पाती दाया हाथ पकड़ कर तथा बापुसाहिब जोग उनके पीछे छट्र लेकर चलने लगे इ इससे आकाश गूंज उटता था उच्छारित करते हुए चल रहा था अब समारो चावडी के कोने पर पहुँचा और सारा जनसमुदाय अत्यंद आनंदित तथा प्रफुलित दिखलाई पढ़ने लगा जब कोने पर पहुँचकर बाबा चावडी के सामने खड़े हो गए जैसे कोई किसी के आगमन के प्रितिक्षा कर रहा हो वाद्यत पुर्ववत ही बचते रहे और वे अपना दाहीना हान थोड़ी देर उपर नीचे उठाते रहे वादक बड़े जोरों से वाद्य बजाने लगे और इसी समय काका सायद दिक्षित गुलाल की वर्षा करने देखनी असमर्ख है भाव विभोर होकर भक्त मालसापती को मिर्ट्य करने लगे परंतु बाबा की अभंगर एकाक्रता देखकर सब भक्तों को महान आश्चर्य होने लगा एक हाथ में लाल्टेन लिये तात्या पटिल बाबा के बाई और और आभुशन लिये मालसापती द अब बाबा मन्दमन दगती से आगे बढ़ने लगे और चारो और प्रसनता का वातावरन दिखाई पढ़ने लगा समकूर्ण वायू मंडल भी खुशी से चूम उठा और इस प्रकार समारो चावडी पहुंचा अब वैसा द्रिश भविश्य में कोई न देख सकेगा अब केबल उसकी याद करके आँखों के समुख उस मनोरम अतीत की कलपना से ही अपने रदय की प्यास चान करनी पड़े दी चावडी की सदावट भी अत्युत्तम प्रकार से की गई थी उत्तम चांदनी शीशे और भाती भाती के हांडी लालतें दगे हुए थे चावडी पहु पूलो और जवाहरो की मालाये उनके कले में पहनाई थी फिर ललाट पर कस्तुरिका वैश्णमी तिलक तथा मध्य में बिंदी लगाकर दीर गकाल तक उनकी और अपलक निहारते रहे उनके सिर का कपड़ा बदल दिया गया और उसे उपर ही उठाए रहे क्योंकि सभी शंक प्रता का छत्र लगाया जिसके केंदर में एक चड़ी लगी लिए पापु सहे जोग ने चांदी की एक संदर ठाली में पाद प्रक्षालं किया और अर्गय देने के प्रश्चात उत्तम विधी से उनका पूजन अर्चन किया और उनके हाथों में चंदन लगाकर पान का ब उन्होंने एक फूप लगाकर चिलम प्रज्वलित की और उसे बाबा को पीने को दिये उनके चिलम पी लेने के पश्चात फिर वो भगत मालसा पती को तथाबाद में सब भक्तों को दी गई धन्य है वो निर्जिव चिलम खितना महान तब है उसका जिसने कुमार द्वारा पहले चकर पर खुमाने दूप में सुखाने फिर अगली में तपाने जैसे अनेक संसकार पाए तब कहीं उसे बाबा के करस परश तथा चुम्बन का सवभाग या प्राप्त हुआ जब ये सब कार्य समाप्त हो गया तब भक्त गण्य बाबा को पूल मालाओं से लाद दिय और सुगंदित फूलों के गुलदस्ते उन्हें भेट कि बाबा तो वैराख्ये पूरण आउतार थे वे उन हीरे जवाहरात वो पूलों के हारों तथा इस प्रकार की सज़धत में खब रुची लेने वाले थे परन्तु भक्तों के सच्चे प्रेम वश्धी उनके इच्छ अपने घर लोटने लगे अब तात्या पाटिल ने उन्हें चिलम पिलाकर गुलाब जल इत्र इत्यादी लगाया और विदा लेते समय गुलाब का एक पुश्ध दिया तभी बाबा प्रेम पुर्वक कहने लगे कि तात्या मेरी तेख्भाल खली भाती कर तुम्हें घर जा करें और इस अज्धाय को समाफ करते हुए हम श्रोताओं से प्राठना करते हैं कि बे प्रति दिन शयन के पुर्वत श्री साई बाबा और चावडी के समारोह का ठांग अवश्य तर लिया करें अज्धाय सेंटीस यहां समाफ कोता है श्री सद्गुरु साई नाथार पनमस शुभम भवत ओम श्री साई नाथाय नमाहा अध्याय अरतिस प्रारम हो श्री साई बाबा की अनुमति से और आशिरवात से अभम अध्याय अरतिस का श्रवन करें श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरु भ्यो नमाहा श्री खुलदय वताय नमाहा श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमाहा श्री सद्गुरु साई नाथाय नमाहा इस अध्याय में बाबा की हांडी नाना साहिब गौरा देव मुत्वी की उपेक्षा नेवेद जबितरन छांच का प्रसाद इसका वरनन किया गया है गत अध्याय में थाउडी के समारोह का वरनन किया गया है अब इस अध्याय में बाबा की हंडी तथा कुछ अन्य विश्यों का वरणन होगा प्रस्तावन, हे सद्गुरु साई, तुम धन्य हो हम तुम्हें नमन करते हो तुमने विश्वतों सुख पहुंचाया और भक्तों का कल्यान किया तुम उदार विदय हो जो भक्तगण तुम्हारे अभै चर्ण कमलों में अपने को समर्बित कर देते है तुम उनकी सदय वर रक्षा एवं उद्धार क्या करते हो भक्तों के कल्यान और परित्रान के निमित्त ही तुम अवतार लेते हो ब्रह्म के साचे में शुद्ध आत्मारुपी द्रव्ग डाला गया और उसमें से ढखल कर जो मूर्ती निकली वही संतों के संत श्री साई बाबा है साई स्वयम ही आत्मारा और चिरानन द्धान है इस जीवन के समस्तकारियों को नश्वर जानकर उन्होंने भक्तों को निश्टान और मुद्ट किया अब बाबा की हांडी के बारे में सुनिए मानव धर्म शास्त में भिन्न भिन्न युगो के लिए भिन्न भिन्न साध्धाओं का उल्लेक किया गया सत्यूप में तप त्रेता में ग्यान द्वापर में यग्य और कल्यूद में दान का विशेश महात्मय है सर्वप्रकार के दानों में अन्न दान स्रेश्ठ है जब मध्यान के समय हमें भोजन प्राक्त नहीं होता तब हम विचलित हो जाते हैं ऐसी स्थिती अन्न पराणियों की अनुभव कर जो किसी भिख्षुक या भुके को भोजन देता है वही स्रेश्ठ दानी तैतर ये उपनिशित में लिखा है कि अन्न ही ब्रम्म है और उसी से सब प्राणियों की उत्पत्ती होती है तथा उससे वेजीवित रहते हैं और मुर्त्यू के उपरां उसी में लाई भी हो जाते है जब कोई अतिथी दोपहर के समय अपने घर आता है तो हमारा करतव्य हो जाता है कि हम उसका अभिनन्न कर उसे भोजन करा है अन्यदान जैसे धन, भूमी और वस्त्र इत्यादी देने में तो पात्रता का विचार करना पड़ता है परन्तु अन्यदान के लिए विशेश सोच विचार की आवश्यक्ता नहीं है दोपहर के समय कोई भी अपने द्वार पर आए उसे शीख्र भोजन कराना हमारा परम करतब्य है प्रतमताहा लूले, लंगडे, अंधे या रुगन भिकारियों का फिर उन्हें जो हाथ पैर से स्वस्त हैं और उन सभी के बाद अपने संबन्यों को भोजन कराना चाहिए अन्य सभी की उपेक्षाप पंगों को भोजन कराने का माहत्व अधिक है अन्य दान के बिना अन्य सभ प्रकार के दान वैसे ही अपूर्न है जैसे कि चंद्रमा बिना तारे, पदग बिना हार, कलश बिना मंदिर, कमल रहित तालाव, भक्ति रहित भजन, सिंदूर रहित सुहागन, मधुर स्वरविहीन गायन, नमक बिना भोजन जिस प्रकार अन्य भोज़ प्रकार्थों में डाल उत्तम समझी जाती है, उसी प्रकार समस्तदानों में अन्य दान प्रेश्टर है, अब देखें कि बाबा किस प्रकार भोजन तयार कराकर उसका वितरन किया करते थे हम पहले ही उल्ले कर चुके हैं कि बाबा अल्पाहरी थे और वे थोड़ा बहुत जो कुछ भी खाते थे वो उन्हें केबल दो ग्रियों से ही भिच्छा में उपलत हो जाया करता था पर तु जब उनके मन में सभी भतों को भोजन कराने की इच्छा होती तो प्रारम से लेके अन तक संपूर्ण गवस्था वे स्वयम किया करते थे वे किसी पर निर्भर नहीं रहते थे और नहीं किसी को इस संबन में कश्ठी दिया करते थे पर्थमता वे स्वयम बादार जाकर सब वस्थोयें अनाज, आटा, नमद, मिर्ची, जीरा, खोपरा और अन्य मसाले आदी वस्थोयें नगर कांग देकर खरीद लाया करते थे यहां तक कि पीशने का कार्य भी वे स्वयम ही किया करते थे मस्जिद के आंगर में ही एक भट्टी बना कर उसमें अधनी प्रज्वलित करके हंडी में ठीक नाप से पानी भर देते थे हंडी दो प्रकार की थी, एक छोटी और दूसरी बड़ी एक में सो और दूसरी में पांच सो विप्ट्टियों का भोजन तयार होस हो साथा कभी वे मीठे चावल बनाते और कभी मांस मिश्विच चावल पुलाव बनाते थे कभी कभी डाल और मुट्बले भी बना लेते थे, पत्थर की सिल पर महीन मसाला पीस कर हंडी में डाल देते थे भोजन रुचकर बने इसका वे भरकस प्रैत्न किया ते थे जवार के आटे को पानी में उबाल कर उसे छाँच मिला कर अंबिल याने आंकी बनाते थे और भोजन के साथ सब भक्तों को समान मातरा में बाट देते थे भोजन चीक बन रहा है या नहीं ये जानने के लिए वे अपनी कपनी की बाहें उपर चड़ा कर निर्वे हो उबलती हंडी में हाट डाल देते और उसे चारो और घुमाया करते थे ऐसा करने पर भी उनके हाथ पर कोई जलन का चन्द थे और ना चेहरे पर कोई पीड़ा की रेखा प्रतीच होती थी जब भोजन तयार हो जाता तब वे मस्जिद से बरतन मंगा कर मौलवी से फातिया पढ़ने को कहते थे फिर भे महलसा पती के था ताज्या पाटिल के प्रसाद का भाग पुर्थक रखकर शेश भोजन गरीब और अनाथ लोगों को खिला कर उन्हें त्रिप्ट करते थे सच मुछ वे लोग धन्यत थे कितने भाग शाली थे बे जिनने बाबा के हाथ का बना और प्रोसा हुआ भोजन खाने को प्राप्ट हुआ क्याँ कोई ये शंका कर सकता है कि क्या बे शाकाहरी और मांसाहरी भोज़पदार्थों का पसाद सभी को बाटा करते थे इसका उत्तर बिल्कुल सीधा और सरल जो लोग मांसाहरी थे उन्हें हांडी में से दिया जाता था तथा शाकाहरीयों को उसका स्परश तक न होने देते थे न कभी उन्होंने किसी को मांसाहर का प्रोटसाहन ही दिया और नहीं उनके आंतरीक इच्छा थी कि किसी को इसके सेवन की आदत लग जाता ये एक अतिपुरातन अनुभूत नियम है जब गुरुदेव का पसाथ गितरन हो रहा हो तभी यदि शिश्य उसके रहन करने में शंकित हो जाए तो उसका अधपतन हो जाता है ये अनुभव करने के लिए कि शिश्य गंड इस नियम का किस अंश तक पालन करते हैं वे कभी-कभी परिक्षा भी ले लिया करते थे उदार्नाथ एक एक अधशी के दिन उन्होंने दादा केलकर को कुछ रुपे देकर कुछ मास खरीद में लाने को कहा दादा केलकर पूरे करम कांडी थे और प्राया सभी नियमों का जीवन में पालन किया के पे थे उनकी ये द्रण भावना थी कि द्रब्र, अन्न और वस्त इत्यादिव गुरू को भेट करना परियाप नहीं है केवल उनकी आग्याही शीघ्र कारियांगी करने से वेप्रसन हो जाते हैं यही उनकी दक्षिना है दादा शीघ्र कपड़े पहन कर एक ठैला लेकर बाजार जाने के लिए उद्यत हो गे तब बाबा ने उन्हें लोटा दिया और कहा कि तुम न जादा अन्य किसी को भेज दो दादा ने अपने नोकर पंडू को इस कारिया के निमित भेजा उसको जाते देखकर बाबा ने उसे वापस बिलाने को कहकर ये कारिय करम स्थगित कर दिया ऐसे ही एक अन्य उसर पर उन्होंने दादा से कहा कि देखो तो नमकीन फुलाव कैसे पका है दादा ने योही मूँ देखी कह दिया कि अच्छा है तब वे कहने लगे कि तुमने न अपने आँखों से ही देखा और नजिवा से स्वात किया फिर तुमने ये कैसे कही दिया कि उत्तंबना है थोड़ा ढटन हटा कर तो देखो बाबा ने दादा की बाहपकड़ी और बलपुरवक बरतन में डाल कर बोले थोड़ा सा इसमें से निकालो और अपना कटरपन छोड़कर चकर देखो जब मां का सच्चा प्रेम बच्चे पर उमड़ आता है तब मां उसके चिकोटी भरती है परंदु उसका चिलाना या रोना देखकर वो उसे अपने रिदेख से लगाती है इसी प्रकार से साथ्विक मात्र प्रेम के बश्चो जादा का इस प्रकार हाथ पक्वा यथार्ख में कोई भी संत्य गुरू कभी भी कर्मकांडी शिश्यको वर्जित हो चके लिए आगरह करके अपनी अपकिर्थी कराना पसंद न करेगा इस प्रकार ये हांडी का कारेक्रम सन 1910 तक चला और फिर स्थगित हो गया जैसा फुर्व में उल्लेक किया जा चुका है दासगणू ने अपने किर्थन द्वारा समस्त मुमई प्रांथ में बाबा की अधिक किर्थी फैलाई फलता है इस प्रांथ से लोगों के जुन के जुन शिर्डी को आने लगे और थोड़े ही दिनों में शिर्डी पवित्र क पिर्थ स्थान बन लिया भक्तगर्ण बाबा को नैवेद्य अर्पित करने के लिए नाना प्रकार के स्वादिश्ट पदार था लाते थे जो इतनी अधिक मात्रा में एकत्र हो जाता था कि फकीरों और भिकारियों को संतोश पुर्वत भोजन कराने पर भी बच जाता था नैवेद्य वितरन करने की विधिका वरनन करने से पूर्वत हम नाना सहिब चांदर करकी उस कठा का वरनन करेंगे जो स्थानिया देवी देवताओं और मूर्टियों के प्रती बाबा की सम्मान धावना की द्योतक है नाना सहिब ज्वारा देव मूर्टि की उपेक्षक ऐसी ही उसके बारे में सुनिया कुछ व्यक्ति अपनी कल्पना के अमिसार बाबा को ब्राह्मण तथा कुछ उन्हें यवन सब्जा करते थे परंतु वास्तों में उनकी कोई जाती नहीं थी उनकी और इश्वर की केवल एक जाती थी कोई भी निश्चे कुर्वक ये नहीं जानता कि वे किस कुल में जन में और उनके माता-पिता कौन थी फिर उन्हें हिंदू या यवन कैसे घुशित किया जा सकता था यदि वे यवन होते तो मस्जित में सदय वधुनियां और पुल्सी वरदावन ही क्यों लगाते और शंक घंटे तथा अन्य संगीत वाद्जत क्यों वजने देते हैं हिंदू की विवित प्रकार की पूजाओं को क्यों स्विकार करते हैं यदि सचमुच यवन होते तो उनके कान क्यों छिदे हुए होते तथा वे हिंदू मंदिरों का स्वयम जिनौत्धार क्यों करवाते उन्होंने हिंदू की मूर्तियों तथा देवी देवताओं की जरासी उपेक्षा भी कभी सहन नग एक बार नाना साहिब चांदोर कर अपने साडू श्री बीनी वाले के साथ छिडिया लिया जब वे मस्जिद पहुंचे बाबा वारतलाब करते हुए अनायासी क्रोधित होकर कहने लगे तुम दिर्गकाल से मेरे सान्यत्य में हो फिर भी ऐसा अजरन क्यों करते हो नाना साह अता इन शब्दों का कुछ भी अर्थ नसमस्त अता उन्होंने अपना अपराच समझाने की प्राथना थे प्रक्टित्लर में उन्होंने कहा कि तुम कप कोपरगाव आये और फिर वहां से कैसे श्रीडिया पहुंचे तब नाना साहिब को अपनी भूल तुरंधी क्यात हो उनका ये नियम था कि श्रीडी आने से पुर्व वेकोपर गाउं में गोदावरी के तड़ पर स्थित श्री द़त्त का पूजन किया करते थे परंतु रिष्यदार के द़त्तों पासक होने पर भी इस बार बिलंबा होने के भैसे उन्होंने उनको भी द़त्त बंदिर जान भविशमें ऐसे आचरण के लिए सदय वत सावधान रहने की चेतावनी दी नैवेध्य वितरण कैसे होता है उसके बारे में सुनी अब हम नैवेध्य वितरण का परणन करेंगे आर्ती समाप्त होने पर बाबा से आशिरवात तथा उदी प्राप्ट कर जब भक्तगर्ण अपने अपने घर चले जाते तब बाबा परदे के भीतर प्रवेशकर निंबर के साहरे फीट टेकर भोजन के लिए आसन ग्रहन करते थे वक्तों की दो पंक्तिया उनके समीप बैठा करती थी भक्तगर्ण नाना प्रका के नैवेध्य पूरी मांडे पेड़ा परिफी बास को नैवेत्य अरपन कर स्वयम प्रहन करते थे उसमें से कुछ भाग बाहर पतिक्षा करने वालों को देकर शेश पीतर बैठे हुए भक पाल लिया करते थे जब बाबा सबके मत्य में आविराज दे तब दोनों पंकियों में बैठे हुए भक तिर्प्थ होकर भोजन क्या क प्राया शामा और निमोंकर से भक्तों को अच्छेतरह भोजन कराने और प्रत्यक की आवशक्ता का सावधानी पुर्वग ध्यान रखने को कहते थे वे दोनों भी इस कारिया को बड़ी लगन और हर्ष से करते थे इस प्रकार प्रत्यक ग्रास भक्तों को कोश्च और कितना मधुर पवित्र पुरेम रस्पूर्ण भोजन था वो सदा मांगलिक और पवित्र चांच यानि मठ्ठा का प्रसाथ इस सत्संग में बैठकर एक दिन जब हिमाड़पन पूर्ण तहा भोजन कर चुके तब बाबा ने उन्हें एक प्याला चांच पीने को दिया उसके सू अउसर अब कभी न पाओगे तब उन्होंने पूरी चाच पी ली किन्टु उन्हें बाबा के सांकेतिक वचनों का मर्म शीगरही विदित हो गया क्योंकि इस खत्ना के थोड़े दिनों के पश्चात ही बाबा समाधिस्थ हो गया शोता हूं अब हमें अवशही चाला पिया वरंतु बेह हमारे दिये यतेश्ट मातरा में श्री साई लीला रुपे अमरत दे गए यहां हमारा 38 वाच्याय समात्त होता है श्री सत्गरू साई नाथार पनमस्तू शुभं भवतू अज्ञाय उन्चालीस प्रागम श्री साई वाबा की अनुमति से और आशित्वात लेकर अब हम अज्ञाय उन्चालीस का श्रवन करेंगे इस अज्ञाय में बाबा का संस्कृत ज्यान गीता के एक श्लोक की बाबा द्वाराटी का समाधी मंदिर का निर्मान इसका वर्णन किया गया है इस अज्ञाय में बाबा ने गीता के एक श्लोक का अर्थ समझाया है कुछ लोगों की ऐसी धरणा थी कि बाबा को संस्कृत धाशा का ग्यान न था और नाना साहिब की भी उनके प्रती ऐसी ही धरणा थी इसका खंडन हेमारपंत ने मूल वराठी करंथ के पचासवे अध्याय में किया है दोनों अध्यायों का विशय एक साफ होने के कारण वे यहां सम्मिलित रूप में सुनाया जाएगा प्रस्तावन शिर्डी के सोभग का बरणन कौन कर सकता है श्री द्वारका माई भी धन्या है जहां श्री साई ने आकर निवास किया और वहीं समाधिस्त रखवे शिर्डी के नरनारी भी धन्य हैं जिने साई ने पधार कर अनुक्रहित किया और जिनके प्रेमेवश्धी वे दूर से चलकर वहाँ आए शिर्डी तो पहले एक छोटा सा ग्राम था परन्तु श्री साई के संपच से विशेश महत वपा कर वो एक तीर्थक्षेत्र में परिनित हो गया शिर्डी की नारिया भी परम भाग्य शालिनी हैं जिनका उन पर असीन और अडिक विश्वास प्रशन्सा के परे हैं आठो प्रहर कामकाच करते पीस्ते अनाज निकालते क्रह कार्य करते हुए वे उनकी किर्थी का गुनागान किया करती थी उनके प्रेम की उपमा ही क्या हो सकती है वे अत्यंत मधुर गायन करती थी जिससे गायों को और श्रोतागन के मन को परम शांती मिल दी थी अब सुनिये बाबा द्वारा टी का किसी को स्वक्ण में भी ग्यात न था कि बाबा संस्क्रित के भी ग्याता है एक दिन नाना साहिब चंदुरकर को गीता के एक श्लो का अत्थ समझा कर उन्होंने लोगों को गिस्मे में डाल गया इसका संशित वरणन सेवान निवरत दे मामलतदार श्री बीवी देव ने मराठी साही लिला पत्रिका के भाग चार में छपपाया इसका संषित विबरण साइबाबा, चार्टर्स एंड सेंग उस्तक के एक्सिटवेद पुरुष्ट पर और वंडरस सेंड साइबाबा के पुरुष्ट पर भी चपा है ये दोनों कुस्तके श्री बीवी नरसियं स्वामी द्वारा रचित हैं श्री बीवी देव ने अंग्रेजी में तारिक 27.9.196 को एक वक्तव्य दिया है जो की नर्सियन स्वामी द्वारा रचित कुस्तक के भक्तों के अनुभव भागतीन में चापा गया है। श्री बेव को इस विशे की प्रखम सुचना नाना साहिद चांदरकर से प्राप्ट हुई थी। इसलिए उनका कथन मैं आप आपको सुनाने जा रहा है। नाना साहिद चांदरकर वेदान के विद्वान विद्यार्थियों में से एक थे। उन्होंने अने टिकाओं के साथ गीता का अरध्यान भी किया था। उनका मत्था की बाबा, संस्क्रित भाषा में सरवता अनभी किया है। इसलिए बाबा ने उनके इस भ्रहन का निवारण करने का वुझार किया। ये उस समय की बात है जब भकतकण अलपसंख्या में आते थे। बाबा भक्तों से एकांत में देर तक वाताला किया कहते थे नाना साहिब इस समय बाबा की चरण सेवा कर रहे थे और असपश शब्दों में कुछ गुनगुना रहे थे उस समय बाबा नाना साहब से बोले नाना तुम धीरे धीरे क्या कह रहे हो नाना बोलते हैं मैं गीता के एक शलोक का पाठ कर रहा हूं बाबा ने पुछा कौन सा शलोक है वो नाना ये भगवद गीता का एक शलोक है बाबा बोले ज़रा उसे उچ्छ सर में तो कहो तब नाना भगवद गीता के चवत्य अध्धै का 34 वाश्लोक कहने लगे तद विध्धी प्रणिपातेन परीपशनेन सेवया उपदेख्षंती तेट ज्ञानम ज्यानिनस टथ्व धर्शिन लाद बाबा ने पूँछा नाना क्या तुम्हे इसका अर्थ विदित है नाना बोले जी महारा बाबा बोले ये विदित है तो मुझे भी सुना तो नाना बोले इसका अर्थ है तत्व को जानने वाले ग्यानी पुर्षों के भली प्रकार दंडवत कर सेवा और निश्कपट खाव से किये गए प्रशन द्वारा उस ग्यान को जान वे ग्यानी जिने सदवस्तू की प्राप्ती हो ज़की है तुझे ग्यान का उपदेश देंगे बाबा बोले नाना मैं इस प्रकार का संपल भावर्थ नहीं चाहता मुझे तो प्रत्ते एक शब और उसका भाशान तरित को चरण करते हुए ग्याकरन सम्मत अर्थ समझाओ अब नाना एक एक शब का अर्थ समझाने लगए बाबा बोले नाना क्या केवल साश्टाग नमस्कार करना ही परियाप्थ है नाना कहते हैं नमस्कार करने के अतिरिक मैं प्रणी पात का कोई दूसरा अर्थ नहीं जाना बाबा बोले परिप्रश्ण का क्या अर्थ है नाना बोले प्रश्ण पूछना बाबा प्रश्ण का क्या अर्थ है नाना वही प्रश्ण पूछना बाबा बोले यदि परिप्रश्ण और प्रश्ण दोनों का अर्थ एक ही है तो फिर व्यास ने परी उपसर्थ का प्रयोग क्यों किया क्या व्यास के बुद्धी प्रश्ट हो गए थी नाना बोलते हैं मुझे तो परिप्रश्ट का अन्य अर्थ भी दी थी नहीं है। बाबा बुलते हैं, सेवा? यहां किस परकार की सेवा से आश्य है? नाना बुले, वही जो हम लोग सदा आपकी करते रहते हैं। बाबा बुले, क्या ये सेवा परियाप्त है? तो नाना बोलते है और इससे अधिक सेवा का कोई विशिष्ट अर्थ मुझे ग्यात नहीं तो बाबा बोले दूसरी पंक्ति के उपर देखशन्ती तेद न्यानम में क्या तुम न्यानम शक्त के स्थान पर दूसरे शक्त का प्रयोग कर इसका अर्थ कह सकते हो नाना बोले जी हम बाबा बोले कोंसा शक्त नाना अधियानम तो बाबा बोले धियानम के बजाए उस शक्तों जोड़कर क्या इस लोग का अर्थ निकलता है नाना बोलते हैं जी नहीं शांकर भास्च में इस प्रकार की कोई वेक्षा नहीं है तो बाबा बुले, नहीं है, तो क्या हुआ, यदि अध्यान शक्त के प्रयोग से कोई उत्तव अर्थ निकल सकता है, तो उसमें क्या अपत्ती है, नाना बुले, मैं नहीं जानता उसमें अध्यान शक्त का किस प्रकार प्रयोग होगा, बाबा बुले, क्रिश्ण ने यहाँ वो ग्यानावतार थे परन्तु मुझे ये समझ में नहीं आता कि उन्होंने अर्जुन से अन्य ग्यानियों के लिए क्यों कहा बाबा बुले क्या तुम्हारी समझ में नहीं आया अब नाना हतपरभ हो गए उनका घमन चूर हो चुका था तब बाबा स्वयम इस प्रका पर्याप्त नहीं किसी कूप्रवृति या पाखन या वाक्य जाल में फसाने या कोई तुटी निकालने की भावना से प्रवित्थो कर प्रश्ण नहीं करना चाहिए वरंद प्रश्ण उच्छुक्ता पूर्वक्त केवल मोक्ष या अध्यात्मिक पत्पर उन्नती प्राप करने की भावना से ही प्रवित्थो करना चाहिए मैं तो सेवा करने या अस्विकार करने में पूर्ण स्वतंत्र हूँ जो ऐसी भावना से कार्य करता है वो सेवा नहीं कही जा सकती उसे अनुभाव करना चाहिए कि मुझे अपने शरीर पर कोई अधिकार नहीं है इस शरीर नहीं आसका कि गुरूप किस प्रकार अज्यान की शिक्षा देते हैं। अज्यान की शिक्षा देते हैं। अज्यान की शिक्षा देते हैं। जब तक वैसी स्थिती प्राप्त नहों तब तक क्या उसका कोई अनुभव कर सकता है। शिश्या श्री सद्गुरू के समान ही ग्यान की मुर्ती है। उन दोनों में केवल अवस्था, उच्च अनुभूती, अद्बूत, अलोकिक सक्यत, अज्वितिय योग्यता और एश्वर्य योग में भिन्नता होती है। सद्गुरू निर्गुर्ण निराकार सचितानन है। वस्था, वेकवल मनुष्य जाती और विश्व के कल्यान के निमित, श्वेच्चा गुर्वक मानव शरीर धारन करते है। परन्तु नरदेह धारन करने पर भी उनकी सक्ता की अनंतता में कोई वाधा उपस्तित नहीं होती। उनकी आत्मोपल अब्धी, लाग, दैविक शक्ती और ग्यान सदा एक से रहते हैं। शर्षका भी तो यथार्थ में वही स्वरूप है। पर उनकी अन्गिनत जन्मों के कारण उसे अज्ञान उत्पन्न हो जाता है। और उसी के वशीवुत होकर उसे भ्रम हो जाता है तथा अपने शुद्व चैतन्य स्वरूप की विस्पृती हो जाती है। गिता का अध्याए पांच देखे। अध्या नेना ब्रकम न्यानम तेनमियन दी जन्तवा है। जैसा कि वहां बतलाया गया है उसे ध्रम हो जाता है कि मैं जीव हूँ। एक प्राणी हूँ। दुर्बल और असहाय हूँ। गुरू इस अज्ञान रूपी जड़ को काटकर प्हेंक देता है और इसी लिए उसे उपदेश करना पड़ता है। ऐसे शिशको जो जन्म जन्मान तरों से ये ध्रना करता आया है कि मैं तो जीव दुर्बल और असहाय हूँ। गुरू सेक्ड़ो जन्मो तक ऐसी शिशा देते हैं कि तुम ही ईश्वर हो। सर्वशक्तिम मैं शरीर हूँ एक जीव हूँ तथा इश्वर और ये विश्वर मुझसे एक भिन नवस्तु है। ये तो केवल एक ध्रम मात्र है जो अनेक जन्धारण करने के कारण उत्पन्न हो गया है। कर्वानुसार प्रत्यक प्रानी को सुब्दू की प्राप्ति होती है। इस ध्र के साथ इस भूटि का दिदर्शन कराने को ही उपदेश कहते हैं। अभ्यान के उदाहरं इस प्रकार है। मैं एक जीव याने प्राणी हूँ। शरीर ही आत्मा है। मैं शरीर हूँ। इश्वर विश्वर और जीव भिन भिन तत्व새 है। मैं इश्वर नहीं है। श्रीर प्रकार की शिख्षा देना और भ्राम को दूर करना ही अज्यान का जिनो पदेश कहलाता है। अब प्रश्ण ये है कि जीव जो स्वयम ग्यान मुर्ती है उसे ग्यान की क्या वशक्ता है उपदेश का हिदू तो केवल कृटी को उसकी दृष्टी में लाकर अग्यान को नश्ट करना है बाबा ने आगे कहा प्रणी पात का आर्थ है शरनागत शरनागत होना चाहिए तनमान धन से अर्थाथ अनन्यभाव से क्रिश्ण अन्यग्यानियों के ओर क्यों संकेत करते हैं सद्भक के लिए तो प्रतेक ट्व वासुदेव है अर्थाथ कोई भी गुरू अपने भक के लिए क्रिश्ण है और गुरू शिश्य को वासुदेव मानता है और कृष्ण इन दोनों को अपने प्राण और आत्मा चूँकि स्री कृष्ण को विधित था कि ऐसे अनेक भख और गुरू विध्यमान है इसलिए उनका महत्व बढ़ाने के लिए ही स्री कृष्ण ने आरजुन से ऐसा उलेक लिए अब जानेंगे समाधी मंदिर का निर्मान बाबा जो कुछ करना चाहते थे उसकी चच्चावे कभी नहीं करते थे प्रत्युत आसपास ऐसा वातावरन और परिस्थिति का निर्मान कर देते थे कि लोगों को बाद में उनका निश्चित प्रणाम देखकर बड़ा अचंभा होता था समाधी मंदिर इस विशे का उधारन है नाक्तुर के प्रसित लक्षधी पती श्रीमान बापुसेब बुटी सहकुतुम श्रीडी में रहते थे एक बार उन्हें विचार आया कि श्रीडी में स्वयम का एक वाड़ा होना चाहिए कुछ समय के पश्चाज जब वे दिख्षित वाड़े में निद्रा ले रहे थे तो उन्हें एक स्वपन हुआ बाबा ने स्वपन में आकर उनसे कहा कि तुम अपना एक वाड़ा और एक मंदिर बनवाओ शामा भी वहीं स्वपन कर रहा था और उसने भी ठीक वैसा ही स्वपन देखा बापु साहिब जब उठे तो उन्होंने शामा को रुदन करते देखकर उससे रोने का कारण पूछा तब शामा कहने लगा अभी अभी मुझे एक स्वपन आया था कि बाबा मेरे बिल्कुल समीप आये और स्पष्ट शब्दों में कहने लगे कि मंदिर के साथ वाड़ा बनवाओ मैं समस्त भक्तों की इच्छाएं पूरन करूंगा बापा के मधुर और प्रेम अपुरन शब्द सुनकर मेरा प्रेम उमड़ पड़ा तथा गला रुंध गया और मेरी आँखों से अश्रों की धारा बेहने लगी इसलिए मैं जोर से धोने लगा बापु से बुटी को अश्चरिय हुआ कि दोनों के इस वक्त एक से ही है धलाड़े तो वे थे हैं उन्होंने वाड़ा निर्मान करने का निश्चे कर लिया और शामा के साथ बैठकर एक नक्षा कीचा काका से दिख्षित ने भी उसे स्विक्रुट किया और जब नक्षा बाबा के समक्ष प्रस्थित किया गया तो उन्होंने भी तुरंट स्विक्रुटी दे दे तब निर्मान कारिया प्रारम कर दिया गया और शामा की देखरेक में नीचे मंजिल तैक्षाना और कुमा बढ़कर तयार हो गया बाबा भी लेंडी बाग को आते जाते समय परामश दे दिया करते थे आगे ये कारिया बापु सहिब जोग को सौंप गया जब कारिया इस तरह चल ही रहा था उसी समय बापु सहिब जोग को एक विचार आया कि कुछ खुलास्थान भी अवश्य होना चाहिए जिसके बीचो बीच मुली ढर्की मूर्ती की स्थापना की जाए उन्होंने अपना विचार शामा को पकट किया तथा बाबा से अनुमती प्राप करने को कहा जब बाबा वाड़े के पास से जा रहे थे तभी शामा ने बाबा से प्रश्ण कर दिया शामा का प्रशन सुनकर बाबा ने स्वीक रूती देते हुए कहा कि जब मंदिर का कारिया पूरन हो जाएगा तब मैं स्वयम महा निवास करूँगा और वाड़े की और दृष्टिपात करते हुए कहा जब वाड़ा पूरन बन जाएगा तब हम सब लोग उसका उपभोग करेंगे वहीं रहेंगे घुमेंगे फिरेंगे और एक दूसरे को रिदे से लगाएंगे तथा आनन्द पुर्वक बिचरेंगे जब शामा ने बाबा से पूछा की क्या ये मुर्टि के मज्जकक्श की नियू के कारिया आरम का शुभबूहुरत है तब उन्होंने स्विकारातमत उत्तर दे दिया तबी शामा ने एक नार्या लाकर फोड़ा और कार्या प्रारम्व कर दिया ठीक समय में सब कारिया पुरुन हो गया और मुरली धर की एक सुन्दर मुर्थी बनवाने का प्रबंध किया गया अभी उसका निर्मान कारिया प्रारम भी नव हो पाया था कि एक नवीन घटना घटित हो गए बाबा की स्थिती चिंता जनक हो गई और ऐसा दिखने लगा कि वे अब देह क्या गए बापुस है बहुत पुदास और निराज से हो गए उन्होंने सोचा कि यदि बाबा चले गए तो बाड़ा उनके पवित्र चरण पर्ष से पंचित रह जाएगा और मेरा सब रुपया गर्थ हो जाएगा परन्तु अंतिम समय बाबा के श्रीमुक से निकले हुए वचनों ने मुझे वाड़े में रखना केवल बुटी साहिब को ही सांतुना नहीं पहुँचाई परन अन्य लोगों को भी शांति प्लान की कुछ समय के पश्चाथ बाबा का पवित्र शरीर मुर्ली धर की मुर्थी के स्थान पर रख दिया गया बाबा स्वयम मुर्ली धर बन गये और वाड़ा साई बाबा का समाधी मंदित उनकी अगाद दिलाओं की थाक कोई न पासता है श्री बापु से बुटी धन्य है जिटके वाड़े में बाबा का दिव्य और पवित्र पार्थिव शरीर अब विश्राम कर रहा है यहां हमारा उन्चालिसवा अध्याई समाथ होता है श्री सग्रू साईनाथार पनमस्तु शुभं भवतु अध्याई चालिस प्रारण श्री साई बाबा के आशिरवाद और अनुमति से अब हम अध्याय 40 का श्रवन करेंगे इस अत्याय में श्री साई बाबा की कथाएं श्री बीवी देव की माता के उद्यापन समारोह में सम्मिलित होना और हेमाडपन के सहभोज में चित्र के रूप में प्रगट होना इसका वरनन किया गया है इस अध्याय में इन दो कथाओं का वरनन है पहली कथा बाबा किस प्रकार श्रीमान देव की मां के यहां उद्यापन में सम्मिलित होए और दूसरी कथा बाबा किस प्रकार होली क्योहार के भोजन समारोह के अवसर पर बांदरा में हेमाडपन के ग्रह पदारे तो सुनियों प्रस्तावना ये है श्री साही समर्थ धन्य है जिनका नाम बड़ा सुन्दर है वे सांसारिक और अध्यात्मिक दोनों ही विशेयों में अपने भक्तों को उपदेश देते हैं और भक्तों को अपना जीवन धेय प्राप्त करने में साहता प्रदान कर उन्हें अपनी शक्ति प्रदान करते हैं वे भेदभाव की भावना को नश्ट कर उन्हें अक्राप्य वस्तु की प्राप्ति कराते हैं भक्त लोग साई के चरणों पर भक्ती पुर्वक गिरते हैं और श्री साई बाबा भी बैद भाव रहित होकर प्रेम पुर्वक भक्तों को रिद से लगाते हैं वे भक्तकण में ऐसे सम्मिलित हो जाते हैं जैसे वरशा रित्यु में जल नदियों में मिलता तथा उन्हें अपनी शक्ति और मान देता है अब सुनिये श्रीमती देव का उध्यापन उत्सव श्री वीवी देव डाहनु में जो ठाने जिले में हैं मामलत्दर थे उनकी माता अब उध्यापन करना आवश्रत था उध्यापन के साथ सो दो सो ब्रह्मनों का भोजन भी होने वाला था श्री देव ने एक तिथी निष्टित कर बापु सहिब जोग को एक पत्र श्री भेजा उसमें उन्होंने लिखा कि तुम मेरी और से श्री साही बाबा को उध्याप और भोजन में सम्मिलित होने का निमंतरन ले देना और उनसे प्राथना करना की उनकी अनुपस्तिति में उत्सव अपूर नहीं रहेगा मुझे पूरन आशा है कि व्यावश्य डाहनों पधार कर दास को खितार्थ करेंगे बापु सहिर जोग ने बाबा को वो पत्र उनने उसे ध्यान पुर्वक सुना और शुद्धर रिदय से प्रेशित निमंतरन जानकर वे कहने लगे कि जो मेरा स्मरंण करता है उसका मुझे सदयवे ही ध्यान रहता है मुझे यात्रा के लिए कोई भी साधन, गाड़ी, तांगा या अविमान की आवश्यक्ता नहीं है मुझे तो जो प्रेम से बुलाता है उसके सम्मुक मैं अविलम ही प्रगट हो जाता हूँ उसे एक सुखत पत्र भेज़ दो कि मैं और दो व्यक्तियों के साथ अवश्या हूँ जो कुछ बाबा ने कहा था जोगने श्री देव को पत्र में लिखकर भेज़ दिया पत्र पढ़कर देव को बहुत प्रसन्नता हुई परन्तु उन्हें ग्यात था कि बाबा केवल रहता रुई और नीम गाव के अतिरिक और कहीं भी नहीं जाते हैं फिर उन्हें विचार आया कि उनके लिए क्या असंभव है उनकी जीवनी अपार चमतकारों से भरी हुई है वे तो सर्वव्यापी हैं वे किसी भी वेश में अनायास ही प्रगट होकर अपना वचन पूर्ण कर सकते हैं उद्यापन के कुछ दिन पूरवर एक सन्यासी डाहनू स्टेशन पर उतरा जो बंगली सन्यासियों के समान वेशव भुशा ठारण किये हुए था दूर से देखने में ऐसा पृतीत होता था कि वो गव रक्षा संस्था का स्वयम सेवक था वो सीधा स्टेशन मास्टर के पास गया और उनसे चंदे के लिए निवेलन करने लगा स्टेशन मास्टर ने उसे सला दी कि तुम यहां के मामलतदार के पास जाओ और उनकी साहता से ही तुम यतेश्ट चंदा प्राप कर सकोगे ठीक उसी समय मामलतदार भी वहाँ पहुंच गे तब स्टेशन मास्कर ने सन्यासिका परीचे उनसे कराया और वे दोनों स्टेशन के प्लैटकॉम पर बैठे वारतालाग करते रहे मामलेदार ने बताया कि यहां के प्रमुख नागरिप श्रीर राव सहिब नरुत्तम सेट ने धर्मार्था कारिय के निमित चंदा एकत्र करने की एक नामावली बनाई है अब एक और दूसरी नामावली बनाना कुछ उचित सा प्रतीत नहीं होगा इसलिए श्रीयसकर तो यही होगा कि आँ दो-चार मेने के पश्चार उना यहां दर्शन देंग यह सुनकर सन्यासी वहां से चला गया और एक महाँ पश्चार श्री देव के घर के सामने तंगे से उत्रा तब उसे देखकर देव ने मनी मन सोचा कि वो चंदा मंगने ही आया है उसने श्री देव को कारियोगेस्ट देखकर उनसे कहा श्रीमान मैं चंदे के निमित नहीं आए परन भोजन करने के लिए आया हूँ देव ने कहा बहुत आनन की बात है आपका सहरशर स्वागत है सन्यासी बोला मेरे साथ दो बालक और है तो देव साब बोले तो कृपयां उन्हें भी साथ पे आई है भोजन मैं अभी दो घंटे का विलंबत था इसलिए देव ने पुछा यदि आग्या हो तो मैं किसी को उनको बुलाने के लिए भेजू सन्यासी बोले आप चिंता न करें मैं निश्चित समय पर उपस्तित हो जाओंगा देव ने उनसे दो पहर में पदाने की प्रातना करी ठीक बारा बजे दो पहर को तीनों वहां पहुँचे और भोज में सिमलित होकर भोजन करके महां से चले गए उत्सल समाप होने पर देव ने बापु सहब जोग को पत्र में उलाहना देते हुए बाबा पर वचन धंग करने का अरोप लगा जो वो पत्र लेकर बाबा के पास गए परन्तु पत्र पढ़ने के पुर्वे ही बाबा उनसे कहें लगे अरे मैंने वहां जाने का वचन दिया था तो मैंने उसे धुका नहीं दिया उसे सूचित करो कि मैं अन्य दो व्यक्तियों के साथ भोजन में उपस्तित था परन्तु जब वो मुझे पैचान ही न सका तब निमंत्रन देने का कष्ठी क्यों उठाया था उसे लिखो कि उसने सोचा होगा कि वो सन्यासी चंदा माने आया है परन्तु क्या मैंने उसका संदेह दूर नहीं किया था कि दो अन्य व्यक्तियों के साथ मैं भोजन के लिए आऊंगा और क्या वे त्री मुर्तियां ठीक समय पर भोजन में समिलिक नहीं हुई देखो मैं अपना वचन पूर रख करने के लिए अपना सर्वस्व निचावर कर दूँगा मेरे शब कभी असर के नहीं किया इस उत्तर से जोग के एगदय में बहुत पसंदता हुई और उन्होंने पूरन उत्तर लिखकर देव को भेज़ दिया जब देव ने उत्तर पढ़ा तो उसकी आँखे अशुधाराओं से प्रवाहित होने लिगी उन्हें अपने आप पर बड़ा क्रोध आ रहा था कि मैंने व्यर्थी बाबा पर दोशार उपन किया वे अश्चरिश्टकित से हो गए कि किस तरह मैंने सन्यासी की पूर्व यात्रा से भुका खाया जो कि चंदा मांगने आया था और सन्यासी के शब्दों का अर्थ भी न समझ पाया कि अन्य दो व्यक्तियों के साथ मैं भोजन पर आऊंग। इस कथा से विधित होता है जब भक अन्य भाव से सद्गुरू की शरण में आता है तभी उसे अनुवाव होने लगता है कि उसके सब भार्मी कृत्य उत्तम प्रकार से चलते हैं और निर्विग्न समाफ्त होते हैं अब हेमारपन का होली क्योहार पर सहभोज इसके बारे में सुनेंगे अब हमें एक दूसरी कथा में जिसमें बतलाया गया है कि बाबा ने किस प्रकार चित्र के रूप में प्रगट खोकर अपने भंतों की इच्छा फूरन के उन्नीस सो सत्रा में होली पॉर्णिमा के दिन हेमारपन को एक सौपन हुआ बाबा उन्हें एक सन्यासी के वेश में दिखे और उन्होंने हेमारपन को जगा कर कहा कि मैं आज दोपेर को तुम्हारे यहां भोजन करने आऊँगा जगरत करना भी इस सौपन का एक भाग ही था परन्तु जब उनकी निद्रा सिच में भंग हुई तो उन्हें न तो बाबा और नहीं कोई अन्यसन्यासी ही दिखाई थे वे अपनी स्पृति दोड़ाने लगे और अब उन्हें सन्यासी के पत्तिक शब्स की स्पृति हो आई यह दिखी वे बाबा के सान्यत्यका लाग गत साथ परशों से उठा रहे थे तथा उन्हीं का निरंदर ध्यान किया करते थे परन्तु ये कभी भी आशान थी कि बाबा भी कभी उनके घर पढार कर भोजन कर उन्हें करतार्थ करेंगा बाबा के शब्दों से अतिर्फर्षित होए वे अपने पत्तिके पास गया और कहा कि आज भोली का दिन है एक सन्यासी अतिति भोजन के लिए अपने यहां पढार इसलिए भार खोड़ा अधिक बना थी उनके पती ने अतितिके संबन में पूश्टा ची प्रत्युतर में हेमाड़पन ने बात गुप न रखकर स्वपने का वित्तान सत्के सत्के बता दिया तब वे संदेह कुर्वत पूछने लगी कि क्या ये भी कभी संभव है कि वे श इस कारण थोड़ा अधिक भात बनाने में हानी ही क्या है इसके उपरान भोजन की तैयारियां प्रारम हो गया और पत्तलें बिच्छा कर उनके चारो और रांगोली डाल दी बे दो पंतिया बनाई थे और बीच में अथिती के लिए स्थान छोड़ दिया गया घर के सभी अपना अपना स्थान ग्रहन कर लिया और भोजन परोसना भी प्रारम हो गया जब भोजन परोसा जा रहा था तो प्रत्यक रक्ति उस अध्यार अथिती की उच्छतन फुरवक रहा देखा है जब मध्यान भी हो गया और कोई भी न आया तब द्वार बन कर सांकल चड़ा द किया गया पिर सभी लोग जैसे ही भोजन प्रारम करने वाले थे कि इतने में सीडी पर किसी की चड़ने के आहट सपश्ट आने लेगी हेबार पंद ने शिगर उटकर साकल खोल दी और दो विक्तियों एक अली मुहमद और दूसरा मौलाना इसमू मुझावर को द्वार पर ख आपकी प्रितिक्षा में है इसलिए आप अपनी ये संपदा संभालिए इससे संबंदे आश्चर जनक खटना किसी अन्यसुईधा जनक आउसर पर सुनाएं ऐसा कहकर उन्होंने पुराने समाचार पत्रों में लिपका हुआ एक प्राकेट निकाल कर उसे खोल कर मेस पर आया तो उन्हें बाबा का एक बड़ा सुनदर चित्र देखकर आहाना अश्चर यह हुआ बाबा का चित्र देखकर वे दरवित हो गया उनके मित्रों से आसों की धारा प्रौाहित होने लगी और उनके समुच शरीर में रूमाञ्च हो आया उनका मस्तक बाबा के श्री चर आपको कहां से प्राक्ट हुआ उन्होंने बताया कि मैंने इसे एक दुकान से खरीदा था इसका पूर्ण विवरन मैं किसी अन्य समय के लिए शेश रखता हूँ पुरपया आप अब भोजन कीजिए क्योंकि सभी आपकी प्रतिक्षा कर रहे हैं हेमाडपंत ने उन्हें धन्यवाद देकर नमस्कार किया और भोजन ग्रहों में आकर अतिती के स्कान पर चित्र को मत्त में रखा तथा विधिपुर्वक नैवेद्य आरपन किया सब लोगों ने ठीक समय पर भोजन प्रारम कर दिया चित्र में बाबा का सुन्दर मनोहर रूप देकर प्रत्यक व्यक्ति को पसंदता हुई और इस घटना पर आश्चरिय भी हुआ कि वो सब कैसे घटित हुआ इस प्रकार बाबा ने हेमाडपंत को स्वक्न में दिये अपने वचनों को पूर्ण किया इस चित्र की कथा का पूर्ण विवरण अर्थार अली महमत को चित्र कैसे प्राप्ट हुआ और किस कारण से उन्होंने उसे लाकर हेमाडपंत को भेख दिया इसका वरण आप अगले अध्याय में सुनेंगे यहां हमारा अध्याय चालीस समाफ होता है श्री सद्गुरू साइनाथार पनमस्तु शुभं भवत्यु ओम श्री साइनाथाय नमाः अध्याय एक्टालीस प्रारम श्री साही की अनुमदी और आश्रवात लेकर अब हम अध्याय एक्टालीस का श्रवन करेंगे चित्र की कथा चिन्धियों की चोरी और ज्यानेश्वरी के पठन की कथा गत अध्याय में वरनित खटना के नौ वर्ष पच्टाली मुहमद हेमाडपन से मिले और वो पिछली कथा उन्होंने इस प्रकार प्रेंगे एक दिन बंबे में घूमते फिरते मैं एक तुकांदार से बाबा का चित्र करीड़ा उसे फ्रेंग कराया और अपने घर मध्यमुमई की एक बस्ती में वहां लाकर दिवार पर लगा दिया मुझे बाबा से स्वाभविक प्रेंग था इसलिए मैं प्रके दिन उनका श्री दर्शन किया करता था जब मैंने आपको वो चित्र भेट किया उसके तीन महा पूर्व मेरे पैर में सुजन आने के कारण शल्य चिकित्सा भी हुई थी मैं अपने साले नूर मुझे के यहां पढ़ा हुआ था खुद मेरे घर पर तीन महां से ताला लगा था और उस समय वहां पर कोई नहीं थी केवल प्रसित, बाबा अब्दुल रह्मा, मौलाना साहे, महमद हुसे, साई बाबा, ताजुतिन बाबा और अन्य संत चित्रों के रूप में ही वहां विराजमान थे पर अंतु काल चक्र ने उन्हें भी नहीं छोड़ा मैं बंबे में बीमार पड़ा हुआ था, तो फिर मेरे घर में उन लोगों को, मतलब फोटो को कश्ट्यू हो ऐसा समझ में आता है कि बेभी आवागमन, मतलब जन्मा और मुर्ट्यू के चक्र से मुक नहीं है अन्य चित्रों की गती तो उनके भाग्या नुसार ही हुई, परंतो केवल श्री साई बाबा का ही चित्र कैसे बच निकला इसका रहस्योत गहटन अभी तक कोई नहीं कर सका है इससे श्री साई बाबा की सरवगापकता और उनकी असीम शक्ति का पता चलता है कुछ वर्ष कुर्व मुझे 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 हुसें फारिया टोपन नाव से संत बाबा अब्दुर्रह्मान का चित्र प्राक्ट हुआ था जिसे मैंने अपने साले नूर मुझे पीर भाई को दे दिया जो गर आठ वर्षों से उसकी मेच पर पड़ा हुआ था एक दिन उसकी दृष्टी इस चितर पर पड़ी तब उसने उसे फोटोग्राफर के पास ले जाकर उसकी बड़ी फोटोगर भाई और उसकी कापियां अपने कई रिष्टे दारों और मित्रों में भी तरी थी उनमें से एक प्रती मुझे भी मिली थी जिसे मैंने अपने घर की दिवार पर लगा रखा नूर महमत संथ अब्दुलरह्मान के शिष्ष्ट थे जब संथ अब्दुलरह्मान साहिब का आम दर्बार लगा हुआ था तब ही नूर महमत उन्हें उनकी वो फोटो भेट करने के हैतू उनके समक्ष उपस्तित हुए फोटो कर देखते ही वे अतिक्रोधित हो नूर महमत को मारने दोड़े तथा उन्हें बाहर निकल दिया तब उन्हें बढ़ा दुख और निराशा हुई फिर उन्हें विचार आया कि मैंने इतना रुपिया व्यर्थी खर्च किया नूर महमत ने अपने सब मित्रों और सम्बंदियों से प्राथना कर सब फोटो वापस बुला दिया और एक मच्यारे के हाथ से बांदरा के निकट समुद्र में विसर्जित करा दिया इस समय मैं अपने साले के घर पर ही था तब नूर मुहमद ने मुझसे कहा कि यदि तुम संतों के सब चित्रों को समुदर में विसर्जित करा दोगे तो तुम शीख रस्वस्त हो जाओगे ये सुनकर मैंने मैनेजर महता को अपने घर भेजा और उसके द्वारा घर में लगे हुए सब चित्रों को समुद्र में फिकवा दिया दो माँ पस्चाज जब मैं अपने घर बापस लोटा तो बाबा का चित्र फुर्ववत लगा देखकर मुझे महान आश्चर यह हुआ मैं समझना सका कि महता ने अन्यसब चित्र तो निकाल कर भी सजित कर दिये पर केवल यही चित्र कैसे बज़ गया तब मैंने तुरंथी उसे निकाल लिया और सोचने लगा कि कहीं मेरे साले की द्रिश्टी इस चित्र पर पड़ गई तो वो इसकी भी तश्री कर देगा जब मैं ऐसा विज़ा करी रहा था कि इस चित्र को कौन अच्छित्र है संभाल कर रख सकेगा तब स्वयम श्री साई बाबा ने सुझाया कि मौलाना इस्मु मुझावर के पास जाकर उनसे परामर्श करो और उनकी इच्छानुसार ही कारिया करो मैंने मौलाना साथ से भेट किये और सब बाते उन्हें बतलाए कुछ देर विचार करने के बश्चा वे इस मिरने पर पहुंचे कि इस चतर को आपको ही भेट करना उची थी क्योंकि केवल आथी इसे उत्तम प्रकासे समालने के लिए सर्वता सत्पात्र है तब हम दोनों आपके घर आए और उपियुक समय पर ही ये चतरा आपको भेट कर दी इस कथा से विजित होता है कि बाबा दिकाल ज्यानी थे और कितनी कुशलता से समस्या हल कर वक्तों की इच्छाएं पूर्ण किया करते थे अब जो कथा इस बाद का प्रतीक है कि आध्यात्निक जिक्यासियों पर बाबा किस प्रकार सनेहर रखते तथा किस प्रकार उनके कश्ट निवारं कर उन्हें सुप पहुंचाते थे तो अब सुनियन चिन्दियों की छोरिय और ज्यानेश्वरी का पठन श्रीप दीवी देव जो उस समय डहनू के मामलेदार थे उनको दिर्गकाल से धार्मिक ग्रंथों के साथ-साथ ज्यानेश्वरी के पठन की तीवरे इच्छा थी वे भगवत गीता के एक अध्याय का नित्य पाट करते तथा थोड़ा बहुत अन्यक ग्रंथों का भी अध्यान करते थे परन्तु जब भी वे ज्यानेश्वरी का पाट प्रारम करते तो उनके समख अन्यक बाधाएं उपस्पित हो जाता जिससे वे पाट करने से सर्वतरा बंचित रहे जाया करते थे तीन मास की छुट्टी लेकर वे श्रीडी पढ़ारे और तक पश्चार वे अपने घर पौड में विश्राम करने के लिए भी गए अन्यक ग्रंथ तो वे पढ़ाई करते थे परन्तु जब ध्यानेश्वरी का पाट प्रारम करते तो नाना प्रकार के कलुशुत विजार उ क्याते हैं तभी उसका श्री गणेश्वरी का नित्य पाट करते हैं श्री देव ने उत्तर दिया कि मेरी इच्छा तो बहुत है परन्तु मैं ऐसा करने में साफरता नहीं पा रहा है अब तो जब बाबा की आग्या होगी तभी प्रारम करूगा श्री जोग ने सला दी कि ग रकमलों से सपर्ष कर उसे बापस लोटा दें तब उसका पठन प्रारम कर दें श्री देव ने कहा कि मैं इस प्रणाली को श्रेयस कर नहीं समझता क्योंकि बाबा तो अंतर्यामी है और मेरे रिदे की इच्छा उनसे कैसे गुप रह सकती है क्या वे इस पठ शब्दों में आग्या देकर मेरी मौनो कामना पुर्ण न करेंगे श्री देव ने जाकर बाबा के दर्शन किया और एक प्या दक्षणा में भेट तब बाबा ने उनसे बीस प्या दक्षणा और मांगी जो उन्होंने सहर्श दे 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 रात्री के समय श्री देव ने बालकराम से भेट और उनसे पुछा आपने इस प्रकार बाबा की बस्ती तत्रक्रिपा प्राप की है पालकराम ने कहा कि मैं दूसरे दिन आर्ती समाथ होने के पश्चात आपको कुर्ण बृत्तान सुना हूँ दूसरे दिन जब श्री देव साहथ दर्शनार्थ मस्जिद में आये तो बाबा ने फिर बीस उपे दर्ट्रा मांगी जो उन्होंने सहरश भेट करते मस्जिद में भीड़ अधिक होने के कारण वे एक और एकांत में जाकर बैट बाबा ने उन्हें बुलाकर अपने समीब बैठा लिया वे किसे और क्या बाचित कर रहे थे श्री देव ने उपतर दिया कि बालकराम से उनकी किर्टी का गुनगान श्रवन कर रहे थे तब बाबा ने उनसे पच्छी सुक्य दक्षना मांगी जो उन्होंने सहरश दे दे थे फिर बाबा उन्हें भीतर ले गया और अपना आसन ग उन्हेंने खोच की पर तो कही कुछ भी न पाया तब बाबा ने क्रोधित होकर कहा कि तुम्हारे अतिरिक यहां और कोई नहीं है तुम चोर हो तुम्हारे बाल तो सफेध हो गए है और इतने ब्रित होकर भी तुम यहाँ चोरी करने को आया हो इसके पश्चाद बाबा उनकी आँखे प्रोध से लाल हो देए। वे बुरी तरह से गालियां देने और ढटने लगे। देव शांती पुरवक सब कुछ सुनते रहे। वे मार पढ़ने की भी आशंका कर रहे थे कि एक घंटे के पश्चा थी बाबा ने उनसे वाड़े को लोटने को का। वाड़े ल उन्होंने देव से पुनफ बारा रुपे की दक्षना मांगी जो उन्होंने एकत रकर के सहर्श भेट करते हुए उन्हें नमस्कार किया। तब बाबा देव से कहने लगे कि तुम आजकल क्या कर रहे हो। देव उन्हों उतर दिया कि कुछ भी नहीं। तब बाबा ने कहा प्रति दिन पोथी यानि की ज्यानेश्वरी का पाट किया कर जाओ वाड़े में बैट कर कमशाहन नित्य पाट करो और जो कुछ भी तुम पढ़ो उसका अर्थ दूसरों को फ्रेम और बगति पुर्वक समझाओ। मैं तो तुम्हें सुनेरा शेला भेट देना चालता जिन्दियों की आशा से क्यों जाते हो? क्या तुम्हें ये शोभा देता है? पोथी पढ़ने की आग्या प्राप्त करके देव अति प्रसन्न हो। उन्होंने सोचा की मुझे इच्छे त्वस्ट की प्राप्ती हो गई है और अब मैं आनन पुर्वक ज्यानेश्वरी सकते हैं उन्होंने साश्टा नमस्कार किया और कहा कि हे प्रफरो मैं आपकी शरन है आपका अबोध शिशु मुझे पार्ट में साहता की अब उन्हें चिन्दियों का अर्थ सपष्ट तया विदित हो गया था उन्होंने बालक राम से जो कुछ पूछा था वो चिन्दी स् इसलिए उन्होंने डाटा और प्रोधित हुए देव ने इन शब्दों को बाबा का शुभा आशिरवात समझा तथा विसंतुष्ट होकर घर लोड़ दे यह कथा यहीं समाप नहीं हुए अनुमती देने के पश्चाद भी बाबा शांत नहीं बैड़ तथा एक वर्ष के पश्चाद वे श्री देव के समीब गए और उनसे प्रगति के विशय में पूछ ताच की दो एक्रिल सन 1914 गुरुवार को सुबह बाबा ने स्वप्न में देव को पूछा क्या तुम्हें पोथी समाझ में आई जब देव ने स्वीकारात्म को तर्न दिया तो बाबा बोले की अब तुम कब समझो के देव की आँखों से टप टप करके अशुपात होने लगा और वे रोते हुए बोले की मैं निश्चे कुर्व कह रहा हूं की हे भगवान जब तक आपकी कृपार उपी मेगर व्रिष्टी नहीं होती तब तक उसका अर्थ समझदा मेरे लिए संभ पढ़ने को कहा देव कोथी लाने गये और जब उन्होंने नेतर खुले तो उनकी निद्रा भंग हो गए अब शुरुता गंड स्वयम ही इस बात का अनुमान कर लें कि देव को इस वक्त के पश्चत कितना अनंद प्राप्त हुआ होगा श्री देव अभी चीवित हैं और म इनके साइड लिला के लेख से सपश्थ प्रतीत होता है यह उनिस सो त्यवालिस अक्ट्रबर उन्नीस की बात है यहां हमारा अध्याय 41 समाप्त होता है श्री सद्गुरु साइनाथार पनमस्तूद शुभं भवद ओं श्री साइनाथार अनमान अध्याय 42 प्राड़म श्र श्री गनेशाय नमाहा, श्री सरस्वत्य नमाहा, श्री गुरोभ्यो नमाहा, श्री खुलदय वताय नमाहा, श्री सीता रामचंद्रा भ्याम नमाहा, श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाहा इस अध्याय में महा समाधी की और भविश्य की आगाही रामचंद्र दादा पाटिल और तात्या कोते पाटिल की मृत्यू टाला लक्षमी बाई सिंदे को दान समस्त प्राणियों में बाबा का वास अंदिम छड़ इसका वर्नन किया गया है बाबा ने किस प्रकार समाधी ली इसका वर्नन इस अध्याय में किया गया है पस्तावना श्रमन करते हैं गत अध्यायों की कथाओं से ये सपश्ट प्रतीत होता है कि गुरु कृपा की केवल एक किरन ही भवसागर के भई से सदा के लिए मुक्त कर देती है तथा मौक्ष का पत सुगम करके दुख को सुख में परिवर्तित कर देती है यदि सद्गुरु के मोह विनाशत पूजनिया चरणों का सदय वस्मरण करते रहोगे तो तुम्हारे समझत कष्टों और भवसागर के दुखों का अंत होकर जन्म मुर्त्यू के चक्र से चुटकारा हो जाएगा इसलिए जो अपने कल्यानार्थ चिंटित हो उन्हें साही समर्थ के अलोकित मधुर लिला मुर्थ का पान करना चाहिए ऐसा करने से उनकी मती शुद्ध हो जाएगी प्राड़म में डॉक्टर पंडित का पूजन तथा किस प्रकार उन्होंने बाबा को त्रिकुन लगाया इसका उलेक मूल ग्रंथ में किया गया है इस प्रसंग का वरणन ग्यारवे अध्याय में किया जा चुका है इसलिए यहां उसको दुराना उचित नहीं है आप सुनिये बविश्य की आगाहि शोताओं आपने अभी तक केवल बाबा के जिवन काल की ही कथाएं सुनी है अब आप ध्यान पुर्वग बाबा के निर्वान काल का वरणन सुनिये 28 सिकंबर सन 1918 को बाबा को साधरन सा जवराग ये जवरग दो तीन दिन तक रहा इसके उपरांग थी बाबा ने भोजन करना बिल्कुल त्याक दिया इससे उनका शरीर दिन प्रतिदिन ख्षीन एवम दुर्बल होने लगा 17 दिनों के पश्चात अर्थात 15 अक्टॉबर सन 1918 को दो बचकर 30 मिनिट पर उन्होंने अपना शरीर क्याक दिया ये समय प्रोफेसर जी जी नारके के 5 ग्यारा 1918 के पत्र के अनुसार है जो उन्होंने दादा साइब खापरड़े को लिखा था और साई लिला पत्रिका के पुरिष्ट 7-8 प्रतम वर्ष में प्रकाशित को आता इसके दो वर्ष पुर्वे ही बाबा ने अपने निर्वान के दिन का संकेत कर दिया था परंतु उस समय कोई भी समझ नहीं सकता गटना इस प्रकार है विजाय दश्मी के दिन जब लोग संध्या के समय सीमो लंगन से लौट रहे थे तो बाबा सैसा ही कुरोधित हो गए सिर का कपड़ा कफनी और लंगो की निकाल कर उन्होंने उसके चुकड़े चुकड़े करके जल्दी हुई धुनी में फेंग दिया बाबा के द्वारा अहुती प्राप्त कर धुनी द्विग्ण प्रज्वलित होकर चमकने लगी और उससे भी कहीं अधिक बाबा के मुखमंडल की कांती चमक रहे थी वे पूर्ण दिगंबर खड़े थे और उनकी आँखे अंगारे के समान चमक रहे थी उन्होंने आवेश में आकर कुछ चस्वर में कहा की लोगों यहाँ आओ मुझे देखकर पुर्ण निश्चे कर लो कि मैं हिंदू हूँ या मुसल्मान सभी भैसे कांप रहे थे किसी को भी उनके समीब जाने का साहस न हो रहा था कुछ समय बीतने के पश्चाच उनके भग भाबोजे शिंदे जो महारोग से पीडित थे साहस कर बाबा के समीब गए और किसी प्रकार उन्होंने उन्हें लंगों की बांद दी और उनसे कहा की बाबा ये क्या बात है देव आज दसेरा यानि सिमो लंगन का त्योहार है तब उन्होंने जबीन पर सटका पटकते हुए कहा की ये मेरा सिमो लंगन है लगब ग्यारा बज़े तक भी उनका फ्रोच शान्त न हुआ और भक्तों को चावडी जुलूस निकलने में संदे होने लगा एक घंटे के पश्चात वे अपनी सहस लिटी में आ गये और सदा की भापी पोशाख पहन कर चावडी जुलूस में सम्मिलित हो गये जिसका वरनन पूर्व किया जा चुका है इस घटना दोरा बाबा ने इंगित कि जीवन रिखा पार करने के लिए दशायराही उचित समय है परन्तु उस समय किसी को भी उसका असली अर्थ समझ में ना आए बाबा ने और भी अन्य संकित किये जो इस प्रकार है रामचंद्र दादा पाटिल की मर्ट्यू टालागा कुछ समय के पश्चार रामचंद्र पाटिल बहुत दिमार हो गए उन्हें बहुत कष्ट हो रहा था सब प्रकार के उप्चार किये गए परन्तु कोई लाग न हुआ और जीवन से अफ़ताश होकर वे मृत्यू के अंतिन छणों की पतिक्षा करने लगे तब एक देन मंधरात्री के समय में बाबा अनायासी उनके सिराने प्रकट हो ए पाटिल उनके चरणों में लिपट कर कहने लगे कि मैंने अपने जीवन की समस्त आशाएं छोड़ दी है अब क्रिपाकर मुझे इतना तो निश्चित बतलाईए कि मेरे प्रांट अब कब निकलेंगे दयासींदू बाबा ने कहा कि खबराओ नहीं तुम्हारी हुंडी वापस ले ली गई है और तुम शीग रही स्वस्थ हो जाओ ते मुझे तो केबल तात्या का भाया है कि सन 1918 में विजय दश्मे के दिन उसका देहान्त हो जाएगा किन्तु ये भेद किसी से प्रगट न करना और नहीं उसे बतलाना अन्य था वो अधिक भैवित हो जाएगा रामचंद्र अब पूर्न स्वस्थ हो गए वरलतु वे तात्या के जीवन के लिए निराश होए उन्हें गयाद था कि बाबा के शर्थ कभी असर्थ के नहीं निकल सकते और दो वर्ष के पश्चा थी तात्या इस संसार से विदा हो जाएगा उन्होंने ये भेड बाला शुम्पी के अर्पिदे किसी से भी प्रगट न किया केवल दो ही व्यक्ति रामचंद्र दादा और बाला शुम्पी तात्या के जीवन के लिए चिंता ग्रस्थ और दुखी थी रामचंद्र ने शयात प्याग दी और वे चलने पहने लगे समय तेजी से व्यक्ति होने लगा शके अठारा सो चालिस का भादरपत समाप्त होकर अश्विन प्रारम होने ही वाला था कि बाबा के वचन पूर्ण ताहस्त निकले तात्या बिमार पढ़ गये और उन्होंने चारपाई पकड़ी उनकी स्थिती इतनी गंभीर हो गई कि अब वे बाबा के दर्शन को भी जाने में असमर्थ हो गये इधर बाबा भी जवर सपीडित थे तात्या का पूर्ण विश्वास बाबा पर था और बाबा का भगवान श्री हरीबर जो उनके सवरक्षत है तात् रामचंद्र दादा और बालाशंपी बहुत घबरा गये उनके शरीर कांप रहते पसिदें की धाराएं प्रवाहित हो रही थी कि अब तात्या का अंतिम साथ है जैसे ही विजय दश्वी का दिन आया तात्या की नाड़ी की गतीम मंद होने लगी और उसकी मृत्यूर सन नि सभी लोग कहने लगे कि बाबाने तात्या के लिए प्रांट जागे ऐसा उन्होंने क्यों किया ये वे ही जाना क्योंकि ये बात हमारी बुद्धी के बाहर है ऐसा भी प्रतीत होता है कि बाबाने अपने अंतिमकाल का संकेत तात्या का नाम लेकर ही किया था दूसरे दिन 16 अक्टबर को प्रातक काल बाबा ने दासगणू को पंधरपूर में स्वपन दिया कि मस्जिद अर्रा करके गिर पड़ी है श्रीडी के प्राया सभी तेली तमोली मुझे कश्ट देते हैं इसलिए मैंने अपना स्थान छोड़ दिया है मैं तुम्हें ये सुचना देने आय हूं कि शीग महा जाकर मेरे शरीर पर हर तरह के पुल कठा कर चड़ा दासगणू को श्रीडी से भी एक पत्र प्राप्त हुआ और वे अपने शिचों को साथ लेकर श्रीडी आये तब उन्होंने बाबा की समाधी के समक्ष अखंड कीरतन और अखरिनाम प्रालम कर दिया उ इजह दश्मी का दिन हिंदों के लिए बहुत शुभ है और सिमो लंगन के लिए बाबा द्वारा इस दिन का चुना जाना सरवथा उचित ही है इसके कुछ दिन पूर्व से ही उन्हें अतनत पीड़ा हो रही थी परंतु अंतरी ग्रूप में वे पूर्न सजग थे अंतिम लक्षण के पूर्व वे बिना किसी की साहता लिये उठकर सीधे बैठ गये और स्वस्त दिखाई पढ़ने लगे लोगों ने सोचा कि संकत कल गया और अब भाई की कोई बात नहीं है तथा अब वे शीग रही निरोग हो जाएंगे परंतु वे तुझांते थे कि अब मैं सीग रही विदा लेने वाला हूँ और इसलिए उन्होंने लक्षमी बाई शिंदे को कुछ दान देने की इच्छा प्रकटी समस्त अपराणियों में बाबा का वास किस तरह था उसके बारे में सुनेंगे लक्षमी बाई एक उच्चकुलीन मैगा थी वे मस्जिद में बाब ताट्या के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे तभी लक्षमी बाई ने आकर उन्हें नमस्कार किया तब बाबा कहने लगे कि अरी लक्षमी मैं अत्यन को भूका हूँ वे ये कहकर लौट पड़ी कि बाबा थोड़ी देर फैरो मैं अभी आपके लिए रोटी लेकर बाबा ने उत्ता धिया कि व्यर्थ ही मुझे कश्ट क्यों दिया बाबा ने उत्ता दिया की व्यर्थ दुख न कर ऐ तुम सक्षें करना मुझे त्रक्षट करने के बराबर ही है। मुझरे ही भोजन कराता ये एक अकाट्य सत्य है इस साधारन घटना के द्वारा बाबा ने एक महान अध्यात्मिक सत्य की शुक्षा प्रदान की कि बिना किसी की भावनाओं को कश्ट पहुंचा है किस प्रकार उसे नित्य ब्यवार में लाया जा सकता है इसके पश्चात लक्षमी भाई उन्हें नित्य ही प्रेम और भक्ति पुर्वक दूद, रोटी वा अन्यभोजन देने लगी जिसे वे स्विकारकत बड़े चाव से खाते थे वे उसमें से कुछ खाकर शेश लक्षमी भाई के द्वारा ही राधा क्रिशम आई के पास भीज दिया तकते थे इस उच्चिष्ट अन्न को वे प्रसाथ स्वलूप समझ कर प्रेम पुर्वक पाती थी इस रोटी की कथा को असम्मद नहीं समाजना चाहिए इससे सिध होता है कि सभी प्राणियों में बाबा का निवास है जो सर्वव्यापी जन्म मृत्यु से परे और अमर है बाबा ने लक्षमी भाई की सेवाओं को सदय वस्मरण रखा बाबा उनको भुलावी कैसे सकते थे देहत्याक के बिलकुल पूरवक बाबा ने अपनी जेप में हाट डाला और पहले उन्होंने लक्षमी को पाँच रुपे और बाद में चार रुपे इस प्रकार कुल नौ रुपे दिये ये नौ की संख्या इस पुस्तक के अध्याए बारा में बरने थे नव विधा भक्ती की जो तक है अथवा ये सीमो लंगन के समय दी जाने वाली दक्षना भी हो सकती है लक्षमी बाई एक सू संपन्न महला थी अतवेव उन्हें रुपियों की कोई आवश्चता नहीं थी इस करण संभव है कि बाबा ने उनका ध्यान प्रभुक रूप से श्रीमत भागवत के सकंद 11 अध्याए 10 के श्लोव 6 की और आकरशित किया हो जिसमें उत्रुष्ट कोटी के भक के 9 लक्षनों का वर्णन है जिसमें से पहले पांच और बाद में चार लक्षनों का करमशाह प्रथम और जृतिय चरणों में उल्लेक किया हुआ है बाबा ने भी उसी करम का पालन किया पहले पांच और बाद में चार कुल 9 केवल 9 रुपे ही नहीं बल्कि नौ के कई गुने रुपे लक्षमी बाई के हाथों में आए गए होंगे किल्टु बाबा द्वारा प्रदत ये नौ रुपे का उपहार वो महला सदय वस्वरन रखेगे अब सुनिये अंतिम खशन बाबा सदय वसजग और चैतन में रहते थे उनको भी बाबा ने वाड़े में जाकर भोजन करके लोटाने को का ऐसी स्थिति में वे बाबा को अखिले छोड़ना तो नहीं चाते थे परन्तु उनकी आग्या का उलंगन भी तो नहीं कर सकते थे इसलिए इच्छा न होते वे वी उदाज और दुखी विदय से उन्हें वाड़े को जाना पड़ा उन्हें विदित था कि बाबा की स्थिती अच्चन तचिंता जनक है और इस वकार उन्हें अखिले छोड़ना उचित नहीं है वे भोजन करने के लिए बैठे फ़रं तो उनके मन कहीं और थे अभी भोजन समाप भी न हो पाया था कि बाबा के नश्वर शरीर त्यागने का समाचा उनके पास पहुंचा और वे अत्पेठी अपनी थानी छोड़कर मस्जिद की और भागे तथा जाकर देखा कि बाबा सदा के लिए बया जी अपपा कोते की गोद में अंतिम विश्राम कर रहे हैं न वे नीचे लुटे और न शयापर ही ले ले अपने ही आसन पर शान की कुर्वक बैठे हुए और अपने हाथों से दान देते हुए उन्होंने ये मानव शरीर क्या दिया संथ स्वयम ही देह धारन करते हैं तथा कोई निश्चित धे लेकर इस संसार में प्रगट होते हैं और चब धे ये पुर्ण हो जाता है तो वे जिस सरलता और आकस्मिकता के साथ प्रगट होते हैं उसी प्रकार लुप भी हो जाया करते हैं यहां हमारा अध्याए 42 समाक्त होता है श्री सद्गरू साइ नाथार पनमस्तु शुभं भवत सकता है पारा यनःहा शष्चविश्राम ओम श्री साइ नाथाय नमाथ अध्याय 43 और 44 आरम श्री साइ की अनुमती और आशिर्वार लेकर अब हम त्रैतालिस और चवालिस का श्रवन करें श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गुरोप्यो नमाः श्री खुलदय वताय नमाः श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमाः श्री सद्गुरू साईनाथाय नमाः इस अठ्याय में महा समाधी की ओग, पूर्व तयारी, समाधी मंदित, एट का खंडन, बहत्तर घंटे की समाधी, बापु साहेब जोग का सन्या, बाबा के अमरत्तुल्य वचन, इसका वर्णन किया गया है। हिंदों में ये प्रथा पचलित है कि जब किसी मनुष्य का अंतकाल निकट आ जाता है, तो उसे धार्मि ग्रंद आदी पढ़कर सुनाये जाते हो। इसका मुख्य कारण केवल यही है कि जिससे उसका मन सांसारिक जंजटों से मुख्ध होकर अध्धात्मिक विश्यों में ल उसका अंतकाल निकट आया तो महत्मा शुक्तेवने उन्हें उस सप्ता में श्रीमत भागवत पुरान का पाठ सुनाये जिससे उनको मौक्ष की प्राप्ति हुई यह प्रथा अभी भी अपना ही जाती है महानिर्वान के समय गीता भागवत और अन्य ग्रंथों का पाठ कि जाता है बाबा तो स्वाह माउतार थे इसलिए उन्हें बाहिय साधनों की आवश्रता नहीं दी पर उन्त केवल दूसरों के समक्ष उदाहरन प्रस्तुत करने के हितू ही उन्हें इस प्रथा की उपेक्षा नहीं जब उन्हें विजित हो गया कि मैं अब शीखर इस प्रहर पाट करने की आगया दे श्री वजय ने उस अधाय की जुतिया और तीन दिन में पूर्ण कर दी और इस प्रकार क्यारा दिन भीद गया अब श्री वजय बिल्कुल थक गए इसलिए उन्हें विश्राम करने की आगया विजित हो बाबा बिलकुल शान्त बैट गया और आत्मस्टित होकर वे अंतिम ख्षण की प्रतिक्षा करने लगे दोतिन दिन पूरव ही प्रातकाल से बाबा ने विक्षाचन करना स्थगित कर दिया और वे मस्जिद में ही बैट रे वे अपने अंतिम ख्षण के लिए पूर्न सचेत थे इसलिए वे अपने भक्तों को द्धैर ये बांगते रहे पर उन्होंने किसी से भी अपने महा निर्वान का निश्चित समय प्रगट इन्हों किया इन दिनों काका सहे दिक्षित और श्रीमान बूटी बाबा के साथ मस्जिद में मित्य ही भोजन करते थे महा निर्वान के दिन 15 अक्कबर को 38 समाप थने के प्रगट बाबा ने उन लोगों को भी अपने निवास थान पर ही भोजन करके लोटने को कहा फिर भी लक्षमी बाई सिंदे भागोजी शिंदे बायाजी लक्षमन बाला शिंपी और नाना साहिब निमोन कर वहीं रह गए शामा नीचे मस्जिद की सीरियों कर बैट लक्षमी बाई सिंदे को 9 रुपे देने का पश्चाथ बाबा ने कहा कि मुझे मस्जिद में अच् चुक गए और अंतिम श्वास छोड़ दे भागोजी ने देखा कि बाबा की श्वास रुप गई है तब उन्होंने नाना साहिब निमोन कर को कुकार कर ये बात पही नाना साहिब ने कुछ चल लाकर बाबा के श्री मुख में डाला जो बाहर लड़क आया तभी उन्होंने पश्ट विदित हो गया कि उन्होंने सक्मुची पंचबूच शरीर ज्यात दिया है बाबा समाधिस्त हो गया ये रिदय विदारत दो समबात दावा नल की भाती तुरं थी चारो और खैल गया श्री के सब महरनारिया और मालगण मस्जित प्रोड़े चारो और से हाहक कार म गिर पड़े प्रत्तिक की आंखों से जरजर आंसु गिर रहे थे प्रलाइकार के बातावरण में तांडर नर्त जैसा द्रिश उपस्टित हो जाता है वही गती श्रीडी के नरनारियों के रुदन से उपस्टित हो गई उनके इस महान दुख में कौन आकर उन्हें धैर बं अपने भक्तों से कहा था कि अविश्ट में वे आठ वर्ष के बालक के रूप में प्रगट होंगे। साई बाबा का ये आउतार अपने भक्तों के उत्थान के लिए हुआ था। संतों की आर्य प्रणाली अदम में होती है। साई बाबा का अपने भक्तों के साथ ये संपर्त केवल एक पीड़ी का नहीं बलकि पिछले कई जन्मों का संपर्त। ऐसा प्रतित होता है कि इस प् पुछ यवन लोग कहने लगे कि उनके शरीर को कप्रिस्तान में दफन करके उसके उपर एक मगबरा बना देना चाहिए। खुशाल चंदर और अमिर शक्टर की भी यही धारणा थी। परंतु ग्राम में अधिकारी श्री राम चंदर पाटिल ने द्रढ़ और निश्चयात्मक्सवर में कहा कि तुम्हारा निरणय मुझे मान्य नहीं है। शरीर को वाड़े के अतिरिक अन्यत्र कहीं भी नहीं रखा जाएगा। इस प्रकाल लोगों में मतभेद उत्पन हो गया और वो वाद विवाद 36 घंटों तक चलता रहा। बुधवार के दिन प्रातक काल बाबा ने लक्षमन मामा जोशी को स्वपन दिया और उन्हें अपने हाथ से खीचते हुए कहा कि शीघ्र उठो बापु साहिब समझता है कि मैं मृत हूँ इसलिए वो आएगा नहीं तुम पूजन और काकडार्ती करो लक्षमन मामा ग्राम के जोशी शामा के मामा तथा एक करमट रम्हन थे वे नित्य प्रातक काल बाबा का पूजन के आपकते तत पश्चात ही ग्राम द दिक्त प्रतिभा के दर्शन कर वेस्टांस रहे गए हैं मानों हिमान शुने उन्हें अपने पाश में आबद करके जड़वत बना दिया हैं स्वापने की इस्पृति ने उन्हें अपना कर्तब विक्रने को प्रेवित किया फिर उन्होंने मौलोडियों के विरोध की कुछ का निश्चे किया और वहां का मध्धवाग खुद्दा आरंग कर दिया मंगलवार की संध्या को रहता से सब इंस्पेक्टर और भिंद भिनस्थानों से अनेग लोग आकर वहां एकट लोगों ने उस प्रस्ताव को स्विकार कर दिया दूसरे दिन प्रतक काल मंबे से अमी कर कि स्विकूती अति आवश्यक समझते थे तब काका सहेब स्वयम एहमद अंगल जाने को उद्यत हो गया परंतु बाबा की प्रेणा से विपक्षियों ने भी प्रस्ताव सहर्श स्विकार पर लिया और उन सब ने मिलकर अपना मद भी वाड़े के ही पक्ष में दिया अत पुद्वार की संध्या को बाबा का पवित्र शजीर बड़ी भूंधाम और समारों के साथ वाड़े में लाया गया और विदिपुर्वत उस स्थान पर समाधी बना दिए जहां मुर्ली धर की मुर्ती स्थाफित होने को थी सच तो ये है कि बाबा मुर्ली धर बन गये और और वाड़ा समाधी बंदिर एबं भक्तों का एक पवित्र देवस्थान जहां अने को भक्त आया जाया करते हैं और अभी भी नित्र प्रती वहां आकर सुख्ष और शांती प्राक्त करते हैं बाला से भटे और बाबा के अनन्य भक्त शी उपासन नहीं है बाबा की विदि एक अवयव लचिला बना रहा जिससे उनके शरीर पर से कफनी बिनाच चीरे हुए सरलता से निकाली जा सकते हैं अब सुनिए एट का खंड़न बाबा के निर्वान के कुछ समय पूर एक अप्शकुन हुआ जो इस खटना की पूर्व सुचना स्वरूप था मस्जिद में एक पुरानी एट थी जिस पर बाबा अपना हाट टेकर रखते थी प्रात्री के समय बाबा उस पर सिर्र रखकर शयन की आखते थी यह अनेक वर्शों पर चला था एक दिन बाबा की अनुपस ठिकी में एक बालक ने मस्जिद में जाडू लगाते समय वो एट अपने हाथ म जब बाबा को इस पात की सुचना मिली तो उन्हें उसका बड़ा दुख हुआ और वो एक कहने लगे कि ये एट नहीं तूटी है मेरा भाग यही फूट कर चिन नभिन हो गया है ये तो मेरी जीवन संगीनी थी और इसको अपने पास रखकर मैं आत्म चिंतन क्या करता था ये मुझे अपने प्राणों के समान प्रिय थी और उसने आज मेरा साथ छोड़ दिया है कुछ लोग यहाँ शंका कर सकते हैं कि बाबा को इट जैसी एक तुच्छ वस्तू के लिए इतना शोप क्यों करना चाहिए इसका उत्तर हेमारपंद इस पकार देते हैं कि सन जगत क के उध्धार तथा दीन अनाश्वितों के कल्या नारथी अवतिरन होते हैं जब वे नरदेहधारन करते हैं और जनसंपत में आते हैं तो वे इसी प्रकार आचरन किया करते हैं अर्थार बायरूप से वे अंजलोगों के समान ही हसते खेलते और होते हैं परंतो अंदरीक अब सुनिये, 72 घंटे की समाधी के बारे, इसके 32 वर्ष पूर्व भी बाबा ने अपनी जीवन रिखा पार करने का एक प्रयास किया, 1886 में मारगर्शेश पुर्णिमा के दिन, बाबा को दमा से अधिक विड़ा हुई, और इस व्याधी से छुटकारा पाने के लिए, उन्ह प्रयव उन्होंने भगत, मालसा पती से कहा कि, तुम मेरी शरीर की तीन दिन तक रक्षा करना और यदि मैं वापस लोट आया तो खीक है, नहीं तो एक स्थान के और इशारा करते हुए कहा, वहां मेरी समाधी बना देना, और दोद भजाएं चिन्न सरूप फैरा देना, ऐ जिन में ग्राम अवासी भी थे, वहां एकत्रित हुए और शरीर परिक्षन के पश्चा था, शरीर को उनके द्वारा बताय हुए स्थान पर समाधी तक कर देने का निश्ठे करने लगे, परंतु भगत मालसा पती ने उन्हें ऐसा करने से रोका, और उनके शरीर को अपनी गोद में रखकर वे तीन दिन तक उसकी रक्षा किते रहे, तीन दिन गतित होने पर रात को लगवग तीन बजे प्रांड लोटने के चिन्ह दिखाई पढ़ने लगे, श्वासो च्वास पुना चालू हो गया, और उनके अंग प्रत्कंग हिलने डुलने लगे, उन्हें न कुछ वर्षों तक धारन करने के पश्चात छोड़ दिया, या वे स्वयों आत्मजोती स्वरूप थे, पंच महाभुतों से निर्मित होने के कारण उसका नाश और अंध तो सूनिश्चित है, परन्तु वो सद्वस्तू जो अंतक्रण में है, वही अथार्त में सक्या है, उसका नरूप है, नाँथ है, और ननाश, यही शुद्द चैतने घन या ब्रम्न, इंद्रियों, और मन पर शासन और मियंटरन रखने वाला जो तक्व है, वही साही है, जो संसार के समस्त अप्राणियों में वित्मान है, और जो सर्वव्यापी है, अपना अतार कार्य करन श्री साई भी सदय ववर्कमान है, उनका निर्वान तो एक आउकचारिक बात है, वे जड़ और चेतन सभी पतार्थों में व्यापत है, तथा सर्वववूतों के अंतकरन के संचलक और मियंतरन करता है, इसका अभी भी अनुहों किया जा सकता है, और अनेकों के अनुहों म नहीं मिल सकता है, फिर भी यदि हम श्रीडी जाया, तो हमें वहां उनका जीवित सदर्श चित्र, मस्जित, याने द्वारकमाई को शोभाय मान करते हुए, अब भी देखने में आएगा, ये चित्र, बाबा के एक प्रसित भक्त कलाकार, श्री शामराव जैकर ने बनाया एक कलपनाशील और भक्त दर्शक को ये चित्र, अभी भी बाबा के साक्षाद दर्शन के समान ही संतोष और सुप पहुचाता है, बाबा अब देह में स्थित नहीं है, परंतु वे सर्वभूतों में व्याप्त हैं, और भक्तों का कल्यान पुर्वबत ही करते हैं, करते र भक्तों के समाई पर भूतल पर अवतिर नहीं होते हैं, अब सुनाता हूँ आपको बाकु सहेफ जोग का सन्यास, जोग के सन्यास की चर्चा कर हेमारपन की एध़ाय समाप्त करते हैं, श्री सकाराम हरी उर्फ बाकु सहेफ जोग कुने के पसित दोवार करी विश्नूबब प्रियोडी में परियवेशक थी। सेवा निम्रति के पश्चाद विसापत्निक श्रीडी में आकर रहने रिए। उनके कोई संतान्म न थी। पती और पत्नी दोनों की ही साई चरणों में अटल शर्था थी। वे दोनों उनकी पूजा और सेवा करने में ही अपने दिन दिन मेगा के मृति के पश्चाद बाफु सहिव जोग ने बाबा की महा समाधी परियंत मस्जित और चावडी में आरती की। उनको साथे वाड़ा में श्री यानेश्वर्थ और श्री एकनाती भागवत का वाचन तथा उसका भावार्थ शोताओं को संधाने का कार्य भी दिया गया था। इस प्रकार अनेख वर्षों तक सेवा करने के पश्चाद उन्होंने एक बार बाबा से प्रातना की की हे मेरे जीवन के एक मात्रा आधार आपके पुजनिया चरणों का दर्शन कर समस्त प्राणियों को परम शांति का अनुभव होता है। मैं श्री चरणों की कौन सा सुख है। यदि मेरा चंचलमन शांत और स्थिर बनकर आपके श्री चरणों में लीन नहीं हो। क्या इतने वर्षों का मेरा संद समागम गर्थी जाएगी। मेरे जीवन में वो शुप गड़ी कब आएगी। जब आपकी क्रिपाद रुष्टी मुझ पर होगी। इस दिन तुम एंद्रिक विशों को कुछ जानकर समस्त पताथों से ब्रक्त होकर पूर्ण अनन्य भाव से इश्वर भक्ति कर सन्यास धारण कर लोगी। कुछ समय पश्चाद बाबा के वचन सत्य सित्ध हो जाने पर उनकी अन्य कोई जिम्मेदारी शेष न रहे। वे अ अब सतंत्र हो गए और उन्होंने अपने मृत्यु के पूर्व सन्यास धारण कर अपने जीवन का लक्ष प्राक्त कर लिया। अब सुनिये बाबा के अमृत्युल्य वचन दयानिंधी कुर्पालू श्री साही समत्त ने मस्जित या द्वार का माई में आने इक बार या अम और झुल मेरा ही लीला दान करता है वो सतत मेरा ही थान करता है और सदय व मेरा ही नाम जबता है जो पूरन रूप से मेरी शरन में आ जाता है और सदा मेरा ही स्वरन करता है अपने उपर उसका ये रिंट मैं उसे मुप्ती पड़ां करते चुका दूगा जो मेरा ही चिंतन करता है और मेरा प्रेम ही जिसकी भूख प्यास है और जो पहले मुझे अर्पित किये बिना कुछ भी नहीं खाता मैं उसके आधीन हूँ जो इस प्रकार मेरी शरण में आता है वो मुझसे मिलकर उसी तरह एकाकार हो जाता है जिस तरह नदिया समुद्र से मिलकर ददाकार हो जाती है अत्यव महत्ता और एहंकार का सरवता परित्याक करके तुम्हें मेरे प्रती जो तुम्हारे लिदय में आसीन है पूरन रूप से समर्पित हो जाना चाहिए अब इसके बारे में जानी ये मैं कौन है श्री साइवबा ने आने बार समझाया कि ये मैं कون है इस मैं को ढूनने के लिए अधिक दूर जाने की आवशक्ता नहीं है तुम्हारे नाम और आकार से परे मैं तुम्हारे अंतक्रण और समस्त प्राणियों में चैटनेखन स्वरूप में विद्यमान हूँ और यही मैं का स्वरूप है ऐसा समझ कर दो मेरा ही दर्शन करो यदि तुम इसका नित्त प्रति अभ्धास करोगे तो तुम्हें मेरी सर्व व्याफ़ता का अनुभाव शीग्र हो जाएगा और मेरे साथ अभिन्नता प्राप्ट हो जाएगी अज़क हेमारपन शोताओं को नमन कर उनसे फ्रेम और आदर फुर्वक विनम्र प्राथना करते हैं कि उन्हें समस्त देवताओं और संतों और भक्तों का आदर करना चाहिए बाबा सदय वह कहा करते थे कि जो दूसरों को पीड़ा पहुँचाता है वो मेरे रिदे को दुख देता है तथा मुझे कश्ट पहुचाता है इसके विपरिश जो स्वयम कश्ट सेहन करता है वो मुझे अधिक भीयर है बाबा समस्त प्राणियों में विद्यमान है और उनकी हर प्रकार से रख्षा करते है समस्त जीवों से प्रेम करो यही उनकी अंतरिक इच्छा है इस प्रकार का विश्ट अमरुत में इस प्रोत उनके श्री मुख से सदय वजचता रहता था आता जो प्रेम कुर्वत बाबा का लीला गान करेंगे या उन्हें भक्ती कुर्वत श्रवन करेंगे उन्हें साई से अवश्यक अभिन्नता प्राप्ट होगी यहां त्रैतालिस और च्वालिस अज्ञाए समाप्ट होते है श्री सद्गुरू साईनाथार प्रमस्तु शुभम भवतु ओम श्री सद्गुरू साई के अनुमती लेकर और आशिक्वार पाकर अब हम अध्धायद पैचालिस का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाहा, श्री सरस्वत्य नमाहा, श्री गुरोभ्यो नमाहा, श्री कुलदय वताय नमाहा, श्री सीता रामचंद्राभ्याम नमाहा, श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाहा इस अध्याय में संदेह निवारण, काका सहीब दिख्षित का संदेह और आनंद राव का स्वप्त बाबा के शायन के लिए लकडी का तक्ता इसके बारे में श्रवन करें लीजे प्रस्तावना ये है गत तीन अध्यायों में बाबा के निर्वान का वर्नन किया गया है इसमें कोई संदेह नहीं कि अब बाबा का साकार स्वरूप लुप्त हो गया है परन्तु उनका निराकार स्वरूप सदय वबिद्यमान रहेगा अभी तक केवल उनी घटनाओं और लीलाओं का उल्लेक किया गया है जो बाबा के जीवन काल में घटित हुई थी उनके समाधिस्त होने के पश्चाद भी अनेक लीलाएं होच की है और अभी भी देखने में आ रहा है जिससे ये सिध होता है कि बाबा अभी भी विद्यमान है और पहले के ही भाती अपने भग्तों को साहता पहुचाया करते है बाबा के जीवन काल में जिन व्यक्तियों को उनका साम्यत्य या सथसंग प्राक्ट हुआ यथार्थ में उनके भाग्य की सरहना कौन कर सकता है यदि किसी को फिर ऐसी एंद्रिक और सांसारिक सुखों से वैराग्य प्राक्ट नहीं हो सका तो इसे दुर्भा के क्यात्रिक और क्या कहा जा सकता है जो उस समय आचरण में लाया जाना चाहिए था और अभी भी लाया जाना चाहिए वो है अनन्यभाव से बाबा की भक्ति समस्त चेत्नाओं इंद्रिय प्रवृत्यों और मन को एकागर कर बाबा के पूजन और सेवा की और लगाना चाहिए खृत्रिम पूजन से क्याला यदि पूजन का ध्याना दी करने की ही अभिलाशा है तो वो शुद्धमन और अंतकरण से ही होनी चाहिए जिस प्रकार पतिवरतास्त्री का विशद्ध प्रेम अपने पती पर होता है इस प्रेम की उप्मा कभी कभी लोग शिश्य और गुरू के प्रेम से भी दिया करते हैं परन्तु फिर भी शिश्य और गुरू प्रेम के समक्ष पतिवरता का प्रेम ठीका है और उसकी कोई समानता नहीं की जासा माता पिता भाई या अन्य संबंदी धीवन का घेय आत्म साक्षात कार प्राप करने में कोई साहता नहीं पहुचा सकते इसके लिए हमें स्वयम अपना मार्ग अन्वेशन कर आत्मानु भूती के पत्पत अग्रसर होना पड़ता है नित्य और अनित्य में विवेग यह लोकित तथा पाले लोकित सुफों का त्याद इंद्रिय निग्रह और केवल मोक्ष की धारना करते हुए अग्रसर होना पड़ता है दूसरों पर निर्भर रहने के बदले हमें आत्म विश्वास बढ़ाना उच्चत जब हम इस प्रकार विवेग गुद्धी से कार्या करने का अभ्यास करेंगे तो हमें अनुभव होगा कि ये संसार नाश्वान और मित्या है इस प्रकार की धारना से संसारी पदार्थों में हमारी आसकती उत्रो उत्तर घटी जाएगी और अंत में हमें उनसे वैराग्य उत्पन्न हो जाएगा तब कहीं आगे चलकर ये रहस से प्रकट होगा कि ब्रह्म्म हमारे गुरू के अतिरिक दूसरा कोई नहीं परन यथार्थ में वेही सदवस्तू याने परमात्म है और ये रहस्योद घाटन होता है कि ये ब्रशमान जगत उनका ही प्रतिविम्भ है इस प्रकार हम सभी प्राणियों में उनके रूप का दर्शन कर उनका पूजन आरम कर देते हैं और यही समत्वभाव गृशमान जगत से विरक्ती प्राण कराने वाला मूल अमंत्र है इस प्रकार जब हम ब्रह्मा या गुरू की अनन्यभाव से भक्ति करेंगे तो हमें उनसे अभिन्यता की प्राप्ती होगी और आत्मान भूती की प्राप्ती सहथ हो जाएगी संखेप में ये की सदर्व गुरू का किर्तन और उनका ध्यान करना ही हमें सर्व भूतों में भगबत दर्शन करने की योग्यता किदान करता है और इसी से परमानन की प्राप्ती होती है अब जो कथा सुनाने जा रहा हैं वो इस तठ्ठ का प्रमान है वो कथा इस तरह है काका साहिब का संदेर तथा आनंद राव का स्वप ये तो सर्वविदी थी है कि बाबा ने काका सहिब विक्षित को श्री एकनाथ महराज के दो ग्रंथ पहलाज श्रीमत भागवत और दूसरा भावार्थ रामायन का नित्य पठन करने की आग्या दिए काका साहिब इन ग्रंथों का नियम पूर्वक पठन बाबा के समय से करते आये और बाबा के समाधिस्क होने के उपरांथ भी अभी भी वे उस पठा का अध्यान कर रहे हैं एक समय चोपाटी में काका साहिब प्रातकाल एकनाथी भागवत का पाट कर रहे थे माधोरा दिश्पंडे याने शामा और काका महाजनी भी उस समय वहाँ उपस्कित थे तथा ये दोनों ध्यान पुर्वत पाट श्रवन कर रहे थे इस समय ग्यारवेस कंद के जृतिय अध्याय का वाचन चल रहा था जिसमें नवनात अर्था रिशप बंच के सिद्ध याने कवी, हरी, अंतरिक्ष, प्रबुद, इंपल आयन, अविरहोत्र, दुमिल, चमस और कर भाजन का वर्णन है जिन्होंने भागवत धर्म की महिमा राजा जनक को समझाई थी राजा जनक ने इन नवनातों से बहुत महेत्वपूर्ण प्रश्ण पूछे और इन सभी ने उनकी शंकाओं का बड़ा संतोष जनक समाधान किया था अर्थात, कवी ने भागवत धर्म, हरी ने भक्ति की विशेष्टा हैं, अंतरिक्ष ने माया क्या है, प्रभुद ने माया से मुक्त होने की विधी, पिम्बलायन ने परभ्रम्म के स्वरूप, अविरहोत्र ने कर्म के स्वरूप, दुरुमिल ने परमात्मा के आउतार औ का एक मात्र साधन केवल हरी किर्टन या गुरू छोड़ों का चिंतन भी है पठन समाथ होने पर काका साहिव बहुत निराशा पूर्ण स्वर में माधवराव और अन्य लोगों से कहने लगे कि नवनाथों की भक्ति पतती का क्या कहना है परंतु उसे आचरण में लाना कितना गुष्कर है नात तो सिधत है परंतो हमारे समान मूर्खों में इस प्रकार की भक्ति का उद्पन होना क्या कभी संदोग हो सकता है अन्य जन धारण करने पर भी वैसी भक्ति की प्राप्ति नहीं हो सकती तो फिर हमें मोक्ष कैसे प्राप्त हो सकतेगा ऐसा प्रतीत होता है कि हमारे लिए तो कोई आशा ही नहीं है माधोराव को ये निराशावादी धाना अच्छी नहीं है वे कहने लगे कि हमारा आहो भाग्य है जिसके थलस वरूप ही हमें साई सदुरुष अमूल यहिरा भात लगाता है तब फिर इस प्रकार निराशा का राग आलापना उचित नहीं है यदि तुम्हें बाबा पर अटल विश्वास है तब फिर इस प्रकार चिंतित होने के आवश्यक्ता ही क्या है माना कि नवनातों की बक्ती अपेक्षाक्रत अधिक्द्ध और प्रबल होगी परन्तु क्या हम लोग भी प्रेम और स्नेह पुर्वक्त भक्ती नहीं कर रहे हैं क्या बाबा ने अधिकार पुर्णवाणी में नहीं कहा था कि श्रीहरी या गुरू के नाम जाप से मोक्ष की प्रप्ती होती है तब फिर भय और चिंता का स्थानी कहा रह जाता है परन्तु फिर भी मादोराव के वच्णों से काका साहिब का समाधान नहुआ पर फिर भी दिन भर व्यग्र और चिंतित ही बने रहे ये विचार उनके मश्तिश्क में बार बार चक्कर काट रहा था कि इस विधी से नवनातों के समान भक्ति की प्राप्ति संभव हो सकेगे अब सुनिये एक महाशे जिनका नाम आनंदराव पाखाडे था माधोराव को ढूंटे ढूंटे वहाँ आपो उस समय भागवत का पठन हो रहा था श्री पाखाडे भी माधोराव के समीफी जाकर बैटे और उनसे धीरे-धीरे कुछ बार तक पने लगे वे अपना स्वपन माधोराव को सुना रहे है इनकी काना फुसी के कारण पाट में बिगन उपस्तित होने लगा अतयव काका साहब ने पाट स्थगित कर माधोराव से पुछा कि क्यों क्या बात हो रही है माधोराव ने कहा कि कल तुमने जो संदेह पगट किया था ये चच्चा भी उसी का समाधान है कल बाबा ने श्री पाखाडे को जो स्वपन दिया है उसे इन से ही सुनो केवल गुरू को नमन या उनका पूजन करना ही पजाब था सभी को स्वपन सुनने की तीवर उटकंठा थी और सबसे अधिक काका साहब सभी के कहने पर श्री पाखाडे अपना स्वपन सुनाने लगे जो इस प्रकार था मैंने देखा कि मैं एक अथा सागर में खाड़ा हुआ हूँ पानी मेरे कमर तक है और अचानक ही जब मैंने उपर देखा तो साही बाबा के श्री दर्शन हुए वे एक रत्न जटित सिहासन पर विराजमान थे और उनके श्री चरण जलके भीतर थे ये सुन्दर द्रिश्ट और बाबा का मनोहर रूप देख मेरा अच्छे थे बड़ा प्रसंद हुआ इस स्वप्ट को फ़ला कौन स्वप्ट कहेगा मैंने देखा कि माधर राव भी बाबा के समी भी खड़े है और उन्होंने मुझसे भाव कुणा शब्टों में कहा कि अनंदरा बाबा के श्री चरणों पर गिरो मैंने उत्तर दिया कि मैं भी तो यही करना चाहता हूँ परंतु उनके श्री चरण तो जलके भीतर है अब बताओ कि मैं कैसे अपना श्री चरणों के चरणों पर रखो मैं तो नहीं सहाई हूँ इन शब्दों को सुनकर शामा ने बाबा से कहा कि अरे देवा जल में से शिफा कर अपने चरण बाहर निकालिये ना बाबा ने तो तुरंग चरण बाहर निकाले और मैं तुरंग उन्सले पड़ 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 बाबा ने मुझे ये कहते हुए आशिरवाद दिया कि अब तुम आनन पुर्वक जाओ घबराने या चिंता करने की कोई आवर्शक्ता नहीं अब तुम्हारा कल्यान हो उन्होंने मुझे ये भी कहा कि एक जरी की किनारों की धोती मेरे शामा को दे दे इससे तुम्हें बहुत लाब होगा बाबा की आग्याब पूर्ण करने के लिए ही श्रीव पाख़डे धोती लाए और काका साथ से प्राथनाकी की क्रिपा करके इसे माधवरा को दे दीजिए परन तुम्हाधवरा ने उसे लेना स्विकार नहीं किया उलोंने कहा कि जब तक बाबा से मुझे कोई आदेश या अनुमती प्राथ नहीं होती ऐसा करने में असमल समय कुछ तर्च बितर के पश्चात काका ने दैवी आदेश सूचत पश्चिया निकाल कर इस बात का नर्ने करने का भी चाएब आदेश काका साहिब का ये नियम था कि जब उन्हें कोई संद्य हो जाता तो वे कागस की दो पश्चियों पर स्विकार और स्विकार लिखकर उसमें से एक पश्चिय निकालते और जो कुछ उत्तर प्राप्त होता था उसके अनुसार ही कारिय क्या करते थे इसका भी निक्तारा करने के लिए उन्होंने उपरियुक तविदी के अनुसार ही दो पश्चिया लिखकर बाबा के चितर के समक्ष रखकर एक अबोद बालक को उसमें से एक पर्ची उठाने को करते बालक बारा उठाई गई पर्ची जब खोल कर देखी गई तो वो सुचक पर्ची ही निकी और तब माधोराव को धोती सुचकर करनी पड़ी इस प्रकार आनंदराव और माधोराव संतुष्ट हो गए और काका साहिब का भी संदेह दूर हो गया इससे हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें अन्य संतों के वच्चनों का उचित आदर करना चाहिए परंतु साथ ही साथ ये भी परमावशक है कि हमें अपनी मां अर्थाद गुरू पर पूर्ण विश्वास रख उनके आदिशों का अक्षर शाह पालन करना चाहिए क्योंकि अन्य लोगों की अपिक्षा हमारे कल्यान की उन्हें अधिक चिंता है बाबा के इन वच्चनों को विदय पटल पर अंकित कर लो इस विश्व में असंध संत हैं परंतु अपना पिता यहने गुरू ही सच्चा पिता सच्चा गुरू है दूसरे चाहे कितने ही मधुर वचन क्यों न कहते हो परंतु अपना गुरू पदेश कभी नहीं भूलना चाहिए संचिप में सार यही है कि शुद्ध रिदय से ही अपने गुरू से प्रेम कर उनकी शरण जाओ और उन्हें श्रत्था पुर्वक साश्ठा नमस्कार कर तब ही तुम देखोगे कि तुम्हारे सम्मुत भवसागर कास्तित तो वैसा ही है जैसा सूर्य के समक्ष अंधेरे के अब सुनिए बाबा के शयन के लिए लक्टी तकता था उसके बाबाबा बाबा अपने जीवन के प्रवाद्ध में एक लक्टी के तकते पर शयन क्या करते थे वो तकता चाराथ लंबा और एक बिता चौड़ा था जिसके चारो पूनों पर चार मिट्टी के जलते दीपक रखे जाया करते थे बाद में बाबा ने उसके टुक्रे टुक्रे करडा लेते जिसका वरणन गता ध्याज़ दस में होच का एक समय बाबा उस फटिये की महत्ता का वरणन काका साहब को सुना रहे थे जिसको सुनकर काका साहब ने बाबा से पुछा कि यदि अभी भी आपको उससे विश्ष्ष ने है तो मैं मस्जिद में एक दूसरी पटिया लखाये देता हूँ आप सुख़पर वक्त उस पर शेयन किया करें तब बाबा कहने लगे कि अब महलसापती को नीचे छोड़कर मैं उपर नहीं सोना चाहँ काका साहब ने कहा कि यदि आग्या दें तो मैं एक और तक्ता महलसापती के लिए भी टांग दू बाबा बोले वे इस पर कैसे सो सकता है क्या यह कोई सहस्कारिया है जो कुछ गुण से संपन न हो वही ऐसा कारिया कर सकता है जो खुले नेत्रों रखकर निद्रा ले सकते वही इसके योग यह जब मैं शेयन करता हूं तो बहुदा महलसापती को अपने बाजू में बिठा कर उनसे कहता हूं कि मेरे रिदय पर अपना हाथ रखकर देखते रहो कि कहीं मेरा भगवत जाप बन न हो जाए और मुझे यदि थोड़ा सा भी निद्रित देखो तो तुरंच जागरत करता है पर उससे तो यह भी नहीं हो सकता वो तो सोयम ही जपकी लेने लगता है और निद्रा मगन होकर अपना सिर्थ दुलाने लगता है और जब मुझे भगवत का हाथ पत्थर सा भारी पिकित होने लगता है तो मैं जोर से पुकार कर उठता हूं कि ओ भगवत तब कहीं वो घबराकर नेत खुलता है जो प्रच्वी पर ही अच्छी तरह बैठ और सो नहीं सकता तथा जिसका आसन सिध्ध नहीं है और जो निद्रा का दास है वो क्या तक्ते पर सो सकतेगा अन्याने असरों पर वे भगतों के इसनेहवश ऐसा कहा करते थे कि अपना अपने साथ और उसका उसके साथ यहाँ अध्याय 45 समाप्त होता है श्री सग्रू साइन आथार पनमस्कूत शुभम भवगू ओम श्री साइन आथा यह नमाप्त अध्या 46 प्रारम साइ बाबा की अनुमति से और आशिरवाद लेकर हम अध्याय 46 का श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरोभ्यो नमाहा श्री कुलदय वताय नमाहा श्री सीता रामचंद्रा भ्याम नमाहा श्री सद्गुरू साइनाथाय नमाहा इस अध्याय में बाबा की गया याक्रा बक्रों के पूर्व जन्द की तथा इसका वर्नन किया गया है इस अध्याय में शामा की काशी प्रयाग वगया की याक्रा और बाबा किस प्रकार वहां इनके पूर्व ही चित्र रूप में पहुँच गये तथा दो बक्रों के गत जन्मों के इतिहाज आदी का वर्नंग किया गया है तो सुनिये प्रस्ताव हे साई, आपके श्री चरण धन्य है और उनका स्परण कितना सुखदाई है आपके भववय विनाशक स्वरूप का दर्शन भी धन्य है जिसके फलस्वरूप कर्मबंधन छिन्न बिन्न हो जाते है यद्जपी, अब हमें आपके सगुन्वरूप का दर्शन नहीं हो सकता फिर भी यदि भट्टगन आपके श्री चरणों में श्रधा रखें तो आप उन्हें प्रत्क्षान भाव दे दिया करते है आप एक अग्यात आकरशन श्र्फी द्वारा निकटस्त या दूरस्त वक्तों को अपने समीब खीच कर उन्हें दयालू माता के समान रिदय से लगाते है हे साई, वक्त नहीं जानते कि आपका निवास कहा है परन्तु आप इस कुशलता से उन्हें प्रेवित करते हैं जिसके परिणाम स्वरूब भासित होने लगता है कि आपका अभैहस्त उनके सिर्पर है और ये आपकी ही रिपाद्रिष्टी का परिणाम है कि उन्हें अग्यात साहता सदय वप्राप्त होती रहती है अहिंकार से वश्बुत होकर उच्छकोटी के विद्वान और चतुर पुरुष भी इस भवसागर की दलदल में फस जाते हैं परन्तु है साही आप केवल अपनी शक्ति से असाय और सूर दय भक्तों को इस दलदल से उबार कर उनकी रक्षा किया किते हैं परदे की ओट में छिपे रहकर आप ही तो सब न्याय करते हैं फिर भी आप ऐसा अभिने करते हैं जैसे उनसे आपका कोई संबन्द ही न हो कोई भी आपकी संपूर्ण जीवन गाथा न जान सका इसलिए यही श्रयसकर है कि हम अनन्य भाव से आपके श्री चर्णों की शरण में आ जाएं और अपने पापों से मुफ्थ होने के लिए एक मात्र आपका ही नामस्वरण करते रहे आप अपने निश्काम भक्तों की समस्त इच्छाएं पूर्ण कर उन्हें पर्मानन की प्राप्ती खरा दिया करते हैं केवल आपके मधुर नाम का उच्छारण ही भक्तों के लिए अत्यंत सुगम पत्थ है इस साधन से उनमें राजसिक और तमसिक गुणों का रहास होकर सात्विक और धार्मिक गुणों का विकास होकर इसके साथ ही साथ उन्हें करमशाह, विवेक, विराग्या और ग्यान की भी प्राप्ती हो जाएगी तब उन्हें आत्मस्थित होकर गुरू से भी अविन्नता प्राप्त होगी और इसका ही दूसरा अर्थ है गुरू के पक्ति अनन्य भाव से शर्नागत होने इसका निश्चित प्रमान केवल यही है कि तब हमारा मन्स धिर्थ और शान्त हो जाता है इस शर्णागती भक्ती और ग्यान के महत्ता अद्वितिय है क्योंकि इनके साथ ही शान्ती वैराग यकीर्ती मौक्ष इत्यादी की भी प्राक्ती सहज ही हो जाती है यदि बाबा अपने भक्तों पर अनुक्रह करते हैं तो वे सदय वही उनके समीप रहते हैं चाहे भक्त कहीं भी क्यों ने चला जाए पर उपे तो किसी ने किसी रूप में पहले ही वहां पहुँच जाते हैं अब ये कथा सुनिए इस कथा से स्पष्ट हो जाएगा गया है आत्रा बाबा से परिचे होने के कुछ काल पच्चा थी काका से दिख्षित ने अपने जैश्ठ पुत्र बापु का नागपूर में उपनेयन संसकार करने का निश्चे किया और लगबग उसी समय नाना साथ चांदोर करने भी अपने जैश्च का पुत्र की ग्वालियर में शाजी करने का करेकर मना है दिख्षित और चांदोर कर दोनों ही श्रिडिया आये और प्रेम अपुरबक उन्होंने बाबा को निमंत्र निए तब उन्होंने अपने प्रतिनी भी शामक को ले जाने को कहा परन्तु जब उन्होंने स्वयम पधारने के लिए उनसे आग्रहत किया तो उन्होंने उत्तर दिया कि बनारस और प्रयाग निकल जाने के पश्चार मैं शामा से पहले ही पहुंग जा हूँ श्रोताओ कृपया इन शब्दों को थोड़ा ध्यान में रखे ते क्योंकि ये शर्थ बाबा की सरवग्यता का बोधत है बाबा की आग्या प्राक्टर शामा ने इस उच्छों में सम्मिलित होने के लिए पहले नाकुद ग्वालियर और इसके फश्चार काशी प्रयाग और गया जाने का निश्चाई किया अपका कोते भी शामा के साथ जाने को तयार को गया प्रथम तो वे दोनों उपने इन संसकार में सम्मिलित होने नाकुद पहुंचे वहां काका सर्दिक्षित ने शामा को दो सो रुपे खच के लिमित दिये वहां से बेलोग विवाह में सम्मिलित होने ग्वालियर गया वहां नाना सर्चान्दुरकर ने सो रुपे और उनके संबंदी श्री जठार ने भी सो रुपे शामा को भेट दिया फिर शामा काशी पहुचे थे प्लेक फैलने का समाचार रेल गाड़ी से सुनकर इन लोगों को थोड़ी चिंदासी होने लिए फिर भी रातरी को वो गया स्टेशन पर उतरे और एक धर्म साला में जाकर ठैरे प्रातकाल गया वाला पुजारी जिसे पंड़ा भी कहते है जो यात्रियों के ठैरने और भोजन की व्यवस्था किया करता था आया और कहने लगा कि सब यात्री तो प्रस्थान कर चुके हैं इसलिए अब आप भी शिप्रता करें शामा ने सहजी उससे कूछा कि क्या गया में प्लेक फैला है तब पुजारी ने कहा कि नहीं आप निर्विग्न मेरे यहां पधार कर वस्कुस्थ लितिका स्वयम अवलोकन कर ले तब वे उसके साथ उसके मकान पर पहुंटे थे उसका मकान क्या एक विशाल भवन था जिसमें परियाप्त यात्री विश्राम पास सकते हैं शामा को भी उसी स्थान पर खेराया गया जो उन्हें अतन तप्रिया लगा बाबा का एक बड़ा चित्र जो कि मकान के अगरिम भाग के ठीक मध्य में लगा था देखकर वे अत्रिप्रसन्न हो गया उनका रिधय भर आया और उन्हें बाबा के शब्दों की इस्पूति हो आया मैं काश्य और प्रयाग निकल जाने के पश्चा शामा से आगे ही पहुंच आँँ शामा की आंखों से अश्रों की धारा बहने लगी और उनके शरीर में रोमांच हो आया तथा कंट रुन्द के रहा और रोते-रोते उनकी घिकियां बन देते पुजाली ने शामा की जो ऐसी स्थिती देखी तो उसने सुचा कि ये व्यक्ती प्लेक की सुचाना से भैवित होकर रुदन कर रहा है परंतु शामा ने उसकी कल्पना के विप्रित ही प्रशन किया कि ये बाबा का चित्रत तुम्हें कहां से मिला उसने उतर दिया कि मेरे दो-तीन सो दलाल मनमाड और पुनतामवे क्षेत्र में कार्य करते हैं तथा उसक्षेत्र से गया आने वाले याक्रियों की सुईधा का विशेष ध्यान रखा करते हैं वहां श्रीडी के साई महराज की किर्टी मुझे सुनाई पर लगबग बारा वर्श होये मैंने स्वयम श्रीडी जाकर बाबा के श्री दर्शन का लाब उखाया था और वहीं श्रामा के घर में लगे हुए उनके चित्र से मैं अकरशित हुआ था तभी बाबा की आग्या से श्रामा ने जो चित्र मुझे भेट किया था ये वही चित्र है श्रामा की पूर्व स्मृती जागूत हुआई और जब गया वाले पुजारी को ये ग्याद हुआ कि ये वही श्रामा है जिन्होंने मुझे इस चित्र द्वारा अनुग्रहित किया था और आज मेरे यहां अतिती बनकर ठैरे हैं तो उसके आनन की सीमा न लगी दोनों बड़े प्रेम पुर्वक मिलकर हर्शित हुए फिर पुजारी ने श्रामा का बाच्छाई धंग से भग विस्वादत किया वो एक धनाड्य वक्ति था स्वयम डोली में और श्रामा को हाथी पर बिठा कर खूब घुमाया तथा हर प्रकार से उनकी सुख सविधा का ध्यान रखा इस कथा ने सिख कर दिया कि बाबा के बचन सत्य निए उनका अपने भक्तों पर कितना स्नय था इसको तु छोड़ो वे तो सब प्राणियों पर एक सा प्रेम करते थे और उन्हें अपना ही स्वरूप समझते थे अब जो आगे कथा सुनाओंगा उससे ये विदित हो जाए रहा दो बक्रे एक बार जब बाबा लेंडी बाक से लौट रहे थे तो उन्होंने बक्रों का एक छुंड आते देखे उन्हें से दो बक्रों ने उन्हें अपनी ओर आकरशित कर लिया बाबा ने जाकर प्रेम से उनका शरीर अपने हाथ से खफ़ तपाया और उन्हें 32 रुपे में खरी दिया बाबा का ये विचेतर व्यभार देखकर वक्तों को आश्चरिय हुआ और उन्होंने सोचा कि बाबा तो इस सवदे में ठगे गए है क्योंकि एक बक्रे का मुल्य उस समय तीन-चार रुपे से अधिक न था और वे दो बक्रे अधिक से अधिक आठ रुपे में प्राद खोसके थे उन्होंने बाबा को कोस्ट ना प्लारंट किया परनतु बाबा शांत बैठे रहे जब शामा और ताता ने बक्रे के मौल लेने का कारण पुछा तो उन्होंने उत्तर दिया कि मेरे कोई घर कैस्त्री तो है नी जिसके लिए मुझे पैसे इकटे करके रख रहे हैं फिर उन्होंने चार सेर दाल बाजार से मंगाते उन्हें खिलाई जब उन्हें खिला पिला चुके तो उन्होंने पुना उनके मालिक को बक्रे लोटा दिया तत्पच्छाते ही उन्होंने उन बक्रों के पूर्व जन्मों की कथा इस प्रकाद सुनाई थे आप लोग भी सुनिए शामा और काट्या तुम सोचते हो कि मैं इस सवदे में ठगा गया पर अईसा नहीं इनकी कथा सुना गजन में दोनों सगे भाई थे और पहले इनमें परस पर बहुत रेम खा परन्तु बाद में ये एक दूसरे के कट्टर शत्रू बन थे बड़ा भाई आलसी था किन्तु छोटा भाई बहुत परिश्रमी था जिसने परियाप्त धन उपार्जित कर लिया था जिससे बड़ा भाई अपने छोटे भाई से इर्शा किया कर परता इसलिए उसने छोटे भाई की हट्टा करके उसका धन हड़पने की ठानी और अपना आत्मिय संबंद भूल कर दे वे एक दूसरे से बुरी तरे छगड़ने बड़े भाई ने अनेक प्रैतन किये परन्तु वो छोटे भाई की हट्या में अससर रहा तब वे एक दूसरे के प्रान घा तक शत्रू बन बने एक दिन बड़े भाई ने छोटे भाई के सिर पर लाठी से प्रहार किया तब बदले में छोटे भाई ने भी बड़े भाई के सिर्पर पुलाडी चलाई और परिणाम सरुख वही दोनों की मुद्धियों होतो फिर अपने कर्मों के अमसार ये दोनों बक्रे की योनी में प्राप्त होया जैसे ही वे मेरे समीब से निकले तो मुझे उनके पूर्व इतियास का स्परण हो आया और मुझे तया आदी इसलिए मैंने उन्हें कुछ खिलाने पिलाने तथा सुप देने का विचाज़ कि यही कारण है कि मैंने इनके लिए पैसे खेज़ कि जो तुमें महेंगे प्रतीत होया है तुम लोगों को ये लेन देन अच्छा नहीं लगा इसलिए मैंने उन बक्रों को गडेरिये को वापस करते केवल मनुश्य ही नहीं सभी प्राणियों के लिए बाबा के रिधाय में अपार प्रेम था यहां हमारा अध्याई 46 समाप्त होता है श्री सद्गुरू साई नाथार पड़ मस्तू शुभम भवत ओम श्री साई नाथाय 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 अध्याई 47 प्राणिया श्री साई की अनुमति से और आशिरवात लेकर अब हम अध्याई 47 का श्रवन करें श्री गनेशाय नमाहा श्री सरस्वत्य नमाहा श्री गुरो भ्यो नमाहा श्री कुलदय वताय नमाहा श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमहा श्री सद्गुरू साइना थायनमह गत अध्याय में बाबा द्वारा बताई गई दो बक्तों के पूर्वजन्मों की वारता थी इस अध्याय में कुछ और भी पूर्वजन्मों की स्मृतियों का परणन किया जाता है प्रस्तुत कथा वीरभत्रप्पा और चेनवसाप्पा के संबन में है। प्रस्तावना सुनिये। हे त्रिगुणातित जानाउतार श्री साई। तुम्हारी मूर्ति कितनी भब्वे और सुन्दर है। हे अंतर्यामिन। तुम्हारे श्रीमुत की आभाद धन्या उसका अक्षण मात्र भी अवलोकन करने से पूर्व जन्मों के समस्त दुखों का नाश होकर सुख का द्वार खुल जाता है। परंतु हे मेरे प्यारे श्री साई। यदि तुम अपने स्वभाव वश्षी कुछ प्रुपा कटाक्ष करो, तभी इसकी कुछ आशा हो सकती है। तुम्हारे दृष्टी मात्र से ही हमारे कर्मबंधन छिन्न बिन्न हो जाते हैं। और हमें आनंत की प्राक्ती हो जाती है। गंगा में स्नान करने से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं। परंतु गंगा माई भी संतों के आगमन की सदयव उच्छुक्ता फुर्वक रहा देखा करती है। कि बे कप पधारे और मुझे अपने चरण रच से पावन करे। श्री साई तो संत चुडामनी है। अब उनके द्वारा ही रिदैफ पवित्र बनाने वाली ये कथा सुनिये। सर्प और मेंडग। श्री साई वबा ने कहा। एक दिन प्रातर काल आट बजे जलपान करने के पश्चात मैं भूमने निकला। चलते चलते मैं एक चोटी सी नदी के किनारे पूंटा। मैं अधिक ठक्तुका था। इस कारण महां बैठकर कुछ विश्राम करने लगा। कुछ दिर पश्चार थी मैंने हाथ पे धोया और सनान किया। तब कहीं मेरी ठकावट दूर हुई और मुझे कुछ विश्राम की का अनुड़ो होने लगा। उस थान से एक पकड़ंडी और बैल गाड़ी के जाने का मात था। जिसके दोनों और सधन ब्रिक्ष थे। मलय बयार मंद मंद बहर रही थी। मैं चिल्म भरी ही रहा था कि इतने मेरे कानों में एक मंदर की बुरी तरहे टर्राने की आवाज दूरृ। मैं चक्मत सुलगा ही रहा था कि इतने में एक याक्पी वहां आया और मेरे समीप आकर उसने मुझे प्रणान किया और घर पर पढ़ार कर भोजन तथा विश्राम करने का आगरह किया उसने चिलम सुलगा कर मेरी और पीने के लिए बढ़ाई मेंधक के टर्लानी की आवाज सुनकर वो उसका रहे से जानने के लिए उच्चुप फोट मैंने उसे बताया कि एक मेंधक कश्ट में है जो अपने पूरवा जन्म के करमों का फल भोग रहा है पूरवा जन्म के करमों का फल इस जन्म में भोगना पड़ता है अतक अब उसका चिलाना गर्त है एक कश्ट लेकर उसने चिलम मेरी और बढ़ाई थोड़ा देखो तो अखिर बात क्या है ऐसा कहकर वो उधर जाने जाना मैंने उसे बतलाया कि एक बड़े सांप ने एक मेंड़क को मुँ में दबा लिया है इस कारण वो चिला रहा है दोनों ही पूर जन्म में बड़े दुश्ट थे और अब इस शरी में अपने करमों का फल भोग रहे है आगव दुप ने भेटना स्काल पर जाकर देखा कि सच मुच एक बड़े सर्प ने एक बड़े मेंड़क को मुँ में दबा रखा उसने वापस आकर मिछे बताया कि लगबग घड़ी दो घड़ी में ही सांप मेंड़क को निगल जाएगा मैंने का नहीं यह कभी नहीं हो सकता मैं उसका सवरक्षक पिता हूँ और इस समय यहां उपस्तित हूँ फिर सर्प की क्या सामर्थ है कि मेंड़क को निगल जाएगा क्या मैं बड़ थी यहां बैठा हूँ देखो कि मैं अभी उसकी किस प्रकार रक्षा करता हूँ दुबारा छिलम पिने के पस्टा हम लोग उस थान पर गया आगन तुक डरने लगा और उसने मुझे आगे बढ़ने से रोका कि कहीं साथ आकरमन न कर दे मैं उसकी बात की उपेक्षा कर आगे बढ़ा और दोना से कहने लगा कि अरे वीर भत्रापा क्या तुम्हारे शत्र को परियाब फल नहीं मिल चुका है जो उसे मैंड़क की और तुम्हे ये सर्थ की योनी प्राप्त हुई है अरे अब तो अपना वैमनस से छोड़ो ये बड़ी लज्जा जनक बात है अब तो इस इर्शा को त्यागो और शांती से रहो इन शब्दों को सुनकर सर्थ ने मेंड़क को छोड़ दिया और शीगरही नदी में लुप्त हो गया मेंड़क भी कूद कर भागा और जाडियों में जा चाथा उस यात्री को बड़ा अतंभा हुआ उसकी समझ में ना आया कि बाबा के शब्दों को सुनकर साथ में मेंड़क को क्यों छोड़ दिया और वीरभतरापपा वचेन बसापा कौन थे उनके वैमनस्य का कारण क्या था इस प्रकार के विचार उसके मन में उटने लगए मैं उसके साथ उसी ब्रिक्ष के नीचे लोटाया और धुमरपान करने के पश्चार उसे उसका रहस्य सुनाने लगा मेरे निवास्थान से लगबग चार मील की दूरी पर एक पवित्र स्थान था जहां माहदेव का मंदिर था मंदिर अत्रंत जीरन शीरन स्थिती में था सो वहाँ के निवासियों ने उसका जिरनोधार करने के हितू कुछ चंदा इपट्ठा किया परियाप्त धन एकत्रित हो गया और महा नित्य पूजन की व्यवस्था कर मंदिर के निर्मान की योजनाएं तयाजी थी एक धनाड ज्यविक्ति को कोशा ध्यप्षन युक्त कर उसको समस्त कार्य की देख़ाल का भार सौंप दिया गया उसको कार्य व्याय आदी का यतोचित विवरन कर इमानदारी से सब कार्य करना था सेट तो उच्छकोटी का कंजूस था उसने मरमत में अकंत अलप राशी व्याय की इसकारण मंदिर का जिर्नोधार भी उसी अनुपात में हुआ उसने सब राशी व्याय कर दी पता कुछ अंच स्वयम भड़प लिया और उसने अपनी गांट से एक पाई भी लिया न थी उसकी वाणी अधिक रसी ली थी इसलिए उसने लोगों को किसी प्रकार समझा बिजा लिया और कार्या पुर्ववत की अधुरा रह गया लोग फिर संगटित होकर उसके पास जाकर कहने लगे इसलिएर से साहिर रुपएा कार्या शीध रप पुर्णे कीजिए आपके प्रयतन के अभाव में यह कार्या पुर्णे होना गदापी संभाव नहीं अतक आप कुना योजना बनाइए हम और भी चंदा आपको वसूल करके देंगे लोगों ने पुना चंदा एकत्रित कर सेट को दे दिया उसने रुपे तो ले लिये परंतु पुर्ववत ही शांत बैठा रहा कुछ दिनों के पश्टा उसकी स्प्री को भगवान शंकर ने स्वपन दिया कि उठो और मंदिर पर कलश चड़ो जो कुछ भी तुम इस कारिया में व्याय करोगी मैं उसका सो गुना अधिक तुमें दूँगा उसने ये स्वपन अपने पती को सुना दिया सेट भेवित होकर सोचने लगा कि ये कारिय तो स्यादा रुपे खर्च कराने वाला है इसलिए उसने ये बात हसकर टाल दी कि ये तो एक निरा स्वपन ही है और उस पर भी कहीं विश्वास किया जा सकता है यदि ऐसा होता तो महादेव मेरे समक्षी प्रकट होकर ये बात मुझसे न कह दे मैं क्या तुम से अधी तूर था ये स्वपन शुवरायक नहीं ये तो पति-पत्नी के संबन बिगाड़ने वाला है इसलिए तुम बिलकुल शान करो भगवान को ऐसे द्रव्वे की आवश्चता ही कहा जो दानियों के इच्छा के विरुद एकत्र किया गया है वे तो सदेव प्रेम के भुके हैं तथा प्रेम और भक्ति पूरवक दिये गए एक तुछ तामबे का सिक्का भी सहर्श स्विकार कर लेते हैं महादेव ने पुना सेठानी के स्वपन में कह दिया कि तुम अपने पती की व्यर्थ बातों और उनके पास संचित धंग की ओर ध्यान न दो और उनसे मंदिर बनवाने के लिए आगरह मत्त मैं तो तुम्हारे प्रेम और भक्ति का ही भुका हूँ जो कुछ भी तुम व्याय करने की इच्छा करती हो तो अपने पास से कर उसने अपने पती से विचार विणमाई करके अपने पिता से प्राप आभुशनों को उविक्रे करने का निश्चे की तब कृपन सेट अशांत को उठा इस बार उसने भखवान को भी धोखा देने की ठान उसने कौडी मोल केवल एक हजार रुपयों में ही अपनी पत्नी के समस्त आधुशन स्वयम खरीट डाले और एक बंजर भुमी का भाग मंदिर के निमित्त लगा दा जिसे उसकी पत्नी ने भी चुपचाप स्विकार कर दिया सेट ने जो भुमी दी वो उसकी स्वयम की न थी वरन एक निर्धन स्ट्री दुपकी की थी जो इसके यहां दो सो रुपयों में गिर्वी रखी भी थी दीरगाल तक बो रेंट चुका कर उसे वापस न ले सकी इसलिए उस धूर कत्रपणने में अपनी स्ट्री दुपकी और भगवान को धोका दे दिया भूमी पत्रीली होने के कारण उसमें उत्तम रितु में भी कोई पैदावार न होती थी इस प्रकार लेंडें समाप्त हुआ भूमी उस मंदिर के पुजारी को दे दी गई जो उसे पाकर बहुत प्रसंद न हुआ कुछ समय के पस्टा देक विच्चत्र घटना हुई एक दिन बहुत जोरों से जंजावात आया और अतिव रिष्टी हुई उस क्रिपन के घर पर बिजदी गिरी और फलस्वरूप पति पत्नी दोनों की मृत्यु हो गई दुप्की ने भी अंतिम श्वास छोड़ दी अगले जन्द में वो क्रिपन मृत्रा के ब्रह्मन कुल में उत्पन हुआ और उसका नाम वीरभद्राप पर रखा गया उसकी धर्मपत्नी उस मंदिर के पुजारी के घर कन्या होकर उत्पन हुई और उसका नाम गवरी रखा गया दुप्की पुरुष बनकर मंदिर के गुरव वंश में पैदा हुई और उसका नाम चेनबसाप पर रखा गया पुजारी मेरा मित्र था और बहुदा मेरे पास आता जाता वरता लग करता और मेरे साथ चलम पिया करता था उसकी पुत्री गवरी भी मेरी भक थी वो दिनो दिन सयानी होती जा रही थी जिससे उसका पिता भी उसके हाथ पीले करने की चिंता में रहता था मैंने उससे कहा कि चिंता की कोई आवश्यता नहीं वर्स्वयम तुमारे घर लड़की की खोज में आ जाया कुछ दिनों के पश्चा थी उसी जाती का वीरबतरपा नामग एक योग भिक्षा मांगते मांगते उसके घर पहुंचा मेरी सम्मती से गवरी का विवाह उसके साथ संपन हो गया पहले तो वो मेरा भक था कि तो अब वो प्रतग न बन गया इस मूतन जन में भी उसकी धनत रिष्टा नश्ट न हुई उसने मुझसे कोई उद्योग धंदा सुझाने को कहा क्योंकि इस समय वो वैवाही जिवन जतीत कर रहा था तभी एक विछित्र घटना हुई अच्छनक ही प्रत्ते क्वस्तों के भाव उचे चड़ गए गवरी के भागे से जमीन की मांग अधिक होने लगी और समस्त भूमी एक लाख रुपियों में आभुशनों के मुल्य से सो गुना अधिक मुल्य में बिख गए ऐसा मिलने हुआ कि पचास हजार उपे नगत और दो हजार उपे प्रतिवर्ष किष्ट पर चुक्ता कर दिया जाए सब को ये लेंदेंस भी करता परंतु धन में हिस्से के कारण उनमें परस पर विवाद होने लगा वे परामार्श लेने मेरे पास आए और मैंने कहा कि ये भूमी तो भगवान की है जो पुजारी को सुंपी गई थी इसकी स्वामिनी गवरी ही है और एक पैसा भी उसकी इच्छा के विरुद खर्च करना उच्चित नहीं तथा उसके पती का इस पर कोई अधिकार नहीं मेरे मिरने को सुनकर वीरभतर अप्पा मुझसे प्रोदित होकर कहने लगा कि तुम गवरी को फुसला कर उसका धन हड़पना चाफते हो इन शब्दों को सुनकर मैं भगबत नाम लेकर चुप बढ़ गया वीरभतर ने अपनी स्प्री को पीटा भी गवरी ने दोपहर के समय आकर मुझसे कहा कि आप उन लोगों के कहने का बुरा नम माना मैं तो आपकी लड़की हूँ मुझ पर कृपादिश्टी ही रख जाए वो इस पकार मेरी शरन में आई तो मैंने उसे वचन दे दिया कि मैं साथ समुद्रपार भी तुम्हारी रख्षा चाए तब उस रात्री को गवरी को एक द्रिश्टान्थ हुआ महदर्व ने आकर कहा कि ये सब संपत्ती केबल तुम्हारी है और इसमें से किसी को कुछ नगए चेनवसापा की सला से कुछ राशी मंदिर के कारिया के लिए खर्च करो यदि और किसी भी कारिया में तुम्हे खर्च करने की इच्छा हो तो मस्जिद में जाकर बाबा के परामश से कर दो गवरी ने अपना द्रिश्टान को में से सुनाया वीरभत और चेन वसाफ़ा दोनों ही महा जھकरते हुए आए मैंने दोनों को शान करने का प्रैत्न किया तथा गौरी को हुआ महादेव का स्कॉपन भी सुनाए वीरभत तरक रोजित उनमत हो गया और चेन वसाफ़ा को टुकड़े टुकड़े कर मार डालने की धमकी देने लगा चेन वसाफ़ा बड़ा गर्पोग था वो मेरे पेर पकड़ कर रक्षा की प्रार्थना करने लगा तब मैंने शत्रू से उसका च्छटकारा ख़रा दिया कुछ समय पच्छाथ की दोनों की मृत्यू हो गई वीरभगर सर्ब बना और चेन वसाफ़ा में ड़का चेन वसाफ़ा की पुकार सुनकर और अपने पूर्व वच्छन की स्पूर्टी करके यहां आया और इस तरह से उसकी रक्षा कर मैंने अपने वच्छन पूर्ण रखे संकट के समय भगवान दोड़कर अपने भग के पास जाते हैं उसने मुझे यहां भेज़कर चेन वसाफ़ा की रक्षा करे यह सब ईश्वरियर लिला ही ही शिक्षा इस कथा की यही शिक्षा है कि जो जैसा होता है वैसा ही काटता है जब तक की भोग पूर्ण नहीं होता पिछला रेंड और अन्य लोगों के साथ लेंदें का व्यवाहार जब तक पूर्ण नहीं होता तब तक छुट्टारा भी संभव नहीं है धनक्रिष्टा मनुष्य का पतन कर देती है और अंत में इससे ही वो विनाश को प्राप्त होता है यहां हमारा अध्याई 47 समाप्त होता है श्री सद्गुरू साइनाथार पनमस्तू शुभम दवत अध्याई 48 प्रारामः श्री साइनाथ की अनुवती से और आशिरवात से अब हम अध्याई 48 श्रवन करेंगे श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वत्य नमाः श्री गोप्यो नमाः श्री कुलदय वताय नमाः श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमाहा श्री सद्गुरू साइना थायनमाहा इस अध्याय में सद्गुरू के लक्षन श्री शेवडे और श्री सपटने कर बहट श्री मती सपटने कर संतती दान इसका वर्णन किया गया है अल्धाय प्राणर्ण करने से पूर वक्त इसी ने हिमारपंद से प्रश्ण किया कि साइन बाबा गुरु थे या सद्गुरु इसके उत्तर में हेमारपंत ने सद्गुरू के लक्षनों का इस प्रकार वर्णन किया है सद्गुरू के लक्षन जो वेद और वेदान तथा छे शाक्रों की शिक्षा प्रदान करके ब्रह्मा बिश्यक मधुल व्याक्षान देने में परंगत हो तथा जो अपने श्वासो छ्वास प्याओं पर मियंटर्ण कर सहज ही मुद्राएं लगाकर अपने शिशों को मंत्रों पदेश दे निश्चित अवधी में यतोचित संख्या का जाप करने का आदेश दे और केवल अपने वाक्चातुरिया से ही उन्हें जीवन के अंतिम घ्यका दर्शन कराता हो तथा जिसे स्वयम आत्म साक्षातकार न हुआ हो वो सद्गुरू नहीं वरंग जो अपने आचरों से लोकिक वपारलोकिक सुपों से विरक्ती की भावना का निर्मान कर हमें आत्मानुभूती का रसा स्वादन करा दे, तथा जो अपने शिष्ठों को प्रियादमत और प्रत्यक्ष ज्यान यानि आत्मानुभूती करा दे उसे ही सद्गुरू कहते हैं, जो स्वयम ही आत्म साक्षातकार से वन्चित थे वे भला अपने अनुयाईयों को किस प्रकार अनुभूती करा सकते हैं सद्गुरू सवप्न में भी अपने शिष्ष्ष्षर से कोई लाब या सेवा शुष्षर्षा की डालसा नहीं करते हैं वरंस्वयम उनकी सेवा करने को ही उद्यत रहते हैं उन्हें ये कभी भी भान नहीं होता कि मैं कोई महान हूँ और मेरा शिश्य मुझसे तुच्छ है अपितु। उसे अपने ही सद्रश या ब्रह्म सरूप समझा करते हैं। सद्गुरू की मुख्य विशेष्टा यही है कि उनके रिधे में सदय वपरम शांती विद्यमान रहती है। वे कभी अस्थित या अशांत नहीं होते और लो उन्हें अपने ज्ञान का ही लेशमात्र गर्व होता है। उनके लिए राजारंग, स्वर्ख, अपवर्ख, सर्थ एक ही समान है। हिमारपन कहते हैं कि मुझे गतजन्मों के शुभस संस्कारों के परणाम स्वरूप ही श्री साई वबा सद्रुष सद्गुरू के चर्णों की प्राप्ती तथा उनके खृपा पात्र बनने का सभाग्य प्राप्त हुआ। वे अपनी युवा वस्था में चिलम के अतिरिक कुछ संग्रहन किया किते थे ना उनके बाल बच्चे तथा मित्र थे ना धरबार था और ना उन्हें किसी प्रकार का आश्यप राप्त हुआ। अठारा वर्ष के आवस्था से ही उनका मनो निग्रह बड़ा विलक्षन था। वे निर्भय होकर निर्जन स होने के पश्चात आज भी जो उनके शरनागत हो चुके हैं उन्हें उसी प्रकार के अनुभव होते हैं। भक्तों को तो केवल इतना ही अधेष्ट है कि यदिवे अपने रिदे को भक्ती और विश्वास का दीपक बनाकर उसमें प्रेम की जोती प्रज्वलित करें तो ग् प्रेम असीन और अटूठ होना चाहिए। प्रेम की किर्थी का गुणगान कौन कर सकता है। जिसकी कुलना में समस्त वस्तुएं तुछ मानी जाती है। प्रेम रहित पठन पाठन सब निश्वल है। प्रेमांकुल के उधे होते ही भक्ती, वैराग, शान्ती और कल्यान र प्रेम अंतरनी हित है और वही मोक्ष का कारणी भूत है। यदि कोई व्यक्ती कलुषत भाव से भी किसी सच्चे संत के चरण पकड़ ले तो भी ये निश्चित है कि वो अवश्चत तर जाएगा। ऐसी ही कथा अभी मैं सुनाने वाला ह। श्री स्षेवडे। अकल कोट क श्री सपटने कर वकालत का अध्यान कर रहे थे। एक दिन उनकी अपने सहपाटी शेवडे से भेट भी। अन्या और भी वेक्ती वहां एकत्रित हुए और सब ने अपनी अध्यान समंदी योक्यता का परसपर परिक्षन किया। प्रश्णों तरों से विधित हो गया कि सब से कम अध्यान श्री शेवडे का है और वे परिक्षा में बैटने के अयोग्या है। जब सब मित्रों ने मिलकर उनका उपाहस किया तब शेवडे ने कहा कि यद्यपी मेरा अध्यान अपूर नहीं है तो भी मैं परिक्षा में अवश्य उत्रिन हो जाऊंगा। मेरे साई ब वखीर हैं जो श्रीडी की एक मस्जिद में निवास करते हैं। वे महान सत्कुरुष्ट हैं। ऐसे अन्यसंत भी हो सकते हैं परंतु वे उनसे अध्वितिय हैं। जब तक पूर्ण जन्म के शुबसंसकार संचित नहों हो तब तक उनसे भेट होना दुरलब है। मेरी तो मैं उनकी क्रिपा से परिक्षा में अवश्र ही सफलता कौना। श्री सपटने कर को अपने मित्र के ऐसे विश्वास पर हंसी आ गए और साथ ही श्री साइब अबका भी उन्होंने उपाहस किया। भविश्य में जब शेवडे दोनों परिक्षाओं में उत्तिरन हो गए 10 वर्षों के पश्चात सन 1913 में उनके एकलोते पुत्र की गले में बिमारी होने से मृत्यू हो गए। जिससे उनका विदय विचलित होगता। मानसिक्षांती प्राप करने हेतु। उन्होंने पंडरपूर, गांगापूर और अन्य तिर्था स्थानों की याक्रा की परंत उन्होंने विचार किया कि मुझे भी श्रडी जाकर बाबा के दर्शन करना चाहिए। वे अपने छोटे भाई पंडित्राओं के साथ श्रडी आई। बाबा के दर्शन कर उन्हें बड़ी पुसंनता हुई। जब उन्होंने समीब जाकर नमसकार करके शुद्ध भावना स श्रीफल भेट किया तो बाबा तुरंद प्रोधित हो उठे और बोले कि यहां से निकल जाओ सपटनेकर का सिर्थ छुट रहा और वे कुछ हटकर पीछे बैटे वे यह जनना जाते थे कि किस परकार उनके समक्ष उपस्टित होना चाहिए किसी ने उन्हें बाला शिंपी का नाम सुझा दिया सपटनेकर उनके पास गए और उनसे साहता करने की प्राथना करने लगे तब वे दोनों बाबा का एक चित्र मोल लेकर मस्जिद को आए बाला शिंपी ने अपने हाथ में चित्र लेकर बाबा के हाथ में दे दिया सपटने कर उन्हें प्रणाम करने लगे तो वे पुना चिला पड़े की बाहर निकलो। सपटने कर की समझ में नहीं आता था कि वे क्या करें। तब वे दोनों हाँ जोड़कर प्रार्थना करते हुए बाबा के सामने बैठ गया। परन्तु बाबा ने उन्हें तुरंती बाह कम से कम इतना ही आश्वासन दे दीजिए कि मुझे भविष्ट में कभी न कभी आपके श्री दर्शनों की अनुमती मिलेगी। अब सुनिये। श्री मती सपटने कर एक वर्ष बीत गया। फिर भी उनके मन में शांती ना आई। वे गांगापूर के जहां उनके मन में अश भगने जा रही है। वहाँ नीम के नीचे एक फकीर बैठा था। सिर्पर कपड़ा बंधा हुआ था। फकीर उसके पास आकर कहने लगा कि मेरी प्रिय बच्ची तुम क्यों वर्थ कष्ट उठा रही हो। नै तुम्हारी गागर निर्मल जल से भर देता हूँ। तब फकी जाना और वे दोनों शिर्डी को रवाना हो गए। जब वे मस्जिद पहुंचे तो वहाँ बाबा उपस कितना थे। वे लेंडी बाग गय वह थे। उनके लोटने की प्रतिक्षा में वे वही बैठे रहे। जब बाबा लोटे तो उन्हें देखकर उनकी पत्नी को बड़ अपनी पत्तिके अनुसार वे एक तीसरे वेक्तिको अपने अनोखे ढंग से एक कहानी सुनाने लगे। मेरे हाथ उदर शरीर पथर कमर में बहुत दिनों से दर्ध होगा करता था। मैंने अनएक उप्ठा किया। परंतु मुझे कोई लाब ना पहुंचा था। मैं आउश शरीमती सपटने करकी थी। उनकी पीड़ा जैसा बाबा ने अभी कहा सर्वता मिट गई और वे अतन्त प्रसन्न हो दे अब सुनिये। संतती दार तब स्री सपटने कर दर्शन के लिए आगे बढ़े। परंतु उनका फुर्वक्त वच्चनों से ही स्वागत हुआ की बाह पिछले कर्मों की ख्षमा मांगने का निश्चे किया। उन्होंने वैसा ही किया भी और अब जब उन्होंने अपना मस्तक उनके श्री चरणों पर रखा तो बाबा ने अशिरवाद दिया। अभी सपटने कर उनके चरण दबाते हुए बैठे ही थे कि इतने में एक गड़ उन्हें बड़ा अचंबा हुआ कि उनको मेरे जीवन की प्रक्त एक बात का पता कैसे चल गया। अब उन्हें विदित हो गया कि बाबा अंतरियामी हैं और सब के हिदय का खूरा खूरा रहे से जानते हैं। ये विचार उनके मन में आया ही था कि गड़ेरिन से बाटालाग चालू रखते हुए बाबा सपटने करकी और संकेत कर कहने लगे कि ये भला अदमी मुझे पर दोशारोपन करता है कि मैंने ही इसके पुतर को मार ढाला। क्या मैं लोगों के बच्चों के प्रान हरन करता हूँ फिर ये महाशाय मस्जिद में आकर अब क्यों चीक कुकार कि ये चरण अधिक पुरातन तथा पवित्र है जब तुम चिलता से मुप्त होकर मुझे पर विश्वास करोगे तभी तुम्हें अपने धेय की प्राप्ती हो जाए सपटने करका रिदय गदगद हो उखा तब अश्रुधरा से उनके चरण धोकर वे अपने निवास्थान पर लोट आए और फिर पूजन की तैयारी कर नवेद्यादी लेकर वे सपर्तिक मस्जित में आए वे इसी प्रकार नित्य नवेद्य चड़ाते और बाबा से प्रसाद ग्रहन करते रहे मस्जित में आपार भीड होते हुए भी वे वहाँ जाकर उन्हें बार बार नमस्कार करते थे एक दूसरे से सिर्ट टक्राते देखकर बाबा ने उनसे कहा कि प्रेम तथा श्रद्धा द्वारा किया हुआ एक नमस्कार ही मुझे परियाप्त है उसी रातरी को उन्हें चावडी का उच्छो देखने का भी सौभाग्य प्राप्त हुआ और उन्हें बाबा ने रूप में तश्छन दिया जब वे दूसरे दिन महां से प्रस्थान करने लगे तो उन्होंने विचार किया कि पहले दक्षिना में बाबा को एक उप्या दुगा यदि उन्होंने और मंगे तो अस्विकार करने के बज़ाए एक उप्या और भेट चड़ा दूगा फिर भी उन्हें आशिर्वात देकर कहा कि ये श्रीफल ले जाओ और इसे अपनी पत्नी की गोद में रखकर निश्चिन्थ होकर घर जाओ उन्होंने वैसा ही किया और एक वर्ष के पश्चाथी उन्हें एक बुत्र प्राप्त हुआ आट मास का शिशु लेकर वो दंपत्ती फिर शिड़ी को आए और बाबा के चरणों पर बालक को रखकर फिर इस प्रकार पार्थना करने लगे कि हे श्री साइना आपके रिंड हम किस प्रकार चुका सकेंगे आपके श्री चरणों में हमारा बार बार पर नाम है हम दिनों पर आप सदय वो त्रिपा करते वहिएगा क्योंकि हमारे मन में सोते जाकते हर समय ना जाने क्या-क्या संकल्प पिकल्प उठा करते हैं आपके भचन में ही हमारा मन लीन हो जाए ऐसा अशिरवाद दीजिए उस पुत्र का नाम मुली धर रखा गया बाद में उनके दो पुत्र भासकर और दिनकर और उत्पन्न हुए इस पकार सपटने कर दंपत्ति को अनुभव हो गया कि बाबा के वचन कभी असक्त और अपूर्ण नहीं हो गया अध्या 48 यहां समाप्त पुता है श्री सद्गरू साइन आथार प्रणमस्तू शुभम भवत ओम श्री साइन आथाय नमाथ अध्याय 59 प्रारम श्री साइन बाबा की अनुमति से और आशिरवाद लेकर हम अब अध्याय 59 करेंगा अध्याय में में हरी कानुबा सुम्देव स्वामी नाना साहिब चांदोरकर की कथाया इस कवर्णन किया गया है इन कथाहों में उपर निर्दिश्ट सब लोगों की बाबा ने कैसे परिक्षा ली उसके बारे में वरणन है शुरू करते हैं प्रस्तावनास जब वेद और पुरान ही ब्रह्म या सद्गुरू का वरणन करने में अपनी असमर्थथा प्रगट करते है तब मैं एक अलपग्य प्राणी अपने सद्गुरू श्री साई बाबा का वर्णन कैसे कर सकता है मेरा स्वयम का तो ये मत है कि इस विशे में मौन धारन करना ही अथि उत्तम है सच पुछा जाए तो मूख रहना ही सद्गुरू की विबन पता का रुपी विरुदा वली का उत्तम प्रकार से वर्णन करना है परंतु उनमें जो उत्तम गुण हैं वे हमें मूख कहा लेने देते हैं यदि स्वादिष्ट भोजन बने और मित्र तथा संबंदी आदी साथ बैठकर न खाये तो वो निरसा प्रतीत होता है और जब वही भोजन सब एक साथ बैठकर खाते हैं तब वो इसमें एक विशेश प्रकार की सूर स्वादुता आ जाती है वैसी स्थिति साई लिला मुर्द के संबंद में भी है इसका एकान में रसा स्वादन कभी नहीं हो सकता यदि मित्र और पारिवारिक जन्त सभी मिलकर इसका रस ले तो और अधिक आनन आ जाता है श्री साई बाबा स्वयम ही अंतप्रणा कर अपनी इच्छा नुसार ही इन कथ्राओं को मुझसे वर्नित करा रहे है इसलिए हमारा तो केवल इतना ही कथव्या है की अनन्यभाव से उनके शरणागत होकर उनका ही ध्यान करे तब साधन तीर्थ याक्रा वरत एवं यग्यक और दांसे हरी भक्ती स्रेष्ठ है और सद्गुरु का ध्यान इन सब में परंद स्रेष्ठ है इसलिए सदय वमुक से साही नाम का स्परण कर उनके उपदेशों का निदिध्यासन एवं स्वरूप का चिंतन कर प्रिदय में उनके प्रति सत्क और प्रेम के भाव से समस्त चेश्टाएं उनके ही निमित्त करनी चाहिए भववंदन से मुक्थ होने का इससे उत्तम साधन और कोई नहीं यदि हम ओपर युक्त विधी से करन करते जाएं तो साई को विवश होकर हमारी साहता कर हमें मुक्ति प्रतान करनी ही पड़ेगे अब इस अध्याय की कथा श्रवन करें ये कथा है हरी कानोबा बंबई के हरी कानोबा नामत एक महनुभावने में अपने कई मित्रों और संबंदियों से साई बाबा की अनेक लिलाएं सुनी थी परन्तु उन्हें विश्वासी नहों होता था क्योंकि वे संश्यालू प्रकृति के विक्ति थी अविश्वास उनके रिदय पटल पर अपना आसन जमाय हुए था वे स्वयम बाबा की परिक्षा करने का निश्चय करके अपने कुछ मित्रों सहित बंबे से छिडिया उन्होंने सिर्पर एक जरी की पगड़ी और पैरों में नए सेंडल पहन रखे थे उन्होंने बाबा को दूर से ही देखकर उनके पास जाकर उन्हें प्रणाम तो करना चाहा परन्तु उनके नए सेंडल इस कारिया में बाध़क बन रहा है उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए तब उन्होंने अपने सेंडल मंडप के एक स्वरक्षित कोने में रखे और मस्जित में जाकर बाबा के दर्शन किया उनका ध्यान सेंडलों पर ही लगा रहा है उन्होंने बड़ी नमरता पुरवक बाबा को प्रणाम किया और उनसे प्रसाद और उदी प्राप लोट आया पर जब उन्होंने कोने में द्रिष्टी डाली तो देखा कि सेंडल तो अंतरदान हो चुके है परियाब छान बीन भी प्यार्थ हुई और अन्त में निराश होकर वे अपने स्थान पर वापस आ गया स्नान, पूजन और नैवेद्ज आदियार्पिक करके वे भोजन करने को तो बैठे परंतु वे पूरे समय उनके सेंडलों की चिंतन में ही निमंगने रहे भोजन कर, मुँहाद धोकर जब वे बाहर आये तो उन्होंने एक मराठा बालक को अपनी और आते देखे जो कोई कहे कि सेंडल हमारे हैं, उससे पहले ये पूछना की क्या उसका नाम हरी और उसके पिता का नाम कर अर्थात कानोबा से है साथ ही ये भी देखना की वो जरीदार साफा बांगे हुए है या नहीं तब इन्हें उसे दे देते पालक का कथन सुनकर हरी कानोबा को बेहत आनंब आश्चरियों का उन्होंने आगे बढ़कर पालक से कहा कि ये हमारे सेंडल हैं, मेरा ही नाम हरी और मैं ही कानोबा का पुत्र हूँ ये मेरा जरी का साफा देखो, पालक संतुष्ट हो गया और सेंडल उन्हें दे दे वो तो केवल बाबा की परिक्षार्थ वहां आया था उसे इस घटना से बाबा की महांता विदित हो गए उसकी इच्छा पूर्ण हो गई और वो सहर्ष घर लोड़ गया सुनिये सुम्देव स्वामी की कत्थ अब एक दूसरे संशेयालू गट्टी की कत्था सुनिये जो बाबा की परिक्षार्थ ने आया था काका से दिख्षित के भाता श्री भाई जी नाकुर में रहते थे जब वे सन 1906 में हिमाले गए थे तब उनका दंगोतरी घटी के नीचे हरिद्वार के समीफ उत्तरकाशी में एक सुम्देव स्वामी से परिच्चे हो दोनोंने एक दूसरे के पते लिख लिए पांच वर्स पश्टात सुम्देव स्वामी नाकुर में आए और भाई जी के यहां ठेरे वहाँ श्री साई बाबा की कीरती सुनकर उन्हें बड़ी प्रसंदता हुई तथा श्रीडी जाकर बाबा के दर्शन करने की तीवर उत्कंठा हुई मनमाण और कोपदाव निकल जाने पर वे एक तांगे में बैठ कर श्रीडी को चल पर श्रीडी के समी पहुंचने पर उन्होंने दूर से ही मस्जिद पर दो ध्वज लहराते देखे सामन्यताहा देखने में आता है कि भिन्न बिन संतों का परताव रहन सहन और बाहिय सामगरियां प्राया बिन्न प्रकार की ही रहा करती है परंतों केवल इनसे ही संतों की योग्यता का आतलन कर लेना बड़ी भूल है सुम्नेव स्वामी कुछ बिन्न प्रक्रती के थे उन्होंने जैसे ही धजों को लहराते देखा तो वे सोचने लगे कि बाबा संत होकर इन धजों में इतनी दिल्चस्पी क्यों रखते है क्या इससे उनका संत्पन प्रकट होता है ऐसा प्रतीत होता है कि ये संत अपनी किर्थी का इच्छुख है अतयव उन्होंने श्रीडी जाने कर जात कर अपने सहयात्रियों से कहा कि मैं तो वापस लोटना चाहता हूँ तब वे लोग कहने लगे कि फिर व्यर्थी इतनी दूर क्यों आए अभी केबल जजों को देखकर तुम इतने उद्विक्नों हो उठे हो तो जब श्रीडी में रत, पालकी, घोड़ा और अन्य सामग्रियां देखोगे तब तुम्हारी क्या देशा होगी स्वामी को अब और भी अधित धबराट होने लगी और उसने कहा कि मैंने इनेक सादू संतों के दर्शन किये हैं परंतु ये संत कोई निराला ही है जो इस प्रकार एश्वरी की वस्तुएं संग्रह कर रहा है ऐसे सादू के दर्शन में करना ही उत्तम है ऐसा कहकर वे वापस लोटने लगे तीर्थ यात्रियों ने प्रतिरोध करते हुए उन्हें आगे बढ़ने की सलाज दे और समझाया कि तुम ये संकुचित मनोवृत्ती छोड़ दे मस्जित में जो संत हैं वे इन वजाओं और अन्य सामग्रियों या अपनी किर्थी का स्वक्न में भी सोच विचात नहीं करते हैं ये सब तो उनके भक्तगन प्रेम और वक्ति के कारण ही उनको भेट किया करते हैं अंत में वे श्रीडी जाकर बाबा के दर्शन करने को तयार होगा मस्जिद के मंड़प में पहुँचकर तो वे दर्वित हो गए उनकी आँखों से अश्रुधारा बेहने लगी और कंट रुद गए अब उनके सब गुशित विचार हवा हो गए और उन्हें अपने गुरू के शब्दों की स्पुटी हो आई की मन जहां अतिप्रसंद और अकरशित हो जाया उसी स्थान को ही अपना विश्रामधार समझता वे बाबा की चरण रजमें लोटना चाते थे पर जब वे उनके समीब गए तो बाबा एक दम क्रोधुत होकर जोर जोर से छिला कर कहने लगे हमारा सामान हमारे ही साथ रहने दो तुम अपने घर वापस लोट जाओ सावधान यदि फिर कभी मस्जद की सीड़ी चड़े तो ऐसे संद के दर्शन ही क्यों करने चाहिए जो मस्जद पर भजाएं लगा कर रखे क्या यह संद पन के लक्षन है एक शंद भी यहां न लुको अब उसे अनुभाव हो गया कि बाबा ने अपने रिदे की बात चान ली है और वे कितने सर्वक्य है उसे अपनी प्रवर्टी पर हसी आने लगी तथा उसे पता चल गया कि बाबा कितने नेविकार और पवित्र है उसने देखा कि वे किसी को रिदे से लगाते और किसी को हाथ से सपर्ष करते हैं तथा किसी को सांतवना देकर प्रेम लिष्टी से निहारते हैं किसी को उधित पसाद देकर सभी परकार से वक्तों को सुख और संतोश पहुँचाते हैं तो फिर मेरे साथ ऐसा रुखा बढ़ता क्यों अधिक पिचार करने पर वे इसी निशकष पर पहुँचे कि इसका कारण मेरे आंतरिक पिचार ही थे और इससे शिक्षा ग्रहन कर मुझे अपना आचरन सुधारना चाहिए बाबा का क्रोथ तो मेरे लिए वर्दान स्वरूप है अब ये कहना गर्थ ही होगा कि वे बाबा की शरन में आ गए और उनके परमभक बन गए अब सुनिये नाना साहिब चांदोरकर की कथा अंच में नाना साहिब चांदोरकर की कथा लिखकर हिमारपंत ने ये अध्याय समाथ किया एक समय जब नाना साहिब भलसापती अन्य लोगों के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे तो विजापूर से एक संभान तयवन परिवार श्री साई बाबा के दर्शनार था आया कुल वन्कियों की लाज रक्षन भावना देखकर नाना साहिब वहाँ से निकल जाना चाहते थे पर उन्तु बाबा ने उन्हें रोक लिया स्तियां आगे बढ़ी और उन्हें बाबा के दर्शन किया उन्हें से एक महला ने अपने मूँ पर से घुंगट खटा कर बाबा के चरणों में प्रणाम कर फिर घुंगट डाल लिया नाना साहिब उसके संदर्य से आकरशित हो गया और एक बार कुना वो छवी देखने को लालाई थोड़ नाना के मन की बता जानकर उन लोगों के चले जाने के पश्चार बाबा उनसे कहने लगे कि नाना क्यों वर्थ में मोहित हो रहे हो इंद्रियों को अपना कारिय करने दो हमें उनके कारिय में बाध़क नो होना चाहिए भगवान ने ये संदर्य सृष्टी निर्मान की है अतर हमारे ये करतब्य है कि हम उसके संदर्य की सरहना करें ये मन तो क्रमशा ही स्थिर होता है और जब सामने का द्वार खुला है तब हमें पिछले द्वार से क्यों प्रविष्ट होना चित्शुद होते ही फिर किसी कश्ट का अनुभव नहीं होता यदि हमारे मन में कूव विचार नहीं है तो हमें किसी से भी भैबित होने की आवश्चता नहीं है नेत्रों को अपना कारिय करने दुख इसके लिए तुम्हें लज्जित तथा बिचलित नो होना चाहिए उस समय शामा भी वहीं थे उनकी समझ में न आया कि आखिर बाबा के कहने का तात्पर ये क्या है इसलिए लोगते समय इस विशे में उन्होंने नाना से पुछा उस परम सुंदरी के संदर्य को देकर जिस प्रकार वे मोहित हुए तथा ये विशे जानकर बाबा ने इस विशे पर जो उपदेश होने दिये उन्होंने उसका संपूर्ण वृत्तान उनसे कहकर शामा को इस प्रकार समझाया हमारा मन सुभाता ही चंचल है पर हमें उसे लंपट नो होने देना चाहिए इंद्रिया चाहे भले ही चंचल हो जाए परन्तु हमें अपने मन पर पूर्ण नियंत्रन रखकर उसे अशांत न होने देना चाहिए इंद्रिया तो हमें विशे पदार्थों के लिए सदय वचेश्ठा किया ही करती है पर हमें उनके वशिभूत होकर उनके इच्छित पदार्थों के समीप न जाना चाहिए क्रमशाह प्रयत्न करते रहने से इस चंचलता को नियंत्रित किया जा सकता है यदि जबी उनके पूर्ण नियंत्रन संबाव नहीं है तो भी हमें उनके वशिभूत न होना चाहिए प्रसंगा नुसार हमें उनका वास्तवी क्रूप से उचित पती अवरोत करना चाहिए संदर्यतों देखने का विशे है इसलिए हमें निडर होकर सुन्दर पतार्थों की ओर देखना चाहिए यदि हमें किसी प्रकार के खूबिचा न आये तो इसमें लज्जा और भाई की आवश्चता ही क्या है यदि मन को निरिच्छ बनाकर इश्वर के संदर्यतों को निहारो तो इंडरिया सहच और स्वाभावी क्रूप से अपने वश्च में आ जाए और विश्या नंद लेते समय भी तुम्हें इश्वर की स्मृतीब बनी रही यदि उसे बाहिया इंडरियों के पीछे दोड़ने तथा उनमें लिप्त रहने दोगे तो तुम्हारा जन्मम्नुत्य के पाश से कदापी छुटकरान न हो विश्यपदार्थ इंडरियों को सदा पतब्रष्ट करने वाले होते हैं अत्य हमें विवेक को सार्थी बनाकर मन की लगां अपने हाथ में लेकर इंडरियों रुपी घोड़ों को विश्यपदार्थों की और जाने से रोप लेना चाहिए ऐसा विवेक रुपी सार्थी हमें विश्वपत की प्राप्ति करा देगे जो हमारा यथात में परम सत्यधाम है अध्याय उन्पचास यहां समाप्त होता है श्री सग्गरु साई नाथार पनमस्तू शुभम मुझवत वर्पत अध्यापचास प्रागम श्री साई की अनुमती से अभ़म अध्यापचास का श्रवन करेगे अब सच्छरित्र का अध्याए 51 यहां पचासवे अध्याए के रूप में सुनाने जा रहा है इस अध्याए में काका साहिद विक्षित टेम्बे स्वामी और बाला राम धरंदर की कताये हैं परस्तावाद उन साही महराज की जय हो जो भत्तों के जीवनाधार एवं सद्गरू हैं वे गीता धर्म का उपदेश देकर हमें शक्ति प्रदांग कर रहे हैं हे साहीं कृप्राद रिष्टी से देखकर हमें आशिश दो जैसे मलाई गिरी में होने वाला चंदन रिख्ष समझत तापों का हरन कर लेता है अथ्वा जिस प्रकार बादल जल्ब रिष्टी कर लोगों को शीतलता और आनन पहुंचाता है या जैसे वसंद में खिले फूल इश्वर पूजन के काम आते हैं इसी प्रकार श्री साई बाबा की कथाएं पाठकों तथा श्रोताओं को धैर्य एवं संत्वना देती है जो प्रकार की साधनाएं क्यों न करें जब तक सद्गुरु की क्रिपा नहीं होती तब तक हमें अपने अध्यात्मिक ठेय की प्राप्ति नहीं हो सकती इसी विशय की कथाएं सुनाने जा रहा है काका साहिब दिक्षित श्री हरी सीता राम उपनाम काका साहिब दिक्षित सन 1964 म वटनगर के नागरब्राम्हन कुल में खंड़आ में पैदा हुए थे उनकी प्राथमिक शिक्षा खंड़आ और हिंगन घहट में हुई माध्यमिक शिक्षा नाकूर में उच्च श्रेणी में प्राप्ट करने के बाद उन्होंने पहले बिलसंद तथा बाद में एल्फिंस्टन कॉलेज में अध्यान किया सन 1983 में उन्होंने ग्रेजुएट की डिग्री लेकर कानूनी एललडी और कानूनी सलाहकार याने सॉलिसिटर की परिक्षाएं पास की और फिर वे सरकारी सॉलिसिटर फर्म मैसर्ज लिटल एन कंपनी में कारिय करने लगे उसके पश्चाथ उन्होंने अपनी एक सॉलिसिटर फर्म शुरू कर दो सन 1909 के पहले तो बाबा की किर्टी उनके कानों तक पहुंची ही नहीं थी परन्तु इसके पश्चाथ वे शीग रही बाबा के परमभक बन गे जब वे लोना उला में निवास कर रहे थे तो उनके अच्छानक घ्ञेट अपने पुराने मित्र नाना साहिब चांदर कर से फिए दोनों ही इधर उधर की चच्चाओं में समय बिचाते थे काका साहब ने उन्हें बताया कि जब वे लंडन में थे तो रेल गाड़ी पर चड़ते समय कैसे उनका पैठ भिसला तथा कैसे उसमें चोट आई इसका पूर्ण विवरंट सुनाए नाना साहब ने उनसे कहा कि यदि तुम इस लंगड़ेपन तथा कश्च से मुख्थ होना चाहते हो तो मेरे सद्गुरू श्री साई बाबा के शरण में जाओ उन्होंने बाबा का पुरा पता बता कर उनके कथन को दुराया कि मैं अपने भक्त को साथ समुद्रों के पार से भी उसी प्रकार खीच लूगा जिस प्रकार की एक चिडिया को जिसका पैर रसी में बंधा हो खीच खत अपने पास लाया जाता है उन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया कि यदि तुम बाबा के निजी जन न हो तो तुम्हें उनके प्रती आतरशन भी न होगा और नहीं उनके दर्शन प्राप्त होंगे काका साहिब को ये बाते सुनकर बड़ी प्रसनता हुई और उन्होंने कहा वे श्रीडी जाकर बाबा से प्राथना करेंगे कि शारीरिक लगड़े पन के बतले उनके चंचल मन को अपग बनातर परवानन प्राक्ति करा दे कुछ दिनों के पश्चाद ही बंबई विदान सभा के चुनाओं में मत प्राक्त करने के सम्मन में काका सहीब दिशित एमन दगर गये और सरदार काका सहीब मेरी करके यहां खैर रहे श्रीबाला सहीब मेरी कर रहे जो कि कोपर गाउं के मामलत दार तथा काका सहीब मेरी करके सुपुत्र थे वे भी इसी समय आश्क प्रदर्शनी देखने के हिटू एमद अगर पदा रहे थे चुनाव का कारिया समापता होने के पश्चाथ काका साहिब दिख्षित शिर्डी जाना चाहते थे यहां पिता और पुत्र दोनों ही घर में विचार कर रहे थे कि काका साहिब के साथ भेजने के लिए कौनसा वेक्ती उपयुक्त होगा और दूसरी और बाबा अलग धंग से उन्हें अपने पास बुलाने का प्रबंद कर रहे है शामा के पास एक तार आया कि उनकी सास के हलत अधिक सोचनिय है और उन्हें देखने वे शीग रही एमद नगर को आये बाबा से अनुमती प्राप्त कर शामा ने महा जाकर अपनी सास को देखा जिनकी स्थिती में अब परियात सुधार हो चुका थे प्रदरशनी जाती समये नाना साहिब पांक से तथा अपास गर्दे की द्रिश्टी अचनक शामा पर पड़ी उन्होंने शामा से मेरी करके घर जाकर काका साहिब दिक्षित से भेट करने तथा उन्होंने अपने साथ श्रडी ले जाने को का उन्होंने शामा के आगमन की सूचना काका सहीब दिख्षित और मेरीकर को भी दे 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 संध्या समय शामा मेरीकर के घर आये मेरीकर ने शामा का काका सहीब दिख्षित से परिचाय करा दिया और फिर ऐसा निश्चित हुआ कि काका सहीब दिख्षित उनके साथ राट दस बजने वाली गाड़ी से कोपर का और रवाना हो जा जा इस निश्ठे के बाद ही एक बिचित्र घटना घटी बाला सहिब मेरीकर ने बाबा के बड़े चित्र पर से परदा हटा कर काका सहिब बिच्छित को उनके दर्शन करा है तो उन्हें ये देखकर आश्चरिय हुआ कि जिनके दर्शनार्थ मैं श्रडी जाने वाला हूँ वेही इस चित्र रूप में मेरे स्वागत है तू यहां भी राजमान है तब अत्त द्रवित होकर वे बाबा की बंदना करने लगे ये चित्र मेगा का था और कांच लगाने के लिए मेरीकर के पास आया था दूसरा कांच लगवा कर उसे काका साहिब दिक्षित तथा शामा के हाथ बापस स्रेडी भेजने का प्रबन किया गया दस बज़े से पहले ही स्टेशन पर पहुँचकर उन्होंने दूतिय श्रेडी का टिकेट ले दिया जब गाड़ी स्टेशन पर आई तो दूतिय श्रेडी का डिबा खचाखच भरा हुआ था उसमें बैठने को दिलमात्रभी स्टान नत भाग्यवश गाड़ साहिब काका साहिब दिक्षित की पैचान के निकलाए और उन्होंने इन दोनों को प्रथम शर्णी के डिबे में बैठा दिया इस प्रकर सुविधा पुर्वक क्यात्रा करते हुए वेक ओपर गाव स्टेशन पर उत्रे स्टेशन पर ही श्रडी को जाने वाले नाना साहिब दांगुरकर को देखकर उन्हें हर्ष का पारावार मर रहा श्रडी कोंचकर उन्होंने मस्जित में जाकर बाबा के दर्शन किया तब बाबा कहने लगे कि मैं बड़ी देर से तुम्हारी ही प्रतिक्षा कर रहा था श्रमा को मैंने ही तुम्हे लाने के लिए भेज दिया था इसके पश्चात काका साहब ने अनेक वर्ष बाबा की सान्यत्य में ही व्यतित किये उन्होंने श्रडी में एक वाड़ा जिसे दिछित वाड़ा कहते हैं वो बनवाया जो उनका प्राया स्थाई घर हो गया उन्हें बाबा से जो अनुभव प्राप्त होए वे सब स्थाना भाव के कारण यहां नहीं दिया जा सकते हैं श्रोतम उसे प्राथना है कि वे श्री साई लीला पत्रिका के विशे शांक भाग बारावे के अंक्षे से नौ तक देके उनके केवल एक दो अनुभव लिखकर हम ये कता समाप करेंगे बाबा ने उन्हें आश्वासन दिया था कि अन समय आने पर बाबा उन्हें विवान में ले आएंगे जो सकते हैं तरिक पाज जुले सन 1926 को वे हेमाड़पन के साथ रेल में यात्रा कर रहे थी दोनों में साई बाबा के विशे में बाते हो रही थी वे श्री साई बाबा के ध्यान में अधिक तल्लिन हो गए तभी आचानक उनकी गरदन हेमाड़पन के कंदे से जा लगी और उन्होंने बिना किसी कश्ट तथा घबराट के अपनी अंतिम स्वाश छोड़ दो श्री टेमबे स्वामा अब हम जितिय कथा पर आते हैं जिससे स्पष्ट होता है कि संत परस पर एक दूसरे को किस प्रकार खत्रूवत प्रेम क्या करते हैं एक बार श्री वासुदेवानंग सरस्वती जो श्री टेमबे स्वामी के नाम से प्रसित हैं उन्होंने गुदावरी के तिर पर राज माहिंदरी में आकर डेराड़ा वे भगवान दत्तत्रे के कर्मकांडी ग्यानी तथा योगी भक्त थे नांदेड के एक वकी अपने मित्रों के साथ उनसे भेट करने आएं और वार्तालाव करते करते श्री साई बाबा की चच्चा भी निकल पड़ा बाबा का नाम सुनकर स्वामीजी ने उन्हें परवध प्रणाम किया और पु risky फल देकर उन्होंने कहा कि तुम जाकर मेरे भाता श्री साई को प्रणाम कर कहना कि मुझे न विज ले तथा सजय वो मुझे पर खृपा दृष्टी रखते उन्होंने ये भी पताया कि सामान्य तहा एक स्वामी दूसरे को प्रणाम नहीं कर परन्तु यहाँ विशेश रूप से ऐसा किया गया कारण एक नाले पर पानी पीने गए खाली पेट पानी नव पीना चाहिए ये सोचकर उन्होंने कुछ चोड़ा खाने को निकाल जो खाने में कुछ अधिक तिखा सा प्रतीत हुआ उसका तिखापन कम करने के लिए किसी ने नारियल फोड़कर उसमें खोबरा मिला दिया औ उन्हें ये जानकर बड़ा दुख हुआ कि भेट सुरूप दिये जाने वाला नारियल ही पोड़ दिया गया है डरते डरते और कापते हुए वेश्री पहुंचे और वहां जाकर उन्होंने बाबा के दर्शन किया बाबा को तो यहां नारियल के सम्मन में स्वामी से बेतार का तार प्राप्ट हो चुका था इसलिए उन्होंने पहले ही पुंडली कराव से प्रश्न किया कि मेरे भाई की भेजी हुई वस्कूला उन्होंने बाबा के चरण पकड़ कर अपना अबरात स्विकार करते हुए अपनी चूप के लिए उनसे एक शमाय आजना थी वे उसके कूर्ती इस साधारन नारियल से नहीं होगी फिर वे बोले कि अब तुम कुछ चिंदा न करो मेरी ही इच्छा से वो नारियल तुम्हें दिया गया तथा मार्ग में फोड़ा गया तुम स्वयम में कर्टापन की भावना क्यों लाते हैं कोई भी स्रेष्ट या कनिष्ट कर् से परे होकर ही कारिय को तभी तुम्हारी शिक्रफा से प्रगती होगी। कितना सुन्दर था उनका यह अध्यात्मिक वदेश श्री वालाराम धुरंदर की कथा सुनो। तथा धार्मिक था। श्री वालाराम ने अपनी जाती की योग्य सेवा की और इस संबन में एक मुस्तक भी प्रकाशिक कराई था। इसके पश्चात उनका ध्यान अध्यात्मिक और धार्मिक विश्यों पर गया। उन्होंने ध्यान गुर्वग कीता उसकी ठीका और वामन राओं ने शिर्डी आकर बाबा के दर्शन किये थे। और उन्होंने घर लटकर अपने मधूर अनुभव भी श्री बालाराम वो परिवार के अन्य लोगों को सुनाएं। तब सब लोगों ने शिर्डी जाकर बाबा के दर्शन चाने का निष्चे किया। यहां अपनी यात्रा के संबन में किसी को भी इसके पहले सुचिना न दी थी। सभी ने आकर उन्हें प्रणाम किया और बैटकर बारतलाब करने लगे। बाबा ने अन्य लोगों को बताया कि यह मेरे दर्वारी करण हैं जिनके संबन में मैंने तुमसे पहले का था। फिर धुर करकार के साथ को इक भाव जैसे अशुपाद, रोमाज, तथा कंठा विरोध, आदिजाबूत होने लगे और सबको बड़ी प्रसनता हुए। इसके पश्चार वे सब अपने निवास्थान को गए और भोजन तथा थोड़ा विश्राम लेकर उन्हें मस्जिद आकर बाबा करनाई से उन्होंने एक भूप लगाई और आदर पुर्वक बापा को लोटा था। पाला राम की दिये तो यानमोल घड़ी थी, वे छे वर्षों से श्वास रोग से पीड़ी थी, पर चलन पीते ही वे रोग मुप्त हो गया, उन्हें फिर कभी ये कश्ट न हुआ, छे व आफ्री को उन्हें चावडी उच्छाव देखने का अउसर मिल गया, आर्ती के समय बालाराम को चावडी में बाबा का मुखमंडल भगवान पंडुरंग सरीखा दिखाई दिया, दूसरे दिन खाकड़ आर्ती के समय उन्हें बाबा के मुखमंडल की प्रभा, उन्ह अपन परमेश्ट भगवान पंडुरंग के सद्रुष ही दिखाई दी श्री बालाराम धुरंदर ने मराथी में महाराष्टर के महान संथ तुकाराम का जीवन चरीत्र दिखा है परन्तु खेद है कि पुस्तक प्रकाशित होने तक बेजीवित न रह सके बंदुवा ने इस पुस्त अध्याय समात्य को धाए श्री स गुरू साईनाथर प्रनमस्तु शुभफश्भन भवट्मद Ар अध्याय एकावनथ प्रारम श्री साई बाबा की अनुमतिसे और आशिरवाद ले कर अब हम अध्याय एकवन श्रवन करेंगे अब सुनिये उपसंहार अध्याय एकवन कुल्न हो चुका है और अब अंतिम अध्याय मूल ग्रंथ का बावनवा अध्याँ इसमें हेमाणपंत ने अंतिम समाल उचना की है और उसी प्रकार सूची लिखने का वचन दिया है जिस प्रकार की अन्य मराठी धार्मिक काव्य ग्रंथों में विशे की सूची अंत में लिखी जाती है अब अग्यवश्ट हेमाणपं के कागलपत्रों की छानविन करने पर भी वो सूची प्राप्त नहों हो सकी तब बाबा ने एक योग्य तथा धार्मिक भक ठाने के अवकाश प्राप्त मामलगदार श्री बीवी देव ने उसे रच्पत प्रस्तुत किया पुस्तक के प्रारम में ही विशय सूची देने तथा प्रत्तिक अध्याय में विशय का संकित शिर्शक स्वरूप लिखना ही आधुनिक प्रता है इसलिए यहाँ अनुक्रमनिका नहीं दी जा रहे है अताथ इस अध्याय को उपसाहार समझना ही उपयुक्त होगा अभाग्यवश हेमाडपन उस समय का जीवित न रहे कि वे अपने लिखे हुए इस अध्याय की प्रती में संशोधन करके उसे छापने योग्य बलाते अब सुनिये सद्गुरू श्री साई की महान की हे साई मैं आपकी चरण बंदना कर आपसे चरण की याचना करता हूँ क्योंकि आप इस अखिल विश्व के एक मात्र आधार हैं यदि ऐसी ही धारणा लेकर हम उनका भजन पूजन करें तो ये मिश्चित है कि हमारी समस्त इच्छाएं शीग्रपूर्ण होंगी और हमें अपने परमलक्ष की प्राप्ती हो जाएगी आज निन्दित पिछारों के तड़ पर माया मोह के जंजाबाद से धैर्य रूपी व्रिक्ष की जड़े उखड़ गई है एहंका रूपी वायू की प्रबलता से रिदय रूपी समुद्र में तूफान उठ खड़ा हुआ है जिसमें क्रोध और घ्रिना रूपी घड़ियाल तैरते हैं और एहंभाव एवं संदेह रूपी नाना संकल्प विकल्पों के भोरों में मिंदा घ्रिना और इर्शा रूपी अगणित मचलियां बिहार कर रही है यद्यपी ये समुद्र इतना भयानक है तो भी हमारे सद्गुरू साई महराज उसमें अगस्त के सरूप ही है इसलिए भक्तों को कि जित्मान भी भयवीत होनी की आवश्यक्ता नहीं हमारे सद्गुरू तो जहाज है और वे हमें कुशलता पुरवक इस भयानक भवसागर से पार उतार देंगे प्रार्थना श्री सचितान अंद साई महराज को साश्टांग नमस्कार करके उनके चरण पकड़कर हम सब भक्तों के कल्यानार्थ उनसे प्रार्थना करते हैं कि हे साई हमारी मन की चंचलता और वासनाओं को दूर करो हे प्रभू तुम्हारे श्री चरणों के अतिरिक हमें किसी अन्यवस्तु की लालत सान न रहे तुम्हारा ये चरितर घर-घर पहुँचे और इसका नित्य पठन पाठ़ को और जो भक इसका प्रेम पुर्वक अध्य पाठ़न से मनोवांचित खल के प्राप्टी होगी और विक्र गोदावरी नदी में इस्तान कर श्रीडी के समाधी मंदिर में श्री साई बबा की समाधी के दर्शन कर लेने के पश्चा इस ग्रंत का पाठ़न पाठ़न या श्रवन प्रारम करोगे तो तुम्हारे त्री व अबस्तपाप अवश्च नश्ठ हो जाएंगा जिदि सक्मुछी तुम आवागमन से मुप्ती चाहते हो तो तुम्हें साई कथाओं का नित्य पठ़न पाठ़न स्मरण और उनके चर्णों में प्रगाड पृती रखनी चाहिए साई कथारुपी समुद्र का मन्धत कर उसम उनका मैं नश्ठ होकर बाबा से अविन्नता प्राप्त हो जाएगा जैसे कि नदी समुद्र में मिल जाती है यदि तुम तीन अवस्थाओं अर्थाज जागरती स्वफन और नित्रा में से किसी एक में भी साई चिंतन में लीन हो जाओ तो तुम्हारा सांसारी चक्र से प्रण करेंगे उन्हें सब भैयों से तुरंट छुटकारा मिल जाएगा इसके अध्यन से हर एक को अपनी श्रथा और भक्ति के अनुसार फल मिलेगा परंतु इन दोनों के अभाव में किसी भी फल की प्राप्ति होना संभाव नहीं है यदि तुम इस क्रंथ का आदर प्र ही पढ़ोगे तो तुम्हें अपरिमित सुप्त प्राप्ति होगी इस क्रंथ को अपने घर पर गुरु पॉर्णिमा, गोकुल अश्टमी, राम नौमी, विजा दश्मी और दिपावली के दिन अवश्य पढ़ना चाहिए यदि ध्यान पुर्वक तुम केवल इसी क्रंथ क अध्यन करते रहोगे तो तुम्हें सुक और संतोष प्राप्त होगा और सदय वस्री साई चरनारविंदो का स्मरण बना रहेगा और इस प्रकार तुम भवसागर के सहज ही पार हो जाओगे इसके अध्यन से रोगियों को स्वास्त, नर्धनों को धन, दुखित और पिडि निवेदन है कि जिसकी कथा आपने इतने दिनों और महनों से सुनी हैं, उनके कलिवल हारी और मनोहर चरनों को कभी पिस्मृत न होने दें, जिस उच्छाह शर्था और लगन के साथ आप इन कथाओं का पठन या श्रवन करेंगे, श्री साई बाबा वैसे ही सेवा करने की गुद्धी हमें प्रदान करेंगे, लेखक और पाठक इस कार्य में परस पर सहयोग देकर सुखी होंगे, अब सुनिये, प्रसाद याचना, अंत में हम इस पुस्तक को समाप करते हुए, सर्वशक्तिमान परमात्मा से इस प्रकार कृपा या प्रसाद याचना करते हैं, हे समस्त प्राणियों में देवादी देव साई भख्वान का ही दर्शन करें, एव मज़व, अध्याय 51 यहाँ समाप रुता है, श्री सग्गरू साई नाथार प्रणमस्तू, शुभम भबत, शुभम भबत, सुभम भबत, सब्ता हव पारायनाह, सब्तम विश्राम, ओम श्र साइ यशा काया शिर्डी वासने नमाहा